Hello guys, welcome to India Studies. देखिए आज हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारा इंग्लिश में एक और सेक्शन जिसमें हम लोग क्या करने वाले हैं, एसएससी के जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर आ चुके हैं उनका सोल्यूशन, डिटेल सोल्यूशन यहाँ पे हम लोग करने वाले हैं। डिटेल सोल्यूशन इसलिए हम लोग करने वाले हैं क्योंकि जब आप एसएससी की प्रिपरेशन करेंगे तो आपको डेफिनेटली ज़रूरत पड़ेगी प्रीवियस ईयर के पेपर्स की, ये जानने के लिए कि पेपर कैसे आता है या ये जानने के लिए इन्हें कैसे सॉल्व किया जाता है। तो आप हमारे साइट से इनको हमेशा कभी भी ले सकते हैं। फोर्थ जून को इस बार जो हुआ था हमारा पेपर एसएससी का 2019 में, जो 2018 वाला शिफ्ट चल रहा, फ़र्स्ट शिफ्ट के लिए स्टार्ट हुआ था सबसे पहले, और थ्री शिफ्ट्स होते थे एक दिन में। जून फोर को थ्री शिफ्ट हुए थे, तो हमने फ़र्स्ट शिफ्ट किया है, इसके बाद सेकंड और थर्ड करेंगे। स्टार्ट करते हैं हमारा फ़र्स्ट शिफ्ट का पेपर। आप ये ध्यान रखिएगा इस बार का पेपर का लेवल बहुत ईजी था, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि ऐसा रहे क्योंकि हम और प्रीवियस भी पेपर करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो आइए इस, इसको स्टार्ट करते हैं। और सीक्वेंस जो है क्वेश्चन का वो सबके कोडिंग के अकॉर्डिंग अलग अलग आता है, पर पेपर और पेपर पूरा सेम आता है। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। फर्स्ट देखिए क्या, फोर जम्बल्ड सेंटेंसेस मिले हुए हैं हमें, यानी कि आपको इन चारों सेंटेंसेस का सीक्वेंस सेट करना है। सबसे पहले द कैफे दिया हुआ है, तो द कैफे दिया हुआ है ना, तो द कैफेज ओनर, तो ओनर तो हमारा नाउन है और कैफे में एस लग गया है, तो ये इसी के लिए आ रहा है कैफे का ओनर। और सबसे पहले इसके लगा हुआ है द, तो आपको पता है once upon a time there was a crow, it was very thirsty, the crow went here and there, ऐसी स्टोरी होती है, है ना। तो मैं स्टोरी नहीं सुना रही हूँ, मैं आपको सिर्फ इतना बता रही हूँ कि अ जब हम लगाते हैं, जब हम पहली बार इंट्रोड्यूस करें, और द कब लगाया मैंने, once there was a time, it was a crow, it was very thirsty, तो अ क्रो पहले लगाया, और third sentence the crow went here and there, तो थर्ड सेंटेंस जब ये पहले ही इंट्रोड्यूस हो गया उसके बाद हम द लगाते हैं। तो सिमिलरली यहाँ पे जो द लगा हुआ वो ये बता रहा है कि ओनर जो है, कैफे या ओनर जो भी है वो पहले इंट्रोड्यूस हो चुका है, तो ए वाला सेंटेंस हमारा पहला नहीं हो सकता है। तो देखिए हमारे दो ऑप्शन यहाँ पे कट गए हैं क्योंकि दोनों स्टार्ट हो रहे थे ए से, तो ये बहुत अच्छा हमारे लिए है कि हमें दो स्टेप फॉलो करने होते हैं। एलिमिनेशन, यानी कि सबसे पहले तो पॉइंट आए उसको एलिमिनेट कर दीजिए, दो पॉइंट्स आपके पास अपने आप एलिमिनेट हो जाते हैं, तो अब हमें दो ही ऑप्शन में से छांटना है, ए होगा या सी होगा। जैसे ही हमारे पास दो ऑप्शन रह गए, आप क्या करो, पेयर बनाओ। पेयर बनाने का क्या मतलब है कि ढूंढिए कि कोई भी पेयर हमें मिल जाए, वो पे, पेयर इसमें होगा तो ये आंसर हो जाएगा, इसमें होगा तो ये आंसर हो जाएगा। तो अब हमारा आंसर ए से तो स्टार्ट नहीं होगा, किससे स्टार्ट हो रहा है, देखो हमें पता चल गया कि डी से स्टार्ट होगा। तो आइए पढ़ते हैं डी को। दिस कैफे, ये cafe which has just open in Tokyo, जो कि अभी अभी टोक्यो में स्टार्ट हुआ है, जस्ट है ना इसलिए बता रहा है, जस्ट जो अभी अभी टोक्यो में स्टार्ट हुआ है, is not for the faint hearted, ये कमजोर दिल वालों के लिए नहीं है, राइट right? यहाँ पे कौन सा कैफे जो कि अभी अभी स्टार्ट हुआ है वो कमजोर दिल वालों के लिए नहीं है, ये हमारा नाउन है और इस नाउन के लिए आगे ये क्या है, इसका एडजेक्टिव क्लॉज है, राइट आगे बढ़ते हैं, डी से स्टार्ट हुआ, अब हमें देखना है कि डी से कौन सा सेंटेंस मैच कर रहा है, या तो बी मैच करेगा या फिर सी मैच करेगा, राइट। तो पहले पढ़ते हैं बी को।
None of them are venomous, none of them, उनमें से कोई भी वेनमस नहीं है। वेनमस जिसे नहीं पता हो वो देख लीजिए, जहरीला, इनमें से कोई भी जहरीला नहीं है। किनमें से? क्या ये मैच कर रहा है इस कैफे वाले आंसर से? नहीं मैच कर रहा है। अब हम सी को पढ़ेंगे। हियर, यहाँ पे, कहाँ पे? इस कैफे में। यू सिप योर ड्रिंक, तुम अपना ड्रिंक पीते हो, किसके साथ? In the company of 35 snakes, 35 सांपों की कंपनी के साथ आप क्या करते हैं? अपना सिप अपना लेते हैं, ड्रिंक लेते हैं, ड्रिंक का एक सिप लेते हैं 35 स्नेक्स के साथ। And none of them are venomous, और उनमें से कोई भी वेनमस नहीं है, यानी कि बी के, सी के बाद बी आना चाहिए। तो हमने पहले एलिमिनेट किया, और नेक्स्ट टाइम हमने क्या किया, सी और बी का पेयर बनाया। इन दोनों में से सी और बी का पेयर कहाँ आ रहा है? ए में आ रहा है, तो हमारा राइट आंसर क्या होगा? ए होगा, राइट। इस तरीके से हमें पी क्यू आर एस वाले सेंटेंसेस को सॉल्व करना होता है। यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर 1 सॉल्व हो चुका है और क्वेश्चन 1 के बाद अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पे। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, क्या हमें आइडेंटिफाई करना है? ग्रामेटिकल एरर आइडेंटिफाई करना है। ग्रामेटिकल एरर सेंटेंस को यहाँ से पढ़ेंगे क्योंकि यहाँ पे देखिए सीक्वेंस अलग है और यहाँ सीक्वेंस अलग है। ये सिर्फ हमें घुमाने के लिए दिया गया है, यहाँ पढ़ना चाहिए, यहाँ पढ़ते आइए। वी हैड टू, सबसे पहले तो हम इसका ग्रामर देखेंगे। वी हमारा सब्जेक्ट है और सब्जेक्ट के बाद वर्ब आता है। यहाँ पे मॉडल वर्ब दिया गया है जो कि एक हेल्पिंग वर्ब है, और मॉडल वर्ब हेल्पिंग वर्ब की ये विशेषता होती है कि मॉडल वर्ब हेल्पिंग वर्ब हमेशा अपने साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लेता है, जो कि यहाँ लिया गया है। तो subject modal verb plus verb. We had to decline, हमें डिक्लाइन करना पड़ा, रिफ्यूज करना पड़ा, मना करना पड़ा। किसको मना करना पड़ा? वर्ब है हमारा, और वर्ब कैसा है? ट्रांजिटिव वर्ब है, इसलिए ये अपने साथ क्या ले रहा है? ऑब्जेक्ट ले रहा है, है ना। ऑब्जेक्ट किसका आंसर देता है? हमें क्या मना करना पड़ा? व्हाट का आंसर दे रहा है, इसलिए ऑब्जेक्ट है और ये टीवी है, एक्शन यहाँ ट्रांसफर हो रहा है। ऑर्डर, कौन से ऑर्डर मना करने पड़े? सेवरल। कितने order? Several order, many orders मना करने पड़े। ये इसका क्या है? डिटर्मिनर है, इसको हम एडजेक्टिव भी बोल सकते हैं, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। मैंने ये एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी ही डिटर्मिनर्स कहलाते हैं। We had to decline several orders, हमें बहुत सारे ऑर्डर्स मना करने पड़े। इन केस दैट इफ, देखो यहाँ होता है इसका sense if the production was held up due to labour strike. यहाँ पे दूसरा क्लॉज स्टार्ट हो गया है क्योंकि यहाँ हमारे पास कंजंक्शन आ गया है द प्रोडक्शन, क्योंकि जो प्रोडक्शन है वो हेल्ड अप हो गया था, उसको रोक दिया, रुक गया था। वॉज हेल्ड अप, वर्ब का थर्ड फॉर्म आ रहा है, इसका सेंस क्या है? रुक गया था, रुक गया था। कैसे रुक गया? Due to labour strike, labour strike के कारण रुक गया था। अब देखिए पहला, अब हम पहले थोड़ा सा इसको क्लीन कर लेते हैं।
ताकि हम देख पाए इजीली। अब देखो पहला जो हमारा सेंटेंस है, we had to decline several, several orders, हमें सेवरल ऑर्डर्स क्या करने पड़े, डिक्लाइन करने पड़े। ये रिजल्ट है, किसका रिजल्ट है, इस रीजन का। ये रीजन है, रीजन क्या था कि प्रोडक्शन जो है वो लेबर स्ट्राइक की वजह से रुक गया था, ठीक है। तो जब रीजन, दो चीजें होती है, या तो रिजल्ट क्लॉज पहले आता है या फिर रीजन क्लॉज पहले आता है, ठीक है। दोनों का स्ट्रक्चर हम लोग देखेंगे यहाँ पर। अगर रिजल्ट क्लॉज पहले है और इसके ये फॉलो कर रहा है रीजन क्लॉज को, तो, तो यहाँ पे आता है बिकॉज या स-, या फॉर या एज। ये तीनों का मतलब होता है क्योंकि, और क्योंकि के जस्ट बाद क्या आता है, रीजन, कारण आ जाता है, ठीक है। लेकिन अगर रीजन पहले आता है तो इसके बाद आ, आ, और इसका रिजल्ट बाद में आता है, तो हम इसके बीच में कुछ कंजंक्शन यूज करते हैं, वो होते हैं सो, देयरफॉर या देयरफॉर या दैट्स वाई। इन सब का सेंस क्या होता है, क्योंकि या इस, सॉरी इसलिए होता है इनका सेंस, इसलिए। और इसलिए के बाद क्या आता है, इसलिए हम वहां नहीं गए, बारिश हो रही थी, ये रीजन क्लॉज है ना, इसलिए हम वहां नहीं गए, तो ये रिजल्ट हो गया। तो रिजल्ट क्लॉज अगर बाद में आता है तो इसलिए, और पहले आता है तो हम क्या यूज करते हैं, बिकॉज का या फॉर का या एज का, इन सब का सेंस कंजंक्शन में क्योंकि होता है। तो यहाँ पे ये जो इन केस दैट है ना, ये तो कंडीशनल है, कंडीशनल यानी इफ, अगर ऐसा हुआ तो, लेकिन यहाँ तो अगर आया ही नहीं है, इसलिए ये बिल्कुल गलत है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, बिकॉज या इफ या बिकॉज या एज या फिर फॉर का यूज हो जाएगा, राइट। तो ए में ये पॉइंट दिया गया है, इसलिए हमारा ए पॉइंट यहाँ पे गलत है, बाकी किसी में गलती नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पे खत्म होता है। क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या पूछ रहा है, रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड कौन से हैं। ये बहुत ज़रूरी है कि हम वो क्या पढ़े, वरना हम ऐसे क्वेश्चंस को क्लियर नहीं कर पाएंगे। पहला जो ऑप्शन है वो है कैलस। कैलस यानी होता है कोई पर्सन जो कि क्रूअल है, जो कि केयर नहीं करता है। और कैरियर, करियर क्या होता है, जो हमारा फ्यूचर एस्पेक्ट होता है, प्लान, उसको करियर बोलते हैं। कैलेंडर, कैलेंडर की स्पेलिंग यहाँ पे गलत दे दी गई है, C A L E N D A R होता है। ये बहुत कॉमन मिस्टेक है, इसलिए इस वर्ड को यहाँ पे चुना गया है क्योंकि यहाँ ए दिया गया और ये ज़्यादातर स्टूडेंट्स ही करते हैं कि यहाँ ए की जगह ई और यहाँ, क्योंकि बोलने में ऐसा लगता है कि ई पहले आना चाहिए, but it is not, A पहले आना चाहिए कैलेंडर, और इस पर डी ई लगा देते हैं सब लोग, तो ये गलत है। यहाँ पे सी आंसर है इसका, इसका राइट स्पेलिंग ये होगा। क्वेश्चन नंबर फोर पे चलेंगे अब हम लोग। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, select the most appropriate meaning of the given idiom at daggers drawn. Daggers drawn एक ईडियम है जिसका मतलब होता है कि एक दूसरे से गुस्सा हो जाना, to be angry, to be greatly angry, मतलब बहुत ज़्यादा किसी से गुस्सा हो जाना।
ठीक है, तो यहाँ पे तो दिया हुआ है डिसीविंग यानी कि किसी को धोखा देना, यहाँ दिया हुआ है किसी से फ्रेंडली होना, यहाँ दिया गया विदाउट होप यानी बिना किसी आशा के, बिटरली हॉस्टाइल, हॉस्टाइल यानी क्या होता है दुश्मनी, एक दूसरे से दुश्मनी रखना, तो बिटरली दुश्मनी यानी कि किसी से दोस्ती ना रखना, उससे गुस्सा हो जाना और दुश्मनी कर लेना। तो ये इसका आंसर होगा बी, राइट। और ईडियम पढ़ने का सिर्फ एक ही तरीका है कि आप उसे लर्न करें और उसको अपने सेंटेंस में यूज़ करें। जितना ज़्यादा यूज़ करेंगे उतना ज़्यादा आप इसे याद रख पाएंगे। नेक्स्ट है वन वर्ड बताना है हमें विच मीन्स द सेम, है ना। तो one word, a person, animal और प्लांट। यहाँ तक हम पढ़ते हैं ना पर्सन, एनिमल, प्लांट, तो हमें क्रिएचर जा, लग जाता है, लेकिन हमें आगे भी देखना पड़ेगा क्योंकि क्रिएचर से इसका कोई लिंक नहीं है। Much below the usual height, usual height से बहुत छोटा कोई क्रिएचर, कोई पर्सन, जैसे मान लीजिए एवरेज हाइट सबकी इतनी है लेकिन कोई पर्सन सिर्फ इतना ही रह जाता है, किसी भी रीज़न से वो बढ़ नहीं पाया, तो उस छोटे पर्सन को हम लोग क्या बोलते हैं, हिंदी में बोलते हैं ना बौना, ठीक है। कौन होता है बौना? जिसकी हाइट नहीं बढ़ पाती, उसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, डार्फ कहते हैं। क्रिएचर आप लोगों को पता चल गया, witch a women with magical powers, a woman with magical powers witch और man, a man with magical powers. Magical powers के साथ अगर मैन है तो वो विजर्ड, और विच अगर वो मैजिकल पावर्स के साथ विमेन है तो मैं तो विच, ठीक है। मैन और मेल और फीमेल का कंसेप्ट है विच और विजर्ड में। तो ये वाला क्वेश्चन भी हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर फाइव। अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number six. If you park your car here, देखिए इफ लग गया है अगर किसी सेंटेंस में तो इसको हम बोलेंगे कंडीशनल सेंटेंस, और ये जो इफ है ये क्या होता है, ये कंडीशनल कंजंक्शन होता है, कंजंक्शन ऑफ कंडीशन बोला जाता है इसको, या कंडीशनल कंजंक्शन, ठीक है। तो if you park your car here, अगर आप अपनी कार यहाँ पार्क करते हैं, the traffic police has fined you, traffic police आप पर फाइन लगा देगी। तो ये कंडीशनल सेंटेंस है, और कंडीशनल सेंटेंस जो होते हैं वो थ्री टाइप्स के होते हैं। तो देखिए हम पहले कंडीशनल सेंटेंस देख लेते हैं। देखो कंडीशनल सेंटेंस थ्री टाइप के होते हैं, पर एक जीरो कंडीशनल और होता है जिसको जनरली लोग अवॉइड कर देते हैं, हमें पढ़ लेना चाहिए। तो फोर टाइप्स ही मानिए आप, फोर टाइप्स के होते हैं जिसमें इफ क्लॉज यानी कि इफ की जगह कभी आ, कोई और भी कंडीशन आ जाएगा, लेकिन उसको हम कंडीशनल क्लॉज बोलते हैं, और दूसरा क्लॉज जो होता है वो मेन क्लॉज होता है। तो और ये दोनों बाद में भी आ सकते हैं, if you invite me I will come, या I will come if you invite me, दोनों एक तरीके से होते हैं। जीरो कंडीशन क्या होता है जिसमें दोनों तरफ प्रेजेंट टेंस रहता है, if you heat the water it boils, ठीक है, तो दोनों में प्रेजेंट टेंस आता है। और अगर जो दूसरा वाला कंडीशन है जिसको प्रेजेंट बोलते हैं पॉसिबल कंडीशनल, इसमें दोनों, इसमें प्रेजेंट सिंपल आता है इफ क्लॉज में, और मेन क्लॉज में फ्यूचर सिंपल आता है। दूसरा जो पास्ट वाला है इसमें पास्ट सिंपल आएगा इफ क्लॉज में, पास्ट सिंपल यानी कि वर्ब का सेकंड फॉर्म, ठीक है, पास्ट सिंपल यानी कि वर्ब का second form, verb second आएगा और यहाँ पे हमेशा वुड प्लस वर्ब फर्स्ट आएगा, ठीक है। कंडीशनल की सबसे अच्छी बात यह है कि ये टेबल अगर आपको याद रहे तो आप कभी इसमें मिस्टेक नहीं करेंगे। कभी ऐसा नहीं होता कि यहाँ प्रेजेंट सिंपल है और इधर वाले में किसी किसी पर्टिकुलर केस में would plus have plus verb third लगा दे, no, it's not like that. आपके लिए ये टेबल बहुत सफिशिएंट है। ये टेबल आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। और पास्ट परफेक्ट होगा उसमें क्या होगा, हैड प्लस वर्ब थर्ड एक तरफ आएगा और दूसरी तरफ हमें would have plus third verb लगानी पड़ेगी। एक बात जो यहाँ नोट करने वाली है वो ये है कि इफ क्लॉज में कभी भी वुड नहीं आता है और जनरली एग्जाम में ऐसा एरर दे दिया जाता है, तो ये भी ध्यान रख लीजिए, आप नोट भी कर सकते हैं इस पॉइंट को। आ जाइए हमारे क्वेश्चन में वापस चलते हैं। If you park your car here, अगर आप अपनी कार यहाँ पार्क करते हैं, the traffic police dash you, ठीक है। अब यहाँ देखते हैं, अगर आप अपनी कार यहाँ पार्क करते हैं तो अभी हम देखिए क्या ये जीरो कंडीशनल है। जीरो कंडीशनल में क्या आता है, साइंटिफिक फैक्ट आ सकते हैं या फिर यूनिवर्सल ट्रूथ आ सकता है। तो क्या ये साइंटिफिक फैक्ट है कि अगर आप अपनी कार यहाँ पार्क करते हैं? नहीं है, तो दूसरा होगा प्रेजेंट। इफ में प्रेजेंट टेंस है ना, इफ में प्रेजेंट टेंस है तो दूसरे वाले में हमें चेंज करना है, फ्यूचर सिंपल में आएगा। और सेंटेंस देखिए यहाँ पे कोई अंडरलाइन नहीं है, अंडरलाइन कहाँ पे है, अंडरलाइन यहाँ है, यानी कि हमें सिर्फ इस पार्ट को चेंज करना है, इधर के पार्ट में कोई एरर नहीं है। तो इफ वाले में हमें प्रेजेंट टेंस दिया गया है, प्रेजेंट सिंपल दिया गया है, प्रेजेंट सिंपल है ये हम कैसे पता कर रहे हैं, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म दिया गया है यू के साथ, है ना, तो वर्ब फर्स्ट दी गई है, तो इधर क्या होगा, हमें हैज का यूज नहीं करना है, फ्यूचर सिंपल का यूज करना है। फ्यूचर सिंपल का यूज कैसे करेंगे, फाइन यू, ये प्रेजेंट सिंपल है, ये फ्यूचर सिंपल है, ये पास्ट टेंस है और नो इंप्रूवमेंट गलत हो चुका है। तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पे, the police will fine you. अगर आप यहाँ पे पार्क करेंगे तो पुलिस आप पे फाइन लगा देगी, राइट। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। Next question, his company has the dash of, यहाँ देखिए अप्रोप्रिएट वर्ड का चुनाव करना है हमें, चार वर्ड्स दिए गए हैं, कौन सा वर्ड सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट है। His company has the dash of producing the best cricket balls in the country. उसकी कंपनी जो है उसमें डैश है, या तो ब्रांड है, या ओपिनियन है, या पोजीशन है, या या रेपुटेशन है। द है, द आर्टिकल है और आर्टिकल है, इसके बाद हमेशा क्या आता है, नाउन आता है। ये देखिएगा, ध्यान रखिएगा कि इनमें हमें नाउन ही चुनना है। Of producing the best cricket balls in the country, country में बेस्ट क्रिकेट बॉल्स को बनाने का उसकी कंपनी का डैश है। ब्रांड क्या होता है, ब्रांड एक पर्टिकुलर कंपनी को बोला जाता है, जैसे Nike is a brand, particular brand है ना, पर्टिकुलर कंपनी का नाम है, तो पर्टिकुलर कंपनी हो गई। तो इसकी कंपनी हैज द ब्रांड नहीं, गलत हो जाएगा। ओपिनियन, ओपिनियन यानी क्या होता है, व्यू होता है, व्यू है, विचार है, पर्सपेक्टिव है, ये होता है ओपिनियन। पोजीशन, पोजीशन एक पर्टिकुलर सिचुएशन, एक सर्टन सिचुएशन।
ठीक है। और एक होता है रेप्यूटेशन। रेप्यूटेशन यानी इमेज, उसकी कंपनी का है एक रेप्यूटेशन है, उसकी कंपनी को एक रेप्यूटेशन मिली हुई है, has the image of producing the best cricket balls in the country. तो रेप्यूटेशन इसका आंसर होगा। बाकी सब बहुत ज़्यादा मिलते हुए शब्द दिए जाते हैं, लेकिन हमें बिल्कुल अप्रोप्रिएट वर्ड का चुनाव करना होता है, जो कि यहाँ पे हम किसको चुनेंगे, रेप्यूटेशन को चुनेंगे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं अब हम। स्कैर्स, यहाँ पे हमें एंटोनिम चुनना है। स्कैर्स, स्कैर्स यानी क्या होता है, फ्यू, वेरी लेस है ना, कम के लिए आता है, सेल्डम ना के बराबर के लिए। फ्यू यानी भी ना के बराबर होता है, स्कैंटी यानी भी ना के बराबर होता है, फ्यू यानी भी ना के बराबर होता है, और स्केर्स यानी भी ना के बराबर होता है। ना के बराबर है, इसका हमें ऑपोजिट ढूंढना है। ऑपोजिट क्या होगा, प्लेंटीफुल होगा, जिसका अर्थ क्या होता है, मैनी, सेवरल या अम्पटीन, यानी कि बहुत सारे, राइट। तो बहुत सिंपल है ये, बहुत ज़रूरी नहीं है हर बार इतना सिंपल आए, पर हमें बेस्ट के लिए अपने आप को तैयार करना है। नाउ अब हमारा नेक्स्ट सेक्शन आ गया। देखिए यहाँ पे क्या है, एक छोटा सा क्लोज टेस्ट है और इस क्लोज टेस्ट पे हमें ये 1 2 3 4 5 क्वेश्चंस करने होते हैं। बड़ा टफ है, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन इसके लिए करना बहुत ज़रूरी होता है। स्टार्ट करते हैं पढ़ना। सियोल सिटीज गवर्नमेंट, सियोल का सिटी जो है, सियोल सिटी की government, Seoul city government, Seoul city की जो गवर्नमेंट है इज आस्किंग पीपल, वो पूछ रही है किससे, पीपल से, लोगों से, क्या मदद के लिए पूछ रही है, है ना। आस्क, आस्क यानी कहना भी होता है बहुत पोलाइट मैनर में, कहने के लिए आस्क का यूज़ किया जाता है। तो कह रही है लोगों को हेल्प करने के लिए, टू करेक्ट, करेक्ट करने के लिए क्या करेक्ट करना है, poorly translated street signs. Street signs जो कि बहुत पुअरली ट्रांसलेटेड है, जो कि बहुत बैडली, पुअरली का मतलब बुरी तरीके से बैडली ट्रांसलेट किए गए हैं, उनको बदलने के लिए, उनको सही करने के लिए कह रही है। With prizes on offer, with prizes, उन पर प्राइजेस भी रखे गए हैं। Offer for dash who spot the most errors, जो सबसे ज़्यादा एरर्स ढूंढेगा उसके लिए प्राइजेस भी रखे गए हैं। देखो इसको पढ़ना है हमें, इसका आंसर ढूंढना है, क्या होगा यहाँ से ढूंढेंगे। Seoul cities government is asking people for help, किससे पूछ रही है, लोगों से पूछ बोल रही है, है ना। तो with prizes on offer for, दिमाग हमें बिल्कुल खोल के रखना है इसको, सारे आंसर्स यहाँ हिडन होते हैं। With prizes on offer, offer, इस ऑफर पर प्राइजेस मिल रही है फॉर पीपल, फॉर पीपल आना चाहिए यहाँ पे, है ना। अब देखो पीपल तो ऑप्शन में है नहीं, इसका क्या सब्स्टिट्यूट रहेगा, for people who spot the, देखो यहाँ पे स्पॉट्स नहीं लिखा हुआ है, स्पॉट्स होता ना बेटा तो हमें पता चल जाता हमें सिंगुलर ढूंढना है, हमें सिंगुलर नहीं ढूंढना, प्लूरल ढूंढना है। तो सबसे पहले तो क्या काट दो, ये दिस काट दो और दैट काट दो, दोनों किसके लिए होते हैं, सिंगुलर के लिए होते हैं।
ठीक है, एलिमिनेट हो गए दो पॉइंट्स। अब हमें सिर्फ दो में से चुनना है, एक दीज और एक दोज। अब देखिए, people who spot the most errors, वो लोग जो सबसे ज्यादा गलतियां ढूंढेंगे उनके लिए प्राइज है। तो कौन से लोग वो? These, this, that, these, those, सारे डेमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव होते हैं। दिस और दीज जो हमें दिखाई दे रहा है पास है उसके लिए, नियर के लिए हम लोग दिस और दीज का यूज करते हैं। तो दीज प्लूरल के लिए यूज तो होता है, लेकिन नियर या फिर दिखाई देने वालों के लिए होता है ना, नियर या क्लोज टू अस या जो कि हमारे सामने हो, ठीक है, उसके लिए। लेकिन क्या यहाँ पे पीपल दिखाई दे रहे हैं वो वाले जो चुनेंगे नहीं दिखाई दे रहे हैं, तो we will not go for these, हम किसके लिए जाएंगे? दोज के लिए। तो पहले का जो आंसर होगा people offer for those who spot the most errors, जो सबसे ज्यादा एरर्स ढूंढेंगे उनके लिए प्राइस भी रखा गया है। नेक्स्ट देखिए, it's running dash two week campaign. Campaign यानी क्या होता है? अभियान। It is running, it is, it is, apostrophe S हमेशा इज के लिए आता है, और अगर इट्स लिखा जाता है इट्स, तो ये पोजेशन है उसका, इसका मतलब होता है इसका। It is running dash two week campaign, ये टू वीक कैंपेन चला रही है। अब देखिए ऑप्शंस देखिए, इसके ऑप्शंस क्या है? N A the one, option से पता चल रहा है एक, है ना, एक आएगा, यहाँ पे क्या आएगा? एक। अब एक के बहुत सारे फॉर्म है तो एन तो आएगा नहीं क्योंकि टू है, तो सबसे पहले हमने किसको काटा? एन को काटा। और द क्यों नहीं आएगा? द कब आता है? जब हम किसी या तो स्पेसिफिक की बात करें या किसी रेफर्ड की बात करें, क्योंकि पहले किसी कैंपेन का नाम अभी तक पहले आया, पहली बार आ रहा है, तो पहली बार आ रहा है, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, द का यूज नहीं करेंगे और एन हम ऑलरेडी काट चुके हैं। तो अब हमें बच रहा है ए और वन, ठीक है, तो वन यानी भी एक होता है और ए यानी भी वन एक होता है, ठीक है। अब हम किसको चुनेंगे? It is running a two week campaign या वन टू वीक। वन का भी यूज करते हैं जब हमें काउंटिंग करनी हो, one two week campaign, two two week campaign, ऐसे नहीं। ये बताया जा रहा है, ये सिर्फ इसका इन्फॉर्मेशन दिया जा रहा है कि एक टू वीक कैंपेन स्टार्ट किया जाता तो वन ही काउंटिंग के लिए नहीं है, इसलिए वन नहीं आएगा। Right answer is a. It is running a two week campaign calling on Koreans and foreigners, Korea के लोगों को भी एज वेल एज फॉरेनर्स को भी। एक सेकेंड, हम इसके ऑप्शंस देख लेते हैं नेक्स्ट वाले के। देखिए नेक्स्ट वाले का ऑप्शन क्या है?
अलाइक एक जैसा, सिमिलरली एक जैसा, दोनों। Likely, likely means about to, तो ये यहाँ पे नहीं आएगा। सेम तो यहाँ पे नहीं आएगा क्योंकि ये, आ, पहले हम इसको सेंटेंस को पढ़ते हैं। एक टू वीक कैंपेन चला रहे हैं कॉलिंग ऑन, जो कि कॉल कर रहे हैं कोरियंस और फॉरेनर्स को। अच्छा, एक जैसे, एक कोरियंस को भी उतनी इंपॉर्टेंस मिल रही है जितनी फॉरेन को भी मिल रही है, दोनों को मिल रही है। तो यहाँ देखिए दोनों का मतलब एक ही है, अलाइक का और सिमिलरली का, और लाइकली का मतलब होता है अबाउट टू, और सेम मतलब कोई दो चीज़ एक जैसी। तो यहाँ पे दो चीज़ एक जैसी नहीं है तो सेम वाला ऑप्शन तो हमारा कट गया है और लाइकली भी कट गया है। पर यहाँ आते हैं जब हम स्टक हो जाते हैं कि अलाइक भी है और सिमिलरली भी है, तो अलाइक हमारा क्या है, एडजेक्टिव, और सिमिलरली क्या है, एडवर्ब है। ठीक है, तो अब क्या आएगा यहाँ पे, एडजेक्टिव आएगा या एडवर्ब आएगा? बस ये देखिए कहाँ स्टक हुए हैं, हमें पार्ट ऑफ स्पीच पता होने चाहिए। It is running a two week campaign calling for on Koreans and foreigners dash to keep their eyes peeled for dash. Okay, तो फॉरेनर्स and कोरियंस दोनों नाउन है। नाउन को डिस्क्राइब करने के लिए कई बार एडजेक्टिव उनके बाद में आ सकता है, तो यहाँ पे एडजेक्टिव आएगा, एडवर्ब की कोई प्लेस नहीं है क्योंकि इसके पहले वर्ब नहीं आया है। तो अलाइक यहाँ पे आंसर होगा। अलाइक के बाद अब हम आ गए हैं नेक्स्ट पार्ट पे। देखिए alike to keep their eyes peeled for, peeled for, peeling करना यानी क्या होता है, वैसे तो छिलका उतारना होता है किसी चीज का, है ना, पर यहाँ पे आईज को अगर पील फॉर, फॉर कर देंगे तो ओपन कर देंगे, फ्रेजल वर्ब है ये। To keep their eyes peeled for, to keep their eyes open for dash in English, English में dash in English, Japanese and Chinese text. English के टेक्स्ट में, जापानीज के टेक्स्ट में और चाइनीज के टेक्स्ट में उनको क्या करना है, मिस्टेक्स निकालनी है, राइट। और उनको अपनी आईज कैसे रखनी है, उनके लिए आईज उनकी उनको ओपन रखनी है। तो ऑप्शन देख लेते हैं अब हम। पहला है मिस्टेक्स, कि उनको मिस्टेक्स के लिए अपनी आईज ओपन रखनी है, या तो मिस्टेक्स हो सकता है, या गफॉज होता है। गफॉ क्या होता है, देखो गफा यानी क्या होता है, बहुत ज़्यादा हंसना, है ना, नॉइजीली हंसना, तो इसका कोई सेंस नहीं है यहाँ पर। ओवरसाइट यानी ओवरलुक कर देना, नज़रअंदाज कर देना। और ब्लंडर यानी बहुत बड़ी गलती, जिसकी बहुत ज़्यादा बड़ी गलती, तो बहुत ज़्यादा बड़ी गलती नहीं, यहाँ पे क्या है, टेक्स्ट में गलती ढूंढनी है, तो हमें क्या होगा, मिस्टेक्स होगा, कि उन्हें क्या करना है, मिस्टेक्स के लिए अपनी आईज कैसी रखनी है, ओपन रखनी है। The Korea Times reports there is a, अभी ऊपर आया था इज आता है apostrophe S, there is a dash focus reports, उसके बाद देखते हैं there is a dash focus on public transport signs, maps and information signs as historic sites. There is a dash focus, dash focus है, सबसे ज़्यादा जो फोकस है वो किस पे, पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे, मैप्स पे, इंफॉर्मेशन साइट्स पे, मतलब जिससे कि कोरिया का इंसल्ट ना हो, इमेज खराब ना हो, उन सारी चीज़ों पे जिस पे टूरिस्ट की नज़र जाती है।
इंपॉर्टेंट, पर्टिकुलर, मेटिकुलस और सिग्निफाइंग। सिग्निफाइंग और इंपॉर्टेंट दोनों एक ही वर्ड है, जब दो ऑप्शन एक जैसे आ जाते हैं तो पता है कि ये दोनों, दोनों का पार्ट ऑफ स्पीच एक है तो नहीं यूज होगा। पर्टिकुलर यहाँ पे यूज होगा। देखिए पर्टिकुलर यानी क्या होता है, स्पेसिफिक, विशेष। तो विशेष ध्यान कहाँ दिया गया है, विशेष फोकस है किस पे, पब्लिक ट्रांसपोर्ट साइंस पे, मैप्स पे और इंफॉर्मेशन साइंस पे, हिस्टोरिक साइट्स पे जो लगे हुए हैं, as part of a drive to improve the experience of foreign tourist in South Korean capital. कि साउथ कोरियन के कैपिटल में फॉरेन टूरिस्ट वाली जितनी भी जगह उन पे स्पेसिफिक ध्यान दिया गया है, फोकस दिया गया है। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, बी होगा। तो हमारा पैसेज जो है, कॉम्प्रिहेंशन जो है, क्लोज टेस्ट जो है वो खत्म हो गया है। इसके बाद अब टाइम है हमें आगे बढ़ने का। अब हम आगे क्वेश्चन नंबर 14 पे। क्वेश्चन नंबर 14 क्या है, ईडियम है। जैसा मैंने आपको पहले बताया ईडियम तो पहले भी आ चुका था, तो ये सारे क्वेश्चन 2 आते हैं। इडियम्स हैं, सिनोनिम्स हैं, एंटोनिम्स हैं, टू टू आते हैं, अलग अलग स्पेस पे आ सकते हैं। To play ducks and drakes, ducks and drakes क्या होता है, रेकलेसली। रेकलेसली मतलब केयरलेसली होता है, तो to use something very carelessly, ये इसका आंसर होगा। टू एक्ट क्लेवरली नहीं, to change places, to be friendly नहीं। यहाँ पे देखो इडियम्स पे इतना फोर्स नहीं, मतलब मैं ग्रामेटिकली कुछ नहीं बता सकती, और इडियम and फ्रेजेस जो होते हैं वो हमें यूसेज से ज़्यादा समझ में आते हैं, तो आप इन्हें यूज़ करते रहिए और आप इन्हें समझते रहिए। मतलब सिर्फ ये है कि हम लर्न करें और इनको यूज़ करते रहें, राइट। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर, हमें आइडेंटिफाई करना है कि किस सेंटेंस, किस पार्ट में एरर है। तो cyclone Idai killed at least 115 seven people in Zimbabwe and Mozambique, although it tore across southern Africa. Cyclone Idai जो था, इदाई नाम का जो साइक्लोन था, उसने 157 लोगों को जिम्बाब्वे में क्या कर दिया, किल कर दिया, मार दिया। and मोजाम्बिक में भी, मोजाम्बिक में भी, although it tore across southern Africa, हालांकि ये टोर अक्रॉस हुआ था पूरे स-, पूरे, इसने पूरे सदर्न अफ्रीका को हिला दिया, ऐसा बोल रहा है। तो ऑल्दो क्यों, ऑल्दो यानी तो हालांकि होता है, ये तो इन्फॉर्मेशन दे रहा है कि साइक्लोन आया इदाई जिसने कि 157 लोगों को हिला दिया। तो ऑल्दो जो है इस वाले पार्ट में एरर है, बाकी पूरा सही है, ठीक है। आते क्वेश्चन नंबर 17 पर। देखिए क्वेश्चन नंबर 17 क्या है, रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड हमें यूज करना है, हमें देखना है कि कौन सा वर्ड रॉन्गली स्पेल्ड है। तो जो हमारा वर्ड है एक्सपायर, एक्सपायर सही है, एक्सपायर हो जाना यानी चीज़ें ख़राब हो जाती है उसको बोला जाता है। डेथ के लिए भी यूज़ किया जाता है but it doesn't look nice. Expire word हमें डेथ के लिए नहीं यूज़ करना चाहिए। एक्सप्लिसिट मतलब जिसको एक्सप्लेन किया जा सके या एक्सप्लेनेबल। एक्सप्लोड यानी क्या होता है, एक्सप्लोड होना यानी कि कुछ फट जाना, विस्फोट हो जाना।
ब्लास्ट हो जाना। और एक्सप्लॉइट, एक्सप्लॉइट जो है ना, एक्सप्लॉइट यानी होता है शोषण, यानी कि किसी को गलत तरीके से इस्तेमाल करना, एक्सप्लॉइट करना, है ना, यूज करना। तो this is right. Here E is extra, E जो है ना वो एक्स्ट्रा है इसमें, या ये इसलिए जो हमारा राइट आंसर होगा वो डी होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एक्सपेंशन है, एक्सपेंशन का एंटोनिम देना है हमें। एक्सपेंशन क्या होता है? एक्सपेंड से बना हुआ है, और एक्सपेंड यानी क्या होता है? कोई भी चीज़ को बढ़ाना, एनलार्ज करना, बड़ा करना, एक्सपेंशन बढ़त होता है। कंप्रेशन, कंप्रेस करना, सिकुड़ना, छोटा कर देना। ऑगमेंटेशन बड़ा करना, एक्सटेंशन बड़ा करना, इन्फ्लेटेशन, इन्फ्लेशन है, इन्फ्लेशन यानी इन्फ्लेशन है, इन्फ्लेशन क्या होता है? सडन राइज होना, बढ़ना एकदम से, मतलब मार्केट के लिए होता है ये टर्म। तो एक्सपेंशन था, कंप्रेशन इसका राइट आंसर होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। Select the word which means the same as the group of words. Okay, मतलब कि वन वर्ड है, a student, second one word है, एक हमने पहले ही कर लिया था। A student who idly और without excuse absent himself और हरसेल्फ फ्रॉम स्कूल, स्कूल से बिना कुछ रीजन दिए बाहर रहना, एब्सेंट रहना, ठीक है। तो इटिनरेंट, इटिनरेंट जो यात्रा करते हैं बहुत ज़्यादा यात्री, उन्हें बोला जाता है। माइग्रेंट, एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जाना। बैग्रेंट क्या होता है? बैग्रेंट होते हैं, बैग्रेंट क्या होता है? बैगाबॉन्ड सुना होगा आपने, है ना। बैगाबॉन्ड क्या होता है? One who has no home no job, ऐसे ही रहता है जो बिना हाउस के इधर उधर कहीं भी, वो वैग्रेंट होता है। ट्रॉन्ट होता है बहाने बनाना, ट्रॉन्ट करना, बहाने बनाना, और विदाउट एनी एक्सक्यूज एब्सेंट रहना, यानी कि बच्चा जो कि किसी भी रीज़न के या किसी भी एक्सक्यूज के स्कूल से गा-, गायब रहे या खाली रहे, फ्री रहे, तो उसको ट्रॉन्ट बोला जाता है। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन पे अब हम आ गए हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, करेक्ट एक्टिव फॉर्म देखना है हमें ना। एक्टिव फॉर्म यानी कि पैसिव दिया हुआ होगा। एवरी पासिंग व्हीकल, ये ऑब्जेक्ट होगा क्योंकि हमारा, अ, पैसिव है तो पैसिव में सब्जेक्ट जो है वो ऑब्जेक्ट बन जाता है। तो अब हमें इसको स-, इस, ये यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, इसको हमें ऑब्जेक्ट की प्लेस पे रखना है। मतलब यहाँ ये सब्जेक्ट का काम कर रहा है लेकिन एक्चुअली में ऑब्जेक्ट है, तो वापस इसको ऑब्जेक्ट की प्लेस पे रखना है, है ना। Every passing vehicle was being thoroughly checked, being thoroughly checked यानी देखो आईएनजी को बीइंग बना दिया जाता है, आपको पता है, है ना। और एक्टिव से पैसिव बनाते समय हेल्पिंग वर्ब उसी टेंस का यूज किया जाता है, यानी कि कौन सा टेंस है ये? पास्ट सिंपल टेंस है, है ना। वॉज बीइंग पास्ट कॉन्टिन्यूअस हो गया, तो हमें इसको पास्ट कॉन्टिन्यूअस में चेंज करना होगा। Thoroughly checked by the guards, किसके द्वारा चेक किया जाता है? गार्ड्स के द्वारा। तो द गार्ड से स्टार्ट होगा, द गार्ड से स्टार्ट होगा। ये तो चेंज, ये तो गलत हो गया, ठीक है, एक ऑप्शन तो वैसे ही रिजेक्ट हो गया। अब हमें देखना है कि टेंस कौन सा मिल रहा है। इसमें हैव बीन लिख दिया गया है जो गलत है, इसमें वर तो सही है लेकिन एवरी पासिंग इसको हम पहले ही नेग्लेक्ट कर चुके हैं। पास्ट पास्ट कॉन्टिन्यूअस करना है यानी कि वॉज और फिर हमारा वर्ब क्या है? चेक, चेकिंग हो जाएगा, है ना। अब क्योंकि गार्ड्स है तो वॉज की जगह क्या आएगा? वर चेकिंग। तो हमें सिर्फ वर चेकिंग ढूंढना है। इसमें वर चेकिंग था लेकिन इसको हम ऑलरेडी काट चुके हैं, इसमें हैव लगा दिया इसलिए गलत है। इसमें वर है और चेकिंग है, एडवर्ब जो है वो हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में यहाँ पे, अ, दिया हुआ था, देखिए गिवन सेंटेंस में, दिया हुआ था इसलिए इसको यहाँ पे लिया गया है, were thoroughly checking every passing vehicle. तो देखो द गार्ड्स, ये रहा द गार्ड्स, द गार्ड्स जो लास्ट में था, द गार्ड्स क्या कर रहे थे वो, were checking, was being checked है तो were thoroughly checking every passing vehicle, ये रहा ऑब्जेक्ट जो वापस ऑब्जेक्ट की प्लेस पे आ गया, राइट। तो डी इसका राइट होगा आंसर। इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है करेक्ट पैसिव फॉर्म फिर से चुनना है हमें, यहाँ पे एक्टिव दिया है, पहले पैसिव दे दिया था। Do not buy, do not यानी कि इंपेरेटिव सेंटेंस है, ये इंस्ट्रक्शन दे रहा है कि ऐसा मत करो, क्या मत करो, do not buy medicine without the doctor's prescription. Doctor की प्रिस्क्रिप्शन यानी सलाह के परामर्श के बिना मेडिसिन मत खरीदो, ठीक है। तो मेडिसिन शुड नॉट बी, ठीक है, जब भी ये इंपेरेटिव सेंटेंस होता है तो ऐसा नहीं करो, इसको हम करना चाहिए में लिख देते हैं, तो शुड नॉट बी बॉट, ये इसका आंसर हो जाएगा। Might not, possibility, need not और कुड नॉट तो पास्ट के लिए आता है, और नीड नॉट ऐसा करने की जरूरत नहीं है, तो ये नहीं आएगा। इसका आंसर क्या होगा, सब में फुल स्टॉप मिसिंग था। Medicine should not be bought without the doctor's prescription, A इसका आंसर हो जाएगा। देख लीजिए डू नॉट बाय व्हाट, देखो इंपेरेटिव सेंटेंस में सब्जेक्ट यहाँ पे मिसिंग रहता है और हमें अंडरस्टूड रहता है कि यू आएगा तो सब्जेक्ट हो गया, ये पूरा वर्ब है, ये ऑब्जेक्ट है, इसीलिए हमारा जो सेंटेंस है ना वो मेडिसिन से स्टार्ट हो रहा है। देखिए मेडिसिन, फिर इसको हम लोग इस वाले मॉडल को यूज करते हैं शुड नॉट, फिर मॉडल के साथ बी आता है, उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है, तो ये रहा वर्ब का third form, should not be bought, क्या नहीं बॉट करना चाहिए, मेडिसिन, फिर आगे जो एज इट इज लिखा हुआ विदाउट द डॉक्टर्स प्रिस्क्रिप्शन वो यहाँ पे आ जाएगा, right. Question number one nine twenty one हो गया है, लास्ट फोर क्वेश्चंस बचे हैं। To play ducks and drakes, to play ducks and drakes मतलब रेकलेसली यूज करना किसी चीज को, रेकलेसली मतलब without any care, carelessly use करना, तो डक्स एंड ड्रेक्स यानी केयरलेसली। इसको तो इडियम्स को हम कैसे कर सकते हैं, हमें सिर्फ इसको लर्न करना होगा प्रॉपर वे में, right. Cyclone Idai killed at least 157 people in Zimbabwe and Mo-, Mozambique, although it tore across southern Africa. देखिए साइक्लोन इदाई की बात कर रहे हैं जिसने एक सौ फिफ्टी, 157 लोगों को मार दिया जिम्बाब्वे और मोजाम्बिक में, although it tore across South Africa, जबकि, जबकि ये साउथ अफ्रीका, सदर्न अफ्रीका को भी इसने टोर कर दिया, तो यहाँ पे एंड आएगा, ठीक है, क्योंकि ये ऑल्दो तो जबकि होता है और जबकि क्या होता है कॉन्ट्रास्ट होता है, और कॉन्ट्रास्ट का मतलब है कि इस वाले सेंटेंस को ये किल कर रहा है, इसका कुछ विरोध कर रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है, आगे और इन्फॉर्मेशन दे रहा है यहाँ पे ऑल्दो जो है वो गलत है, नेक्स्ट पे आते हैं, स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 24। 24 पे सिनोनिम है, कोर्स है। कोर्स क्या होता है? वर्ब है और to force somebody to do something, force somebody to do something, किसी को फोर्स करना कुछ करने के लिए, ठीक है। तो फोर्स करना यानी प्रेशराइज, तो पता है कि प्रेशर करना यानी दबाव डालना, तो ये इसका सिनोनिम होएगा। लीव यानी छोड़ना, एन्चैंट यानी अट्रैक्ट करना, किसी को आकर्षित करना, ठीक है। और कजोल यानी क्या होता है एग्जैक्टली? कजोल यानी फुसलाना। जैसे पेरेंट्स होते हैं वो अपने बच्चों को फुसला के होमवर्क कराते हैं कि they cajole their kids, how they cajole, do this homework and we will provide, we will give you, या I will award you a chocolate, ऐसे करके। तो कजोल होता है वो, है ना, अपना काम करने के लिए लोगों को फुसलाना, राइट। तो ये कजोल होता है। 24 क्वेश्चन यहाँ पे पूरा हो चुका है, आंसर जिसका प्रेशराइज था। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 25, जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है, नो इम्प्रूवमेंट का क्वेश्चन है। The workers of this textile factory demand higher wages. ये जो डिमांड हायर वेजेस, ये जो डिमांड हायर वेजेस है ना, ये हमारा अंडरलाइन होना चाहिए था, यहाँ पे है नहीं, आप देख लीजिए, ये बोल्ड पार्ट है, ठीक है। तो हमें इसमें करेक्शन करना है। नो इम्प्रूवमेंट भी कर सकते हैं आप, अगर आपको लगता है कि ये बिल्कुल सही है तो नो इम्प्रूवमेंट। आइए चेक करते हैं इसको। The workers of this textile, इस टेक्सटाइल फैक्ट्री के वर्कर्स डिमांड कर रहे हैं, क्या डिमांड कर रहे हैं? हायर वेजेस, मतलब अपना जो आय है उसको बढ़ाने की मांग करें फॉर अ लॉन्ग टाइम, एक लंबे समय से। देखिए जब भी हमारे सेंटेंस में फॉर लगा होता है और उसके बाद टाइम आ रहा है, for plus for plus period of time अगर आ रहा है, ठीक है, ठीक है, पीरियड ऑफ टाइम यानी कि एक स्लॉट, मतलब लॉन्ग टाइम नहीं, लंबे समय से, 2 दिन से, 4 दिन से, 4 महीने से, ऐसे तो टाइम आ रहा है, पीरियड ऑफ टाइम आ रहा है, तो क्या होता है, हम हमेशा यहाँ पे जैसे प्रेजेंट सिंपल टेंस का यूज हुआ हुआ है ना, प्रेजेंट सिंपल, लेकिन जब भी फॉर आ रहा है और टाइम स्लॉट लेकर आ रहा है तो फॉर और टाइम स्लॉट किसमें होता है, परफेक्ट में, परफेक्ट टेंस में, ठीक है। तो हमें क्या यूज करना पड़ेगा, परफेक्ट टेंस यूज करना पड़ेगा। और परफेक्ट टेंस देखते हैं तो हमारा ये बी गलत हो गया है, ठीक है, बी को एलिमिनेट कर दीजिए। अब यहाँ पे क्या है, हैज है, परफेक्ट तो है लेकिन हैज लिखा हुआ है, लेकिन हमारा सब्जेक्ट कैसा है, प्लूरल सब्जेक्ट है, तो वर्ब कैसा होना चाहिए, प्लूरल होना चाहिए। क्या ये प्लूरल है? नहीं, ये सिंगुलर है और सिंगुलर है तो ये गलत हो गया, तो हमारा ए ऑप्शन भी यहाँ पे गलत हो गया है। सी ऑप्शन डिमांडेड है, डिमांडेड क्या है, पास्ट सिंपल है। क्या हमें पास्ट सिंपल की जरूरत है? फॉर के साथ पास्ट सिंपल नहीं आता है, या तो पास्ट परफेक्ट आता या प्रेजेंट परफेक्ट आता, तो ये भी गलत हो गया। यहाँ है हैव जो कि इसे मैच करेगा, have been demanding higher wages. अब देखिए यहाँ पे पास्ट परफेक्ट नहीं दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, प्रेजेंट परफेक्ट नहीं दिया हुआ, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस दिया हुआ है, जो कि हम दोनों यूज कर सकते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस और प्रेजेंट परफेक्ट दोनों। कंटिन्यूअस जुड़ जाता है तो मतलब वो अभी भी डिमांड कर रहे हैं, पहले से ही कर रहे थे और अभी भी कर रहे हैं, और अगर प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस नहीं होता तो वो डिमांड कर रहे हैं, वो कर चुके हैं डिमांड, ऐसा हो जाता है ना। तो कर रहे हैं के लिए क्या आ जाएगा, have been demanding higher wages. तो ये सही है यहाँ पे आंसर। June 4th को 2019 में जो एग्जाम हुआ है सीजीएल का, उसके '2nd shift को जो प्री का एग्जाम हुआ था उसको हम लोग यहाँ पे, अ, डिटेल डिस्कशन कर रहे हैं। मीन्स हम लोग क्या कर रहे हैं, हर क्वेश्चन का आपको solution plus why that solution और उसके जो और ऑप्शन है उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। एसएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फेज है, क्योंकि मैं आपको यहाँ दिखाने वाली हूँ कि देखिए कैसा, जैसे '1st shift में जो क्वेश्चन आया था वो, वो एज इट इज उठ के '2nd shift में, और जो फर्स्ट डे क्वेश्चन आया वो एज इट इज उठ के सेकेंड डे में या थर्ड डे में या फोर्थ डे में, हर रोज लगातार एक जैसे क्वेश्चंस आए और क्वेश्चन का पैटर्न लगभग बहुत ज़्यादा सेम है। इवन क्वेश्चन में जो ग्रामेटिकल एरर है वो '1st shift में जो आई थी वही ग्रामेटिकल एरर '2nd shift में उठकर आ गई। तो इन दिस मैनर बहुत सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा सेम है, तो आपको ये बहुत ज़रूरी है कि आप सॉल्यूशंस पे ध्यान दें और सॉल्यूशन में क्या एरर, कैसे एरर कैसे फाइंड आउट करना, ये सब कुछ पे आप ध्यान दें तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल करेगा प्रे ये आपके प्रिपरेशन में। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारा सोल्यूशन। देखिए जो शुरू हो रहा है क्वेश्चन नंबर 1 क्या है, select the antonym of the given word. जो लोग पहली बार देख रहे हैं उन्हें मैं बता दूं कि दो एंटोनिम, दो सिनोनिम, दो इडियम फ्रेजेस और दो, अ, स्पेलिंग वाले और दो वन वर्ड वाले, यानी कि ये सारा रोल जो है ये पूरा वोकैब का 10 क्वेश्चन यानी 20 मार्क्स वोकैब प्ले करती है। तो हमारा डेली वोकैब सेशन चलता है। उसके अलावा हम one word, one word, idioms, phrasal verbs, इन सब के लिए भी अलग क्लासेस चलाते हैं, तो आप हमारे उन सेशंस को ज़रूर देखिए, वहाँ पे आपको इनसे रिलेटेड जो वर्ड्स हैं वो ज़रूर मिलेंगे और आप अपने वर्ड्स की अच्छे से प्रैक्टिस कर पाएंगे। तो सबसे पहले है एंटोनिम। अब एंटोनिम जानने के लिए हमें सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि जो टेंडर वर्ड है इसका मीनिंग क्या होता है। देखिए टेंडर यानी टेंडर फीलिंग, टेंडर टच, यानी कि एक सॉफ्ट टच, एक सॉफ्ट सी, एक अच्छी सी, एक क्वीट क्यूट सी, एक वार्म सी, एक जेंटल सी, एक प्लेजरेबल सी फीलिंग, राइट। तो एडजेक्टिव है ये टेंडर, जिसका मतलब होता है सॉफ्ट, लविंग, काइंड, किंडर, ये सारे वर्ड्स है ना। तो सॉफ्ट है, वार्म है, जेंटल है, ये सारे क्या है, इसका सिनोनिम है, एडजेक्टिव है, और ये सब क्या है, सिनोनिम है। और एक लास्ट वर्ड जो है यहाँ पे वो है रफ। तो सॉफ्ट है, कोई चीज़ बहुत सॉफ्ट है, वेलवेट है, तो आपको अच्छा सा लग रहा है, और एक सरफेस है जो रफ है, तो would you like that? No. तो यहाँ पे सॉफ्ट, वार्म, जेंटल और टेंडर एक ही सेंस दे रहे हैं, लेकिन रफ जो है वो अलग सेंस दे रहा है, यानी कि I was, I was, uh, excelled, I was excited, I was incited with the soft Touch, soft feeling he gave me, है ना। तो टेंडर, सॉफ्ट, वार्म, जेंटल तो उसमें हो जाएगा और रफ इसका ऑपोजिट हो जाएगा। फर्स्ट क्वेश्चन हमने कर लिया है, दूसरा क्वेश्चन देखेंगे। देखो दूसरा क्वेश्चन, अभी पहला हमने एंटोनिम किया था लेकिन दूसरा एंटोनिम नहीं है। यहाँ पे दूसरा क्या है, which means the same as the group of the words, मतलब ग्रुप के लिए वन वर्ड, यानी कि वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, यानी कि बार बार ये हमें क्या करता है, क्वेश्चन का सीक्वेंस ऐसा रखा गया है कि बार बार हम डेविएट होते हैं, पहले सिनोनिम फिर एंटोनिम या फिर वन वर्ड या फिर कुछ और, कुछ भी आता है तो सीक्वेंस बिल्कुल भी सेम नहीं रहता। और मैं आपको बता दूं, और ये बहुत अच्छी इंपॉर्टेंट लाइन है जो मैं आगे बोलने जा रही हूँ। आप यहाँ पे ऑप्शंस देखिए, सिर्फ ऑप्शन देखिए, ट्रुआंट, वैग्रांट, इटिनरेंट और माइग्रेंट। अगर आपने शिफ्ट वन के पेपर को देखा है तो उस पेपर को फिर से दोबारा देखिए और कंफर्म करिए कि वहाँ पे जो वन वर्ड आया था उसमें यही चारों ऑप्शन आए थे और वहाँ पूछा गया था ट्रुआंट, यानी कि the one who keeps himself absent from the school without any notice और एक्सक्यूज, कुछ भी बताए बिना जो स्कूल से गायब रहते हैं उसको ट्रुआंट कहते हैं। ये वाला वर्ड आया था वहाँ पे, ट्रॉन्ट भी बोला जाता है इसको। और वैग्रेंट यहाँ पे जो पूछा गया है वो वैग्रेंट के लिए पूछा गया है, इटिनरेंट और माइग्रेंट का कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया अब तक, यानी कि वही चारों ऑप्शन है जो शिफ्ट वन में आए थे, वही चारों शिफ्ट टू में भी आ गए, बस वन वर्ड का सेंटेंस चेंज हो गया, राइट। तो देखते हैं question, a person without a settled home, एक ऐसा पर्सन जिसका कि सेटल होम नहीं होता, कोई रेगुलर वर्क नहीं होता, who wanders, who roam around, घूमता रहता है from one place, from place to place and lives by begging, जो भीख मांग के काम चलाता है और इधर उधर कहीं भी रह लेता है, इसको हम क्या कहते हैं, वेगाबॉन्ड। और ऐसे लोगों को हम घुमक्कड़, हिंदी में कहते हैं ना घुमक्कड़, तो वेगाबॉन्ड या वैग्रेंट कहते हैं इसको, है ना। तो यहाँ पे वैग्रेंट है, वेगाबॉन्ड, सेम सा ही स्ट्रक्चर है इन दोनों का। तो बी इसका आंसर होगा। सी में इटिनरेंट है, itinerant one who travels a lot, जो ट्रैवलिंग से रिलेटेड वर्ड होता है इटिनरी, इटिनरेंट, ये सब ट्रैवल से। और migrant the one who migrate from one place to another, जो एक प्लेस से दूसरे जगह जाता है वो माइग्रेंट होते हैं, ठीक है। तो यही वर्ड्स थे, सेम वर्ड्स वहां पे आए थे। वैग्रेंट यहाँ पे इसका आंसर हो गया वन वर्ड। टू क्वेश्चंस कर लिए हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट अभी तक कुछ नहीं है, जहाँ डिफिकल्ट होगा वहाँ हम लोग उसको डिस्कस जरूर करेंगे। पहला वर्ड एग्जाम्पलीफाई, दूसरा वर्ड एग्जाम्प्ट, तीसरा वर्ड एग्जाम्पल और चौथा वर्ड एक्सेल। एक्सेल करना होता है टू ब्रीद आउट, बाहर निकालना सांस। जब हम मेडिटेशन करते हैं ना तो हमें मेडिटेशन में स्टेप सिखाया जाता है, inhale exhale, inhale exhale. Inhale यानी टू ब्रीद इन, एक्सेल यानी टू ब्रीद आउट। इसका ऑपोजिट क्या होगा, इनहेल होगा।
ठीक है, इसके बाद एग्जाम्पल, एग्जाम्पल यानी कि, अ, उदाहरण, ये तो वर्ड हम सब जानते हैं। एग्जेम्प्ट करना यानी किसी चीज़ से अपने आप को बचा के रखना या अफेक्ट में ना आना किसी चीज़ के, वो होता है एग्जेम्प्ट। और नेक्स्ट है एग्जाम्पलीफाई। एग्जाम्पलीफाई, यहाँ पे एग्जाम्पलीफाई जो वर्ड है ना, इसका स्पेलिंग गलत है, एग्जाम्पलीफाई होता है ये, यानी उदाहरण दो, वर्ब है ये, ये तो नाउन है उदाहरण, एग्जाम्पल यानी उदाहरण और एग्जाम्पलीफाई यानी उदाहरण देना, एक्शन। तो एग्जाम्पलीफाई में ई आता है, ए नहीं आता है, इसका आंसर आ गया है वन। आगे बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर पे, select the synonym of the word garrulous. Garrulous देखो जो वर्ड है हमारा एडजेक्टिव है बेटा, ठीक है, एडजेक्टिव है। गैरुलस यानी क्या होता है, one who talks a lot is called garrulous. जो बहुत ज़्यादा बातें करता है वो गैरुलस होता है। अब क्योंकि मैंने इसका वन वर्ड बताया तो आंसर तो आप कर पाए रहे होंगे, टॉकेटिव इसका आंसर है। गटरल, देखिए एसएससी की सबसे अच्छी बात कि वो हमें कंफ्यूज करने के लिए इतना एक्साइटेड रहता है कि वो कई बार ऐसे भी वर्ड्स दे देता है जिसका कोई सेंस नहीं निकलता है। इस वर्ड का राइट वर्ड गटरल है। गटरल क्या होता है, गटरल जो हमारे बैक थ्रोट से, बैक थ्रोट से जो टच होता है ना, वॉइस का रिलेशन है इसमें कि वॉइस आवाज़ जो निकलती है वो बैक थ्रोट से निकलती है अगर, तो वो गटरल होता है। तो <clears throat> फिनिक साउंड में इसका यूसेज आता है। देखिए नेक्स्ट वर्ड है थ्रोटी। थ्रोटी क्या होता है, somebody who sounds low and rough, मतलब किसी दिन आप क्या है सैड हैं, आप बहुत लो फील कर रहे हैं, आप डाउन फील कर रहे हैं, you are not you know energetic, you are not excited that day, तो उस दिन आप क्या है थ्रोटी हैं। थ्रोटी यानी कि जब आपको लो फील होता है, वीक फील होता है या अंदर से मन खराब होता है, तो you are throaty. Concise, concise यानी शॉर्ट, ब्रीफ, छोटा करना किसी चीज़ को, अगर वर्ब है तो छोटा करना, और अगर कंसाइज नाउन है तो छोटा फॉर्म, छोटा रूप, कंसाइज ब्रीफ फॉर्म। और टॉकेटिव इसका सिनोनिम है गैरुलस का, जिसका मतलब होता है बहुत ज़्यादा बातें करने वाला। नेक्स्ट पे आते हैं, given below are four jumbled sentence, para jumbled है यानी कि हमें चार सेंटेंसेस यहाँ पे नीचे दिए गए हैं और इनमें से एक हमें इनका सीक्वेंस, ये ऑप्शंस है, इनमें से हमें सीक्वेंस देखना है। अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ ज़रूर ये देखें कि इन क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व किया जाता है। देखिए बहुत आसान सा एक तरीका है इनको सॉल्व करने का, वो ये है, नंबर वन है एलिमिनेट। एलिमिनेट क्या होता है, किसी व-, किसी भी, जैसे चार पॉइंट्स है, चार पॉइंट्स में से दो पॉइंट्स को आप एलिमिनेट कर दें, एलिमिनेट कर दें यानी रिमूव कर दें, हटा दें, है ना, तो हमारे पास कितने पॉइंट्स हो जाएंगे, सिर्फ दो में से ही डिस्कशन। तो सबसे पहले तो एलिमिनेट करने का रास्ता ढूंढें और जैसे ही आपने एलिमिनेट कर लिया है आप पेयर बनाएं, पेयर बनाए, यानी कि जैसे दो हैं, ये दोनों हमने काट दीजिए, काट दिए मान लीजिए। अब बी सी ए डी या डी ए बी सी, तो आप देखिए पेयर बी सी का बनता है या पेयर डी ए का बन रहा है या पेयर ए डी का बन रहा है। मान लीजिए बी सी का पेयर बन रहा है तो बी सी का पेयर तो यहाँ पे भी है, तो अब हम बी सी का पेयर ना ढूंढ के हम किसका ढूंढे, ए डी या डी ए। डी पहले आएगा या ए पहले आएगा, जो हमें पहले आएगा पता चल जाता है तो वो इसका आंसर हो जाएगा। इन दिस मैनर भी हम कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं कैसे इसे सॉल्व करेंगे। दैट सॉर्ट ऑफ पॉल्यूशन, देखिए सबसे जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है पैराजम्बल में वो प्ले करता है pronoun and conjunction and preposition. जैसे कि यहाँ पे आ गया दैट सॉर्ट, उस तरीके का। अब ये जो दैट है ना एडजेक्टिव है यहाँ पे, उस तरीके का, किस तरीके का, ये तो रेफर्ड हो गया ना, यानी कि इसका रेफरेंस कहीं ना कहीं पहले लिया जा चुका है, यानी कि कुछ भी हो हमारा सेंटेंस ए से तो शुरू नहीं होगा। तो हमने यहाँ पे पॉइंट नंबर वन को एलिमिनेट कर दिया है, हटा दिया है। इसका सेंस क्या है, उस तरीके का pollution which is also wide spread, जो कि जो कि वाइड स्प्रेड भी है, है ना, तो ये यहाँ से हमारा सेंटेंस स्टार्ट नहीं होगा। अब बी देखिए, ए तो हम काट चुके हैं, दो ऑप्शन जो हमें बी का आंसर दे रहे हैं और तीसरा ऑप्शन जो है हमें डी का आंसर दे रहा है। तो हम औरों को देखते हैं, यानी कि सी से हमारा सेंटेंस स्टार्ट नहीं होने वाला। इन थाईलैंड ऑल्सो, थाईलैंड में भी एक वेल डाइड हुई है, यानी कि यहाँ पे भी रेफर्ड है, थाईलैंड में भी ऐसा हुआ है, कैसा, जो पहले कहीं और हो चुका है, यानी कि ये भी रेफर्ड है। ए से हमारा सेंटेंस स्टार्ट नहीं होगा, सी से हमारा सेंटेंस स्टार्ट नहीं होगा। तो अब देखिए क्या हमारा सेंटेंस बी से स्टार्ट होगा या डी से। तो बी को पढ़ते हैं, Environmental groups have tagged the Philippines, environmental group ने टैग किया फिलीपींस को, कैसे, as one of the world's biggest ocean polluters, one of the biggest ocean polluters, ocean pollute करने वाले में से सबसे बिगेस्ट में से इसको चुना गया है due to it reliance on single use plastic, क्योंकि ये सिंगल यूज प्लास्टिक का सिंगल यूज करते हैं फिर उसको थ्रो कर देते हैं और थ्रो करने से ओशन क्या हो जाता है, पॉल्यूट हो जाता है। तो सबसे पहले नंबर पे फिलीपींस है, ये यहाँ पे कहा गया। अब हमने जब इस लाइन को पढ़ा तो इसमें कोई रेफरेंस नहीं है, कहीं पहले आगे की बात नहीं हुई, तो बहुत स्ट्रॉन्ग चांसेस है कि बी हमारा पहला सेंटेंस हो सकता है। डी को भी देखते हैं, इन द लेटेस्ट केस, और आज तक के सबसे लेटेस्ट केस में क्या हुआ, a whale with 40 kilos of plastic trash, एक वेल जिसके अंदर 40 किलो प्लास्टिक का कचरा, ट्रैश यानी कचरा मिला है, in its stomach, died on Saturday, Saturday को मरी है इन सदर्न फिलीपींस में, where it was stranded a day earlier, जहाँ पे वो घूम रही थी एक दिन पहले, वहीं उसको उसकी डेड बॉडी मिली है, उसके पेट के अंदर 40 किलो प्लास्टिक भी मिला है। तो आप ही बताइए कि बी से रिलेटेड न्यूज़ डी है या डी से रिलेटेड न्यूज़ बी है। Obviously B is the first, क्योंकि बी में सबसे पहले बात होगी कि एनवायरमेंटल ग्रुप ने फिलीपींस को प्लास्टिक को खर्च करने के लिए चुना है, तो हमें बी को चुनते हैं, डी को एक बार साइड कर देते हैं। अगर आपको यहाँ लग रहा है कि नहीं नहीं डी भी हो सकता है तो हम अभी रख देते हैं बी को पहले। उसके बाद अब देखिए बी के बाद या तो ए आएगा या फिर सी आएगा, राइट। तो ए हमने पढ़ा था, that sort of pollution which is also widespread in other South Asian nations regularly kills wildlife like whales and turtles that ingest the waste. उस तरीके का पोल्यूशन जो कि साउथ ईस्ट एशियन नेशन में भी वाइड स्प्रेड है, यानी कि फैल रहा है, जिसमें क्या होता है, ये, ये रेगुलरली किल करते हैं वाइल्ड लाइफ को, ये धीरे धीरे लगातार वाइल्ड लाइफ को ख़त्म कर रहे हैं, जिसमें like whales and turtles, whales और टर्टल्स, टर्टल्स यानी कछुए जो पानी के अंदर रहते हैं। देखो टर्टल्स और टॉर्टाइज दो वर्ड होते हैं, तो टर्टल्स वो होते हैं जो सिर्फ पानी के अंदर रहते हैं, वो कछुए जो सिर्फ पानी के अंदर रहते हैं टर्टल्स, और टॉर्टाइज जिनको हम घर में भी पाल सकते हैं क्योंकि वो अर्थ पे भी चलते हैं, ठीक है। तो वेल्स और टर्टल्स that ingest, जो इंजेस्ट कर लेते हैं, जो अंदर ले लेते हैं, अपने अंदर ले लेते हैं क्या, वेस्ट को, प्लास्टिक की बात कर रहे हैं। तो दैट सॉर्ट ऑफ पोल्यूशन, कैसा पोल्यूशन, देखो यहाँ पे बताया गया कि इनको पोल्यूट करने के लिए चुना गया है कि ये फर्स्ट पोल्यूटर है। कैसा पोल्यूशन, जो कि पूरे साउथ ईस्ट एशियन नेशन में भी है। तो बी और ए का पेयर बनेगा। अब बी और ए का पेयर बनते ही हमें पेयर मिल गया, यहाँ पे बी और ए का पेयर बनेगा, तो यहाँ बात हुई कि इनको पोल्यूटर्स, अ, सिद्ध कर दिया गया है, और कैसा पोल्यूशन जो यहाँ पे, तो बी और ए का पेयर बनेगा। अब देखिए बी ए का पेयर यहाँ पे है क्या, नहीं, इसको हम पहले ही काट चुके थे। यहाँ है नहीं, यहाँ है नहीं, तो बी आएगा, बी के बाद ए आएगा, और बी के बाद ए चुनते ही हम अपना आंसर चुन चुके हैं। तो this is how we have to do. आगे भी देखेंगे हम D, in the latest case, latest case में ही हुआ कि 40 किलो प्लास्टिक खा के एक वेल की डेथ हो गई, हम पहले पढ़ चुके हैं। और Thailand also a whale died last year, और थाईलैंड में भी एक वेल की डेथ हुई थी लास्ट ईयर। तो डी और फिर उसके बाद आएगा सी, तो डी और सी का भी पेयर बनेगा। डी और सी का पेयर भी हमें कहीं नहीं मिला है, तो there are two pairs, B A और दूसरा पेयर क्या है, डी और सी, राइट। तो बी ए डी सी बिल्कुल सही है। इसी के साथ हमने यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन कर लिया है पैराजम्बल्ड का। पैराजम्बल्ड का एक बहुत अच्छा सेशन का वीडियो हमारे साइट पे ऑल्सो अवेलेबल है, उसे भी आप देख सकते हैं, जहाँ पे आप सीखेंगे कि कैसे पैराजम्बल्ड को सॉल्व किया जाता है क्विकली। आइए आगे बढ़ते हैं। Select the most appropriate meaning to the given idiom. ये ईडियम दिया गया है गेट आउट ऑफ हैंड, अपने हाथ से निकल जाना। देखो ईडियम्स का कोई शॉर्टकट नहीं है, हमें चार पॉइंट्स को पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है अगर हमें राइट ऑप्शन आता है। इडियम्स का एक ही तरीका है, या तो सही होगा या गलत होगा, नो आसपास। तो हमें चारों को पढ़ने के बजाय इडियम को पढ़ने का यही तरीका है। इडियम पढ़िए, इनको यूज़ करिए और ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करिए सेंटेंस में। I got out of my hand, my brother was out of our hand, है ना। तो उसका मतलब क्या होगा कि वो हमारे हैंड से निकल गए, यानी कि कंट्रोल में से बाहर चला गया वो। तो आउट ऑफ हैंड होना यानी चीज़ों का आउट ऑफ कंट्रोल होना। बाकी ऑप्शंस को पढ़ना कोई सेंस नहीं देता क्योंकि इनका कोई यूसेज नहीं है, आसपास नहीं आते ये, ये सिर्फ एक ऑप्शन बढ़ाने के लिए रखे हुए हैं, तो हमें सिर्फ इनको इनके सेंस के हिसाब से लर्न करना होता है, राइट। और लर्न करने के बेटर से बेटर होता है यूज़ करके देखें, तब आपको याद रहेगा। नेक्स्ट वर्ड है एस्केलेट। इसका एंटोनिम देखिए, ध्यान देखिए, ध्यान दीजिए। क्वेश्चन नंबर वन भी एंटोनिम का था ना, और ये नंबर सेवन भी एंटोनिम का है। एस्केलेट, एस्केलेट करना होता है, एस्केलेट करना यानी बढ़ाना, चीज़ों को बढ़ाना, एंटोनिम ढूंढना है। एनलार्ज करना, रेज करना, हाइटन करना। एनलार्ज करना छोटी सी चीज़ है, इसको मैं एनलार्ज करूँ, ये देखिए एनलार्ज्ड। इसी तरीके से ये छोटा था, इसको मैंने रेज कर दिया और धीरे धीरे क्या हो गया, ये बड़ा हो गया, हाइटेन कर दिया और ऊपर पहुंचा दिया, है ना। तो छोटी सी चीज़ को बड़ा कर देना, एस्केलेट कर देना, एनलार्ज कर देना, रेज कर देना, हाइटेन कर देना, और छोटी सी चीज़ को और छोटा कर देना, रिड्यूस यानी कि कम कर देना। तो कम करना इसका क्या हो गया यहाँ पे, एंटोनिम हो गया। बहुत ही इजी था। कब इजी होगा आपके लिए, जब वर्ड्स के यूसेज को और ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाएंगे तभी इजी होगा, वरना ऐसे छोटे छोटे वर्ड्स आते हैं, देखिए कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है लेवल, लेकिन क्योंकि हम कर नहीं पाते इतना ज़्यादा इसलिए हमारे लिए टफ हो जाता है। हाँ, ये भी इंपॉर्टेंट है कि एक दो पैसिव, दो एक्टिव, दो डायरेक्ट इनडायरेक्ट भी आ सकते हैं, या एक डायरेक्ट इनडायरेक्ट एक एक्टिव पैसिव भी आ सकता है, कुछ भी हो ये ज़रूर आते हैं, इसलिए इन्हें ग्रामर को बहुत पढ़ना हमें ज़रूरी है वोकेबलरी के साथ साथ। क्वेश्चन नंबर एट पे आ गए हैं, देखते हैं। Select the correct passive, passive ढूंढना है हमें। जो लोग देख रहे हैं फर्स्ट पेपर हमने कर लिया है, फर्स्ट पेपर को अगर ध्यान दिया हो तो देखा होगा आपने कि ये do not वाला ही सेंटेंस था वहाँ पे, बिल्कुल सेम है ना, आगे कुछ चेंज था, यही सेंटेंस था। यानी कि चीज़ें क्या हो रही है, बिल्कुल लगातार एकदम एक जैसी रिपीट हो रही है। तो हमें थोड़ा सा ये सेंस बनता है कि पेपर्स को अगर हमने प्रीवियस ईयर को कर लिया तो हम नेक्स्ट ईयर के पेपर को बहुत अच्छे से कर पाएंगे। तो बहुत ज़रूरी है इन सोल्यूशन को देखना। Do not park your car in front of my house. Active से पैसिव बनाते समय दो तीन बातें होती हैं जो याद रहनी चाहिए। सबसे पहले object become subject. Do not, ये हमारा you imperative sentence है और इम्पेरेटिव सेंटेंस में सब्जेक्ट हमेशा गायब रहता है, दिखाई नहीं देता है, लेकिन अंडरस्टूड रहता है। Do not park, please park मत करो। तो किसको कह रही हूँ मैं, तुम्हें कह रही हूँ ना, तो तुम यानी कि you, do not park your car, तुम अपनी कार पार्क मत करो, कहाँ, in front of my house, मेरे घर के सामने। तो your car, ये रहा your car, सब में आ गया है, ठीक है। अब ये वाला ऑप्शन तो यहीं रिजेक्ट हो गया, गलत हो गया, क्योंकि इसमें your car नहीं आया, तो हमें एक ऑप्शन तो हम रिजेक्ट कर चुके हैं। अब तीन ऑप्शन है, इनमें से हमें ढूंढना है, ठीक है। तो do not park your car, अपनी पार्क कार पार्क मत करो। ये ध्यान रखिए, इंपेरेटिव सेंटेंस जब भी आता है तो पैसिव में बदलते समय हमें वहाँ पे मॉडल यूज़ करना पड़ता है। कौन सा मॉडल यूज़ करना पड़ता है, शुड, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, ये बोलना होता है हमें। तो your car कुड गलत, शुड सही हो सकता है, यहाँ पे भी शुड था लेकिन इसको हम पहले ही काट चुके हैं, यहाँ नीड नॉट है, ये गलत हो गया, तो हमारा आंसर क्या होगा, बी होगा। शुड पता है क्योंकि हमें तो बहुत आराम से हमने इसके आंसर को निकाल लिया। और car should not be parked. दूसरी जो चीज़ हमें ध्यान रखनी है, वर्ब का हमेशा थर्ड फॉर्म यहाँ पे यूज होता है और मॉडल हमेशा अपने साथ बी लेता है। मॉडल है इसलिए बी आया है, नहीं मॉडल होता तो बी नहीं आता, वर्ब का थर्ड फॉर्म आता ही आता तो वो यहाँ पे आ गया है और बाकी की इन्फॉर्मेशन है उसको हम लास्ट में रख देते हैं तो यहाँ पे भी लास्ट में रखा गया है। Like this we have to solve this. आते हैं क्वेश्चन नंबर 9 पे। क्वेश्चन नंबर 9 क्या है? क्वेश्चन नंबर 9 है, हमें एक सेंटेंस दिया गया है और एक अप्रोप्रिएट वर्ड हमें यहाँ पे फिल करना है, राइट। तो और अप्रोप्रिएट वर्ड फिल करना है, स्क्रूटनाइजिंग, इन्वेस्टिगेटिंग, लुकिंग और इंस्पेक्टिंग, चार वर्ड्स हैं यहाँ पे, है ना। इन चारों में से कोई एक यहाँ पे आएगा। तो scientist at Cambridge University, Cambridge University में साइंटिस्ट क्या कर रहे हैं, स्क्रूटनाइज कर रहे हैं, इन्वेस्ट कर रहे हैं, लुकिंग। अगर आप डिक्शनरी में देखेंगे या आप गूगल ट्राई करेंगे, स्क्रूटनी लिखेंगे, इन्वेस्टिगेट उसका सिनोनिम हो जाएगा, इंस्पेक्टिंग उसका सिनोनिम हो जाएगा, लेकिन ये सारे यहाँ पे आ गए। तो जब सारे यहाँ पे आ गए तो हमें कोई बिल्कुल परफेक्ट पता होना चाहिए, राइट। अब परफेक्ट पता नहीं है, देखिए कैसे। Scientist at Cambridge University, Cambridge University में साइंटिस्ट क्या कर रहे हैं, स्क्रूटनाइज कर रहे हैं या इंस्पेक्ट कर रहे हैं या लुक कर रहे हैं या इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। तो देखो स्क्रूटनाइज और इंस्पेक्टिंग पूरा सिनोनिम है, एक जैसा सिनोनिम है। लुकिंग केयरफुली एट समथिंग, किसी चीज़ को बहुत ध्यान से देखना, उसको उसमें ऑब्जर्व करना किसी चीज़ को बहुत ध्यान से, इट इज़ कॉल्ड स्क्रूटनाइजिंग और इंस्पेक्टिंग, ठीक है, ये हो गया। और लुकिंग देखना होता है, सिंपल देखना, तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, क्योंकि ये दो ऑप्शन बिल्कुल सेम है तो दोनों ऑप्शन या तो हम ये रख सकते हैं या ये रख सकते हैं, तो ये दोनों आंसर तो हो नहीं सकते, ये होगा नहीं। इसका मतलब देखना है, क्या साइंटिस्ट एट कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी सिर्फ देख रहे हैं, क्या देख रहे हैं, how plants can give us sustainable energy, कि प्लांट्स हमें सस्टेनेबल एनर्जी कैसे देख सकते हैं, कैसे दे सकते हैं, ये वो क्या कर रहे हैं, इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, यानी इसकी वो क्या कर रहे हैं, एग्जामिन कर रहे हैं, जांच पड़ताल कर रहे हैं कि कैसे ये काम हो सकता है। तो एग्जामिनिंग या इन्वेस्टिगेटिंग यहाँ पे अप्रोप्रिएट आंसर है एग्जामिनिंग, क्योंकि यहाँ पे दिया नहीं गया है, तो जो राइट आंसर होगा वो हमारा क्या होगा, इन्वेस्टिगेटिंग होगा, राइट। तो हमारा सेकंड, आप देखें गूगल करेंगे, डिक्शनरी देखेंगे, आपको सब सिनोनिम में नजर आ जाएंगे, बट जो बारीक अंतर है वर्ड्स के अंदर वो हमें पता होना चाहिए। आइए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 10 पर। क्वेश्चन नंबर 10 जो है हमारा वो है select the correct active form of the given sentence. फिर से पहले आया था एक्टिव टू पैसिव हमें चेंज करना था, अब हमें अब हमें पैसिव सेंटेंस दिया गया है और एक्टिव में चेंज करना है, ठीक है। पिछले वाले जो पेपर था उसमें भी दो क्वेश्चन थे एक्टिव पैसिव में से, और उसमें एक्टिव को हमें यहाँ पे लाना था सेकंड क्वेश्चन में, यहाँ पे भी सेम हो रहा है। तो the the main gate of the building, building का मेन गेट है ना, ये हमारा एक्टिव में ऑब्जेक्ट रहा होगा इसलिए पैसिव में ये सब्जेक्ट का काम कर रहा है। पैसिव है ये कैसे पता चल रहा है, ये हमारा बी है वॉज और इसके बाद वी का थर्ड फॉर्म है। पैसिव में हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म होता है तो वर्ब का थर्ड फॉर्म है और बीइंग यूज हुआ है यानी कि ये पैसिव है, बीइंग हमेशा पैसिव में आता है, बीइंग पैसिव में आया है, राइट। तो बी है प्लस बीइंग है प्लस वर्ब थर्ड है, ये सब कुछ पैसिव की ओर इशारा करें। हमारा सेंटेंस पूरा पैसिव है और हमें इसको एक्टिव में चेंज करना है। तो जब हम एक्टिव में चेंज करेंगे तो ये जो बाय प्लस सब्जेक्ट है ना, ये बाय के बाद जो सब्जेक्ट है इसको हम सबसे पहले लाएंगे। ऊपर क्या लिखा हुआ है, गन टॉटिंग गार्ड्स। अब एक सबसे पहले तो ध्यान दीजिए टॉटिंग वर्ड गलत है, टी ओ टी टी की जगह टी ओ टी होगा, सिंगल टी आएगा, ये एग्जाम में गलत कर दिया गया है, है ना। अब ये गन टॉटिंग गार्ड्स यानी गन कैरी किए हुए गार्ड्स जिनके पास गन थे, तो ये हमारा ऑब्जेक्ट है। तो सबसे पहले तो हमारा जो सेंटेंस है वो गन टॉटिंग से स्टार्ट होना चाहिए, गन टॉटिंग गार्ड से। और पहला हमारा इसीलिए रिजेक्ट हो जाएगा क्योंकि main go gate of the building है, ठीक है। पहली चीज़ गन टॉटिंग गार्ड्स हमें नजर आना चाहिए। दूसरी चीज़ वॉज बीइंग गार्डेड है यानी कि I N G आ रहा है और यहाँ पे तो हमें थर्ड फॉर्म लेना होता है, लेकिन एक्टिव में हमें थर्ड फॉर्म नहीं लेना होता है, हमें इसके अकॉर्डिंग काम करना होता है। बीइंग है यानी कि बीइंग आया है I N G की प्लेस पे तो I N G ही आएगा। गार्डेड को हम किस में चेंज करेंगे, गार्डिंग में चेंज कर देंगे, राइट। और वॉज या were according to the subject होगा, वॉज आएगा या वर आएगा। अब क्योंकि मैंने बोला हमारा सब्जेक्ट क्या है, गन टॉटिंग गार्ड्स है, तो गार्ड्स कैसा है, सिंगुलर है या प्लूरल है? ऑब्वियसली प्लूरल है, और प्लूरल है इसलिए क्या होगा, हम इसके साथ वॉज यूज नहीं करके वर यूज करेंगे। तो वर गार्डिंग, हमें क्या ढूंढना है, गन टॉटिंग गार्ड्स वर गार्डिंग, ये ढूंढना है, ठीक है। ये हम पढ़ चुके हैं, फर्स्ट हमारा गलत हो ही गया है। ये रहा गन टॉटिंग गार्ड्स, गार्डेड लिख दिया गया, आईएनजी को यहाँ पे कोई इंपॉर्टेंस नहीं दी गई है, इसलिए हमारा सेकंड पॉइंट भी गलत हो गया। थर्ड में gun toting guards were guarding इसमें लिखा हुआ है तो ये सही हो सकता है, इसके लिए हमें पहले फोर्थ ऑप्शन को देखना होगा। Gun toting guards have been guarding गलत है क्योंकि हैव का यूज़ नहीं हुआ, यहाँ पे परफेक्ट नहीं है, तो हम यहाँ पे भी परफेक्ट का यूज़ नहीं करेंगे। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा, gun toting guards were guarding, guard कर रहे थे किसको, the main gate of the building, यहाँ पे से उठ के वो यहाँ पे आ जाएगा ऑब्जेक्ट बन के, राइट। तो इस तरीके से एक्टिव टू पैसिव और पैसिव टू एक्टिव हमें करना था, हमने कर लिया। क्वेश्चन टेन यहाँ पे पूरे हो चुके हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन पे आ गए हम। इलेवन पे भी वही पैरा जम्बल्ड है, और पैरा जम्बल्ड को तरीका क्या होता है, पहले ऑप्शन को रिजेक्ट करो, जो रिजेक्ट हो सकता है उसको रिजेक्ट कर दो, रिजेक्ट होने के बाद हम पेयर बनाएंगे, राइट। तो आइए सबसे पहले चलते हैं पॉइंट नंबर वन पे, रिजेक्ट करने का काम देखेंगे। The elephant tusk were truck from the Democratic Republic of Congo for two months. Elephant tusk, the लग रहा है एलिफेंट टस्क के आगे, और द लगना एक रेफरेंस होता है कि एलिफेंट पहले अ हुआ होगा फिर द बन गया। एनीवेज हो सकता है कि ये हमारा फर्स्ट सेंटेंस तो नहीं हो। देखिए बेटा एग्जाम में ऑप्शंस भी बहुत हेल्प करते हैं। दो ऑप्शन ए से स्टार्ट हो रहे हैं, दो ऑप्शन सी से स्टार्ट हो रहे हैं, यानी कि ऑप्शंस हमें बता रहे हैं कि बी से सेंटेंस स्टार्ट नहीं होगा और डी से भी सेंटेंस स्टार्ट नहीं होगा। ए को हमने पढ़ लिया है और अब हम आ जाते हैं सी पे। ए में हमने पढ़ा कि एलिफेंट टैक्स टक्स यानी कि हाथी के जो दांत हैं उसकी बात करें कि वो ट्रैक किए गए from the Democratic Republic of Congo for two months, ठीक है, ट्रैक किए जा रहे थे, आइवरी जिसको बोलते हैं। Four tons of ivory, C को पढ़ रही हूँ मैं क्योंकि दूसरा ऑप्शन सी है। फोर टन्स ऑफ आइवरी, चार ton, four tons of ivory with a market value of dollar six million, six million की जो आइवरी है जिसका मार्केट वैल्यू सिक्स मिलियन है, it was an impressive haul, ये एक इम्प्रेसिव हॉल है, एक इम्प्रेसिव नंबर है, एक इम्प्रेसिव बजट है, ठीक है। सी में ये लिखा गया और यहाँ पे एलिफेंट टेस्ट के बारे में बात हो रही है, राइट। तो या तो सी होगा स्टार्टिंग या ए होगा, अभी पता नहीं चल रहा है, आगे बढ़ देते हैं। सी के बाद बी को पढ़ते हैं। कस्टम ऑफिशियल इन थाईलैंड से, थाईलैंड के कस्टम ऑफिशियल कहते हैं it is the biggest seizure, seizure जिसे नहीं पता सीजोर, इसको देखो कैप्चर, पकड़, जब्त, एक्चुअली पुलिस करी तो क्या होगा, जब्त होगा। It is the biggest seizure in the country's history, country की हिस्ट्री में ये सबसे बड़ी पकड़ हुई है जो अब तक हुई है कि सिक्स मिलियंस की ivory, four tons ivory, it is the biggest seizure. तो सी और ए का पेयर तो बनेगा। देखो सी में बताया गया कि सिक्स मिलियन की आइवरी पकड़ी गई जो कि फोर टन्स थी, और बी ए बी में बोला गया it is the biggest जब्त, बिगेस्ट सीजर, तो सी और ए का पेयर बनेगा। सी और ए का पेयर इसमें नहीं है, सी और ए का पेयर इसमें नहीं है, सी और ए का पेयर इसमें नहीं है, हमें तो आंसर मिल गया है सी ए का पेयर बनेगा और ए, सी और ए का पेयर एक में ही है, है ना। अब देखते हैं आगे, सॉरी सी और बी, ये तो बी था, मैंने ए बोला, सी और बी, राइट। इसके बाद देखते हैं ए आता है क्या। The elephant tusk were tracked from, track हो रहे थे दो महीने से, ट्रैक किए जा रहे थे। ऑफिशियल से they were being transported to Laos, उन्हें ट्रा-, ट्रांसपोर्ट किया गया लॉज में। देखो दे आ रहा है, अब दे किसके लिए आ रहा है, किसी व्यक्ति किसी वस्तु के लिए आ रहा है, उनको लाया गया, किनको लाया गया, एलिफेंट टस्क को। तो यहाँ पता चल रहा है कि ए और डी का पेयर है, तो हमें दो पेयर पता चले, सी और बी का पेयर और ए और डी का पेयर, जो कि अवेलेबल है सिर्फ ऑप्शन नंबर डी में, C B A D. C B पहले आएगा और ए डी बाद में आएगा, ऐसा कहीं और नहीं था, इसलिए हमारा ऑप्शन कौन सा सही है, सिर्फ एक सही है जो कि है फोर। हम ए वाले ऑप्शन को पहले ही रिजेक्ट कर चुके थे और सेकंड को हमने रिजेक्ट कब किया, जब हमारा पेयर बना सी और बी, जो कि इसमें नहीं था, राइट। इस तरीके से हमने क्वेश्चन नंबर इलेवन जो कि पैराजम्बल था कर लिया है। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, टिल्ट। इसका हमें सिनोनिम बताना है, तो टिल्ट क्या होता है, टिल्ट थोड़ा सा एक फोटो है, जैसे कि एक फ़ोटो है स्ट्रेट, मुझे अच्छी नहीं लग रही सीधी में, मैंने उसको क्या कर दिया, थोड़ा सा टिल्ट कर दिया, थोड़ा सा टिल्ट। टिल्ट करना आप समझ में आ गया, टिल्ट करना क्या होता है, स्लैंट करना, तिरछा करना। टिल्ट करना क्या होता है, तिरछा। तो सपोर्ट यानी सहारा, स्ट्रेटन यानी सीधा, क्रॉस यानी क्रॉस में कर देना जिगजैग फॉर्म में, तो ये भी गलत हो जाएगा, स्लैंट। फोर्थ इसका आंसर हो जाएगा। Select the most appropriate option to substitute the underlined segment. Underlined segment को सब्स्टिट्यूट करना है, यहाँ पे देख लेते हैं। Underlined will prove, will proves, ये होगा है ना, इट तो आएगा ही नहीं, प्रूव टू बी गुड तक, यहाँ तक है ना। ये अंडरलाइन सेगमेंट है, यहाँ पे अंडरलाइन करना भूल गए हैं आप, एक बार देख लीजिए, अंडरलाइन रेड से कर दिया। मैं कोई और पेन ले लेती हूँ ताकि आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। If you join this job now, जो इस सेशन को पहली बार देख रहे हैं उन्हें मैं बता दूं, अगर आप question number, uh, question series first देखें, शिफ्ट वन देखें, तो शिफ्ट वन में बिल्कुल सेम क्वेश्चन आया था जिसमें इफ सेंटेंस यानी कंडीशनल वाले ही सेंटेंस दिए थे जो इफ से स्टार्ट हो रहा था, और उसमें भी यही गलती की गई थी कि यहाँ पे प्रेजेंट टेंस भर दिया था, जबकि हमें पता है कि जो प्रेजेंट टेंस वाला कंडीशनल होता है उसमें अगर इधर प्रेजेंट टेंस है, अगर तुम अभी ज्वाइन करो जॉब को तो तुम्हें जो भी है वो मिलेगा, यानी कि यहाँ पे विल प्लस वर्ब फर्स्ट आना चाहिए, विल प्लस वी वन। यही वाला क्वेश्चन पहले आ गया था और यही वाला क्वेश्चन अभी आ गया है। If you join this job now, अगर तुम ज्वाइन करते हो जॉब को अभी, it will prove to be good in the future, ऐसे हो जाएगा। प्रूफ्स की जगह विल प्लस वर्ब फर्स्ट आ जाएगा और ये सही हो जाएगा। जो लोगों को नहीं पता है मैं थोड़ा सा यहाँ पे आपको बता दूं, देखिए क्या होता है, कंडीशनल जो है उसकी एक टेबल बनती है, इधर मैं इफ लिख रही हूँ और इधर मेन क्लॉज लिख रही हूँ। कंडीशनल और इफ में क्या होता है, दोनों बनते हैं, है ना, दो क्लॉज होते हैं कंडीशनल में, इफ क्लॉज और मेन क्लॉज, राइट। चार तरीके के कंडीशनल होते हैं, zero one two three, zero one two three, चार तरीके के कंडीशनल होते हैं। नंबर इसलिए दे रही हूँ ताकि आप इस तरीके से याद रख पाएंगे। जीरो में क्या होता है, इफ में भी प्रेजेंट सिंपल होता है और मेन में भी प्रेजेंट सिंपल होता है। देखिए चार तरीके के ये कंडीशनल होते हैं, इसमें दो क्लॉज होते हैं, एक तरफ इफ होता है, दूसरी तरफ मेन क्लॉज होता है। जीरो जो कंडीशन होता है उसमें क्या होता है, या तो साइंटिफिक, साइंटिफिक फैक्ट या फिर यूनिवर्सल ट्रूथ होते हैं।
If you heat the water it boils, तो दोनों तरफ प्रेजेंट टेंस आता है, इधर भी प्रेजेंट टेंस, इधर भी प्रेजेंट टेंस। लेकिन अगर कोई जनरल स्टेटमेंट है, if you invite me I will come to your party, इस तरीके का सेंटेंस है, तो यहाँ if you invite me your party यानी कि present tense, I will come, यहाँ पे फ्यूचर सिंपल यानी कि will plus verb verb first आएगा। और जो सेकंड वाला है जिसको हम पास्ट वाला कहते हैं, पास्ट कंडीशन, उसमें क्या होता है, इफ में पास्ट सिंपल यानी कि वर्ब का सेकंड फॉर्म होता है और दूसरी तरफ वुड प्लस वर्ब फर्स्ट होता है। और जो लास्ट है वो पास्ट परफेक्ट है यानी कि हैड प्लस वर्ब थर्ड अगर इस तरफ है तो इस तरफ हमेशा would plus have plus verb का थर्ड फॉर्म आएगा। जो ध्यान रखने वाली बात है वो ये है, अगर आप इस टेबल को लर्न कर लें तो कंडीशनल में कभी कोई गलती नहीं होगी। कभी भी ऐसा नहीं होता कि यहाँ प्रेजेंट सिंपल है, यहाँ प्रेजेंट सिंपल है और यहाँ वुड प्लस वर्ब फर्स्ट आ जाए, या यहाँ प्रेजेंट सिंपल है और यहाँ पे would plus have plus verb third दे दो। मतलब इस टेबल का कभी भी मिस गाइड नहीं होंगे आप टेबल से। वेरी सिंपल, ये लिखा हुआ है तो ये भरना है, या ये लिखा हुआ है तो ये भरना है, इस तरीके से आता है। सिमिलरली अगर इधर कुछ ऐसा लिखा हुआ है तो हमें एग्जाम में दोनों तरफ में से कोई भी एक चीज़ दी हुई होती है और उसी के अकॉर्डिंग हमें दूसरा फॉर्म भरना होता है। तो ये थी कंडीशनल टेबल। अभी हमारे क्वेश्चन में ये वाला है, एक तरफ प्रेजेंट सिंपल दिया गया है और दूसरी तरफ फ्यूचर सिंपल आना चाहिए, लेकिन वो नहीं आ रहा है क्योंकि जनरल स्टेटमेंट है। इन दोनों में क्या डिफरेंस है, ये यूनिवर्सल फैक्ट होता है और ये जनरल स्टेटमेंट, जनरल स्टेटमेंट है तो प्रेजेंट सिंपल और फ्यूचर सिंपल फॉलो होना चाहिए। देख लेते हैं एक बार सेंटेंस को फिर से। देखिए सेंटेंस क्या है, if you join this job now, general statement में आपके लिए कह रही हूँ, अगर तुमने ज्वाइन कर लिया इस जॉब को, अभी प्रेजेंट सिंपल है तो यहाँ पे क्या आएगा, it will prove to be good, ये गुड uh, प्रूव होगा। तो यहाँ पे क्या आएगा, फ्यूचर सिंपल आएगा। इसलिए ये जो है ऑप्शन नंबर टू, ये तो वैसे ही गलत है, ये प्रेजेंट सिंपल है, कोई यूनिवर्सल ट्रूथ या साइंटिफिक फैक्ट नहीं है, इसलिए थ्री ऑप्शन गया। ऑप्शन नंबर टू क्या है, इट प्रूव्स गुड, फिर से वही दिया हुआ है इसलिए गलत। It has proved, past perfect, past present perfect, और इसका कोई उल्लेख नहीं होता हमारे पूरे कंडीशनल में, राइट। तो यहाँ पे प्रेजेंट सिंपल है, यहाँ पे फ्यूचर सिंपल आएगा, यानी कि विल प्लस वर्ब फर्स्ट को हम यूज करेंगे, वर्ब फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। इसी के साथ बढ़ते हैं अब हम क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे, फोर्टीन नंबर क्वेश्चन पे। She got two quick promotion. देखिए अगेन मैं आपको बता दूं, यहाँ पे इन ऑर्डर that लिखा हुआ है। पिछला जो था शिफ्ट वन का जो क्वेश्चन था उसमें भी इन ऑर्डर that लिख दिया था, उसमें भी यही करेक्शन था कि इन ऑर्डर that एक गलत प्रेपोजिशन यूज कर था, वहां पे एक कंजंक्शन आना चाहिए था बिकॉज, यहाँ पे भी यही गलती की गई है। देखो क्या होता है, she got two quick promotion, उसे दो क्विक प्रमोशन मिले, जल्दी जल्दी दो प्रमोशन मिल गए। क्यों? Because she has good communication skills, क्योंकि उसकी कम्युनिकेशन स्किल्स जो हैं वो बहुत जो बहुत अच्छी है, अच्छी है, इसलिए उसको जल्दी जल्दी दो प्रमोशन मिल गए। तो ये क्या है बेटा, रिजल्ट क्लॉज है।
ये रिजल्ट क्लॉज है ना, उसको दो प्रमोशन मिल गई है, इसका रिजल्ट है, क्यों मिल गए? इस बिकॉज का मतलब क्या है? क्योंकि, और क्योंकि के बाद क्या आता है? हमेशा रीजन क्लॉज आता है। कारण क्या था इसका? ये कारण था कि उसकी जो कम्युनिकेशन स्किल थी वो बहुत अच्छी थी। तो बिकॉज आएगा यहाँ पे, बिकॉज के पहले रिजल्ट क्लॉज और बाद में रीजन क्लॉज आता है। यहाँ ये रिजल्ट क्लॉज है ना, रिजल्ट है ना, दो प्रमोशन मिल गए, ये किसका रिजल्ट है? उसकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होने का। तो वो क्या बन गया? कारण, रीजन, रिजल्ट क्लॉज, फिर बिकॉज, बिकॉज की जगह पे यहाँ पे हम यूज कर सकते हैं फॉर को, या इसका भी मतलब क्योंकि होता है, एज को, इसका भी मतलब क्योंकि होता है कंडीशन, कंजंक्शन में। तो इन तीनों में से कोई भी इस जगह पर आ सकता है बिकॉज, इन ऑर्डर दैट की जगह। तो हमें पूछा गया इन चारों में से क्या गलत है, तो इन ऑर्डर दैट इस वाले पॉइंट में लिखा हुआ है, इसलिए ये गलत है, राइट। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब हम आ गए हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि एक क्लोज टेस्ट है, और क्लोज टेस्ट में पांच ऑप्शंस दिए जाते हैं, बीच-बीच में वर्ड मिसिंग होते हैं, हमें अकॉर्डिंग टू द सेंटेंस उस वर्ड को ढूंढना होता है। आइए स्टार्ट करते हैं, इसको पढ़ते हैं, थोड़ा सा मैं आपको समझाते जाऊंगी। एन इटालियन मेयर, एक इटालियन मेयर था, हैज बीन क्लीनिंग, जो क्लीन कर रहा था, किसको? स्ट्रीट को, गलियों को, सड़कों को, अलॉन्ग विद हिज काउंसिलर्स। हमारे यहाँ पे पार्षद होते हैं ना, हम हिंदी में ही पार्षद बोलते हैं उनको, और हिंदी का इंग्लिश ट्रांसलेशन होता है काउंसिलर। काउंसिलर्स के साथ, वो अपने काउंसिलर्स के साथ स्ट्रीट को साफ कर रहा था। एक मेयर था जो कि अपने स्ट्रीट को साफ कर रहा था, किसके साथ? काउंसिलर्स के साथ। आफ्टर देयर टाउन, आफ्टर इसके बाद, किसके बाद? Their town was dash with no manual workers, कि उनका टाउन जो है उसके पास कोई मैनुअल, मैनुअल वर्कर मतलब कोई मैन नहीं थे, कोई वर्कर्स नहीं बचे थे। मैनुअल मतलब हाथ से काम करने वाले वर्कर्स उनके पास क्योंकि बचे नहीं थे, इसलिए वो खुद क्लीन कर रहा था रोड को अपने काउंसिलर के साथ। तो देखिए फर्स्ट के लिए ऑप्शन क्या है? हैज लेफ्ट। हैज लेफ्ट क्या होता है? Has plus verb third, I have done it, मैंने ये काम कर दिया है। तो हैज कब आता है? जब हमारा सब्जेक्ट एक्शन करने लायक हो। तो टाउन हैज लेफ्ट, टाउन ने नहीं बचाए हैं। क्या टाउन ने मार दिया? टाउन एक्शन कर सकता है क्या? पर्सन है क्या? टाउन एक्शन नहीं कर सकता है, तो हैज लेफ्ट नहीं आएगा, ठीक है। मतलब परफेक्ट टेंस इसलिए नहीं आएगा, लीव्स भी नहीं आएगा क्योंकि वो कर रहे थे, हैज बीन क्लीनिंग वो पहले से कर रहे हैं, यानी कि प्रेजेंट टेंस नहीं आएगा। वॉज लेफ्ट और वॉज लीविंग, तो was left, town was left with no manual workers, यही आएगा क्योंकि पैसिव सेंटेंस है, एक्शन करने वाला नहीं, एक्शन रिपीज रिसीव करने वाला है। यहाँ पे टाउन नहीं बचा था, कौन नहीं बचा था? टाउन, तो वॉज लेफ्ट आएगा यहाँ पे।
ठीक है, was left with no manual workers, town नहीं बचा था किसी भी मैनुअल वर्कर के साथ, इसलिए वो लोग खुद अपनी सफाई कर रहे थे। इट इज़ रिपोर्टेड, ऐसा इट हैज़ रिपोर्टेड, ऐसा रिपोर्ट किया गया है, ऐसी रिपोर्ट आई है। इनफैक्ट सेकंड क्वेश्चन के ऑप्शंस देख लेते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या है? In fact dash was sweeping the piazza. Piazza, जिनको ये वर्ड नहीं पता है, पियाजा क्या होता है? गैलरी होता है। गैलरी मतलब छोटी छोटी स्ट्रीट की जो छोटे कॉर्नर्स होते हैं उसको बोला जाता है कि in fact dash was dash was sweeping, sweeping यानी सफाई करना, झाड़ू लगाना, वो स्वीप कर रहे थे क्या? पियाजा। कौन स्वीप कर रहा था? ही, शी, दे, इट। क्या आएगा इसमें? हम किसकी बात कर रहे हैं? एन इटालियन मेयर की बात कर रहे हैं जो क्लीन कर रहे थे रोड को अपने काउंसिलर के साथ। तो अब ही आएगा। हमारा सब्जेक्ट क्या था पहले बेटा? एक पर्सन था इटालियन मेयर, ही की बात कर रहे हैं, तो हमारा आंसर क्या होगा? ही होगा, right. He was sweeping the piazza in front of the dash, front of the, उस प्याजे को साफ कर रहे थे जो फ्रंट ऑफ द डैश था, dash in front of the dash church, dash church के सामने था, डैश चर्च के सामने था। कौन से चर्च के सामने होगा? Local church, neighbour church, neighbour church नहीं होगा, नेबर तो हमारा नाउन है यानी पड़ोसी। नेक्स्ट चर्च के सामने, नेक्स्ट तो तब होता जब पिछले चर्च का कोई मेंशन किया हुआ हो, लेकिन पिछले चर्च का कोई मेंशन नहीं। नियर चर्च की जगह नियर बाय, पास वाले चर्च, तो ये भी गलत हो जाएगा, है ना। ये गलत, ये गलत और ये गलत। ये क्या बचा? लोकल, लोकल चर्च के पास में वो प्याजा को साफ करते हैं, यानी गैलरी को वो क्लीन कर रहे थे, है ना। तो यहाँ पे लोकल चर्च यानी सिटी की बात करें तो सिटी का जो लोकल चर्च है उसकी बात कर रहे थे कि लोकल चर्च में वो लोकल चर्च के पास की गैलरी को वो साफ कर रहे थे in preparation for the market day. Market day शुरू होने वाला था इसलिए वो उसकी सफाई कर रहे थे। अब हम आएंगे नंबर फोर पे। Dash the deputy mayor's father, deputy mayor के फादर भी उनके साथ थे, क्योंकि हम देख सकते हैं ऑल्सो, एज वेल, अलोंग और अलोंग साइड आ गया है। ऑल्सो अगर हम ऑल्सो लिख के देखें तो क्या ये सेंटेंस पूरा होता है? लोकल चर्च आया था यहाँ पे, लोकल चर्च में सफाई कर रहे थे in preparation of the market day. Also the deputy mayor's father and a town councillor armed with, also अगर हम लिखते हैं तो यहाँ पे सेंटेंस में आगे वर्ब आना चाहिए जो कि नहीं है, तो ऑल्सो नहीं होगा। एज वेल और ऑल्सो एक साथ सेंस देता है, और एज वेल अगर अकेला आ रहा है तो सेंटेंस का लास्ट पार्ट होता है। अलोंग नहीं, अलोंग क्या होता है? के किनारे, के किनारे, अलोंग द रिवर।
इस तरीके से। तो अलॉन्ग साइड बिसाइड का सिनोनिम होता है, बिसाइड यानी इसके अलावा, beside the deputy mayor's father and a town councillor armed with a high pressure hose, जिनके पास एक हाई प्रेशर होस थी। होस क्या होता है? रबर वाली पाइप, पाइप के साथ थे जो, ठीक है। द टाउन जरफैल्यूज लास्ट टाउन जरफैल्यू, ये जो टाउन है उसका नाम क्या है? टाउन जरफैल्यू। इसका लास्ट डैश जो है वो रिटायर हो गया था सिक्स मंथ्स अगो। रिटायर हो गया था। कौन रिटायर हुआ था? क्या काउंसलर रिटायर हुआ, मेंबर रिटायर हुआ, मेयर रिटायर हुआ या वर्कर रिटायर हुआ? ये पैसेज को देख के हमें बताना है बेटा। पैसेज में था ऊपर कि है ना, इसके सारे जो मैनुअल वर्कर्स हैं वो कौन हो गए हैं? खत्म हो गए। टाउन के पास कोई मैनुअल वर्कर नहीं बचे, आया था तो कौन रिटायर हुआ होगा? वर्कर। मेयर तो ये खुद है, काउंसिलर के साथ ही काम कर रहा है, मेंबर्स इसके साथ ही काम कर रहे हैं, तो बचा कौन है? वर्कर। और प्री रेफर्ड वर्ड यूज हुए हैं, यानी प्री रेफर्ड वर्ड कौन है यहाँ पे? वर्कर है, तो वर्कर यहाँ पे आंसर में आ जाएगा कि जो लास्ट वर्कर है वो रिटायर हो गया six months ago and nobody has been hired since that, और तब से कोई और जो सिंस then यानी तब से ही कोई नया हायर नहीं हुआ है। वी कैन डू एनीथिंग, हम कुछ नहीं कर सकते। We are blocked by bureaucracy the mayor says. और मेयर, मेयर ने कहा कि हमारे हाथ रुके हुए हैं, हमारे हाथ बंधे हुए हैं ब्यूरोक्रेसी के द्वारा, तो हम कुछ नहीं कर सकते, इसलिए वो खुद यहाँ पे सफाई कर रहे थे। इसी के साथ ही हमारा पैसेज यहाँ पे ख़त्म हो गया है, सारे क्वेश्चंस कर चुके हैं। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है I look for a better job, ये अंडरलाइन पार्ट है, यानी कि इसको हमें चेंज करना है। For the last two months but nothing is in sight, कुछ भी नज़र में नहीं है, साइट यानी नज़र। अब हमें देखना है कि क्या ये पार्ट सही है, अगर सही है तो हम इसमें नो इम्प्रूवमेंट को यूज़ करते हैं, और अगर सही नहीं है तो इन तीनों में से किसी और ऑप्शन पे हम जाएँगे। आइए चेक करते हैं। I look for a better job for the last two months, for यानी होता है से, और ये आता है पीरियड के लिए, पीरियड यानी ड्यूरेशन के लिए, ड्यूरेशन को बोलते हैं समय अवधि, समय अवधि, समय अवधि के लिए, है ना, यानी कि पिछले दो महीनों से, लास्ट टू मंथ्स यानी पिछले दो महीनों से I look for a better job, मैं एक बेहतर जॉब ढूंढ रहा हूँ पिछले दो महीनों से। पर इसका सेंस क्या है? लुक फॉर, मैं देखता हूँ क्या बेहतर जॉब देखता हूँ, दो महीने से देखता हूँ पर कुछ भी नज़र में नहीं है, तो क्या ये सही है? फॉर दो महीने से देखता हूँ, क्या ये सही है? तो यहाँ पे हमें क्या है, टेंस की गलती की गई है। देखता हूँ गलत है, देखता हूँ तो हैबिचुअल एक्शन के लिए आता है, मैं रोज देखता हूँ उसको जाते हुए, है ना, तो I look him every day, I see him every day, I notice him every day, तो सही होता, पर यहाँ पे ये प्रेजेंट सिंपल टेंस गलत है, ठीक है। अब ये गलत है तो हमारा एक ऑप्शन गलत हो गया, ठीक है। अब देखो दो महीने से वो लगातार काम कर रहा है, कौन सा काम कर रहा है, जॉब को ढूँढने का, और आई हमारा सब्जेक्ट है, ठीक है, तो हैव आ सकता है, हैव आ सकता है, लुक्ड भी आ सकता है पास्ट टेंस की बात करें तो, लेकिन अभी तक कुछ नहीं मिला, यहाँ पे बता दिया गया अभी तक कुछ नहीं मिला, अभी तक कुछ भी नज़र में नहीं आया। यहाँ प्रेजेंट टेंस है तो यहाँ पास्ट टेंस नहीं हो सकता, दोनों तरफ एक ही टेंस होते हैं, तो ये ऑप्शन भी हमारा जा चुका है। हैव लुक्ड, मैं देख चुका हूँ, देख चुका हूँ, दो महीने से देख चुका हूँ, ठीक है, तो देख चुका हूँ क्या या देख रहा हूँ अभी तक, देख चुका हूँ या था, पर यहाँ पे क्या है देखो सबसे इंपॉर्टेंट फॉर, फॉर क्या होता है, या तो पास्ट परफेक्ट में यूज होता है या पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में यूज होता है। परफेक्ट में अगर हम यूज कर सकते थे इसको, अगर ये सेंटेंस ये नहीं होता तो हम इसको आराम से यूज कर सकते, दो महीने से देख चुका मैं, दो महीने से इस काम को कर चुका हूँ, ऐसे होता। पर सिंस आता कि तब से मैं कर रहा हूँ, या दो महीने से मैं इस काम को कंटिन्यू कर रहा हूँ, जब लगातार कर रहा हूँ तो लगातार के लिए क्या आता है, कंटिन्यूअस। पास्ट परफेक्ट तो आएगा ही आएगा, परफेक्ट के साथ साथ क्या आएगा, कंटिन्यूअस भी आ जाएगा। दो महीने से ये काम लगातार हो रहा है, दो महीने से मैं लगातार इस काम को कर रहा हूँ, बेहतर जॉब ढूँढने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन अभी तक कुछ भी साइट में नहीं आया है। तो हैव बीन लुकिंग, जो काम पहले से चल रहा है और अभी भी चल रहा है, बोलने के समय तक जारी है, उसके लिए हम उसको करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को यूज़ करते हैं, या पास्ट परफेक्ट को भी मतलब परफेक्ट कंटिन्यूअस जो है हम उसको यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे भी परफेक्ट कंटिन्यूअस को यूज़ करेंगे क्योंकि ये फॉर है जो हमें हिंट दे रहा है कि दो महीने से जारी है ये काम और अभी तक ख़त्म नहीं हुआ है, राइट। तो हमारा आंसर वन आएगा। इसी के साथ ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। अब हम आएँगे ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन पे। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन क्या है, select the most appropriate meaning of the given idiom. इस ईडियम का हमें मीनिंग बताना है। जैसा कि मैंने आपको पहले बोला, ईडियम जो होता है उसका सिर्फ एक सेंस होता है, उसके अलावा जो बाकी तीनों ऑप्शन है उसे हमें नहीं पढ़ने चाहिए। Cost an arm and leg, एक आर्म और एक लेग लग जाना यानी बहुत महँगा पड़ना, वेरी एक्सपेंसिव, ये इसका आंसर होगा। बाकी तीनों सिर्फ हमारा डेविएशन के लिए होते हैं। तो हमें क्या करना चाहिए, ईडियम को पढ़ो, उसको सेंटेंस में यूज़ करो, लगातार उसको अपनी बातों में इस्तेमाल करो, इससे क्या होगा, आपके ईडियम्स ज़्यादा सही होंगे। ट्वेंटी टू पे चलते हैं। ट्वेंटी टू क्या है, वन वर्ड आ गया है, अ पर्सन, एनिमल और plant belonging originally to a place. किसी एक प्लेस से ओरिजिनली आप अगर कनेक्टेड हैं तो उस वर्ड को क्या बोलेंगे। देखो पहले तो रेजिडेंट और ऑक्यूपेंट, इनको हिंदी में बोलते हैं निवासी। मैं हिंदी में इसलिए समझा रही हूँ क्योंकि ये जो सेंटेंस है दिया हुआ ये इससे काफ़ी रिलेटेड है। निवासी होना, like I am a resident of Delhi, है ना, मैं दिल्ली के रेजिडेंट हूँ, पर रेजिडेंट होना ये प्रूफ नहीं करता कि मैं ओरिजिनली दिल्ली से कनेक्टेड हूँ, ठीक है। तो ये दोनों रेजिडेंट तो हैं, हो सकता है मैं originally I am from Goa but I am living in Delhi right now, ऐसा हो सकता है। तो मैं निवास तो दिल्ली में कर रही हूँ but originally I do not related to it. तो ये दोनों एक ही सेंस देते हैं। एलियन यानी क्या होता है, स्ट्रेंजर।
जो कि दूसरी जगह का हो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, ओरिजिनली एक ही जगह से वो रिलेट करता है, ठीक है, एक पर्सन और एनिमल और प्लांट जो कि उस ओरिजिनली प्लेस से, तो उसको क्या कहते हैं, नेटिव फ्रॉम अ, उस किसी एरिया का नेटिव होना, यानी वहीं से जुड़ा होना, ओरिजिनली वहीं से ओरिजिन होना, जिसका ओरिजिन ओरिजिनली कहाँ से आया, ओरिजिन से, ओरिजिन यानी जन्म ही वहीं पे हुआ, उसकी उपज ही वहीं से शुरू हुई है। तो this is the right answer. Question number 23 पे आ गए हैं। 23 में क्या बोला गया है, एरर फाइंड आउट करना है। देखो टेंस वाला जो क्वेश्चन आया था मैं बताना भूल गई, टेंस वाला क्वेश्चन भी बिल्कुल शिफ्ट वन की तरह रिपीट हुआ था, और ये वाला क्वेश्चन भी आप लैंग्वेज पढ़ेंगे तो भी समझ जाएँगे साइक्लोन इदाई की ही बात वहां पे हुई थी और यहाँ पे भी साइक्लोन इदाई की ही बात हो रही है। आइए पढ़ते हैं इस सेंटेंस को। Due to the cyclone Idai, cyclone Idai जो आया था, तूफान जो इदाई आया था, उसके कारण कई लोग ऐसा मानते हैं कि ड्यू टू स्टार्टिंग में नहीं आना चाहिए, ग्रामेटिकल एरर में आता है ड्यू टू नहीं आना चाहिए, तो एक तो ये एरर हो गया, लेकिन इस एरर को हम तब इंपॉर्टेंस देंगे जब दूसरा जो हमारा एरर इस सेंटेंस में कहीं नहीं हो तो हम इसको इंपॉर्टेंस देंगे, वरना इसका मतलब वही होता है के कारण, और ये वही कारण यहाँ पे दे रहा है, तो कोई ज़रूरत नहीं है इसको गलत करने की। Due to the cyclone Idai vast areas of land, cyclone Idai के कारण vast areas of land, land के वास्ट एरिया, बहुत बड़ा एरिया लैंड का, हैव बीन फ्लडेड, फ्लडेड हो गया है, उसमें बाढ़ आ गई है, पानी से बढ़ गया है। रोड्स क्या हो गए, डिस्ट्रॉयड हो गए, रोड्स जो हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं, विनाश हो गया है रोड्स का। and कम्युनिकेशन जो है वो पूरी तरीके से क्या हो गया है, डिसरप्टिंग हो गया है, यानी रुक गया है और कम्युनिकेशन में बाधा आ गई है, यानी कि कॉन्टैक्ट नहीं हो रहा है। कहाँ पे, इन जिम्बाब्वे, जिम्बाब्वे और मोजाम्बिक में। मोजाम्बिक और जिम्बाब्वे में साइक्लोन इदाई का जो फ़र्क है वो इतना ज़्यादा पड़ा है कि साइक्लोन इदाई के कारण लैंड के जो वास्ट एरिया है वो क्या हो गए, फ्लडेड हो गए हैं, पानी से बढ़ गए हैं, भर गए हैं, रोड्स ख़त्म हो चुके हैं, नाश हो चुका है, ख़त्म, विनाश हो चुका है, डिस्ट्रॉयड हो चुका है और कम्युनिकेशन जो है वो डिस्टर्ब हो गया है। ये तो सेंटेंस का ट्रांसलेशन था, अभी हमने समझा। अब हम इसके पार्ट ऑफ स्पीच को डिस्कस करते हैं, तब जाके हम एरर को अच्छे से ढूंढ पाएंगे। ड्यू टू द, देखो ड्यू टू क्या होता है, प्रेपोजिशन है जिसका सेंस है के कारण, और प्रेपोजिशन अपने बाद नाउन लेता है, तो ड्यू टू साइक्लोन इदाई ये नाउन है, ठीक है, कौन सा नाउन, इदाई, साइक्लोन इदाई, और द क्या आर्टिकल है जो कि नाउन के लिए ही आता है, नाउन के पहले आता है, और प्रेपोजिशन और नाउन के बीच में आर्टिकल आ सकता है। तो यहाँ तक तो ये पूरा सही है। साइक्लोन इदाई के कारण, ठीक है, के कारण क्या हुआ, vast areas of land, land के वास्ट एरियाज, तो कैसे एरियाज, ये हमारा नाउन हो गया और ये इसका एडजेक्टिव हो गया वास्ट एरियाज, और ये प्रेपोजिशन है और प्रेपोजिशन ने इसको क्या बना दिया, ऑब्जेक्ट बना दिया। तो हमारा सब्जेक्ट कौन है, ये सब्जेक्ट है और ये सब्जेक्ट है, इसलिए हमारा वर्ब कैसा है, प्लूरल है।
ठीक है, इदाई साइक्लोन के कारण लैंड के वास्ट एरियाज जो हैं हैव बीन फ्लडेड हो गए हैं, फ्लडेड हो गए हैं, रोड्स डिस्ट्रॉयड हो गई हैं, roads have been, have been आता है इसके बीच में पर कॉमा है और लास्ट में and आ रहा है। देखिए and क्या है, कंजंक्शन है और कंजंक्शन and अननेसेसरी रिपीटेशन को नहीं लेता है, ये बार बार रिपीट हो रहा है, हैव बीन, हैव बीन इसे लिया नहीं है। Roads have been destroyed and communications have been disrupted आना चाहिए था। देखो यहाँ पे इसको बोला जाता है rule of parallelism, disrupted. Communication कैसे हो गए, डिसरप्टेड हो गए हैं। यहाँ पे क्या है, पैसिव फॉर्म है, पैसिव स्ट्रक्चर है। Have been land areas of land flooded हो चुके, किए नहीं जा चुके, हो गए हैं। एक्शन जब अपने आप हो रहा है तो passive. Have been flooded, roads have been destroyed, road destroyed हो चुके और communication have been, have been के बाद वर्ब का कौन सा फॉर्म आना चाहिए, थर्ड फॉर्म आना चाहिए और यहाँ पे आईएनजी फॉर्म हो गया इसलिए गलत है, तो डिसरप्टेड आ जाएगा, वर्ब का थर्ड फॉर्म आ जाएगा और ये सही हो जाएगा, राइट। तो हमारा जो आंसर होगा वो किस पार्ट में आएगा, डिसरप्टिंग, इसमें सेकंड आंसर यहाँ पे गलत है, राइट। क्वेश्चन नंबर 23 कंप्लीट हो चुका है, आते हैं क्वेश्चन नंबर 24 पे। देखिए हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो ये है द स्टेट गवर्नमेंट। तो यहाँ पे हमारा सब्जेक्ट क्या है, स्टेट गवर्नमेंट। स्टेट गवर्नमेंट ने क्या किया, ये हमारा वर्ब है, आर्ग्यू किया है ना। अब स्टेट गवर्नमेंट ने आर्ग्यू किया, क्या आर्ग्यू किया, वो दैट से शुरू हो रहा है, यानी दैट से शुरू हो रहा है, यानी कि ये पूरा क्या है, ऑब्जेक्ट क्लॉज है, ये तो सेंटेंस का स्ट्रक्चर है। अब हमें क्या करना है, इस ऑब्जेक्ट क्लॉज में एक वर्ब भरना है, ठीक है। वर्ब भरना ये मुझे कैसे पता चला, क्योंकि देखो इट कुड नॉट, ये नहीं कर सकती क्या। अब कुड क्या है, मॉडल है और मॉडल हमेशा अपने साथ वर्ब फर्स्ट को यूज करता है। वी वन हमें यहाँ पे रखना है, तो इन सब में वी वन दिया गया है, उसको हमें यहाँ पे रखना है, तो वर्ब को फिल करना है इसमें। आइए देखते हैं सेंटेंस को, अभी पहले समझते हैं, फिर हम मीनिंग को, सेंस को देखेंगे और उसके बाद हम देखेंगे कौन सा वर्ड यहाँ पे आना चाहिए। The state government, state government ने आर्ग्यू किया, बहस किया कि इट कुड नॉट, ये नहीं कर सकती। क्या नहीं कर सकती, increase in the teachers salary, teachers की सैलरी में इजाफा, बढ़त करना ये नहीं कर सकती, बढ़त करना ये नहीं कर सकती, स्टैंड नहीं कर सकती, अफोर्ड नहीं कर सकती। स्पेयर यानी होता है खर्च करना या बचाना, स्पेयर करना या किसी के लिए छोड़ना या खर्च करना, बचाना ही हो जाएगा किसी के लिए छोड़ना। और गेट यानी प्राप्त करना, ये प्राप्त नहीं कर सकती, ये स्पेयर नहीं कर सकती, बचा नहीं सकती, अफोर्ड नहीं कर सकती यानी वहन ना कर सकना या फिर खर्च उठाना। तो यहाँ पे वहन सेंस जो है वो बिल्कुल सही आएगा। और स्टैंड यानी खड़े होना किसी चीज़ के लिए, ठीक है, तो ये क्या नहीं कर सकती है, सैलरी का सेंस या क्या टीचर्स की सैलरी में ये इंक्रीज नहीं कर सकती एज अवॉर्डेड बाय कोर्ट, जैसा कि कोर्ट ने तो बता दिया, लेकिन गवर्नमेंट जो है वो उस खर्चे को नहीं उठा सकती। इंक्रीज जो है वो गवर्नमेंट के पास इतना बजट नहीं है कि वो उस अवार्ड को जो गवर्नमेंट, जो कोर्ट ने कह दिया उसको वो फॉलो करे, ये गवर्नमेंट के लिए अभी पॉसिबल नहीं है, वो उसको अफोर्ड नहीं कर सकती। तो अफोर्ड आएगा यहाँ पे, बाकी कोई सेंस नहीं दे रहा है, तो बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। 24 कंप्लीट हो चुका है और 24 के बाद हम आते हैं स्पेलिंग पे। एक ही क्वेश्चन आया है स्पेलिंग का, कंपैरेबल है, कंपैरिजन है, कंपटीशन है और कम्युनिकेशन है। वेरी इजी इट इज, एक जैसे वर्ड्स दे देते हैं ताकि हम थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाएं और एग्जाम के प्रेशर में कंफ्यूजन हो जाता है, हर वर्ड हमें सही या फिर गलत हर वर्ड नजर आता है। कंपैरेबल में कोई गलती नहीं है, कंपैरिजन में भी नहीं है, गलती है कंपटीशन में। कंपटीशन एक ऐसा वर्ड है जो हमारे सामने दिन में 10 बार आता है, लेकिन एग्जाम में एक बार आने में भी हमें कंफ्यूजन हो जाती है। पी के बाद जो आई है वो गलत है, ई आएगा और हमारा राइट आंसर भी इसीलिए ये होगा। ये बिल्कुल june 4th को हुए हुआ 3rd shift का जो एग्जाम था, यानी कि फर्स्ट और 2nd shift हम कर चुके हैं पहले ही, और 3rd shift के एग्जाम की हम डिटेल्ड सोल्यूशन कर रहे हैं। अगर आप एसएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और अगर आप आगे बढ़ रहे हैं तो भी ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हमेशा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो प्रीवियस ईयर में कैसे पेपर आया और इस बार के पेपर्स को स्टडी करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इससे एग्जामिनर का माइंडसेट पता चलता है। जैसे कि हमने शिफ्ट 1 और शिफ्ट 2 को जब किया तो शिफ्ट 2 में जो क्वेश्चन थे वो बिल्कुल रिपीटेड मोड पे वर्ड्स को अलग-अलग करके वही सेम मोड को फॉलो किया गया है, और सेम यहाँ 3rd shift में भी हुआ है। तो आइए शुरू करते हैं june 4 2019 में हुआ 3rd shift के एग्जाम को। सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है सिनोनिम, क्योंकि यहाँ पे इस क्वेश्चन का सीरीज कोई फॉलोड नहीं है प्रॉपरली। पहला सिनोनिम है, एक और सिनोनिम होगा जो बीच में कहीं रखा हुआ होगा, तो सिनोनिम ये इसलिए किया जाता है ताकि आपको बार बार माइंडसेट स्विच करना पड़े। स्टार्ट करें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो कि सिनोनिम से है, देखिए, और फर्स्ट वर्ड इनेप्ट है जो कि एक एडजेक्टिव है। सबसे पहले तो हमें वर्ब का पार्ट, वर्ड का पार्ट ऑफ स्पीच इसलिए पता होना चाहिए क्योंकि एडजेक्टिव का जो सिनोनिम होगा वो भी एडजेक्टिव ही होना चाहिए। वैसे यहाँ पे सब एडजेक्टिव दे दिए जाते हैं, लेकिन दे दिए गए हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि एक वर्ड वर्ब है वो पूरा उसका सेंस बता रहा है, लेकिन वर्ब है तो हम उसको नहीं चुन सकते और फिर हम गलती कर जाते हैं। तो ये सारे एडजेक्टिव्स हैं, तो यहाँ पे ये वाली प्रॉब्लम नहीं है। इनेप्ट क्या होता है? Work done without any skill, work without any skill, done without skill, यानी बिना किसी परफेक्शन के, बिना किसी अच्छाई के, बिना किसी एक्सपर्टीज के अगर कोई काम कर दिया गया तो वो काम कैसा होगा? इनेप्ट होगा, क्लमजी होगा, डल होगा, राइट। तो क्लमजी यहाँ पे दिया गया है। स्ट्रॉन्ग क्या होता है? Something very powerful is strong. Fit यानी परफेक्ट, और कैपेबल यानी काम करने की क्षमता, ठीक है। तो ऐसा यहाँ पे ये तीनों तो अलग दिख रहे हैं और क्लमजी इसका सिनोनिम है, इसलिए आंसर है डायरेक्ट क्लमजी है, कुछ ऐसा घुमाने वाला नहीं है ये सिनोनिम। आगे बढ़ते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर टू पे। यहाँ पे रॉन्गली स्पेल्ट वर्ड पूछा गया है, तो रॉन्गली स्पेल्ट वर्ड में ऐसे वर्ड दे दिए जाते हैं जो जनरली हमें कंफ्यूज कर देते हैं, जैसे कंपेरेबल में ए आता ही आता है, इसको मिस कर देते हैं। कमीशन और कमिटी, ये जो दो ऐसे वर्ड्स हैं जैसे कमिटी में double M double T double E तीनों डबल आते हैं, इस तरीके से हमें लर्न करना चाहिए। कमीशन में एम और एस डबल आता है, तो कई बार कमीशन में हमें एस नहीं लगता, दिखता नहीं है, मतलब अच्छा नहीं लगता सुनने में, तो हम सिंगल करके यूज में गलती करते हैं, पर ये तीनों सही है। यहाँ पर जो गलती है वो ये है। साइंस की स्पेलिंग क्या होती है? S I E N C E या फिर S I S C I E N, तो आई ई आता है साइंस में। यहाँ पे ई आई देखा, ये ऐसा मिस्टेक है जो हम बहुत बार तो ओवर लुक कर जाते हैं, हम वही पढ़ते हैं जो हमें सही लगता है, तो ये यहाँ पे आंसर है और ये तीनों नहीं है, ठीक है। इजी थे पहले दो क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ देखिए अंडरलाइन किया हुआ है, यानी इस अंडरलाइन वर्ड को हमें या तो इम्प्रूव करना है, और अगर ये सही है तो हम पहला ऑप्शन चुनेंगे और नहीं है तो इन तीनों में से हमें देखना है, नो इम्प्रूवमेंट वाला पार्ट है। देखिए मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि जो हमारा पिछला एग्जाम हुआ था, यानी शिफ्ट टू का जो एग्जाम हुआ था, वहां पे भी यही यही कॉमन एरर दिया गया था। कैसे दिया गया था? फॉर दे दिया गया था सिंस की जगह, यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे पॉइंट ऑफ टाइम है, वहां पे फॉर के साथ पीरियड ऑफ टाइम दिया गया था, और आपको पता है since for period of time या part of point of time के लिए आते हैं, और इनके साथ या तो परफेक्ट टेंस लगता है या फिर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस लगता है, ठीक है। और इनके साथ कभी भी सिंपल टेंस या फिर कॉन्टिन्यूअस टेंस नहीं लगता है। और यहाँ पे क्या है, she read, she के साथ रेड है, यानी कि सेकंड फॉर्म में अगर ये प्रेजेंट होता तो इसके साथ रीड्स होता है ना, तो यहाँ पे ये दोनों सिंपल हैं और ये दोनों सिंपल नहीं लगेंगे, या तो परफेक्ट या फिर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, दो ही आ सकते हैं सिंस और फॉर के साथ, ठीक है, बाकी नहीं आ सकते। तो नो इंप्रूवमेंट तो गलत हो गया क्योंकि सिंपल दे दिया गया और सिंपल गलत है। हैज बीन रीडिंग, she के साथ हैज सही हो सकता है। रीड्स देखो, रीड्स सही है या गलत है, मैंने पहले ही बताया सिंपल है, तो रीड्स कैसा हो जाएगा, गलत। हैज के साथ रेड बिल्कुल सही है, परफेक्ट, ठीक है, पर मैंने बोला परफेक्ट भी हो सकता है या फिर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस भी हो सकता है। अब हमें देखना है दोनों दे दिया गया तो आएगा कौन सा, इसके लिए हमें पढ़ना पड़ेगा सेंटेंस।
तो इन दो को हम काट चुके हैं, फर्स्ट को और थर्ड को ये एलिमिनेट हो गए। अब हमें सेकंड और फोर में से चुनना है। तो शी रेड दैट नॉवल, वो नॉवल पढ़ रही थी सिंस, जब से, she got up in the morning, जब से वो सुबह से उठी है तब से वो क्या कर रही है, पेपर, ओ क्या पढ़ रही है, नॉवल पढ़ रही है। तो कब से काम लगातार हो रहा है, मॉर्निंग में जब से उठी है तब से हो रहा है, तो लगातार होने वाले काम के लिए परफेक्ट नहीं, परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का यूज होता है। Has been reading that novel, वो उस नॉवल को पढ़ रही है, मतलब पहले से शुरू हो चुका है, कब से, मॉर्निंग से, और अभी भी हो रहा है। तो इसके लिए हम क्या यूज करेंगे, हैज बीन, और ये नहीं आएगा हैज रेड। हैज रेड का मतलब तो, अ, होता कि वो वही काम कर चुके हैं, लेकिन तब से सिंस नहीं लिखा हुआ था ना कि जब से वो उठी है तब से वो इस काम को कर रही है, ऐसा बोला जा रहा है, इसलिए ये नहीं आएगा। हैज रेड भी यहाँ पे गलत हो गया। तो हमारा जो राइट आंसर है वो है सेकंड, जो कि बताया गया है, जिसमें कि काम लग-, सुबह से शुरू हुआ था और अभी भी चल रहा है। सेम एरर टेंस वाला सेम एरर हमें देखने को मिला था शिफ्ट टू में। तो अगर आप पेपर को रीड करेंगे, पेपर को एनालाइज करेंगे, पेपर को सॉल्व करेंगे तो आपको पता चलेगा कितने क्वेश्चंस रिपीटेड हैं, एक जैसे ही क्वेश्चंस ले लिए जाते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे चलते हैं। यहाँ एंटोनिम पूछा है एक्सेप्शनल का। एक्सेप्शनल क्या होता है? अलग, सबसे अलग, यानी अनकॉमन, जिसके बारे में हम सोच भी नहीं सकते, अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। ये दोनों एक ही मीनिंग देते हैं, अनथिंकेबल और अनइमेजिनेबल, जिसके बारे में सोचा ना जा सके, जिसको इमेजिन ना किया जा सके। ये दोनों एक जैसे सेंस लेते हैं। जब भी दोनों एक जैसे सेंस दे रहे हैं, दोनों में एबल एबल लगा हुआ है, यानी दोनों का पार्ट ऑफ स्पीच एडजेक्टिव जो कि सेम है, तो इन दोनों में कोई अंतर नहीं है। जब दो ऑप्शंस एक जैसे आंसर्स देते हैं तो वो कभी भी आ-, हमारे, अ, आंसर नहीं होते। तो एक्सेप्शनल का आंसर या तो अनकॉमन होगा या फिर अनरिमार्केबल होगा। लेकिन हमें चुनना क्या है? एंटोनिम। एक्सेप्शनल मतलब क्या होता है? अलग, सबसे अलग, अनकॉमन, तो ये तो आंसर होगा नहीं, ये तो सिनोनिम है। आंसर क्या होगा? अनरिमार्केबल, जो कि अनइम्पॉर्टेंट होता है, जिसपे ध्यान भी ना जाए। ठीक है, एक्सेप्शनल नहीं होता ऐसा, एक्सेप्शनल तो अलग से दिखाई देता है, ये एक्सेप्शनल है, अलग से दिख रहा है, है ना, तो अनइम्पॉर्टेंट इसका आंसर होगा जो कि एंटोनिम है। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आ गए हैं हम, जहाँ पे ग्रामेटिकल एरर है, और आपको ये पढ़ना, पढ़ के मैं बताऊंगी वैसे आपको कि क्वेश्चन नंबर फाइव में जो एरर है, जैसी ग्रामेटिकल एरर यहाँ है बिल्कुल ऐसी ही ग्रामेटिकल एरर शिफ्ट टू में थी। कैसे वो भी मैं आपको बताऊंगी। Torrential rains the winds, torrential rains the winds, rain कर दिया उसने विंड्स को of up to one kilometre per hour, which has swept away, which swept away, ये इसका एडजेक्टिव क्लॉज था जिसको फ्रेज में चेंज कर दिया गया है। विच स्वेप्ट अवे, जिसने स्वेप्ट अवे, जो बहा के ले गई, स्वेप्ट अवे नहीं बहा के ले जाना किसको, रोड्स को, होम्स को, रोड्स को, होम्स को और ब्रिजेस को जो स्वेप्ट अवे करके ले गए। मतलब विंड की स्पीड जो कि 170 किलोमीटर पर आवर थी वो बहुत ज़्यादा थी, उसने क्या कर दिया, रोड्स को, होम्स को और ब्रिजेस को बहा के ले गया। And knocking down, and knocking down, and क्या है हमारा कंजंक्शन है, और कंजंक्शन क्या करता है, अननेसेसरी रिपीटेशन को अवॉइड करता है और जो सेम चल रहा है मतलब यहाँ पे पैरेललिज्म का काम करेगा। पैरेललिज्म क्या होता है? समानत, समान, समानताएं। आगे स्वेप्ट है, आगे यहाँ पे क्या है? वर्ब सेकंड दिया गया, स्वेप्ट अवे, फ्रेजल वर्ब है, फ्रेजल वर्ब स्वेप्ट अवे यानी बहा के ले जाना, तो स्वेप्ट सेकंड फॉर्म। इसी तरीके से यहाँ पे भी नॉक्ड डाउन होना चाहिए second form of the verb. And knocked down और नॉक डाउन कर दिया किसको? पावर एंड कम्युनिकेशन लाइन को बिल्कुल ख़त्म कर दिया है, है ना, डिस्ट्रॉय कर दिया है किसको? पावर को और कम्युनिकेशन लाइंस को। तो यहाँ पे एक नॉकिंग डाउन की जगह नॉक्ड डाउन होगा और यहाँ नॉक डाउन लिखा हुआ है, इस नॉकिंग नॉकिंग डाउन यहाँ लिखा हुआ है, इसलिए यहाँ पे हमारी गलती है। देखिए क्या किया गया है, टोरेंटियल रेन्स द विंड्स, तो विंड्स ऑफ अप टू एक ये पार्ट दे दिया गया, एक ये पार्ट दे दिया गया, एक ये पार्ट, पूरा सेंटेंस ना देके छोटे छोटे फ्रेजेस में एरर ढूंढनी है आपको। तो जो हमारा नॉकिंग डाउन फ्रेज है इसमें एरर है। वर्ब फ्रेज कहते हैं, जब एक से ज़्यादा वर्ब मिलके वर्ब का काम करते हैं तो उसको वर्ब फ्रेज या फ्रेजल वर्ब भी कहा जाता है वर्ब को, इसको तो, तो ये हमारा आंसर है यहाँ पे। यहाँ नॉकिंग डाउन की जगह नॉक्ड डाउन आना चाहिए। नॉक्ड डाउन क्यों आना चाहिए? क्योंकि and के साथ जुड़ा हुआ है तो हमारा पैरेललिज्म का केस लगेगा। वहां पे भी विच स्वेप्ट है तो यहाँ पे भी which knocked down and which knocked down, इस तरीके से होना चाहिए था, तो नॉक्ड डाउन आएगा यहाँ पे। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर सिक्स पे अब हम चलते हैं। देखिए सिक्स क्या है, पार्डन है, इसका एंटोनिम बताना है। काफ़ी इजी वर्ड, पार्डन यानी माफ़ी मांगना या माफ़ करना, मर्सी माफ़ी देना, पनिश सजा देना, ये इसका ऑपोजिट हो जाएगा। काइंडनेस यानी दया, ये नाउन है, ठीक है। ग्रेस यानी ग्रेस द ओकेजन, ग्रेस करना यानी दया दिखाना भी होता है, तो दोनों सेंस में। मर्सी भी नाउन है, ये भी नाउन है, और पार्डन वर्ब भी हो सकता है, पार्डन और पनिश नाउन भी हो सकते हैं दोनों। तो पार्डन यानी माफ करना, पनिश यानी सजा देना, ठीक है, या पार्डन यानी माफ़ी और पनिश यानी सजा, अगर नाउन है तो। सब नाउन है तो हम नाउन मान लेते हैं इसको। तो ये इसका आंसर होगा, इन तीनों का आंसर पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है पनिश, इसलिए ये इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ गए हैं, इनआर्टिकुलेट। इनआर्टिकुलेट, आर्टिकुलेट क्या होता है? क्लियर। आर्टिकुलेट यानी क्लियर, बहुत स्पष्ट, और इनआर्टिकुलेट का मतलब क्या हो गया? अनक्लियर, अस्पष्ट, ठीक है। Fluent, fluent English, clear English, लगातार बोली जाने वाली इंग्लिश है ना, जिसमें सब कुछ क्लियर हो। इनएविटेबल का मतलब होता है अनअवॉइडेबल। अनअवॉइडेबल का मतलब क्या होता है? अनअवॉइडेबल है ये, यानी कि जिसको हम इग्नोर नहीं कर सकते, अनइग्नोरेबल या फिर जिसको टाल नहीं सकते, है ना।
जिसको टाल नहीं सकते, मतलब हटा, जिसको हमें करना ही पड़ेगा, जो कंपलसरी है, वो होता है अनअवॉइडेबल, इन, इन, एविटेबल, इनडिस्पेंसिबल, है ना, जिसको हमें छोड़ नहीं सकते, जिसको हमें करना ही पड़ेगा, जिसको अवॉइड नहीं करा जा सकता, नज़रअंदाज नहीं करा जा सकता, ना नहीं करा जा सकता। इलोक्वेंट, वेरी क्लियर, और इनकोहेरेंट। कोहेरेंट क्या होता है? वेरी क्लियर होता है। कोहेरेंट यानी क्लियर। सिनोनिम ढूंढना है तो ये इसका राइट आंसर है। इनकोहेरेंट यानी अनक्लियर, सिनोनिम है, है ना। ये अनक्लियर और ये भी अनक्लियर, ये सब क्या है? क्लियर है, क्लियर है, तो ये सब इसके सिनोनिम है ये, और ये इनएविटेबल अलग सेंस का वर्ड है, तो आंसर क्या हो जाएगा? इनकोहेरेंट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, ये इमेजेस दिए मैंने ताकि आप आराम से इसको याद रख सकें। इमेजेस हमें बहुत मेहनत करती हैं, हेल्प करती हैं चीज़ों को याद रखने में। अ सिलेंड्रिकल कंटेनर, इमेज से बहुत इजी हो गया। देखिए सिलेंड्रिकल कंटेनर ढूंढना है हमें, तो कौन सा होगा? ये होगा सिलेंड्रिकल, ये तो है ही नहीं सिलेंड्रिकल, ये डस्टबिन है और ये तो लकड़ी का टुकड़ा है, है ना। Bulging out in the middle, traditionally made of wooden, traditionally made of wooden है। स्टेव्स फॉर कीपिंग ऑयल और बेयर, सबसे ज़्यादा इसमें ऑयल नहीं बेयर रखा जाता है, वैसे बैरल बोलते हैं इसको, तो पर बैरल में ऑयल भी, ऑयल बैरल्स होते हैं ना, तो ऑयल के भी बैरल्स होते हैं और, अ, बियर के भी बैरल्स होते हैं। और बैरल है हमारा ये, मैंने स्नैप इसलिए दिया है ताकि आप इसके, अ, चीज़ों को याद रखें। बिन क्या होता है? डस्टबिन होता है, डस्टबिन या बिन भी बोलते हैं। बेल, बेल इज लकड़ी का टुकड़ा, ठीक है। और बशल जो एक पार्ट और बचा है जिसका सिलेंड्रिकल नहीं होता है, जो, जो कि राउंड होता है और ओपन होता है ऊपर से, उसको हम लोग बैरल, ब-, बशल कहते हैं। और बैरल जो कि सिलेंड्रिकल कंटेनर होता है जिसमें ट्रेडिशनली बहुत ज़्यादा अगर पुरानी बेयर हमें ढूंढनी है ना, तो वो बेयर हमेशा वो लोग इसी में रखे हुए मिलेंगे बैरल में। जितनी पुरानी बेयर होती है वो उतनी ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाती है, क्योंकि उसको ऐसे, ऐसे बर्तनों में रखा जाता है, कंटेनर्स में रखा जाता है जो कि बहुत ज़्यादा समय तक चीज़ों को ख़राब होने से बचा के रखे। सिलेंड्रिकल वुडन कंटेनर है ना, फॉर कीपिंग बियर, राइट। तो बैरल इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 9 पे चलते हैं यहाँ से। देखिए क्वेश्चन नंबर 9 अब आ गया है पैसेज। तो पैसेज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है मार्क्स अटेंड करने में, मार्क्स को, आ, स्कोर करने में, और कई बार एक छोटी सी गलती से हमारे मार्क्स चले भी जाते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, इसको बहुत अच्छे से पढ़ना चाहिए। आइए पढ़ लेते हैं हमारे पैसेज को। Eager to control the South Atlantic, South Atlantic को कंट्रोल करने के लिए ईगर, उत्साही, कौन? द ब्रिटिश नेवी, ये इसका सब्जेक्ट है। द ब्रिटिश नेवी वॉज कैसी थी? ईगर थी, उत्साही थी। किस लिए? कंट्रोल करने के लिए। किसको? साउथ अटलांटिक को कंट्रोल करने के लिए काफी उत्साही थी। हैड टास्क्ड, उसने टास्क दिया किसको? एडमिरल वायरन को। एडमिरल वायरन को क्या टास्क दिया? सेटलिंग एंड Island of the South American coast. आगे बढ़ जाते हैं, पहले टास्क देख लीजिए, यहाँ पे हमारा वर्ब है और कई बार अगर प्रेपोजिशन वर्ब के आसपास है तो हमें उस वर्ब को पढ़ना चाहिए, क्योंकि टास्क जो वर्ब है ना वो अपने साथ हमेशा एक प्रेपोजिशन लेता है, टास्क प्लस विद, हमेशा टास्क विद, प्रोवाइडेड विद, इस तरीके से कंपलसरी के विद ही आएगा, तो फॉर, ऑफ, फ्रॉम नहीं आएगा, सिर्फ विद आएगा। The British navy had task, ने टास्क किसको दिया, टास्क समबडी विद, इस तरीके से टास्क एडमिरल बायरन विद, कौन सा टास्क दिया, विद सेटलिंग एन आइलैंड, एक आइलैंड को सेट करने का टास्क दिया of the South American coast, South American coast के आइलैंड को सेट करने का टास्क दिया। नाइन क्वेश्चन हो गया, टेन के लिए ऑप्शन देखते हैं, ये रहे आपके सामने। कोस्ट शिप्स could resupply, जहां पे क्या हो सके, शिप्स रीसप्लाई हो सके, जहां सप्लाई हो सके, तो देयर तो आएगा नहीं, वेरेवर यानी जहां भी होता है, प्लेस के लिए व्हेन नहीं आता, व्हेन कब आता है, टाइम के लिए आता है, जब, ये सब क्या है, रिलेटिव, रिलेटिव प्रोनाउन की जरूरत है, और देयर तो रिलेटिव प्रोनाउन ही नहीं है। वेयर शिप्स could resupply, जहां पे शिप्स क्या हो सके, रीसप्लाई हो सके, तो सी इसका आंसर आएगा, क्योंकि और कोई भी ये रिलेटिव प्रोनाउन है लेकिन टाइम और जहां भी, जहां भी शिप सप्लाई हो सके सेंसलेस हो जाएगा, क्योंकि सेटलिंग इन एक आइलैंड सेट करने का काम दिया जहां पे क्या हो सके, शिप्स री सप्लाई हो सके, and then और उसके बाद फाइंडिंग एन अल्टरनेटिव डैश, एक दूसरा अल्टरनेटिव डैश ढूंढने का भी काम दिया to the East Indies, East Indies के लिए यानी कि ईस्ट इंडिया के लिए दूसरा ऑल्टरनेटिव क्या, जैसे कि हम ऑप्शन देख पा रहे हैं रास्ता, रास्ता ढूंढने का काम दिया। तो देखो शिप की बात हो रही तो रोड तो गलत हो गया, मीन्स होता है साधन, क्या होता है मीन्स साधन, यानी शिप ढूंढना था या पोर्ट ढूंढना था इस तरीके का, या फिर हमें कोई अंडर वाटर मरीन ढूंढनी थी, इस तरीके का टास्क दिया। कैसा टास्क दिया है, and then finding an alternative to the East Indies, East Indies के लिए एक दूसरा ऑल्टरनेटिव यानी रास्ता ढूंढना है, तो रोड तो होगा नहीं, साधन भी नहीं होगा, या तो पाथ या फिर रूट। पाथ क्या होता है, पैदल चलने वाला, और रूट क्या होता है, रास्ता, चाहे वो इन वाटर हो, अंडर वाटर हो, चाहे वो ऑन द अर्थ हो, तो पाथ नहीं होगा, पाथ स्पेस में भी काम आता है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, रूट आ जाएगा, route to the East Indies, ठीक है। ए इसका आंसर इजी है, देखिए ये काफ़ी इजी हो गया है सॉल्व करना, क्योंकि बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बस कॉम्प्लिकेटेड क्या है ये वाले, ये हमें ध्यान रखने बहुत ज़रूरी है, वर्ब जो कि फिक्स प्रेपोजिशन लेते हैं और ऐसे ज़रूर आते हैं क्लोज टेस्ट में। After rounding the tip of South America, admiral, जैसे ही राउंड कर लिया उन्होंने South America, Admiral Byron comforted the world's dash body of water.
The endless Pacific Ocean. देखिए ये मैंने कोलन, क्योंकि फुल स्टॉप नहीं लगा तो आगे लिखा हुआ the endless Pacific Ocean. Endless Pacific मतलब सामने क्या था, एंडलेस पैसिफिक ओशन था सबसे बड़ा बॉडी, तो लार्ज होगा, लार्जर होगा, मोर लार्जर होगा या लार्जेस्ट होगा। देखिए हिंट क्या है, द लिखा हुआ है आगे, द किसके लिए आएगा, सुपरलेटिव के लिए आता है ना। वर्ल्ड का क्या लार्जेस्ट बॉडी ऑफ वाटर कौन है, आगे लिखा हुआ है द एंडलेस पैसिफिक ओशियन लिखा हुआ है ना। तो it is a great hint for us. Admiral Wyre comforted the world's largest body of water which is what, which is the endless Pacific Ocean. ठीक है, नेक्स्ट के ऑप्शन सामने रख लेते हैं फिर पढ़ेंगे। देखिए नेक्स्ट के ऑप्शन क्या है, after a month of empty blue horizon, after एक महीने के एम्प्टी ब्लू होराइजन पर, मतलब कि, आ, पानी में हम चले जा रहे थे, चले जा रहे थे एक मंथ से, होराइजन होता है क्षितिज, है ना, होराइजन होता है जहाँ पे मिलते हैं वो आसमान और ज़मीन। तो क्योंकि, अ, ब्लू ब्लू वाटर था तो ब्लू वाटर और क्लाउड्स जो बिल्कुल सेम, इसलिए होराइजन कह दिया गया। A tiny island dash came out, showed, appeared या स्टूड अप। अब मुझे समझ में नहीं आ रहा कि इसमें आंसर क्या होगा, तो मैं क्या करूंगी, इसको और पढ़ूंगी। ठीक है, आगे पढ़ेंगे। मैं क्यों पढ़ रही हूँ आई विल टेल यू, है ना। A tiny island Byron joyous joyously यानी happily describe the island's beautiful appearance. Byron ने डिस्क्राइब करा किसको, आइलैंड के ब्यूटीफुल अपीयरेंस को। आइलैंड क्या हुआ, अपीयर हुआ। यहाँ पे क्या पूछा, tiny island appeared, came out, showed या स्टूड अप। खुद खड़ा हो गया टाइनी आइलैंड, या बाहर निकला, या दिखाया, या अपीयर हुआ, प्रकट हुआ। बहुत लंबे समय तक चलने में, क्योंकि उसको आइलैंड ढूंढना था तो वो चलता रहा, चलता रहा, राउंड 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 काटता रहा और चलता रहा, तो उसको पैसिफिक ओशन के पास में क्या दिखाई दिया, एक अपीयर हुआ अचानक, क्या आइलैंड प्रकट हुआ ना, आइलैंड वहीं पे था लेकिन बहुत लंबे समय पर चलने पे वो नजर आया, तो इट अपीयर्ड। और यहाँ पे लिखा हुआ है उसका अपीयरेंस बहुत ब्यूटीफुल था, तो क्या हुआ, वो अपीयर हुआ। यहीं से हमें हिंट मिला है। Surrounded by a beach of the finest white sand, white sand के, अ, बीच से वो सराउंडेड था, मतलब ब्यूटीफाइड था, और कवर्ड विद टॉल ट्रीज, और उस पर टॉल ट्रीज थे। यहाँ पे हमारा पैसेज पूरा हो गया। और कॉल क्लोज टेस्ट को करने के लिए मैं सिर्फ आपको इतना कहूँगी कि एक तो ये पैसे, ये जो है ना verb plus preposition, phrasal verbs, इसको बहुत अच्छे से करें। और दूसरी बात कि हमें इसकी प्रैक्टिस ही करनी चाहिए बहुत ज़्यादा। तो जैसे कि अब देखो ये हिंट से ही मिल गया है, तो ये सब कब कर पाएंगे, जब आपके पास इसकी प्रैक्टिस होगी। ठीक है, तो क्लोज टेस्ट हमारा यहाँ पे ख़त्म हो चुका है, इसकी प्रैक्टिस आप करते रहिए। आगे चलते हैं, रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड ढूंढना है, exchange, exercise, excite, exclaim, E X C, E X C, E X, E X C. तो या तो हमें ई एक्स में एक्सचेंज सही स्पेलिंग है, exchange, exercise very common spelling, excite सुनने में बिल्कुल सही लग रहा है लेकिन एक्साइटमेंट में सी होता है ना बेटा, जो कि बहुत ज़्यादा बोला नहीं जाता। एक्साइटमेंट, एक्साइटमेंट, एक्साइट नहीं होता ये, एक्साइट दोनों होते हैं, दोनों का साउंड आता है, तो एक्साइट सही है जिसकी स्पेलिंग गलत है, बाकी सबकी स्पेलिंग सही है। कोई बहुत मेहनत का काम नहीं था ये। आगे बढ़ते हैं इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमें अप्रोप्रिएट वर्ड फिल करना है, अप्रोप्रिएट वर्ड फिल करना यानी कि ये वोकैब का क्वेश्चन है और आपको वर्ड्स पता होने चाहिए। A number of Indian goods face, a number of Indian goods, सबसे पहले तो ये देख लीजिए अ नंबर ऑफ और द नंबर ऑफ दोनों हो सकते हैं, और अगर द नंबर ऑफ होता है तो वर्ब हमेशा सिंगुलर होता है, और अगर अ नंबर ऑफ होता है तो वर्ब हमेशा प्लूरल होता है। वर्ब प्लूरल होता है यानी कि इसके साथ एस और ई एस नहीं आता है। जैसे कि ये देखिए ये वर्ब है और ये प्लूरल वर्ब है, इसके साथ एस और ई एस नहीं आया है, ठीक है। अगर यहाँ पे द होता तो यहाँ पे फेसेस होता, ठीक है। A number of Indian goods face, face करते हैं कंपटीशन, गुड्स यानी सामान, competition from Chinese goods, Chinese goods है in terms of prices and looks, prices और लुक्स के टर्म्स में चाइनीज गुड्स से हमेशा ही एक अच्छा कंपटीशन रहता है, एक फियर्स कंपटीशन रहता है। फियर्स ही होगा इसका आंसर, एंग्री नहीं होता, पावरफुल नहीं होता कंपटीशन, या बोल्ड नहीं होता, फियर्स कंपटीशन होता है, राइट। आते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पे, पैसिव, करेक्ट पैसिव। देखिए इस बार चेंज हुआ है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट नहीं आ रहा, दोनों क्वेश्चन पैसिव के आ रहे हैं, एक में एक्टिव बनाना है और एक में पैसिव बनाना है। तो यहाँ पे पैसिव है, पिछले दोनों में भी ऐसा ही था। Please show me my son's mathematics notebook, ठीक है। अब प्लीज आया है, प्लीज इज रिक्वेस्ट, है ना, तो रिक्वेस्ट को, और क्योंकि ये स्कूल में मैथमेटिक्स मेरे सन की नोटबुक्स मुझे दिखाई जाए, तो फॉर्मल रिक्वेस्ट हो गई। रिक्वेस्ट कैसी हुई? फॉर्मल, और फॉर्मल रिक्वेस्ट के लिए सिर्फ एक ही मॉडल काम आता है, वो है मे, ठीक है। ध्यान रखिएगा इसमें बहुत कॉम्प्लिकेटेड आया है, ये जनरल नहीं है, कॉम्प्लिकेटेड है। कैसी रिक्वेस्ट? फॉर्मल रिक्वेस्ट, और फॉर्मल रिक्वेस्ट के लिए मे आता है, इसलिए बाकी सब गलत हो गए हैं। इसमें तो वॉश कर दिया गया, मॉडल ही हटा दिया गया है। प्लीज शो मी, कृपया मुझे दिखाएं, क्या? मेरे सन की मैथ की नोटबुक दिखाएं, ठीक है। तो मी हमारा ऑब्जेक्ट है, प्लीज शो, शो किसको? मुझे, तो मी हमारा ऑब्जेक्ट है, आई से स्टार्ट होगा, ठीक है। ये दो तो वैसे ही कट गए, माय सन से स्टार्ट हो रहा है। हाँ, इसमें देख लीजिए, इसमें विल लिखा हुआ है, तो विल जो है वो रिक्वेस्ट के लिए तो आता है, पर वो ऐसा होता है will you please give me a cup of coffee, थोड़ा सा इनफॉर्मल है ना, और यहाँ पे फॉर्मल है, और फॉर्मल रिक्वेस्ट के लिए हमेशा मे का यूज किया जाता है। तो आई हमारा ऑब्जेक्ट है, तो मी का क्या हो जाएगा? आई, फिर होगा मे, फिर प्लीज़ एज इट इज़, क्योंकि ये, अ, रिक्वेस्ट है और ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट नहीं है जहाँ पे चीज़ों को एलिमिनेट कर दिया जाए। और मे है इसलिए हमेशा मॉडल हमेशा अपने साथ बी और फिर वर्ब थर्ड तो लेता ही है, तो वर्ब थर्ड शो का करेंगे, शो का थर्ड क्या होगा, shown. I may please be shown. अब शोन करना है क्या, my son's mathematics notebook as it is ये लिख दिया जाएगा, माई सन्स मैथमेटिक्स नोटबुक। तो ये इसका आंसर हो जाएगा सेकंड, और बाकी नहीं होंगे, राइट। आते हैं क्वेश्चन नंबर 17 पे, और क्वेश्चन नंबर 17 है appropriate meaning of the given idiom. हमें एक ईडियम दिया गया है, action speak louder than words. बहुत ही ज़्यादा common, uh, used, commonly used at ये है ईडियम है कि एक्शन जो है वो वर्ड्स से ज़्यादा बोलते हैं। इसका मतलब क्या है, देखिए ईडियम्स में सबसे अच्छी बात है ईडियम पढ़ो, उसको यूज़ करो, इस्तेमाल करो अपने सेंटेंसेस में, हिंदी में, इंग्लिश में, जैसा आपको कंफर्टेबल लगता है, पर उसका यूसेज ही इंपॉर्टेंट है। ये नहीं है कि हम उसके ऑप्शंस को पढ़ें और उसको, um, फिर एलिमिनेट करें। What you do is more important than what you say. जो आप करते हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किससे, जो आप कहते हैं उससे ज़्यादा। तो बी इसका आंसर है, विदाउट सीइंग द ऑप्शंस इसको एलिमिनेट करना चाहिए। If I have money I purchase this house, यहाँ पे क्या करना है, हमें ग्रामेटिकल एरर ढूंढनी है। इफ वाला सेंटेंस है। लेट मी टेल यू, पिछले दो क्वेश्चंस मैं करवा चुकी हूँ, दो सेट्स करवा चुकी हूँ, दोनों में इफ वाला कंडीशनल सेंटेंस आया, पहली बात। दूसरी बात, हमारा जो कंडीशनल है वो इस टेबल के बेसिस पे होता है, जो कि ऐसे हो जाता है मेन इफ क्लॉज और मेन क्लॉज, है ना। ये मैंने वहाँ पे भी बनाया है और मैं यहाँ पे भी बता रही हूँ, इसलिए क्योंकि बार-बार यही वाला आ रहा था। ये टेबल तो आप रट ही लो। एक होता है ज़ीरो, फिर होता है फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, चार पार्ट्स होते हैं। फर्स्ट में ज़ीरो में क्या होता है, दोनों तरफ प्रेजेंट टेंस होता है, प्रेजेंट सिंपल। क्यों होता है प्रेजेंट सिंपल? क्योंकि ये साइंटिफिक फैक्ट्स या यूनिवर्सल फैक्ट्स बताते हैं, दोनों तरफ प्रेजेंट सिंपल होता है। अगर यही जनरल हो जाए, जैसे साइंटिफिक फैक्ट या ज-, या यूनिवर्सल फैक्ट ना बताए, तो इधर तो प्रेजेंट सिंपल होगा, इफ में प्रेजेंट सिंपल होगा, जैसे यहाँ पे है प्रेजेंट सिंपल होगा, लेकिन इधर क्या होगा, फ्यूचर सिंपल होगा। फ्यूचर सिंपल का मतलब है विल प्लस वर्ब फर्स्ट, ये होता है। और यहाँ पे क्या है, प्रेजेंट सिंपल दोनों में, है ना। तो इसने ज़ीरो बना दिया है और हमें क्या चाहिए, ज़ीरो नहीं चाहिए, क्योंकि यूनिवर्सल फैक्ट थोड़ी है या साइंटिफिक ट्रूथ थोड़ी है कि इफ आई हैव मनी, अगर मेरे पास मनी होगा तो मैं परचेस कर लूँगी हाउस को, ये मेरा पर्सनल हो गया ना, it is not a it is a general से जनरल स्टेटमेंट, मेरा जनरल स्टेटमेंट है। तो ये ज़ीरो में नहीं आके किस में आएगा, प्रेजेंट में आएगा। और इफ वाले में प्रेजेंट टेंस दिया हुआ है, देखिए इफ वाले में प्रेजेंट टेंस दिया हुआ है, यहाँ पे प्रेजेंट टेंस है, और हमें चेंजेस कहाँ करने हैं, जहाँ अंडरलाइन है, क्योंकि ये गलत है तो नो इम्प्रूवमेंट तो गलत हो गया।
ठीक है, मैंने बोला इधर प्रेजेंट सिंपल है तो इधर फ्यूचर सिंपल होगा, तो इसमें क्या दे दिया है, पास्ट दे दिया, पास्ट सिंपल। पास्ट सिंपल किसमें आता है, यहाँ पे पास्ट सिंपल आता है, सेकंड में पास्ट सिंपल आता है, और पास्ट सिंपल के साथ हमेशा वुड प्लस वर्ब फर्स्ट आता है। पास्ट सिंपल इधर आता है, इधर इधर तो कभी भी पास्ट सिंपल आता ही नहीं है, तो ये तो वैसे ही गलत हो गया। ठीक है, I have purchased, I have purchase यानी परफेक्ट है, यहाँ पे परफेक्ट आता है और हैव नहीं हैड, पास्ट परफेक्ट लिखूंगी मैं यहाँ पे, पास्ट परफेक्ट इधर और इधर वुड यानी परफेक्ट कंडीशन बोलते हैं, would plus have plus verb का थर्ड फॉर्म। आप चाहें तो इसका, क्योंकि मैंने पहले भी पढ़ाया था, मैंने कहा था ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार अगर आपको ये टेबल आ गई तो आप कभी भी कंडीशनल में गलती नहीं करोगे। कोई भी ऐसा केस नहीं होता कि यहाँ प्रेजेंट सिंपल आ गया और कोई एक्सेप्शनल आ गया उसके कारण यहाँ पे वुड और हैव प्लस वर्ब थर्ड आ जाए, नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा। ये टेबल बिल्कुल फिक्स्ड है। यहाँ पे प्रेजेंट सिंपल आया है तो यहाँ पे फ्यूचर सिंपल होगा। कब? अगर वो जनरल स्टेटमेंट हो, अगर वो यूनिवर्सल ट्रूथ नहीं हो या साइंटिफिक फैक्ट नहीं हो। अगर यूनिवर्सल ट्रूथ साइंटिफिक फैक्ट हो तो यहाँ पे क्या होगा, इधर भी प्रेजेंट और इधर भी प्रेजेंट। ये नहीं था इसलिए विल वाला सही होगा, बाकी सब क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे, राइट। समझ में आया? बहुत इंपॉर्टेंट है ये, फिर से समझा देती हूँ। यहाँ पे क्या था, थोड़ा सा जल्दी में शायद मैंने समझाया। इफ दिया हुआ, इफ क्या होते हैं, कंडीशनल कंजंक्शन, यदि, अगर, अगर मेरे पास पैसे हुए, हैव है, हैव वर्ब फर्स्ट है और वर्ब फर्स्ट प्लस नाउन है ना, प्रेजेंट सिंपल टेंस हो गया। अगर वर्ब के साथ आगे वर्ब थर्ड आ जाता है, हैव के साथ वर्ब थर्ड हो जाता है तो ये परफेक्ट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे वर्ब फर्स्ट है, इसके साथ नाउन है, और यहाँ पे वर्ब फर्स्ट है इसलिए यहाँ पे अगर मेरे पास पैसे हुए मैं क्या करूंगी, परचेस करूंगी क्या, हाउस। लेकिन आई परचेस दिस हाउस का मतलब क्या है, मैं ये हाउस परचेस करती हूँ, प्रेजेंट सिंपल है तो यहाँ पे प्रेजेंट सिंपल नहीं आएगा क्योंकि ये डिपेंड करता है इस पे। अगर मेरे पास मनी हुआ तो मैं इस हाउस को परचेस करूंगी, तो I will purchase this house, ये होगा इसका आंसर, ठीक है। आइए इसी के साथ चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19 पर। और 19 क्या है, जम्बल्ड सेंटेंस है और हमें क्या करना है, अरेंज करना है, ठीक है। जम्बल्ड सेंटेंस में क्या करना होता है, दो चीजें हैं जो हमें फॉलो करनी चाहिए, रिजेक्ट, ऑप्शन को रिजेक्ट करो और दूसरा पेयर बनाओ, ठीक है। और कई बार क्या होता है, ये जो है आते हैं ना ऑप्शंस, ये हमें काफ़ी मदद कर देते हैं। एक सी से स्टार्ट हो रहा है, एक डी से स्टार्ट हो रहा है और एक बी से स्टार्ट हो रहा है, दूसरा भी बी, यानी ए से हमारा सेंटेंस फर्स्ट स्टार्ट नहीं होगा। हम ऐसे भी देख सकते हैं एंड से शुरू हो रहा है, एंड से कौन सा सेंटेंस शुरू होता है, नहीं होता है, इसलिए ए तो वैसे ही रिजेक्ट हो गया, ए से शुरू नहीं होगा। ए पार्ट बन सकता है किसी का, पर ए शुरू नहीं करेगा। इट से शुरू नहीं होगा बेटा, इट इज बिकॉज ये इसलिए है, तो इट से, इट क्या है, प्रोनाउन है। प्रोनाउन क्या बताता है कि ये ऑलरेडी मेंशन किया हुआ, नाउन की जगह पे प्रोनाउन आता है ना, तो पहले नाउन कहीं ना कहीं आया होगा फिर प्रोनाउन, तो सी से भी हमारा शुरू नहीं होगा। इसको हमने क्या कर दिया, रिजेक्ट, पहला स्टेप रिजेक्ट कर दिया, ठीक है। The world's water crisis is getting worse, world का वाटर क्राइसिस जो है वो वर्स होता जा रहा है। डी में ऐसा लिखा हुआ है, बी पढ़ते हैं, Around 4 billion people in the world live in physical physically water scarce areas. 4 billion लोग जो हैं वर्ल्ड के वो रहते हैं कहाँ पे? फिजिकली वाटर स्केर्स एरिया में, ऐसे एरिया में जो फिजिकली कैसे हैं, वाटर की कमी लिए हुए हैं। 4 बिलियन पीपल ऐसे रहते हैं वहाँ पे, ऐसे एरियाज में। And 844 million don't have access to clean water close to home. और उसी में इंफॉर्मेशन ऐड कर रहा है बेटा, and का काम क्या होता है? इंफॉर्मेशन ऐड करना है ना, तो and कंजंक्शन है, नया सेंटेंस के साथ इंफॉर्मेशन ऐड कर रहा है। 844 मिलियन पीपल का एक्सेस नहीं है किसका? क्लीन वाटर का, है ना, तो ये इसी में इंफॉर्मेशन ऐड कर रहा है। यानी हमने पहले रिजेक्ट किया था, अब हम क्या कर रहे हैं, पेयर बना रहे हैं, तो बी के साथ ही पेयर बनेगा ए का। तो अब हम ढूंढेंगे कि बी और ए का पेयर कहाँ है, क्या यहाँ पर है? नहीं है। क्या यहाँ पर है? नहीं है। ये तो हम वैसे भी एलिमिनेट कर चुके थे। क्या यहाँ पर है? नहीं है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? 4, B A D C. This is how we have to go through the passages जिसको हमें अरेंज करना होता है। It is not at all necessary to read all the sentence, बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि हम सारे सेंटेंसेस को पढ़ें, राइट। फोर्थ इसका आंसर हो गया। अब चलते हैं आगे, नेक्स्ट एक और सेंटेंस है जम्बल्ड वाला। An estimated 70% of this plastic, कौन सा प्लास्टिक? This plastic. This क्या है? एडजेक्टिव है यहाँ पे, और ये बता रहा है ये वाला प्लास्टिक, कौन सा वाला, यानी कि रेफर्ड है, ये नहीं होगा start. This is a problem, ये वो प्रॉब्लम है that stretches far beyond India, जो इंडिया को फार बियॉन्ड कर देती है। This is a problem, कौन सी? तो दिस यहाँ पे नहीं आया, स्टार्ट नहीं होगा बी से हमारा सेंटेंस। और and much of it is not biodegradable, and से स्टार्ट नहीं होता हमारा पहला, यानी सेंटेंस डी से और बी से तो स्टार्ट नहीं होगा। ये हमें पता चल गया कैसे, ऑप्शन भी देख लो, सी से होगा या ए से होगा, ठीक है। अब पढ़ लेते हैं सबसे पहले सी को, क्योंकि ए को तो हम पढ़ चुके हैं और ए से हम, हाँ हम पहले एस्टिमेट लगा चुके हैं कि ए से स्टार्ट नहीं होगा। An estimate 70% of this plastic, इस प्लास्टिक का 70% है जो कि सी सिंक में जाता है। तो कौन सी प्लास्टिक का? ए हमारे एलिमिनेट हो गया, रिजेक्ट हो गया ना। पहला ऑप्शन क्या था? रिजेक्ट करना, तो ए रिजेक्ट हो गया, दो पेयर रिजेक्ट हो चुके हैं। अब हमें ढूंढना है कि पेयर बनाना है किसका, सी से स्टार्ट होगा, है ना, तो सी को पढ़ते हैं, सी ए या सी डी, बस इतना ही काम करना। देखिए 8 million tons of plastic ends up in the world's ocean everywhere. 8 million plastic जो है वो वर्ल्ड के ओशन में हर साल डंप होता है और वो कॉज करता है damage to the fragile ecosystem. Fragile नाजुक सा जो हमारा इकोसिस्टम है उसको, सेंसिटिव जो इकोसिस्टम है उसको फ्रजाइल, उसको डैमेज कर देता है। तो यहाँ से हमें शुरू करना है। अब हमें देखना है सी के बाद ए या सी के बाद डी। तो And much of it, और इनमें से बहुत ज़्यादा, तो इसके लिए एक एस्टिमेट चाहिए, तो यहाँ पे लिखा हुआ है एस्टिमेट 70% ऑफ दिस प्लास्टिक, और इस प्लास्टिक का 70% जो कि इसमें जाता है, much of it is non biodegradable, ये इसको कंप्लीट कर रहा है, है ना। तो D A D, C A D B pair बनेगा, सी ए का पेयर होगा, तो पेयर रिजेक्ट कर चुके हैं हम दो को, और सी ए का पेयर है इसलिए सी डी भी रिजेक्ट हो गया। हमारा आंसर क्या होगा, सी ए डी, और लास्ट में बचता है बी, तो वो यहाँ आ जाएगा, राइट। आते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 21 पे। 21 क्या है, अप्रोप्रिएट वर्ड है, फिल करना है। Many items made of ivory, ivory से बने हुए बहुत सारे आइटम्स, आइवरी जिसको नहीं पता है क्या होता है, हाथी दांत को आइवरी बोलते हैं। Were dash from a dealer, dash थे डीलर से, अप्रोप्रिएट थे, कॉन्फिस्केटेड थे, एनेक्स थे, हाईजैक्ड थे। तो पहले तो हम इसमें से पढ़ लेते हैं। From a dealer in antiques, जो डीलर था जो एंटीक्स पे काम करता था, by the custom authorities at the Delhi airport. Delhi airport पे कस्टम अथॉरिटीज़ ने बहुत सारे आइवरी मेड आइटम्स जो हैं वो क्या कर लिए, कॉन्फिस्केट कर लिए या एनेक्स कर लिए या हाईजैक। हाईजैक क्या होता है, हाईजैक क्या होता है, हाईजैक प्लेन हाईजैक होता है ना, तो वहाँ पे कोई ज़बरदस्ती उस पर, अम, उसको किडनैप कर लेता है, वो होता है हाईजैक। तो उन्होंने हाईजैक तो नहीं किया होगा, तो ये गलत हो जाएगा, है ना। अप्रोप्रिएट, अप्रोप्रिएट क्या होता है, प्रॉपर, तो ये तो यहाँ पे है ही नहीं, वर्ब ही नहीं है, ये तो एडजेक्टिव है, तो इसको वैसे ही रिजेक्ट कर दो। अब है कॉन्फिस्केटेड और एनेक्स्ड, तो एनेक्स्ड क्या होता है, ऑक्यूपाई कर लेना, है ना, ऑक्यूपाई कर लेना, छीन लेना, है ना, मतलब किसी पे अपना अधिकार जमा लेना। तो कस्टम अथॉरिटी ने उससे लेके अपना अधिकार जमा लिया, मतलब मेरा है ऐसे बोल दिया, या फिर कॉन्फिस्केट कर लिया, कॉन्फिस्केट कर लिया मतलब ले लिया जबरदस्ती, टेकन डेलिबरेटली, ठीक है, किस लिए, जमा करने के लिए, पुलिस में जमा करने के लिए, इलीगल होगा तो उस डीलर से वो सारा सामान ले लिया, तो टेकन डेलिबरेटली, ये होगा इसका आंसर कॉन्फिस्केटेड। इसके लिए हमें देखो क्या होना चाहिए, ये सारे आप जब डिक्शनरी में कंसल्ट करोगे, गूगल में कंसल्ट करोगे, तो you will find कि ये जो सारे वर्ड्स है ना, ये आसपास मीनिंग दे देते, कॉन्फिस्केट करना, एनेक्स करना, है ना, ऑक्यूपाई करना, ले लेना जबरदस्ती। पर आप मीनिंग ढूंढोगे सेंटेंस में कि डीलर से ले लिया है किसने, कस्टम अधिकारी ने, तो उसने ऑक्यूपाई करने के लिए थोड़ी लिया होगा कि भाई मेरा है अब से, नहीं, तो उसने क्या किया, जबरदस्ती उससे छीना है, क्योंकि हो सकता है इलीगल डील हो या कुछ भी, तो गवर्नमेंट में सबमिट होगा, टेकन डेलिबरेटली, ये इसका आंसर इसलिए होगा, ठीक है। आइए 21 कर लिया, 22 पे चलते हैं। द क्रॉप वॉज एक्टिव बनाना, मैंने कहा था एक पैसिव बनाना है और एक एक्टिव बनाने के लिए आता है, तो पैसिव हम बना चुके हैं, अब एक्टिव बनाएंगे। The crop was adversely affected by, तो वॉज है यहाँ पर, ये हेल्पिंग वर्ब है, ठीक है।
हेल्पिंग वर्ब है ये, और ये क्या है, एडवर्ब है, और ये क्या है, वी थ्री है, है ना। वी थ्री कब है, जब ये पैसिव में आता है तो हेल्पिंग वर्ब के बाद वी थ्री के रूप में आ जाता है। अब हमें इसका पैसिव चेंज करना है, तो ये देखो पास्ट टेंस का हेल्पिंग वर्ब है, यानी कि हमें पास्ट टेंस में चेंज करना है, और पास्ट टेंस में होता है क्या, सिर्फ वी टू, सिर्फ we to लिख देंगे हम, वर्ब का सेकेंड फॉर्म लिख देंगे, ठीक है, यानी कि सिर्फ अफेक्टेड आएगा। और कौन अफेक्टेड हो रहा है, बाय द इनएडिकेट रेनफॉल, तो ये हमारा ऑब्जेक्ट है, तो हमारा स्टार्ट किससे होगा, द इनएडिकेट रेनफॉल अफेक्टेड, बस इतना ढूंढना है हमें। द इनएडि-, द इनएडिकेट रेनफॉल गलत हो गया, देखिए ये द इनएडिकेट रेनफॉल वाज है, तो इसमें ये भी गलत हो गया, कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं आता पास्ट सिंपल में। द इनएडिकेट रेनफॉल एडवर्सली अफेक्टेड, ये ठीक है। नेक्स्ट वाले में देखते हैं क्या है, द इनएडिकेट क्रॉप, क्रॉप तो पीछे आना चाहिए, है ना, क्रॉप को अफेक्ट कर रहा है, रेनफॉल को थोड़ी अफेक्ट कर रहा है, प्रभावित रेनफॉल नहीं हुआ, रेनफॉल ने प्रभावित किया है, तो ये हमारा इसलिए गलत हो गया, राइट। तो इसलिए, और क्योंकि एडवर्ब दिया हुआ है तो एडवर्ब बीच में आ सकता है, राइट। तो हमारा आंसर क्या होगा, थ्री होगा ट्वेंटी टू का। Select the most appropriate meaning of the given idiom, pull someone's leg, किसी का लेग खींचना, ये तो बड़ा कॉमन है, ये भी किसी की टांग खिंचाई करना है यानी उसका मजाक बनाना, ठीक है, joke. A person who draws और प्रोड्यूसेस मैप, जो मैप बनाता है। कैलीग्राफर जिसकी हैंडराइटिंग बहुत अच्छी होती है या हैंडराइटिंग को और सुंदर बनाने का काम करता है उसको कैलीग्राफी कहते हैं, उस काम को और उस काम को करने वाले को कैलीग्राफर। लेक्सिकोग्राफर, लेक्सिक वर्ड बना है, लेक्सिक वर्ड से बनता है और वर्ड्स पे काम करना है यानी डिक्शनरी राइटर, उसको लेक्सिकोग्राफर कहते हैं। कोरियोग्राफर, डांसर्स, डांस सिखाने वालों को कोरियोग्राफर कहते हैं। लेक्सिकोग्राफर, कार्टोग्राफर। तो कार्टोग्राफर कौन होता है, मैप को ड्रॉ करने वाला, ठीक है, तो कार्टोग्राफर इसका आंसर हो जाएगा। She lost a big order from a known showroom in case of her own carelessness. Let me tell you, twenty-five number का क्वेश्चन है, twenty-five नंबर का क्वेश्चन है, लेकिन, अ, मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि इन केस ऑफ, आप तीनों पिछले तीनों उठा के देख लीजिए पेपर्स, तीनों में आपको मिलेगा कि इन केस ऑफ ही यूज हुआ है, एकदम एग्जैक्टली इन केस ऑफ। और इन केस ऑफ की जगह हमें क्या रखना है, सिर्फ बिकॉज। तीनों में यही काम करना है हमने, है ना, बिकॉज ऑफ, है ना, क्योंकि यहाँ पे प्रेपोजिशन की तरह पिछले में कंडीशन कंजंक्शन की जगह यूज हुआ था। अभी हम देख लेते हैं इसको। She lost a big order, she हमारा सब्जेक्ट है, उसने क्या कर दिया, लॉस्ट कर दिया, ये वर्ब है। She lost what, a big order. कैसा ऑर्डर, ये इसका एडजेक्टिव है इसका, है ना, ये आर्टिकल, ये एडजेक्टिव और ऑर्डर हमारा नाउन है। तो उसने लॉस्ट क्या किया, ऑर्डर। कैसा ऑर्डर, बिग ऑर्डर, और अ तो आर्टिकल है, ऑर्डर के लिए आया है। She lost a big order, कहाँ से, फ्रॉम अ नोन शोरूम। ये इसका क्या है, एडवर्बियल फ्रेज है। क्या है, adverbial phrase of place.
ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, यहाँ तक कोई गलती नहीं है। She lost, उसने खोया, क्या खोया, एक बिग ऑर्डर। कैसा ऑर्डर, बिग ऑर्डर। कहाँ से, एक नोन शोरूम से। In case of her own carelessness, अपने खुद के केयरलेसनेस के कारण। बिकॉज ऑफ को इंग्लिश में, सॉरी हिंदी में के कारण बोलते हैं, और बिकॉज ऑफ क्या होता है, प्रेपोजिशन होता है। ठीक है, के कारण, प्रेपोजिशन, ड्यू टू, इसकी जगह ड्यू टू भी आ सकता था, इन केस ऑफ की जगह बिकॉज ऑफ या फिर ड्यू टू। ठीक है, के कारण, तो के कारण आ सकता था, तो के कारण ही आएगा पे, के कारण, her own, in case of नहीं आएगा, इन केस यदि, उसका सेंस देता है ये। इन केस ऑफ गलत है, इसकी जगह बिकॉज ऑफ या फिर ड्यू टू आ जाएगा, बाकी सब कुछ सही है, तो कोई मिस्टेक नहीं है। हर ओन केयरलेसनेस, हर क्या है, पॉजेसिव है ना, और ओन क्या है, एडजेक्टिव है, सिर्फ एम्फेसाइज के लिए, इसको हटा दो तो भी हर केयरलेस, उसी के केयरलेस, तो ये तो एक्स्ट्रा है, सुपरफ्लुअस सेंस देता है केवल, और ज़्यादा एम्फेसाइज करता है, बाकी कुछ नहीं। तो हमारा आंसर क्या होगा, in case of. Detail solution क्यों कर रहे हैं, अगर ये आपका सवाल है तो मैं आपको बता दूं कि फिर से एसएससी आने वाला है और फिर से आप लोग इसके प्रिपरेशन में जुड़ जाएंगे। तो जुड़ने से सबसे पहले ये ज़रूरी है कि हमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखा जाए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो है वो हमारे लिए बहुत हेल्पफुल होते हैं, क्योंकि एक तो हमें क्वेश्चंस का आइडिया लगता है, क्वेश्चंस के स्टाइल का आइडिया लगता है, किस मैनर में क्वेश्चन आ रहे हैं, कौन से क्वेश्चन आ रहे हैं ये, और हम उन्हें कितने देर में सॉल्व कर पाते हैं, इसका भी आइडिया लगता है। तो आप इन्हें टेस्ट सीरीज की तरह भी दे सकते हैं, और जहां स्टक हुए उसके लिए डिटेल सोल्यूशन आपके सामने यहाँ पे अवेलेबल है। आइए शुरू करते हैं। देयर इज होप, पहले हम पढ़ लेते हैं क्या है। सेलेक्ट द मोस्ट अप्रोप्रिएट, है ना, मोस्ट अप्रोप्रिएट वर्ड ढूंढना है हमें। वोकैबुलरी का क्वेश्चन है ये। देखिए हमारा जो पेपर होता है वो ग्रामर, वोकैबुलरी, रीडर, रीडिंग तीनों में पार्ट, तीनों के हिस्से होते हैं, तीनों में पार्ट होता है तीनों का प्रॉपर। तो ये वोकैब का क्वेश्चन है जहाँ पे आपको ये वर्ड, ये वर्ड, ये वर्ड, ये वर्ड आना चाहिए और आपको ये पता होना चाहिए कि इन चारों में अंतर क्या है, क्योंकि दोनों कुछ वर्ड्स ऐसे होंगे जहाँ पे आपको मीनिंग सेम मिल जाएगा, लेकिन यहाँ तीनों नहीं आ सकते तो एक आएगा, तो क्यों वो एक आएगा, क्यों बाकी नहीं आएंगे, यही हमारा पेपर हमसे पूछना चाहता है, वो जज करना चाहता है ना। आप एसएससी बन गए, एसएससी में अपीयर हो गए, उसके बाद आपने अच्छी पोस्ट ले ली, तो फिर आपको ये इंग्लिश में वहाँ पे राइटअप लिखने पड़ेंगे, तो आप उसमें गलतियाँ ना करें, प्रॉपर वर्ड चुने, अच्छे वर्ड चुने, इसलिए आपका ये टेस्ट होता है। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन, जो कि अप्रोप्रिएट वर्ड यानी वोकैब को टेस्ट करने वाला है। देयर इज होप, होप है कि बेटर फॉरेस्ट्री मैनेजमेंट, बेहतर फॉरेस्ट्री मैनेजमेंट जो होगा विल हेल्प, वो हेल्प करेगा किसमें, in the dash of the wild life, wild life के डैश में मदद करेगा।
That is constantly facing threat, जो कि कॉन्स्टेंटली यानी लगातार थ्रेट, एक डर फेस कर रहा है, एक धमकी फेस कर रहा है, प्रॉब्लम फेस कर रहा है because of increasing human activities. Human की एक्टिविटीज़ लगातार बढ़ गई हैं, इसलिए हमारा जो वाइल्ड लाइफ है वो एक कांस्टेंट थ्रेट को फेस कर रहा है। लेकिन अगर फॉरेस्ट्री मैनेजमेंट बेहतर हो गई तो वो हेल्प करेगी किसमें? Now the question is, point is salvation of the wildlife, supervision of the wildlife, guarding of the wildlife या conservation of the wildlife. तो देखिए इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सेल्वेशन पता होना चाहिए। व्हाट इज सेल्वेशन? देखो सेल्वेशन भी होता है सेफ्टी, ठीक है, पर कैसी सेफ्टी? बुराई से, फ्रॉम इविल, फ्रॉम इविल, बुराई से बचने की जो, बुराई से अच्छाई की जो जीत होती है या बुराई से अच्छे में चल जाना, बच जाना किसी भी तरीके से, वो होता है सैल्वेशन। तो क्या यहाँ पे बुराई या किसी इविल की बात हो रही है? नहीं हो रही है, तो ये सैल्वेशन यहाँ पे नहीं आएगा। सुपरविजन करना, सुपरविजन करना, इंस्पेक्शन करना, नियन-, अ, निरीक्षण करना, ऊपर ऊपर से चीज़ों को अच्छे से देखना, वो होता है सुपरविजन करना, है ना, ऑब्जर्व करना चीज़ों को। गार्ड करना यानी कि या तो सेफ्टी करना किसी चीज़ की या फिर उसको, अ, प्रॉपर इंस्ट्रक्शन देना, गाइडेंस के तरीके से गार्डिंग होता है, है ना। तो ये भी यहाँ पे गार्डिंग है और इसका पार्ट ऑफ स्पीच क्या है? गार्डिंग ऑफ द, गार्डिंग आ सकता था। देखिए गार्डिंग क्या है मैं आपको बता दूं, ऑफ है, इन द प्रेपोजिशन है, आर्टिकल है, तो हमें नाउन की ज़रूरत है। वर्ड में अगर आई ओ एन आ रहा है किसी भी तरीके से वो नाउन है, ये तो हमें पता होता है। लेकिन I N G, I N G क्या होता है? जीरंड होता है, और जीरंड भी क्या होता है? नाउन होता है, तो ये भी नाउन है। तो इसमें मत सोचना कि ये तो हमने काट दिया, आ सकता था पर आएगा क्यों नहीं, क्योंकि मीनिंग नहीं है सेम। सही मीनिंग क्या है? संरक्षण। व्हाट इज संरक्षण? वाइल्ड, वाइल्ड लाइफ का संरक्षण, वाइल्ड लाइफ की सुरक्षा के लिए एक प्रॉपर वर्ड है, अप्रोप्रिएट वर्ड है कंजर्वेशन ऑफ वाइल्ड लाइफ। यही तो हम जोड़ते हैं, सैल्वेशन ऑफ वाइल्ड लाइफ थोड़ी होता है। सैल्वेशन यानी बुराई से हमें बचाना, तो बुराई से हम नहीं बचाते, हम उनकी रक्षा करते हैं ताकि वो उनको कोई गलत, वो मतलब जीवित रहें, लंबे समय तक सुरक्षित रहें, इसलिए, ठीक है। तो सैल्वेशन यहाँ नहीं आएगा, कंजर्वेशन राइट आंसर होगा, राइट। चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। वैसे मैंने पूरा समझाया, इनकेस आपको कोई डाउट रह जाता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में देख के बता सकते हैं, उसको हम शेयर करेंगे। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, इस बार भी ऐसा हुआ था, मेंस में भी ऐसा हुआ था कि क्वेश्चन ना सीक्वेंस में नहीं आते हैं। एक तो कंप्यूटर पे आ रहे हैं, ऊपर से स्क्रीन पे पहले आ गया पैरा जंबल, जिससे अभी आ गया था, क्या था वो फिलर्स, और अब आ गया एंटोनिम। तो आपका माइंड हर बार नए कोशिशों के लिए तैयार रहना चाहिए, आपको स्ट्रेस फ्री होकर एग्जाम में जाना चाहिए। एंटोनिम पूछा है, एंटोनिम पूछा है एगनी का। एगनी यानी क्या होता है? डिस्ट्रेस, एंग्जाइटी, प्रॉब्लम्स, डिप्रेशन, है ना, मिजरी, दुख भी इसी से रिलेटेड है। लेकिन नेक्स्ट वर्ड जो है वो है कंफर्ट। कंफर्ट यानी क्या होता है? आराम। तो एगनी में जहाँ आप परेशान हैं, आप डिस्ट्रेस हैं, आप डिप्रेस्ड हैं, आप में एंग्जाइटी है, आप में प्रॉब्लम है, आपके साथ मिजरी है, है ना। मिजरी यानी क्या होता है? दुख।
डिस्ट्रेस यानी भी दुख, परेशानी, और एंजाइटी यानी होता है चिंता, ठीक है। पर आपको क्या करना है, आराम, और आराम यहाँ पे इसका क्या हो जाएगा, ऑपोजिट हो जाएगा। सारे वर्ड सेम है ये सारे, तो ये क्या हो जाएगा, इसका कंफर्ट क्या हो जाएगा, ऑपोजिट हो जाएगा। तो ये इसका आंसर। कोई प्रॉब्लम? आगे चले देखते हैं। देखिए, select the word which means the same, the same यानी कि सिनोनिम, पर ये सिनोनिम नहीं है, ऑफ द वर्ड्स गिवन, ये वर्ड्स गिवन है, है ना, ये सारे वर्ड्स यानी सेंटेंस है और इसके लिए हमें क्या ढूंढना है, वन वर्ड ढूंढना है, है ना। देखिए एन एनक्लोजर, एक एनक्लोजर, एनक्लोजर क्या होता है, जो चारों तरफ से ढका हुआ हो, to keep the birds in, birds को रखने का एनक्लोज्ड एरिया, ठीक है। एवियरी, एपियरी, पहले तो इन दोनों में अंतर देखिए, सिर्फ वी और पी का अंतर है। पी जहाँ पे बीज रखी जाती हैं, बीज को रखने का यानी मधुमक्खियों को रखने की जो जगह होती है उसको हम एपियरी कहते हैं, और बर्ड्स को रखने की जो जगह होती है उसको हम एवियरी कहते हैं। पर सेंचुरी क्या होता है, सेंचुरी भी एक ऐसी जगह होती है जहाँ बर्ड्स को रखा जाता है। फिर why not sanctuary, why aviary, क्योंकि सेंचुरी में बर्ड्स और एनिमल्स को रखा जाता है और वो एनक्लोज्ड एरिया सच नहीं होता है, है ना। एवियरी होता है एग्जैक्ट, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ बर्ड्स, ये स्पेसिफिक बर्ड्स के लिए, और यहाँ पे एनिमल्स भी आते हैं इसलिए ये नहीं। और स्टेबल यानी तो रुकाव, है ना, ठहराव, स्टेबल, तो ये यहाँ पे अब इनअप्रोप्रिएट है, ऑप्शन सी में नहीं आना चाहिए। एंड एनक्लोज्ड एरिया तो बर्ड्स and एनिमल्स को रखने के लिए सेंचुरी, इसलिए आंसर क्या होगा, वन एवियरी और एपियरी जहाँ पे मधुमक्खियों को रखा जाता है। ये देखिए ये सब क्या है, प्रैक्टिस से आता है, रटना नहीं चाहिए, पर ऐसे क्वेश्चंस को लगातार आप सॉल्व करिए तो आप क्या करेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी ऐसे क्वेश्चंस में। अब हम आ गए हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में, जहाँ पे कॉम्प्रीहेंशन है, तो कॉम्प्रीहेंशन पढ़ लेते हैं। Pigeon racing has become, pigeon racing जो है वो बन गया है क्या, इंक्रीजिंगली पॉपुलर बन गया है, फेमस हो गया है, फेमस हो गया है, बढ़ता जा रहा है, मतलब फेमस होता जा रहा है। In parts of China, parts of China, China के पार्ट्स में, चाइना के जगहों पे, the country's elite and middle class, country की इलाइट और इसके मिडिल, इलाइट यानी उच्च वर्ग, है ना, इलाइट क्लास यानी उच्च वर्ग, इलीट भी बोलते हैं इसको, इलीट क्लास और मिडिल क्लास, है ना। तो मिडिल क्लास नहीं, मध्यम वर्ग और इलीट क्लास में ये जो है इसकी उपयोगिता जो है, इसकी जो यूसेज है, इसका जो फेम है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। चाइना अलोंग, अलोंग मतलब तो होता है के किनारे, अलोंग साइड के किनारे, अगेंस्ट यानी के अपोजिट में, और अबाउट यानी के बारे में, और अमंग के बीच, तो क्या होगा यहाँ पे? के बीच होगा, क्योंकि ये बताएगा among the country's elite and its middle class, country के इलाइट लोगों में, इलीट क्लास में और मिडिल क्लास में बढ़ता जा रहा है। Sun Yan, the deputy general secretary of Beijing Racing Pigeon Association, Beijing Racing Pigeon Association के जो डेप्यूटी जनरल सेक्रेटरी हैं जिनका नाम है सन यान, ठीक है, उनके बारे में बात हो रही है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसके ऑप्शंस निकालने पड़ेंगे। नंबर फाइव के, नंबर फाइव के ऑप्शन है टोल्ड, एडवाइज्ड, सैड और क्लैरिफाइड। देख लीजिए आगे दैट आ रहा है यानी कि की, बहुत सिमिलर, सबका डिक्शनरी मीनिंग देखोगे ना तो टोल्ड मतलब भी कहना, कहा, सैड मतलब भी कहना होता है, क्लैरिफाइड यानी क्लियर करना और एडवाइस यानी तो सलाह देना होता है। ये दोनों फिर भी अलग है पर ये दोनों काफ़ी हद तक सेम है। पर why not told, why said, या why, why not said, why told. आइए देखते हैं क्या आएगा। अगर टेल है ना, टेल, तो टेल अपने साथ ऑब्जेक्ट लेता है। Please tell me the time, है ना, ऐसे बोलते हैं ना, प्लीज टेल द टाइम नहीं बोलते। या फिर टेल जो है ये क्या है, टीवी है, ट्रांजिटिव वर्ब है, अपने साथ ऑब्जेक्ट लेगा ही लेगा, ठीक है। लेकिन सैड अपने साथ ऑब्जेक्ट नहीं लेता है, सैड प्लस दैट आता है, ठीक है। तो जो पिजन एसोसिएशन के सन यान है उन्होंने कहा, तो सैड that आ जाएगा, सैड that कहा कि, टेल यानी बताना होता है और, अ, सैड यानी कहना होता है, तो ये भी डिफरेंस है। तो कहा कि at least hundred thousand pigeon breeders, pigeon breeders live in Beijing, कि हंड्रेड थाउजेंड पिजन ब्रीडर्स जो हैं, ब्रीड करवाने वाले जो हैं, वो कहाँ रहते हैं, बीजिंग में रहते हैं। And dash ninety thousand of them, और उनमें से नाइन्टी थाउजेंड है ना, तो अटमोस्ट ज़्यादा से ज़्यादा, अटमोस्ट नहीं ज़्यादा से ज़्यादा, नियर बाय यानी कि करीब करीब, लग, अ, मतलब उसी के आसपास, और एग्जैक्ट यानी फिक्स्ड, और ऑलमोस्ट यानी लगभग। तो अब देखिए लगभग है, डिफरेंस जरूर समझिएगा। एग्जैक्ट यानी एग्जैक्ट नंबर फिक्स, एटमोस्ट यानी ज़्यादा से ज़्यादा, मोस्ट आ गया ना इसमें, सबसे ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा, और नियर बाय मतलब लगभग आसपास। तो and dash of them are registered with pigeon association, मतलब हंड्रेड थाउजेंड पिजन ब्रीडर्स जो हैं वो बीजिंग में रहते हैं, ऐसा बोल रहे हैं। लेकिन नाइन्टी थाउजेंड उनमें से ऑलमोस्ट नाइन्टी थाउजेंड आएगा यहाँ पे, कंप्लीटली नाइन्टी थाउजेंड जो है वो वहाँ पे रजिस्टर्ड है। फोर्थ आंसर आएगा इसका, कहाँ पे रजिस्टर्ड है, रेसिंग पिजन एसोसिएशन में रजिस्टर्ड है। At dash level, dash level, dash level हो गया, यानी लेवल क्या है हमारा, नाउन है, प्रेपोजिशन है, तो प्रेपोजिशन और नाउन के बीच में एडजेक्टिव आ सकता है और कुछ नहीं आ सकता। डिफर वर्ब है, ये भी एडजेक्टिव है, डिफरेंशियल और डिफर्ड भी एडजेक्टिव है और डिफरेंट भी एडजेक्टिव है। अब हम क्या ढूंढेंगे, अब हमें केवल ये पता है कि ये नहीं आएगा क्योंकि ये वर्ब है, क्या आएगा, Registered with racing pigeon association at कैसे लेवल पे, डिफरेंट लेवल पे, डिफरेंशियल निकालना होता है, अंतर निकालना होता है, और डिफर्ड मतलब जो अलग होता है, और डिफरेंट यानी अलग अलग स्तर पे, तो डिफरेंट आएगा, सेंस के अकॉर्डिंग किया है हमने, है ना। Different levels to qualify, qualify करने के लिए for dash, for bird, birds, animal और पिजन ओनर्स। क्या आएगा, पिजन्स ओनर्स या बर्ड्स ओनर्स या एनिमल, एनिमल तो कट गया, अब बाकी बताइए बर्ड या बर्ड्स या पिजन्स, क्या आएगा। तो देखिए इसके लिए आपको थोड़ा सा पढ़ना चाहिए कि ये नाउन है और जब भी कंपाउंड नाउन बनता है, इधर भी नाउन आ रहा है, इधर भी नाउन आ रहा है, तो जब कंपाउंड नाउन आ रहा है तो ये हमेशा सिंगुलर आएगा। फॉर बर्ड ओनर्स, बर्ड के रखवाले, बर्ड को रखने वाले, बर्ड के मालिक। विथ सम प्राइजेस, किसी प्राइजेस के साथ, amounting to tens of thousands of dollars, जो कि टेन ऑफ थाउजेंड तक हो सकता है। Liu said in recent years, और ल्यू ने अभी कहा था पिछले कुछ सालों में, pigeon racing has been surging in popularity, popularity across China, और पिजन रेसिंग जो है वो पूरी पॉपुलैरिटी में पहुंच रहा है चाइना में। यहाँ हम पैसेज को ख़त्म कर चुके हैं, बहुत ज़्यादा नहीं था पैसेज में ग्रामर हमने। अब आते हैं वापस से, रॉन्गली स्पेल्ड कौन सा है, कॉन्ट्रोवर्शियल, कॉन्क्योर, कॉपरेशन या कंटेम्प्रेरी। कंटेम्प्रेरी में यहाँ पे ये आता है, बहुत सिंपल स्पेलिंग से, बाकी सब कुछ सही है, कुछ ज़्यादा है नहीं इसमें बताने के लिए। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे चलते हैं। हाँ, this is very important question जिसको हमें करना चाहिए। फोर जम्बल्ड सेंटेंसेस हैं, ऑप्शन देख लीजिए। सबसे पहले ऑप्शन का देखने का काम था हमारा, तो देखो ऑप्शन क्या है। सबसे पहले बी ए डी सी, दूसरा है बी डी ए सी, तीसरा है ए डी ए सी और चौथा भी ए से स्टार्ट हो रहा है। यानी हमें पास दो क्लिक मिल गए, दो ऑप्शन बी से और दो ऑप्शन ए से, यानी सी और डी से स्टार्ट नहीं होगा। अब हमें सिर्फ इतना देखना है कि सेंटेंसेस ए से स्टार्ट होंगे या बी से स्टार्ट होंगे, है ना। आइए देखो ये कैसे नहीं होगा, क्यों नहीं होगा सी से, क्योंकि दिस से स्टार्ट हो रहा है। This is even more than, तो दिस क्या, यानी कि ये है किसी और की बात कर रहा है जो पहले से रेफर्ड है, इसलिए हमारा सी से स्टार्ट नहीं होगा। डी में क्या है, the reason is that, reason ये है कि किसका रीजन ये हमें नहीं पता, इसलिए जो द रीजन इज दैट है वो भी यहाँ पे स्टार्ट नहीं होगा। तो सी और डी से तो स्टार्ट हो नहीं रहा, या तो बी से या फिर ए से। आइए पढ़ते हैं। Around 600 million of them, अब देखिए हिंट, 600 मिलियन, उनमें से 600, किनमें से, ये क्या है, प्रो नाउन, क्या है, प्रो नाउन, किसके लिए आता है, नाउन के लिए आता है, यानी इसका नाउन पहले कहीं आ चुका है, तो हमें मिल गई है। अब दूसरा स्टेप फॉलो करने, पहला स्टेप ऑप्शन देखो, दूसरा ऑप्शन, दूसरा स्टेप होता है रिजेक्ट। अब हम रिजेक्ट किसको करेंगे, इसमें देम लिखा हुआ है ना, दो ऑप्शन रिजेक्ट कर दो, कौन से, अब हमें क्या चुनना है? बी से शुरू होगा ये पता चल चुका है, ठीक है। अब बस इतना सुनना है कि बी के बाद ए आएगा या बी के बाद डी आएगा। तो हमें तीसरा ऑप्शन पे जाना है। तीसरा ऑप्शन क्या है? पेयर बनाओ। तीसरा ऑप्शन क्या है? पेयर बनाओ। आइए, बी ए या B D. India is suffering from the worst water crisis. India जो है वो सफर कर रहा है किससे? वर्स्ट वाटर क्राइसिस से, with 1 billion people living in water scarcity, जिसमें 1 मिलियन जो पीपल है वो वाटर स्कैरिटी, स्कैर्सिटी में जी रहे हैं, पानी की कमी में जी रहे हैं। D, the reason is that, reason है कि 24% India uses, uh, the most ground water drawn out globally, कि एट 24%, 100 में से 24, India uses most ground water drawn out globally. ये तो हमने डी पढ़ा, ए पढ़ते हैं। अराउंड 600 मिलियंस ऑफ देम, उनमें से 600 live in area of high to extreme water stress की उनमें से 600 मिलियन जो लोग हैं वो एक्सट्रीम वाटर स्ट्रेस में जी रहे हैं। तो India is suffering from the worst water crisis, India suffer कर रहा है वर्स्ट वाटर क्राइसिस से, with one million, 1 million people water scarcity में रह रहे हैं, 1 बिलियन पीपल रह रहे हैं वाटर स्कैर्सिटी में, और उनमें से 600 मिलियन, 600 मिलियन उसमें से क्या कर रहे हैं, ये कर रहे हैं। तो बी के बाद क्या आएगा, डी या ए? क्या आएगा, डी या ए? ए आएगा, तो आंसर क्या होगा, ए। जाने का ही नहीं और ऑप्शन में देखना नहीं, आंसर आ गया हमारा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पे। 11 क्या है, पूरा वन वर्ड है, एन इंस्क्रिप्शन। इंस्क्रिप्शन यानी मतलब लिखा हुआ, ठीक है, उभरा हुआ actually. On a tombstone. Tombstone क्या होता है, टूम स्टोन है, प्रोनाउंसिएशन ध्यान दीजिएगा, ग्रेव स्टोन भी बोला जाता है इसको। जो चर्च, जो, अ, ग्रेवयार्ड्स होते हैं, कब्रिस्तान होते हैं, उनमें डेड बॉडी के ऊपर इधर साइड में एक स्टोन होता है लंबा सा, जिसपे एपिटैफ होता है, टूम, जिसपे उस पे राइटअप होता है, इंस्क्रिप्शन होता है, लिखा हुआ होता है, उसमें उनके नेम, उनका, उनके बारे में कुछ अच्छ-, अच्छी बातें वो लिखी होती हैं टूम स्टोन पे, है ना। तो ग्रेव स्टोन भी बोला जाता है इसको। रिटन लिखा जाता है in memory of the deceased. ये डिसीज्ड की स्पेलिंग देखिएगा एरर में आती है, ये डिसीज्ड है, डेथ, इसका मतलब डेथ होता है, और एक डिजीज वो होता है रोग वाला, है ना, तो ध्यान रखिएगा। An inscription on a tombstone written in memory of the deceased, एक लिखा हुआ, एक डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ, इंस्क्रिप्शन क्यों बोल रहे हैं, इंस्क्राइब्ड, उभर के आता है ना ये, इसलिए इस, इस तरीके से उकेर के बनाते हैं इसको, डायरेक्ट सिंपल लिखा नहीं जाता है इसको, पत्थर पे उभेर के बनाते हैं, तो इसलिए इस, इसको इंस्क्रिप्शन बोला जाता है। क्या इसको बोला क्या जाता है, वन वर्ड में क्या बोला जाता है, उस, उस राइटअप को क्या बोला जाता है, उस राइटअप को देखिए पिलर क्या होता है, पिलर तो एक खंबा होता है, ठीक है, एपिटेफ, एपिटेफ अभी हम डिस्कस करेंगे। बेसिलिका क्या होता है? बेसिलिका क्या होता है? हाँ, चर्च, चर्च में कोई हॉल का जो वॉल होता है उसको बेसिलिका कहते हैं। और स्लैब जो होता है, स्लैब तो कोई भी मार्बल स्टोन है, बड़ा सा मार्बल स्टोन है तो उसको स्लैब बोल देते हैं। जैसे किचन में स्लैब लगी होती है, यानी मार्बल स्लैब ही तो लगी होती है, मार्बल के एक स्टोन लगी होती है बड़ी सारी, तो उसको स्लैब बोल देते हैं, राइट। तो बेसिलिका स्लैब तो यहाँ पे कोई सेंस नहीं है। पिलर यानी खंबा होता है। और एपिटैफ वो टूम स्टोन पे जो इंस्क्रिप्शन होता है ना, जो इंस्क्राइब होता है, जैसे ये टूम है, ये ग्रेवयार्ड है, ठीक है, ये ग्रेवयार्ड है तो ग्रेवयार्ड पे ऐसे करके यहाँ पे एक पत्थर लगा होता है, इस पत्थर पे राइट अप लिखा जाता है। I I am not very good at drawing, तो बहुत अच्छे से नहीं बना, but you can understand. This is called inscript, ये एपिटैफ, ठीक है, ये अपना ग्रेव है ही, और ये क्या है, इंस्क्रिप्शन। लिखा हुआ को इंस्क्रिप्शन बोला जाता है, और लिखा हुआ किस पे होता है, एपिटैफ पे, पूरे को एपिटैफ बोला जाता है। तो D B is the right answer. Question number 11 पे चलते हैं अब हम। Pull yourself together, idiom, pull yourself together, अपने आप को पूरा मतलब पूरी तरीके से लगाना, यानी कि काम डाउन करना होगा अपने आप को। गो टू स्लीप नहीं, ट्राई टू अंडरस्टैंड नहीं, do a good job नहीं, काम डाउन। और ये इडियम्स हैं, इडियम्स को हमें इसी तरीके से करना होता है कि हमें इनके यूसेज को पढ़ के इनको लर्न करना चाहिए instead of doing anything else, right. Question number 13 देखते हैं, रॉन्गली स्पेल्ट वर्ड देखना है, तो ये है एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस, एक्सप्लेन, एक्सपायर और एक्सेप्ट। तो एक्सपीरियंस की स्पेलिंग आप लिख के देखेंगे, आई ई आता है और यहाँ पे ई आई है, ये बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करता है, ई आई या आई ई। तो हम लिख के इसलिए देखते हैं क्योंकि आई ई और ये ई आई तो लिखने में सही हो जाता है, आई ई आएगा, एक्सप्लेन सही है, एक्सपायर सही है और एक्सेप्ट भी सही है। एमिनेंट वर्ड है, एमिनेंट यानी इंपॉर्टेंट, डिस्टिंग्विश, डिफरेंट होता है, है ना। जैसे एमिनेंट है, इंपॉर्टेंट है, डिस्टिंग्विश हो गया, एग्जॉल्टेड और इम्प्रेसिव, एक जैसे वर्ड्स है। इनकॉन्स्पिशियस, देखो कॉन्स्पिशियस क्या होता है, वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन, है ना। कॉन्स्पिशियस यानी somebody who is reliable, who is very important, है ना, इस टाइप के वर्ड्स होते हैं कॉन्स्पिशियस। तो यहाँ पे क्या होगा, इन लगा दिया है, ऑपोजिट बना दिया है, तो यहाँ पे हमें एंटोनिम ढूंढना है, तो इनकॉन्स्पिशियस इसका आंसर होगा। नेक्स्ट वर्ड है ग्रामेटिकली एरर ढूंढना है, तो यानी कि पूरे सेंटेंस का एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है। साइक्लोन इदाई, इदाई साइक्लोन पे ही बन रहे हैं अभी तक सारे जो आ रहे हैं एरर, ये हमारा सब्जेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इज रिगार्डेड बी के बाद थर्ड फॉर्म, यानी कि क्या बता रहा है हमें, वर्ब पैसिव में है और ये वर्ब्स है दोनों पैसिव में।
कैसा रिगार्ड किया गया? As one of the worst tropical cyclones. यहीं पे हमें गड़बड़ मिल चुकी है, आगे पढ़ लेते हैं। वर्स्ट ट्रॉपिकल ट्रॉपिकल साइक्लोन में से एक माना गया ऑन रिकॉर्ड, रिकॉर्ड में टू अफेक्ट, अफेक्ट करने वाला, इन्फिनेटिव है ये, तो इसका सेंस क्या होगा? अफेक्ट करने वाला, अफेक्ट करने वाला या इन्फिनेटिव है ना। Africa and the southern hemisphere as a whole, किसको अफेक्ट करने वाला? अफ्रीका को और सदर्न हेमिस्फेयर को as a whole completely affect करने वाला पहला माना गया। One of the worst tropical cyclone, worst tropical cyclone में से एक माना गया है। नाउ द ग्रामेटिकल एरर क्या है? द वर्स्ट ट्रॉपिकल साइक्लोन, जब भी वन आ रहा है, वन ऑफ माय फ्रेंड्स, बड़ा कॉमन सा मिस्टेक है, वो दे दिया गया है यहाँ पर। वन आ रहा है यानी कि ये तो सिंगुलर है, तो इसके साथ नाउन हमेशा प्लूरल होता है। नाउन कैसा होता है? प्लूरल, और वर्ब कैसा होता है? सिंगुलर होता है, ठीक है। तो नाउन प्लूरल और वर्ब सिंगुलर, तो यहाँ पे वर्ब तो सिंगुलर है, आ गया है सिंगुलर है ना, और उसके हिसाब से वहाँ पे क्योंकि ऑब्जेक्टिव केस में तो वर्ब की तो जरूरत नहीं है। One of the worst tropical cyclones होना चाहिए, क्योंकि नाउन कैसा आएगा? प्लूरल आएगा। तो बस यहाँ पे हमारा जो फोर्थ पार्ट है इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है। One of the worst tropical cyclones, ये आएगा इसका आंसर, राइट। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पर। इनडेलिबल, इनडेलिबल, देखो डेलिबल जो वर्ड है इसको हम ढूंढते हैं डिलीट से। इनडेलिबल, डिलीट प्लस एबल है ना। देखो इसको, इसका फॉर्मेशन समझो। इन अपोजिट बनाने के लिए डिलीट मेन वर्ड और एबल है ना, करने योग्य, डिलीट करने योग्य डिलीटेबल, और डिलीट नहीं करने योग्य इनडिलीटेबल, ठीक है। इनडिलीटेबल यानी जिसको डिलीट नहीं किया जा सकता, इसको इस तरीके से फॉर्म किया गया। पूरी स्पेलिंग ऐसे नहीं लिखेंगे इनडिलीटेबल, इसको इनडेलिबल बोला गया है। इनडेलिबल जिसको इरेज ना करा जा सके, जिसको मिटाया ना जा सके, जिसको ख़त्म ना किया जा सके, ठीक है। अब हमें इसका क्या ढूंढना है? सिनोनिम ढूंढना है। मिल गया होगा आप तो, आपको सेंस पता चल गया। इलीगल जो कि लीगल ना हो, इनइफेक्टिव जो कि इफेक्टिव ना हो, जिसका कोई प्रभाव नहीं है, इनइरेजेबल, इरेज मतलब क्या होता है? डिलीट, मिटाना होता है ना, तो जिसको मिटाया ना जा सके, जिसको डिलीट नहीं किया जा सके, जिसको रिमूव नहीं किया जा सके, वो क्या हो जाता है? इनरेजेबल, इनइरेजेबल। और इलेजिबल, इलेजिबल अयोग्य, जो कि योग्य नहीं हो, वो इलेजिबल हो जाता है। एलिजिबल का ऑपोजिट है एलिजिबल, इल इलेजिबल बोला जाता है इसको, ठीक है। तो आंसर क्या होगा? इनइरेजेबल।
Question number 17, correct active form of the verb sentence बताना है हमें। Their children were brought up with great care. Active बताना है, देखिए दो आ रहे हैं, एक में एक्टिव बताना और एक में पैसिव बताना। इस बार डायरेक्ट इनडायरेक्ट को नहीं लिया गया, पूरे इसमें टेस्ट में लिया ही नहीं गया, किसी भी पेपर में अब तक नहीं आया। Their children were brought up with great care, उनके चिल्ड्रन जो हैं वो पाले गए। वर है, देखो अभी मैंने बताया था बी के बाद वर्ब थर्ड, ठीक है, ये क्या बताता है हमें कि सेंटेंस कैसा है, पैसिव है, और ये पैसिव है यानी कि हमें क्या बनाना है, एक्टिव बनाना है। पैसिव में ऑब्जेक्ट आगे आ जाता है ना, तो अब हमारा सेंटेंस किससे स्टार्ट होना चाहिए, देयर, अरे इसमें तो ऑब्जेक्ट दिया ही नहीं है, तो किससे बनाएंगे, इससे स्टार्ट कर देंगे क्या, नहीं। क्या होता है, कुछ होते हैं अनइम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट, है ना, अनइम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट, जैसे कि दे, अनइम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट क्या है, दे, उन्होंने अपने चिल्ड्रन को पाला ग्रेट केयर से, है ना, पालन पोषण किया, बड़ा किया, कैसे, ग्रेट केयर से। तो उन्होंने, दे क्या है, दे हमारा अनइम्पॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि दे माने बहुत सारे, कौन एग्जैक्टली नहीं पता। तो जब ऐसा होता है कि एग्जैक्टली डूअर कौन है तो हम उसको अनइम्पॉर्टेंट मान लेते हैं, उसको हम मेंशन नहीं करते, इसलिए यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया। लेकिन जब सब्जेक्ट सेंटेंस हम एक्टिव बनाएंगे तो एक्टिव में तो सबसे पहले क्या चाहिए, सब्जेक्ट चाहिए, तो हम इस सब्जेक्ट को लाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो आएगा दे। अब देखो टेंस, वर ब्रॉट अप है, है ना, वर यानी पास्ट टेंस, एक्टिव से पैसिव बनाते समय या पैसिव से एक्टिव बनाते समय टेंस तो चेंज होता नहीं है, तो पास्ट टेंस ही रहेगा। अब एक्टिव में हेल्पिंग वर्ब नहीं आता है, हेल्पिंग वर्ब नहीं आता है। यहाँ पे ये क्या है, वर्ब का थर्ड फॉर्म है बेटा, ध्यान रखिएगा, कई वर्ब सेकंड फॉर्म में और थर्ड फॉर्म में एक जैसे होते हैं, तो यहाँ पे भी एक जैसे हैं, थर्ड फॉर्म ब्रॉट एक ही जैसा है, लेकिन ये थर्ड है और यहाँ पे हम क्या लगाएंगे, सेकंड लगाएंगे। मुझे कैसे पता चला ये थर्ड है, क्योंकि इसके बाद बी के बाद कभी भी सेकंड नहीं आता, तो थर्ड है पर हम सेकंड लगाएंगे तो सेकंड भी सेम आ जाएगा। तो दे ब्रॉट, ये ढूंढना है हमें, दे हैड ब्रॉट नहीं, ये पास्ट परफेक्ट है, हैव बीन ब्रिंगिंग ये तो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है, इसकी तो हमें ज़रूरत ही नहीं है। देयर चिल्ड्रन ये तो हमारा ऑब्जेक्ट है ना बेटा, अभी हमने डिस्कस करा था, ये ऑब्जेक्ट है पर हमें तो सब्जेक्ट चाहिए, तो सब्जेक्ट यहाँ पे है दे, तो ये वाला भी गलत हो गया, इसमें ब्रॉट तो था पर ये गलत है। तो दे ब्रॉट अप, उन्होंने ब्रॉट अप करा किसको, किसको ब्रॉट अप करा, ऑब्जेक्ट को, देयर चिल्ड्रन को, ये रहा their children with great care, ये रहा, राइट, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसका आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं, अप्रोप्रिएट वर्ड। सबसे पहला क्वेश्चन हमने अप्रोप्रिएट का किया था, अब ये दूसरा आया है वो क्या आपके सेक्शन में हमें वर्ड का मीनिंग पता होना चाहिए, ठीक है। The burning of the effigy of Ravana on Dussehra, Dussehra पे रावण की एफिगी, एफिगी रावण की क्या जलाते हैं अपन, रावण की मूर्ति को जलाया जाता है नहीं, बर्निंग किया जाता है ना, तो एफिगी यानी डमी, और डमी यानी पुतला, ठीक है, रावण का एफिगी या रावण का डमी जो जलाया जाता है दशहरे पे, एपिटमाइज, पर्सनिफाइज, इंटेंसिफाइज और सिंबलाइज, ठीक है। तो एपिटमाइज यानी उदाहरण बनता है, एपिटमी उदाहरण होता है, उदाहरण बनना, क्योंकि वह है ना ये सारे, तो उदाहरण बनना। पर्सोनिफाइज यानी कि मानवीकृत करता है, मानवीकृत, मानवीकरण करना होता है पर्सोनिफाई, पर्सोनिफाइज मानवीकृत करना। तो पर्सोनिफाइज होता क्या है, जैसे सन है तो मैं बोलूँ the sun is smiling at me, sun क्या कर रहा है, मुझे देख के मुस्कुरा रहा है। तो अब मुस्कुराना तो सन तो एक इंसान तो है नहीं जो मुस्कुराएगा, बट फिर भी मैं बोल रही हूँ मुस्कुरा रहा है, तो मैंने उसको क्या कर दिया, पर्सन की क्वालिटी दे दी, इंसान की क्वालिटी दे दी, तो मानव की क्वालिटी दे दी, यानी मैंने सन का क्या कर दिया, मानवीकरण कर दिया हिंदी में, और इंग्लिश में क्या कर दिया, पर्सोनिफाई कर दिया, ठीक है। ये होता है। और इंटेंसिफाई बढ़ाना, क्या ये बढ़ाता है पुतला जलाना। सिंबलाइज है, सिंबलाइज क्या होता है, प्रतीक बनना, ठीक है। तो अब रावण का जो पुतला जलता है, डमी जो जलता है, वो क्या करता है, बर्निंग ऑफ द रावण को जलाना, रावण के पुतले को जलाना, है ना। ये क्या है, जीरंड है, और इसका सेंस क्या है, जलाना। ना और नी लेके आते हैं, जीरंड नाउन की काम करते हैं। तो जलाना किसको, रावण को, रावण के पुतले को दशहरे पे, वो प्रतीक बनता है या बढ़ाता है या मानवीकृत करता है या उदाहरण बनता है, क्या वो करेगा, प्रतीक बनेगा, इज द प्रतीक ऑफ, uh, सिंबलाइजेस, प्रतीक बनता है किसका, the burning of the all evil, सारे बुराइयों को जलाने का, इविल को खत्म करने का सिंबलाइज बनता है। तो रावण क्या है, रावण को जलाना यानी कि हम बुराइयों को खत्म कर देते हैं, सिंबलाइज करता है वो, right. Next question, I try to solve this problem at least for two hours. अगर आपने पिछले क्वेश्चंस देखे होंगे तो जो कॉमन एरर के क्वेश्चंस है वो बिल्कुल सेम पैटर्न पे आ रहे हैं। अभी हम डायरेक्ट ये कर रहे हैं, वहाँ पे सिंस और फॉर, फिर से फॉर आ गया है। फॉर क्या करता है, फॉर है ना पीरियड ऑफ टाइम के लिए आता है, यानी इसके बाद पीरियड ऑफ टाइम आया है, ड्यूरेशन आया है, राइट, समय का ड्यूरेशन आया है। आई ट्राई टू सॉल्व, मैं ट्राई करता हूँ, ट्राई टू सॉल्व का मतलब क्या, आई ट्राई टू सॉल्व, जब समय मिलता है मैं ट्राई करता हूँ क्या सॉल्व करने का, किसको, इस प्रॉब्लम को। लेकिन सॉल्व कर रहा हूँ, ये तो क्या बोल रहा है, इस प्रॉब्लम को एटलीस्ट फॉर दो आवर्स, कम से कम दो घंटे से इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का ट्राई कर रहा हूँ, ऐसे बोल रहा है ना ये सेंटेंस। तो देखो यहाँ पे क्या है, फॉर है पीरियड ऑफ टाइम, यानी कि सिंस या फॉर किसके साथ लगता है, या तो प्रेजेंट परफेक्ट के साथ, प्रेजेंट परफेक्ट के साथ, या फिर प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस के साथ, है ना। कॉन्टिन्यूअस जब मैं, जब काम लगातार हो रहा है कि दो घंटे से मैं क्या कर रहा हूँ, प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश कर रहा हूँ, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश की जा रही है, यानी कि आई के साथ क्या लगेगा, प्रेजेंट टेंस है, दिस प्रॉब्लम, है ना, प्रेजेंट टेंस है। मैं दो घंटे से इस प्रॉब्लम को, इस मुसीबत को, इस डिफिकल्टी को सॉल्व करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पे क्या आएगा, आई के साथ हैव आएगा, प्रेजेंट टेंस है इसलिए पास्ट होता तो हैड आ जाता, हैव। अब हैव के साथ कॉन्टिन्यूअस है तो क्या आएगा, बीन भी लगेगा। गाइज हैव के साथ बीन लगता है कॉन्टिन्यूअस टेंस में, तो बीन लगेगा प्लस I N G. तो वर्ब क्या है, सॉल्व, सॉल्विंग हो जाएगा, बहुत सिंपल, कोई प्रॉब्लम। एम ट्राई टू क्यों नहीं होगा, क्योंकि एम कभी भी इसके साथ नहीं आता, सिंस फॉर के साथ कभी भी इज एम आर का यूज नहीं किया जाता, प्रेजेंट टेंस नहीं आता है। और लास्ट है नो इम्प्रूवमेंट, ये तो गलत ही हो गया। क्यों गलत हो गया, क्योंकि यहाँ पे प्रेजेंट टेंस आ गया, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या होगा, ये होगा, ये पास्ट टेंस है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे चलते हैं। At night lock the outer gate. देखिए रात में लॉक करना आउटर गेट, लॉक करना वर्ड फर्स्ट से स्टार्ट हो रहा है क्योंकि ये तो एडवर्ब है। कब, रात में लॉक करना, ये क्या है, वर्ब फर्स्ट, और वर्ब फर्स्ट से अगर हमारा सेंटेंस स्टार्ट होता है तो वो कैसा होता है, इम्पेरेटिव। इम्पेरेटिव कैसे सेंटेंस होते हैं, आदेश देने वाले, यानी कि ऑर्डर हो सकता है उसमें, रिक्वेस्ट हो सकता है या फिर सजेशन हो सकता है। अगर रिक्वेस्ट होगा तो उसमें प्लीज़ होगा, राइट। तो रिक्वेस्ट नहीं है क्योंकि प्लीज़ नहीं है, तो या तो ऑर्डर होगा या फिर सजेशन होगा, ठीक है। एसएससी प्री के जो एग्जाम्स हुए थे अभी जून में, उसके बहुत सारे सेशंस हुए थे, बहुत बहुत सारे डेट्स को अलग-अलग शिफ्ट में एग्जाम हुए थे, 21 टोटल थे। तो हम सारे 21 क्वेश्चंस को करने वाले हैं क्योंकि आप लोगों ने रिक्वेस्ट की थी कि मेंस के साथ-साथ हम लोग प्री को भी आपको करवा दें ताकि आप प्रैक्टिस कर सकें। तो प्री के कुछ सेशंस पहले हो चुके हैं और ये कुछ सेशंस हैं जो बाकी हैं वो हम अब कंटिन्यू करके आपको प्री का भी पूरा डिटेल्ड सोल्यूशन देंगे। वैसे हम यहाँ पे सारे क्वेश्चन, सारे पैसेजेस वगैरह सब कुछ करवा रहे हैं, बट इन केस अगर ऐसा होता है कि आपको कोई डाउट अभी भी रह जाता है तो you can directly talk to me. आप डायरेक्टली मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे, जो कि यहाँ स्क्रीन पे अवेलेबल है, उस पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। We can discuss the things and we can cure your problems, right. तो आइए शुरू करते हैं हमारा एसएससी सेकंड शिफ्ट जो कि सिक्स को हुआ था, है ना, सिक्स जून 2019 सेकंड शिफ्ट को हुआ था, राइट। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। देखिए क्वेश्चन नंबर वन क्या है, ग्रामेटिकल एरर निकालना है। The street artist Satish Munjal. देखिए जब ऐसा होता है ना कि पहले नाउन आता है, कौन सा आर्टिस्ट, स्ट्रीट आर्टिस्ट है ना, और सतीश मुंजाल स्ट्रीट आर्टिस्ट कौन, सतीश मुंजाल कौन है? The street artist. तो ये हमारा नाउन है, है ना, और ये क्या है, इसी के बारे में और एडिशनल इन्फॉर्मेशन। तो जैसे होता है our prime minister mister Narendra Modi, ऐसे लिखा आता है, तो आर प्राइम मिनिस्टर हमारा सब्जेक्ट वाला नाउन है और जो उनका नेम है मिस्टर नरेंद्र मोदी, ये क्या हो जाएगा, इसका नाउन का अपोजिशन हो जाएगा। तो यहाँ पे सतीश मुंजाल भी जो है नाउन का अपोजिशन है, ठीक है। तो ये पूरा मिला के ही सब्जेक्ट बनता है, ये पूरा सब्जेक्ट है वैसे तो, पर अगर आप इसके टुकड़े करना चाहें, अगर कोई आपसे पूछे कि इसका ये क्या है, तो ये नाउन का अपोजिशन है जो नाउन के बारे में ही और इन्फॉर्मेशन बताता है। तो हमारा सब्जेक्ट हो गया ये। अब सब्जेक्ट ये है, सिंगुलर है, स्ट्रीट आर्टिस्ट हैज, सिंगुलर के अकॉर्डिंग सही है वर्ब, सिंगुलर सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग सिंगुलर वर्ब, ठीक है। Has been painting, has been painting मतलब कंटिन्यूअसली पेंट कर रहे हैं, लंबे समय से वो पेंट कर रहे हैं ना, मतलब पहले से कर रहे हैं और अभी भी कर रहे हैं। दिस वॉल, वो क्या पेंट कर रहे हैं, इस वॉल को पेंट कर रहे हैं। तो ये हैज़ बीन पेंटिंग में वर्ब कैसा है, टीवी है और टीवी है, इसलिए इसके बाद क्या आया है, ऑब्जेक्ट आया है। वॉल जो है हमारा वो नाउन है, ऑब्जेक्ट ये है एक्चुअली में, है ना, और वो जो दिस है वो क्या है, इस नाउन का डिटर्मिनर है, इस नाउन को और ज़्यादा स्पेसिफाई कर रहा है। इस डिटर्मिनर को हम एडजेक्टिव भी बोल सकते हैं कि सारे, क्योंकि सारे डिटर्मिनर्स एडजेक्टिव होते हैं, ठीक है। This wall since the past one week, कब से, सिंस क्या होता है, पिछले, मतलब पॉइंट से, है ना, कब से कर रहे हैं, पिछले एक वीक से कर रहे हैं। लेकिन यहाँ जो प्रॉब्लम है, तो देखो यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब्जेक्ट अपनी जगह पे सही है, फिर उसी के अकॉर्डिंग वर्ब है, परफेक्ट कंटिन्यूअस हो रहा है और परफेक्ट कंटिन्यूअस में सिंस फॉर का यूज़ होता है, वो सब कुछ हो रहा है। वर्ब हमारा टीवी है, उसके बाद ऑब्जेक्ट आ रहा है, ऑब्जेक्ट के पहले डिटर्मिनर आ रहा है जो कि ऑब्जेक्ट नाउन है, इसलिए ऑब्जेक्ट नाउन होता है तो इसलिए एडजेक्टिव डिटर्मिनर उसकी जगह आ सकता है। तो ये सारी चीज़ें सही है, तो गलती कहाँ है, सिंस भी सही है, सिंस फॉर आता है, लेकिन सिंस के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है द पास्ट वन वीक, और ये द पास्ट वन वीक जो है वो क्या है, ये द पास्ट वन वीक है पीरियड ऑफ टाइम, है ना। पीरियड ऑफ टाइम यानी समय अवधि, समय अवधि है ना, ये समय अवधि है मतलब कि एक यहाँ से लेके वहाँ तक ड्यूरेशन, इसको हम लोग ड्यूरेशन इंग्लिश में और हिंदी में अवधि बोलते हैं, समय अवधि है। और अवधि के लिए कभी भी सिंस का प्रयोग नहीं किया जाता है। सिंस का प्रयोग कब किया जाता है, सिंस का प्रयोग होता है पॉइंट ऑफ टाइम के लिए, है ना। पॉइंट ऑफ टाइम क्या होता है, समय बिंदु, हिंदी में इसको समय मतलब कोई निश्चित बिंदु, समय बिंदु, यानी कि किसी पॉइंट से स्टार्ट होके किसी पॉइंट पे ख़त्म होता है, है ना। तो जहाँ से स्टार्ट होता है सिंस जनवरी, जैसे सिंस मॉर्निंग, वो मॉर्निंग से कर रहे हैं तो अपन सिंस लगाएंगे। अगर वो कल ना रात से कर रहे हैं तो वो हम तब हम सिंस लगाएंगे जब वो फोर डेज से कर रहे हैं, है ना, या फोर आवर्स बोल दिया, पीरियड बना दिया उसको, मॉर्निंग से कर रहे हैं तो हमने सिंस लगाया और मॉर्निंग आठ बजे से बारह बजे तक, मतलब चार घंटे से कर रहे हैं ऐसा बोल दिया हमने, तो फिर वो क्या बन जाएगा, पीरियड। अगर पीरियड होगा तो फॉर आएगा और अगर पॉइंट होगा तो सिंस आएगा। और क्योंकि यहाँ पे क्या है, वन वीक, एक हफ्ता, सात दिन का अवधि, तो अवधि इज पीरियड, ड्यूरेशन, और ड्यूरेशन पीरियड के लिए क्या यूज़ करेंगे हम लोग, फॉर का यूज़ करेंगे। यानी यहाँ पे एरर कहाँ पे है, एरर यहाँ सिंस में है, सिंस की जगह सिर्फ फॉर आ जाएगा। देख लीजिए एरर कहाँ पर है, फर्स्ट वाले में सिंस की जगह फॉर आ जाएगा। ठीक है, आ गया। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्या है, two. Select the wrongly spelled word. Wrongly spelled में मेजर है, मेजर यानी मेजरमेंट करना, नापना। मेडो पैस्चर को कहा जाता है, खेत, खेत को या ग्रीनरी को। और मीगर है, मीगर का स्पेलिंग यहाँ पे रॉन्ग है, मीगर, मीगर यानी क्या होता है, समथिंग पुअर, समथिंग बैड, है ना, निम्न। और मैटर यानी, अ, मुद्दा। तो ये सारे सही हैं, बस ये थ्री जो है ये गलत है, इसका राइट स्पेलिंग ये रहा। आते आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। थ्री क्या है, फिर से अंडरलाइन सेगमेंट है, मतलब अंडरलाइन सेगमेंट यानी इंप्रूवमेंट वाला है ना। द हेड, ये हमारा सब्जेक्ट है, हैज बीन, वो रहे थे, परफेक्ट नहीं है ये, हैज बीन के आगे, सॉरी परफेक्ट है ये, कंटिन्यूअस नहीं है। अगर हैज बीन के आगे I N G आता तो वो कंटिन्यूअस होता, पर यहाँ पे I N G नहीं आ रहा है, तो हैज बीन वो थे, कैसे वो हैं, कैसे हैं, सो बिजी, इतने बिजी हैं, यानी कि परफेक्ट है ना, हैज के बाद वर्ब का third form. So busy to go through, देखिए यहाँ पे गलती है, इसमें अंडरलाइन में ये गलत है, तो नो इम्प्रूवमेंट को हम काट देते हैं ना। अभी सो एक कंजंक्शन होता है जो अपने साथ दैट लेता है ना, सो that का पेयर होता है, और यहाँ पे सो बिजी टू आ रहा है ना, तो टू का जो पेयर होता है ना वो किसके साथ आता है, टू का पेयर टू के साथ आता है, ठीक है, टू टू का पेयर होता है और सो that का पेयर होता है, ठीक है, so busy to go through. अब इसमें दोनों लगा दिया, एक तरफ सो एक तरफ टू, तो ये दोनों गड़बड़ हो गई, यानी कि इसमें हम काट देते हैं। इसको देखते हैं टू बिजी टू गो, इसमें सही है, टू, टू सो बिजी देखिए गलत है, सच टू, सच के साथ भी दैट आता है, सच दैट है ना, पर सच का दैट कैसे आता है, सच के बाद कोई नाउन आता है, यहाँ पे क्या आ रहा है, एडजेक्टिव आ रहा है। तो such a man that nobody liked me, he was such a man that nobody liked him, he was such a miser that never spent money. तो हमेशा सो that वाले में, सच that वाले में नाउन आएगा बीच में, है ना, तो सो that आ सकता है या टू टू आ सकता है। अब हम इसको देखो, गलती तो हम पकड़ चुके हैं, हमें आंसर भी पता चल गया, थोड़ा सा इसका एनालिसिस कर लेते हैं डिटेल में।
देखो टू जो है, टू बिजी टू जो भी लिखा हुआ है, गो थ्रू लिखा हुआ है, इतना बिजी थे, है ना। देखो the head has been too busy, so की जगह हम टू रखते हैं, too busy to go through the these files, इतने टू बिजी थे इन फाइलों में गो थ्रू करने के लिए, इन फाइलों से रूबरू होने के लिए, इन फाइल, फाइलों को देखने के लिए वो बहुत ज़्यादा ही बिजी थे। And रिजॉल्व द मैटर, और मैटर को सॉल्व करने के लिए, मतलब वो इतने बिजी थे कि उनको टाइम नहीं मिल पाया। अगर मैंने बोला इतने बिजी थे कि उनको टाइम नहीं मिल पाया, तो हम जब की लाएंगे ना तो हम किसका यूज़ करेंगे, सो का। सो बिजी that, कैसे लिखेंगे, so busy that he could not, इसमें could not आता है, देखिए could not, फिर आ जाएगा गो थ्रू, आगे पूरा एज इट इज रहेगा, दीज पूरा एज इट इज रहेगा, ठीक है। तो he was so busy that he could not go through these files and resolve the matter, पूरा एज इट इज हो जाएगा। बस सो जब आएगा ना तो आगे दैट आएगा और दैट अपने साथ क्लॉज लेता है क्योंकि कंडीशनल है पूरा, ही could not पूरा सब्जेक्ट फिर वर्ब पूरा, है ना, एज इट इज ऐसे लेता है। लेकिन टू का जब यूज होता है तो too busy to go through, है ना, उस सेंटेंस को अलग अलग नहीं किया जाता है, पर सो that में अलग अलग किया जाता है, राइट। तो आंसर क्या होगा, too busy to go through. Next question number देखते हैं, हमें पैराजम्बल्ड मिला है, Canada accounts for nearly one third of the world's production of newsprint. हो सकता है इंट्रोडक्टरी हो, है ना, फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स देयरफॉर इसमें इसलिए आ गया तो बी से स्टार्ट नहीं होगा। A large part of Canada is covered with coniferous trees. Large part of Canada यहाँ पे इंट्रोड्यूस हुआ है कि कनाडा का जो सबसे लार्ज पार्ट है वो कवर है किससे, कोनिफेरस ट्रीज से, है ना। फिर उसके बाद लिखा हुआ है कि Canada accounts for, Canada accounts for responsible है किसके लिए, nearly one third of the world production of newsprint. Canada के ही कारण वर्ल्ड में one third of this production होता है न्यूज़ प्रिंट का, है ना। अब इस देयरफॉर को समझते हैं पहले। फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स, देखो कॉनिफेरस ट्रीज फॉरेस्ट, फॉरेस्ट से ढका हुआ है, forest products therefore have been important export items of Canada. समझ में आ रहा है, यहाँ पे बोला कनाडा जो है वो कोनिफेरस ट्रीज से भरा हुआ है, फिर आगे बोला कि क्योंकि ये भरा हुआ है इसलिए सारे जो इंपॉर्टेंट फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स हैं वो एक्सपोर्ट होते हैं कहाँ से, कनाडा से। समझ में आया? तो सी और बी में कनेक्शन है, सी और बी का पेयर है, सी और बी का पेयर यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, कहाँ है, यहाँ है, और हमें पता था सी से बिगिनिंग हो रही है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, एंटोनिम ढूंढना है हमें फाइनाइट का। फाइनाइट का जब चीज़ लिमिटेड होती है तो वो फाइनाइट हो जाती है, है ना। वो यहाँ पे लिखा हुआ भी फिनिश्ड यानी ख़त्म हो गया, बाउंड यानी जिसमें लिमिट हो, बाउंड लिमिट लिमिटेड एक ही बात है। तो एंडलेस, एंडलेस क्या होता है? इनफाइनाइट, जो कभी ख़त्म ना हो उसको हम क्या बोलते हैं? इनफाइनाइट, चलती रहेगी, चलता रहेगा, चलता रहेगा। जैसे कि मैथ्स में करते हैं ना, three point three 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 आ गया, तो ये क्या हो गया? इनफाइनाइट नंबर है जो हमेशा चलता रहेगा। तो दिस इज कॉल्ड इनफाइनाइट। चलते हैं नेक्स्ट पे, रेप्रीमेंड। एंटोनिम देखना है रेप्रीमेंड। रेप्रीमेंड का मीनिंग क्या होता है? रेप्रीमेंड का मीनिंग होता है ब्लेम करना, अक्यूज करना किसी को, है ना, ठीक है। तो अप्रीहेंड, ब्लेम, रिप्रोच इसके सिनोनिम है और हमें एंटोनिम का, इसका एंटोनिम ढूंढना है ना गिवन वर्ड का। तो कॉम्प्लीमेंट क्या होता है? किसी को प्रेज करना, किसी की तारीफ करना, किसी को अच्छा बोलना, किसी के बारे में गुड वर्ड्स कहना, तो प्रेज होता है। तो ये इसका ऑपोजिट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे चलते हैं, seven number, correct active passive ढूंढना है। The wall of this park, ये पूरा सब्जेक्ट है, the wall of this park. तो ये ऑफ है ना, ये प्रेपोजिशन है, इसके बाद वाला नाउन सब्जेक्ट के रूप में काम नहीं आता, ये सब्जेक्ट के रूप में काम आता है, ठीक है। तो the wall of this park is being painted, is being painted है यानी कि वर्ब में हम आईएनजी लगा देंगे, ठीक है, बाय चिल्ड्रन। अच्छा, चिल्ड्रन है तो हमारा सब्जेक्ट अगर चिल्ड्रन होता है तो चिल्ड्रन के साथ तो इज लगेगा नहीं, अब क्या आ जाएगा? आर। चिल्ड्रन आर पेंटिंग, क्या पेंट कर रहे हैं? The wall of this park, as it is आ जाएगा। इसमें हैव बीन है, इसमें पेंटेड है, इसमें इन, इस पेंटिंग और इसमें वॉल से स्टार्ट हो रहा है, तो दो जो सेकंड वाला है वो हमारा आंसर हो जाएगा। एट पे चलते हैं, lead someone by the nose, किसी को नोज से लीड करना। अब ये क्या है? ईडियम है, ईडियम है यानी कि हमें क्या करना होता है ईडियम में, हमें ईडियम को कैसे सॉल्व करना चाहिए, ईडियम पढ़ो, उसका मीनिंग देखो और उसको ट्राई करो यूज़ करने का, इंस्टेड ऑफ तुक्का लगाना कि ये भी इसमें दिख रहा है, ये भी इसमें दिख रहा है, ये भी इसमें दिख रहा है और ये भी इसमें दिख रहा है। नो, ऐसे हम लोग आंसर नहीं लगाते। तो आइए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। Question lead someone by the nose है हमारा क्वेश्चन, तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर ये है डोमिनेट, किसी को डोमिनेट करना, ठीक है। डोमिनेट करना मतलब किसी को, किसी को अपने निर्भर कर देना, अपने अकॉर्डिंग चलाना। Next is ninth number, person living at the same time. Same time पे रहने वाले कॉन्करेंट होते हैं या कंटेम्प्ररीज होते हैं, ठीक है, एक साथ होने वाले, कॉस्मोपॉलिटन नहीं। नेक्स्ट देखते हैं, फिर से हमें पैराजम्बल मिला, in China thousands of people celebrated it, इसको सेलिब्रेट करते थे। The lunar new year of the pig begin on fifth February. Lunar new year of the pig, pig का न्यू ईयर जो है फिफ्थ फरवरी को स्टार्ट होता है।
Others burn the first, others आ गया। Some performers reenacted historical ceremonies, तो यहाँ पे सम परफॉर्मर और यहाँ पे अदर्स, है ना। तो यानी कि, और हमें पता है कि स्टार्ट किससे होगा, इसी में इंट्रोडक्टरी आया है, इसमें तो आया नहीं है, इसमें दोनों में सम और अदर आ रहा है, तो ये भी नहीं है, बी से स्टार्ट होना चाहिए, तो इसको काट दो, इसको काट दो। नाउ बी के बाद क्या आएगा, इन चाइना, बी के बाद A. The lunar new year of the pig began on 5 February in China, thousand of people celebrated. क्या सेलिब्रेट करते हैं, न्यू ईयर ऑफ पिग, ठीक है। तो बी ए और बी ए सिर्फ इसमें है, इसलिए बाकियों को काट दीजिए। क्वेश्चन नंबर 10 हो गया, क्वेश्चन नंबर 11 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 क्या है, हमें वन वर्ड देखना है, appropriate option. In many countries, बहुत सारे कंट्रीज में the dash in pay for man and women is quite common. बहुत सारे कंट्री में डैश इन पे, पे, पे यानी कि जो वेतन दिया जाता है, जो पेमेंट दिया जाता है मैन और वुमेन के लिए is quite common, quite common है। उसमें क्या, ये पेमेंट में क्वाइट कॉमन है मैन और वुमेन के। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए in Germany women are paid, Germany में वुमेन को पेड किया जाता है twenty five, twenty one percent less, twenty one percent less pay किया जाता है in compare to man. Man के कंपैरिजन में 21% कम दिया जाता है विमेन को, है ना। यानी कि जो पेमेंट में जो डिफरेंसेस हैं, अंतर जो है वो बहुत कॉमन है। इक्विवेलेंस, इक्विवेलेंस तो यहाँ पे वैसे ही नहीं होगा। डिसएग्रीमेंट, तो डिसएग्रीमेंट बातों में होता है। अनलाइकलीनेस, अनलाइक मतलब इसकी तरह नहीं। और डिस्पैरिटी, डिस्पैरिटी यानी डिफरेंस होता है, अंतर, तो डिफरेंस, अ, डिस्पैरिटी यहाँ पे हो जाएगा। In many countries the difference in pay, यही मैंने बोला था, तो डिस्पैरिटी इसका सिनोनिम दिया गया, ये होगा यहाँ पे। 12 पे चलते हैं। ड्यूबियस, ड्यूबियस यानी होता है डाउटफुल, ठीक है। सर्टेन यानी श्योर, स्टडी यानी रेगुलर, लॉयल यानी ऑनेस्ट, फेथफुल बोल रही थी मैं, और फिशी यानी कंफ्यूजिंग, फिशी कंफ्यूजिंग नहीं, समथिंग फिशी यानी कि कुछ ना कुछ इनके मन में चल रहा है, कुछ प्लॉट चल रहा है ना, तो वो होता है। तो ड्यूबियस का हमें क्या ढूंढना है, सिनोनिम ढूंढना है। ओके, प्लॉट चल रहा है, फिशी चल रहा है, ये तो सब होंगे नहीं, सिनोनिम ढूंढना, फिशी हो जाएगा। समथिंग कंफ्यूजिंग, समथिंग डाउटफुल, कुछ फिशी है यहाँ पे जो मुझे समझ में नहीं आ रहा, यानी कुछ ना कुछ डाउटफुल है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं। अंडरलाइन सेगमेंट देखना है, substitution. Okay, you won't tell the secret, you won't, इस वोंट को सब पहले जान लीजिए अगर नहीं पता आपको। विल नॉट क्या होता है, you will not tell the secret, ठीक है। अब ये क्या है, क्वेश्चन टैग है। क्वेश्चन टैग का एक रूल होता है, ठीक है, सेंटेंस और इधर टैग।
अगर सेंटेंस पॉजिटिव है तो टैग नेगेटिव होगा, और अगर सेंटेंस नेगेटिव है तो टैग पॉजिटिव होगा। बस इतना ही ध्यान रखना। इधर नॉट है तो इधर नॉट नहीं आएगा, इधर नॉट नहीं है तो इधर नॉट आएगा। सिंपल है ना। तो यहाँ पे नॉट है, will not है यानी नॉट है, तो यहाँ पे नॉट नहीं आएगा, तो हमारा नो इम्प्रूवमेंट गलत हो गया। अब दूसरी जो ध्यान रखनी होती है कि हमारा जो सेंटेंस है उसमें जो हेल्पिंग वर्ब दिया हुआ है वही हेल्पिंग वर्ब लेके हमें आगे बढ़ना होता है, ठीक है। कुछ स्पेसिफिक केसेस होते हैं, वो अगर आगे आते हैं तो हम लोग उसको डिस्कस कर लेंगे अपने पेपर में। तो वोंट है यानी कि will not है, तो वही पेपर आ जाएगा, वही आ जाएगा will you. तो इजंट आ गया, वुड आ गया और इसमें will you लिखा हुआ है। मैंने बोला वही हेल्पिंग वर्ब आगे कैरी करते हैं तो विल और फिर सब्जेक्ट आ जाता है। तो will you बड़ा सिंपल सा है ये, थोड़ा बहुत एक दो बार आप प्रैक्टिस करिए, कुछ क्वेश्चंस कर लीजिए इसके, फिर आपके लिए ईजी हो जाएंगे, क्योंकि टेन फिफ्टीन थिंग्स ही हैं इसमें जो पढ़नी पड़ती है, बाकी सब कुछ बहुत सिमिलर होता है, क्लियर हो जाता है बहुत आराम से। आते हैं select the wrongly spelled word. देखिए रेनेसा की जो स्पेलिंग है ये रॉन्ग है, आई कभी भी नहीं आता रेनेसा, इसको बोलेंगे कैसे, रेनेसा बोलते हैं, तो सा में ए आई का साउंड नहीं आता, तो रेनेसा इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं वर्ड एंटाइस। एंटाइस का सिनोनिम ढूंढना है, है ना। एंटाइस यानी क्या होता है, अट्रैक्ट करना, किसी को अपने तरफ खींचना, ठीक है। एनरेज है, एंट्रैप है, एंश्यू है और एंटेल है, राइट। देखते हैं एनरेज क्या होता है। एनरेज तो एनरेज यानी गुस्सा दिखाना, यानी कि टू मेक समबडी एंग्री, किसी को गुस्सा कर देना। एंट्रैप, एंट्रैप्ड यानी क्या होता है, ट्रैप कर देना, अपने जाल में फंसा लेना, यानी अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेना, मोहित कर लेना। एंट्रैप को हिंदी में क्या बोलते हैं, मोहित, ठीक है। एंश्यू करना और एंटेल करना, एंश्यू करना यानी कि फॉलो करना होता है, राइट। तो हमारा जो वर्ड है एंटाइस, वो क्या है, अट्रैक्ट करना, और एंट्रैप यानी अट्रैक्ट करना, मोहित करना, तो एंट्रैप इसका आंसर हो जाएगा, सिनोनिम हो गया यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, पैसेज आ गया अब, है ना। पैसेज है in 1914 a war began in the Euro, in Europe. 1914 में एक वॉर हुआ कहाँ पे, यूरोप में, विच एनगल्फ्ड, विच एनगल्फ्ड जिसने कवर कर लिया, किसको, which covered the entire world, जिसने कवर कर लिया किसको, पूरे एंटायर वर्ल्ड को कवर कर लिया। The damage dash by this war has no precedent in history. Precedent, this precedent मतलब ऑफिशियल रिकॉर्ड, ऑफिशियल डेटा। इसका जो डैमेज हुआ उसको कोई ऑफिशियली डेटा नहीं है हिस्ट्री में।
आ, तो हमें 16 देखना है पहले। Damage dash by this war, इस वॉर के द्वारा जो भी डैमेज हुआ, तो जनरेटेड, जनरेट तो हम कोई नंबर जनरेट कर देते हैं या कोई मैकेनिक चीज़ होती है ये ना, मेड यानी कुछ हैंड से करा गया, बिगेन यानी स्टार्ट है ना। तो क्या हमारा जो वॉर से डैमेज वो स्टार्ट हुआ, कहीं जाके किसी पॉइंट पे ख़त्म हुआ होगा? No, damage caused by the war है ना, डैमेज जो इस वॉर के कारण हुआ, ठीक है। Has no precedent in history, उसका कोई प्रेसिडेंट नहीं है हिस्ट्री में। 17 के option dash the earlier wars, earlier wars का और अर्लियर वॉर्स में इसका कोई प्रेसिडेंट नहीं है। इन इन अर्लियर वॉर्स, दूसरे पिछले अर्लियर वॉर्स में इसका कोई प्रेसिडेंट नहीं, मतलब इसका कोई रिकॉर्ड नहीं है कि क्यों हुआ क्या हुआ, ऐसा कुछ नहीं। Earlier wars the civilian population were dash not involve, civilian जो पॉपुलेशन थे, सिविलियन पॉपुलेशन मतलब आम जनता जो थी, सिविलियंस जो थे, they were dash not involve and the casualties, और जो कैजुअलिटीज हुई, जो इमरजेंसीज हुई, were mostly dash to the warring armies. इसको पहले देख लेते हैं। सिविलियन पॉपुलेशन थी वो were broadly not involve in the casualties, या चीफली मेनली होता है इसका मतलब, ठीक है। जनरली यानी सामान्यतः, और फाइनली एट लास्ट, और ब्रॉडली यानी in a large manner, in a large manner, in a big manner. Big manner में ये इन्वॉल्व नहीं है, ये हमें अगर अभी नहीं समझ में आया तो हम इसको छोड़ सकते हैं, इस वाले को। नेक्स्ट देख लेते हैं, ऑप्शंस देख लिए आपने, इसको हम छोड़ देते हैं ना। देखते हैं 19 को, तो शायद हमें समझ में आ जाए। And the casualty were mostly belong to the warring armies या लिमिटेड टू, इसको भी हम छोड़ते हैं। इसके बाद आगे देखते हैं, the war, the war began in 1914। War जो हुआ बिगेन में, बिगेन जो हुआ कौ, कौ, कौन सा वॉर जो बिगेन हुआ, तो हु तो पर्सन के लिए आता है, हु तो पर्सन के लिए आता है, हुम पर्सन के लिए आता है, सब्जेक्टिव या ऑब्जेक्टिव, ये किसी चीज़ के लिए आता है, और वॉट कभी भी रिलेटिव प्रोनाउन नहीं होता है। तो चीज़ क्या है, वॉर, तो war which began in 1914, 14 में, 1914 में जो वॉर बिगेन हुआ वॉज अ टोटल वॉर, एक ऐसा वॉर था in which all the resources of the warring states were mobilise, जिसमें सारे जो स्टेट्स के जितने भी रिसोर्सेज थे वो सब वहाँ पे यूज हो गए, है ना। तो देखो टू द वार्निंग आर्मीज, हमने ये दो छोड़ दिए थे, आते हैं 18 और 19 पे वापस। 18 देखो, द सिविलियन पॉपुलेशन, क्योंकि आगे लिखा हुआ है कि लिमिट हो गई आर्मीज पे, तो civilian population generally not involve, civilian population जो है वो जनरली उसमें इन्वॉल्व नहीं थे, were mostly confined to, limited to, है ना।
Limited to, belong to नहीं, वॉर बिलोंग किसी को नहीं करता पर्सन को, है ना। बाउंड यानी कि बाउंड दिया, बाँध दिया गया था, और रिट्रेंड नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा, कन्फाइंड होगा, कन्फाइंड टू वार्निंग आर्मीज, मतलब आर्मी को वार्न करने तक ही सीमित थी, सिविलियन को इन्वॉल्व नहीं किया गया था इस वॉर में। तो 20 तक हो गया, पैसेज खत्म हो गया। लाइए, take this suitcase upstairs, take है यानी कि इम्पेरेटिव सेंटेंस है, है ना, और इम्पेरेटिव जब सेंटेंस होता है तो इसको दो तरीके से कर सकते हैं, एक यू आर रिक्वेस्टेड टू या you are ordered to, requested to, suggested to, advice to, है ना। तो टेक से शुरू हो रहा तो हो सकता है ऑर्डर्ड आ जाए, पर रिक्वेस्टेड क्यों नहीं आएगा, क्योंकि रिक्वेस्टेड तभी आता है जब इसमें प्लीज हो। तो यहाँ पे यू आर रिक्वेस्टेड दे दिया तो इसको हम काट देंगे। इंपेरेटिव है, इस तरीके से हो सकता है। एक दूसरा तरीका, अगर यू आर नहीं बैठ रहा है तो लेट आ जाएगा, फिर आ जाएगा सब्जेक्ट, फिर आ जाएगा बी, हमेशा बी फॉलो होता है, फिर आएगा वर्ब थर्ड फॉर्म, क्योंकि पैसिव में हमेशा वर्ब थर्ड आता है, आगे कुछ भी एक्स्ट्रा बचता है, ऑब्जेक्ट बचता है, उसको हम लिख देंगे, ठीक है। तो देखते हैं, लेट इसमें आ रहा है, लेट दिस सूटकेस, ठीक है, बीन टेकन अपस्टेयर्स, इसमें तो बीन आ गया, बीन है यानी कि ये गलत है, बी आना चाहिए, ठीक है, बीन टेकन नहीं होगा, बी टेकन होना चाहिए। अब हम तीसरे तरीके से, तरीके पे आते हैं, you must be taking, be के बाद taking, you must be taking, I N G नहीं आता कभी भी पैसिव, पैसिव में, तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। इसको देखते हैं, this suitcase should be taken upstairs, बहुत ज़्यादा अप्रोप्रिएट नहीं है, क्योंकि वैसे एडवाइस के केस में होता है, एडवाइस जब भी आती है तो हम लोग क्या कर देते हैं, शुड लगा देते हैं सेंटेंस में, तो एडवाइस के केस में हो सकता है, लेकिन इसका जो अप्रोप्रिएट होता है ना वो इन दोनों में से एक बनता है। अब क्योंकि ये दोनों गलत दे दिए गए तो हमें इन चार में से चुनना है, तो हम इसको चुनेंगे, the suitcase should be taken upstairs, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 22 पे आते हैं। 22 है idiom couch potato. Couch potato क्या होता है, एक ऐसा पर्सन जो दिन भर बैठ के सोफे पे, काउच पे, काउच पे बैठ के सिर्फ टीवी देखता रहता है, इसलिए उसको काउच पोटैटो कहा जाता है। Who is simple, who sleeps, who remains relax, no, who watches too much television sitting on a sofa, ठीक है। नेक्स्ट इज ग्रामर देखना है। I know the cobbler, मैं कॉबलर को जानती हूँ। कॉबलर कौन? पर्सन। अभी अभी बताया था डब्ल्यू एच में तीन वर्ड्स हो सकते हैं, विच, दैट और हु, ठीक है। हु आता है पर्सन के लिए, दैट आता है जब पर्सन और एनिमल या मतलब पर्सन और पर्सन के अलावा बाकी कोई भी नॉन लिविंग या लिविंग थिंग आता है तो हम दैट का यूज कर लेते हैं। और विच जो आता है वो एक्सेप्ट पर्सन ऑल थिंग्स के लिए या नॉन लिविंग के लिए, ट्रीज के लिए, एनिमल के लिए, सबके लिए हम विच का यूज करते हैं। तो यहाँ पे विच क्यों आएगा? क्या कॉबलर एक पर्सन नहीं है, है ना? तो पर्सन है, ह्यूमन है, ह्यूमन के लिए कभी भी विच नहीं आता है। क्या आता है? Who. The cobbler Which mends the shoes, who mends the shoes, mends ठीक है यहाँ पे हमारा सब्जेक्ट तो ये है, है ना, और इसके अकॉर्डिंग इसका ये क्या है, देखो I know, ये आई सब्जेक्ट है, नो इसका वर्ब है, I know whom the cobbler, मैं जानता हूँ किसको, कॉबलर को। कौन सा cobbler, who mends the shoes outside the gate of our colony, जो कि मेंड करता है, रिपेयर करता है, बनाता है क्या, शूज, कहाँ पे, outside the gate of our colony. तो ये नाउन है, इस नाउन का ये क्या है, objective, sorry adjective, adjective clause है, ये इस नाउन का एडजेक्टिव क्लॉज है, ठीक है। तो ये पूरा सही है, गलती कहाँ है, विच की जगह हम लोग सिर्फ हु लिख देंगे। तो देखें किस पार्ट में गलती है, सेकंड वाले में गलती है, ठीक है। आते हैं 24 पे, तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 24। 24 क्या है, अप्रोप्रिएट ऑप्शन फिल करना है हमें। तो कैथोलिक्स and प्रोटेस्टेंट, ये दो कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट्स क्या होते हैं, जो क्रिश्चियंस होते हैं उनके दो अलग-अलग ग्रुप्स होते हैं, कैथोलिक और Protestants. Have a long history, have आ गया, इसके अकॉर्डिंग सब्जेक्ट दो है इसलिए a long history of dash in Northern Ireland, Northern Ireland में इनकी एक लॉन्ग हिस्ट्री है, but long history of what है यहाँ पे, लॉन्ग हिस्ट्री ऑफ डैश है, but volunteers from both communities, लेकिन दोनों कम्युनिटीज से वॉलंटियर आ गए हैं, स्वयंसेवी आ गए हैं, केम टुगेदर, एक साथ मिल गए हैं, to build the monument of peace. Peace बनाने के लिए, देखिए ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, पीस बनाने के लिए दोनों जुड़े हैं। वैसे उनका लॉन्ग हिस्ट्री ऑफ डैश है, लेकिन वॉलंटियर्स आए हैं जो दोनों कम्युनिटी में पीस बनाने के लिए यहाँ पे टुगेदर हुए हैं। तो देखो पीस के लिए आए तो कॉन्टेस्ट यानी तो क्या होता है, कॉन्टेस्ट यानी कि कोई कॉन्टेस्ट है जिसमें दोनों तरफ से बांट लिया जा रहा है, और अग्रीमेंट और ट्रूस, अग्रीमेंट और ट्रूस दोनों का मतलब अग्रीमेंट ही होता है, यानी कि दोनों में अग्रीमेंट था, दोनों साझा थे किसी बात पे, दोनों साझा थे या फिर दोनों, अ, सहमत थे किसी बात पे। लेकिन अगर सहमत होते ना तो यहाँ पे एक वर्ड आया है बट, बट क्या है, कंजंक्शन, और कंजंक्शन ऑफ कॉन्ट्रास्ट क्या है, कंजंक्शन ऑफ कॉन्ट्रास्ट है, कंजंक्शन ऑफ कॉन्ट्रास्ट है। अब कंजंक्शन ऑफ कॉन्ट्रास्ट है यानी कि जो ऊपर लाइन है उस लाइन का विरोध लेकर ये वाली लाइन आई है, विरोध कर रही है यानी पहले बोला जा रहा है कि उन दोनों में क्या था, ट्रूस तो था नहीं, अग्रीमेंट होता तो बट नहीं आता, क्योंकि दोनों में से आए हैं लोग अब उसके लिए पीस के लिए। तो पहले क्या था, कॉन्फ्लिक्ट था, लड़ाई थी, डिस्पैरिटी थी, डिफरेंसेस थे, है ना, डिस्प्यूट था। नॉर्दर्न आयरलैंड में उसकी हिस्ट्री के रिकॉर्ड हैं, लेकिन अब वॉलंटियर्स आ गए हैं तो कॉन्फ्लिक्ट इसका आंसर हो जाएगा। 24 हो गया। नेक्स्ट को तो 25, वन वर्ड है, someone who believes that people can not change The way events will happen, जिस तरीके से इवेंट्स होंगे वो लोग चेंज नहीं कर सकते। सेम क्वेश्चन मेंस में भी आया था अभी थर्टींथ को, है ना। सीयर, सीयर क्या होता है? प्रोफेट होते हैं। सीयर, प्रोफेट कौन होते हैं? प्रोफेसी करते हैं, जो फ्यूचर बताते हैं। फेनेटिक, फेनेटिक यानी मैड, इनसेन, है ना, या फिर विम, जो थोड़े सनकी होते हैं, फेनेटिक पागल। और फैटलिस्ट, फैटलिस्ट क्या होते हैं? भाग्यवादी, जो ये मानते हैं कि जो होगा वो तो होगा ही, उसको आप चेंज नहीं कर सकते, ठीक है, इवेंट्स तो अपने आप होंगे ही, आप चेंज नहीं कर सकते। और प्रोफिट, प्रोफिट क्या होता है? सेम सीओ प्रॉफिट, है ना। तो आंसर क्या होगा? प्रॉफिट नहीं होगा, फैटलिस्ट होगा, जो कि भाग्यवादी होते हैं, जो ये बिलीव करते हैं कि इवेंट्स हैपन होंगे, उनमें कोई चेंज नहीं कर सकते। तो यहाँ पे, अ, जून सिक्स है ये और 3rd shift है, राइट, यानी कि जून सिक्स का फर्स्ट और '2nd shift और फोर्थ के फर्स्ट सेकंड 3rd shift वो मैं सब करवा चुकी हूँ। क्वेश्चन नंबर वन देख रहे हैं सबसे पहले। क्वेश्चन नंबर वन क्या है? अंडरलाइन सेगमेंट है यहाँ पर, अंडरलाइन नहीं कर रखा है, कोई बात नहीं, हम लोग कर लेते हैं। Such a strong blizzard, such strong blizzard, strong blizzard यहाँ पे है तो सो से यहाँ तक होगा, है ना। ये अंडरलाइन पार्ट है इसका, इसको अंडरलाइन ही रहने देंगे हम ताकि आप देख पाएँ इसको आराम से। आइए अब हम चेंज करते हैं, क्या इसको ज़रूरत है चेंजेस की। पहले सेंटेंस को समझते हैं। We had never seen, we हमारा सब्जेक्ट है, हैड नेवर सीन में वर्ब थर्ड है ये, है ना, और ये हमारा हेल्पिंग वर्ब है। Helping verb has, have, had, having, अगर इनके बाद वर्ब थर्ड आता है तो ये हेल्पिंग वर्ब बन जाते हैं, और अगर इनके बाद नाउन आता है तो ये वर्ब बने रहते हैं, वन बने रहते हैं, है ना। अब देखिए हैड है, वर्ब थर्ड है, हैड के बाद वर्ब थर्ड आता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। और नेवर क्या है? नेवर इज एडवर्ब, एडवर्ब है, ओ सॉरी एडजेक्टिव लिख दिया मैंने, एडवर्ब है, है ना। और एडवर्ब क्या होता है कि वर्ब को एम्फेसाइज करने के लिए आता है, और ये फ्रिक्वेंसी वाला एडवर्ब है, नेवर, ऑलवेज, है ना, ऑफन, ये सब फ्रिक्वेंसी वाले एडवर्ब्स हैं, और ये हमेशा वर्ब और हेल्पिंग वर्ब के बीच में आते हैं। तो ये बिल्कुल सही है। वी हैड नेवर सीन, हमने कभी नहीं देखा, क्या नहीं देखा? सो स्ट्रॉन्ग ब्लिजर्ड। ब्लिजर्ड क्या होता है? स्नो स्टॉर्म को ब्लिजर्ड कहते हैं, स्नो स्टॉर्म को ब्लिजर्ड कहते हैं। ब्लिजर्ड मैंने नहीं देखा, सो स्ट्रॉन्ग ब्लिजर्ड, इतना स्ट्रॉन्ग ब्लिजर्ड मैंने नहीं देखा है, है ना। The wind speed was 130 kilometre per hour, और विंड स्पीड कितनी थी? 130 किलोमीटर पर आवर थी, ठीक है। तो सो स्ट्रॉन्ग ब्लिजर्ड, इसमें देखिए जो ब्लिजर्ड है ये क्या है? नाउन हो गया। स्ट्रॉन्ग क्या हो गया? एडजेक्टिव। नाउन की तारीफ कौन करता है? एडजेक्टिव करता है, तो ये एडजेक्टिव है, नाउन के लिए आ रहा। सो, सो क्या है? सो एडवर्ब होता है, ठीक है। तो एडवर्ब एडजेक्टिव ठीक लग रहा है, लेकिन जब हमारा नाउन आया तो नाउन कैसा होना चाहिए? जब नाउन पहली बार इंट्रोड्यूस होता है तो वो अपने साथ आर्टिकल लेता है, राइट। तो सो के साथ कभी भी आर्टिकल नहीं आता है। सो अ, सो अ, ऐसा कभी भी नहीं होता, तो सो यहाँ पे गलत हो जाएगा क्योंकि आर्टिकल नहीं दे रहा है, है ना। अब हम देखेंगे, देखो तो नो इम्प्रूवमेंट गलत हो गया। Such strong a blizzard, such के साथ आर्टिकल आता है लेकिन सच के जस्ट पास में ही आर्टिकल आता है। Such a strong blizzard, such a beautiful scene, इस तरीके तो such a beautiful scene, beautiful adjective और सीन नाउन है ना, तो इस तरीके का सीक्वेंस होता है। तो सच अ स्ट्रॉन्ग ब्लिजर्ड इसका आंसर हो जाएगा, बाकी सब कुछ गलत। इसमें द दे दिया जबकि पहली बार इंट्रोड्यूस हो रहा है तो द की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। टू क्या है, पैसेज है। Canada is three times the size of India. Canada जो है वो थ्री टाइम्स है, मतलब ट्रिपल है, इंडिया के साइज से ट्रिपल है। फिर हमारा आ गया है टू नंबर दे दिया, अच्छा क्वेश्चन नंबर टू है क्योंकि इसलिए टू नंबर दिया है। पहला ऑप्शन है so, so its population is only about twenty six million. Only मतलब ओनली इज एम्फसाइज है ना, सिर्फ पॉपुलेशन कितनी है, सिर्फ ट्वेंटी सिक्स मिलियन है, है ना। तो क्या ये सो लेगा? Canada is three times the size of India. Canada जो है वो तीन, अ, गुना ज़्यादा है इंडिया के साइज से। इट्स पॉपुलेशन इज ओनली, लेकिन इसका जो पॉपुलेशन है वो ओनली ट्वेंटी सिक्स मिलियन है। तो ओनली यहाँ पे एम्फसाइज कर रहा है कि ये चीज़ ज़्यादा है और ये चीज़ कम है, है ना। तो यहाँ पे सो नहीं आएगा। अनटिल का मतलब होता है जब तक नहीं, है ना, टाइम के सेंस में जब तक नहीं। और बिकॉज और सो एक ही बात है, सो यानी इसलिए, सॉरी एक ही बात नहीं है, सो यानी रिजल्ट क्लॉज होता है इसलिए, और बिकॉज रीजन क्लॉज होता है, इसका मतलब होता है क्योंकि, है ना। तो क्योंकि, क्योंकि इसकी, अ, पॉपुलेशन कम है इसलिए ये तीन गुना ज़्यादा है, क्या ये एक अच्छा आंसर है? नहीं है। तो यहाँ पे क्या आएगा, कॉन्ट्रास्ट। कॉन्ट्रास्ट क्यों आएगा? क्योंकि यहाँ बता रहा है कि साइज तो ज़्यादा है लेकिन पॉपुलेशन कम है, यानी पहले सेंटेंस का दूसरा वाला जो सेंटेंस है वो क्या है, विरोध है, ऑपोजिट जा रहा है उसके, और जब ऑपोजिट जाता है विरोध करता है तो हम किसका यूज़ करते हैं, बट या किसी भी और कॉन्ट्रास्ट वाले कंजंक्शन का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, the average dash of population. Population का जो एवरेज डैश है, पॉपुलेशन का क्या होता है एवरेज डैश, देखते हैं ऑप्शन में क्या बोल रहा है ये, फ्रीक्वेंसी। पॉपुलेशन की फ्रीक्वेंसी, क्वांटिटी यानी नंबर होता है, कंसिस्टेंसी यानी रेगुलरिटी, और डेंसिटी घनत्व जिसको हिंदी में बोला जाता है। तो density of population is less than three percent per square kilometre area के बारे में बात कर रहा है ना, कि वहाँ का जो, अ, पॉपुलेशन का जो डेंसिटी है पर पर्सन थ्री परसेंट का पर स्क्वायर किलोमीटर है। कहाँ पे? इन कनाडा। ये तो इजी है, फोर्थ वाले में नंबर फोर्थ में क्या आ जाएगा, इनटू तो आएगा नहीं, इनटू तो मूवमेंट के लिए आता है। ऑन कनाडा, एट कनाडा नहीं आएगा क्योंकि Canada is a country, big place, तो एट नहीं आएगा, इन आएगा, है ना। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं।
The distribution of population is highly dash. Distribution of, of population जो है ना वो हाईली डैश है, डैश है मतलब अब डैश समझ में नहीं आ रहा, अनइवन यानी कि बराबरी नहीं है, डिफरिंग यानी डिफरिंग नहीं, डिफरेंस होता तो अंतर होता तो सही होता, डिफरिंग वर्ब हो जाएगा ना, इसलिए रफ बेकार है, इनफ्रीक्वेंट है यानी कि कभी ज़्यादा कभी कम है। देखते हैं नियरली 80% ऑफ द पीपल जो हैं वो डैश रह रहे हैं in a narrow belt less than 300 kilometre wide along the southern border. जो ये कह रहे हैं कि 80% जो पॉपुलेशन है वो नैरो बेल्ट जो कि 300 किलोमीटर से भी कम है वहाँ सदर्न बॉर्डर में वहाँ रह रहे हैं, और the rest of the country has a very sparse population due to excessive cold. और रेस्ट ऑफ द जो एरिया है क्योंकि वहाँ पे एक्सेसिव कोल्ड होता है, लेस एटी परसेंट, अ, जो है 300 किलोमीटर में है, तो बाकी का जो एरिया है उन सब में बहुत स्पार्स पॉपुलेशन, बहुत कम ना के बराबर, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड होती है। पैसेज तो पढ़ लिया, बस यहाँ पे आया था। एक क्वेश्चन रह गया हमारा, the distribution of population is highly uneven, बराबर नहीं है ना, अनइवन है। अनइवन है यानी कि क्या हो गया, कहीं बहुत ज़्यादा और कहीं बहुत कम है ना, बहुत ज़्यादा जो है अंतर है। तो 300 किलोमीटर में ही सारी जनता रह लेती है, बाकी एरिया में तो बहुत ठंड होती है, है ना। और 6 नंबर में क्या है, 6 नंबर में है the people live in a narrow belt. Live आएगा, रिमेन यानी तो बचना या बिकम हो जाता है, और सबसिस्ट सबसाइड के लिए आता है, और सर्वाइव यानी बच पाना, किसी प्रॉब्लम से बच पाने के लिए, तो रहना, ये वाला आंसर इसका सही है कि रहते हैं कहाँ पे, नैरो बेल्ट में। हो गया हमारा पैसेज, बहुत ज़्यादा टफ नहीं था। कोई क्वेश्चन हो तो फिर भी पूछ लेना अलग से, क्योंकि ग्रामर नहीं बताती हूँ मैं पैसेज में, है ना। A person appointed by two parties to resolve a dispute, किसी डिस्प्यूट को रिवॉल्व, रिजॉल्व कराने के लिए, डिस्प्यूट क्या होता है, झगड़ा है ना, कोई लड़ाई झगड़ा चल रहा है तो उस लड़ाई झगड़े को ख़त्म कराने के लिए एक पर्सन को अपॉइंट कर दिया गया है, जहाँ पे दोनों पार्टी की वो सुनेगा और क्या करवाएगा, सुलह करवाने, करवाएगा, है ना, सुलह करवाने के लिए आया है। रिजॉल्व है ना, रिजॉल्व यानी सुलह करवाना है ना, प्रॉब्लम को सॉल्व करवाना, तो सॉल्व कराने के लिए आया है। चार ऑप्शन है, वैल्यूअर, ब्रोकर, आर्बिट्रेटर और ऑडिटर। आइए देखते हैं इनके मीनिंग्स। पहला वर्ड है वैल्यूअर। वैल्यूअर क्या होता है, वैल्यू लगाता है, एस्टिमेट लगाता है। जैसे कि कोई प्रॉपर्टी है, है ना, इस प्रॉपर्टी का वैल्यू कितना होगा, वो वैल्यू लगाने के लिए एक पर्सन आता है, उसको बोलते हैं वैल्यूअर, एस्टिमेट लगाने के लिए आता है, एस्टिमेटर भी बोल सकते हैं हम उसको, है ना। दूसरा है ब्रोकर। ब्रोकर हमें पता है ये मकान आपको लेना है, रेंट पे देना है, बेचना, तो एक ब्रोकर होता है, दलाल जिसको बोलते हैं। बहुत सारे, अ, उसके काम हो सकते हैं दलाल के। प्रॉपर्टी बोला वैसे मैंने यहाँ पर, मैरिज के लिए भी अलग ब्रोकर होते हैं। आर्बिट्रेटर और ऑडिटर। ऑडिटर क्या होता है, ऑडिट होती है, ऑडिट होती है तो क्या होता है, एग्जामिन होता है, है ना, पूरा चेक होता है, एकदम माइन्यूट ऑब्जर्वेशन। तो जो एग्जामिन करने आता है ना उसको हम एग्जामिनर या ऑडिटर बोलते हैं। आर्बिट्रेटर क्या होगा, आर्बिट्रेटर इज दिस, जो दो पर्सन्स में जो लड़ाई हो गई, दो ग्रुप में जो लड़ाई हो गई, तो उस ग्रुप को, उस लड़ाई को सुलझाने के लिए जो पर्सन आता है उसको कहते हैं आर्बिट्रेटर, यानी सुलह करवाने वाला, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। एट क्या है? Out of the woods. Woods यानी क्या होता है? फॉरेस्ट, है ना। फॉरेस्ट का एक वर्ड है, इडियम है। कोई ऐसा ट्रिक नहीं होता जो आप इडियम को कर लो, सिर्फ ये होता है कि आप इडियम पढ़ो और उसको रिवाइज करो और उसको सेंटेंस में यूज़ करो। तो out, no longer in trouble, परेशानी में अब नहीं होना। Next is they didn't see you, is it. देखिए अब सिक्स में '2nd shift में भी ये क्वेश्चन आया था इसका क्वेश्चन टैग का। मैंने बताया था इधर नॉट नहीं है तो इधर नॉट होगा, इधर नॉट है तो इधर नॉट नहीं होगा, ठीक है। एक चीज़ तो नॉट वाली, और दूसरी चीज़ क्या है, जो टेंस यहाँ चल रहा है ना उसी टेंस का हेल्पिंग वर्ब आता है। जो हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे यूज़ हुआ है वही हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे यूज़ होगा, वही हेल्पिंग वर्ब यूज़ होगा, है ना। बस ये है कि अगर यहाँ दे है और यहाँ आए आ गया, वैसे तो ये नहीं होता, दे है तो दे ही आएगा और दे आएगा तो डिड के साथ दे आ जाएगा, है ना। तो दे डिडंट सी यू, तो इसका क्या बनेगा, डिड आ जाएगा क्योंकि सेम चाहिए हमें, और नॉट यहाँ पे ऑलरेडी है तो यहाँ नॉट नहीं आएगा, और दे हमारा सब्जेक्ट था तो सब्जेक्ट भी यहाँ पे आ जाएगा, तो डिड दे, ये इसका आंसर होगा। ये गलत है नो इम्प्रूवमेंट क्योंकि इज लिख दिया जिसका कोई सेंस नहीं है, हैव इसका कोई सेंस नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कॉमिक। कॉमिक का एंटोनिम ढूंढना है। अम्यूजिंग, अम्यूजिंग यानी एंटरटेनिंग, ठीक है, मज़ा देने वाला। एब्जर्ड, एब्जर्ड क्या होता है, बेकार, मतलब डिफरेंट होता है। एब्जर्ड यानी कि जिसका कोई सेंस ही नहीं आ रहा हो। और ट्रेजिक यानी तो दुखी होता है, दुख। और ऑकवर्ड यानी ऑड। तो ऑपोजिट ढूंढना है। कॉमिक यानी तो मजाक करने वाला, और एब्जर्ड बातें करने वाला जिसकी बातें बेतुकी हैं, जो बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं दे रहा है, तो एब्जर्ड इसका आंसर हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, इलेवन पे। इलेवन है ड्रैग, ड्रैग करना। देखो हम कर्सर, कर्सर है हमारा, कर्सर को हम क्या करते हैं, यहाँ पे पॉइंटर को हम यहाँ ले आए, ड्रैग करके उठा के यहाँ ले आए, तो उसको क्या बोलते हैं, ड्रैग करना, खिसकाना, है ना। तो पुश या पुल या रश या रेस्ट। रेस्ट करना तो पीस पे रहना, नो मूवमेंट है ना। रश यानी भागना, तो ये दोनों कट गए। पुश है, पुश यानी क्या होता है, धक्का देना किसी को, ठीक है। और पुल यानी होता है खींचना, तो खींचते हो तो आप क्या करते हो, ड्रैग करते हो, तो पुल इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवन हो गया, ट्वेल्व पे चलते हैं। Select the option that gives the correct. Okay, jumbled है, हमें सारा पढ़ने का पड़ेगा। It is one of the highly developed countries of the world. ये कंट्रीज की हाईली डेवलप में से एक है, इट आ गया तो ये पहला स्टार्ट नहीं हो सकता। It stretches from the Atlantic Ocean, Atlantic से स्टार्ट होता है, यहाँ से भी नहीं होगा। देखिए फिर थर्ड में क्या लिखा हुआ है, the USA consist of fifty states including Alaska and Hawaii. तो यहाँ पे तो द यूएसए आया और इस वाले को भी पढ़ लेते हैं, the United States of America. यहाँ पे इसका पूरा नाम आया है और ब्रैकेट में यूएसए आया और ये यूएसए यहाँ जाके द यूएसए बन गया। तो हमारा पेयर किसका बन गया, डी, और डी के बाद सी भी हो सकता है या डी के बाद बी, तो डी से स्टार्ट होगा सबसे पहले, तो तीन ऑप्शन गलत हो गए। अब देखिए डी के बाद बी देखते हैं, it stretches from the Atlantic Ocean in the east to the Pacific Ocean in the west. ये बताया है, देखो फोर्थ लार्जेस्ट है, तो फोर्थ लार्जेस्ट है कैसे, क्योंकि अटलांटिक ओशन से पैसिफिक ओशन तक फैला हुआ है। तो डी के बाद क्या आएगा, बी आएगा, फिर आएगा सी और लास्ट में हम ए को रख देंगे। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। थर्टीन ग्रामेटिकल एरर ढूंढना है। We will rest for some time when we will reach the top. देखिए सारे क्वेश्चंस कंडीशनल के आ रहे हैं, तो हमें कंडीशनल टॉपिक को बहुत अच्छे से पढ़ना चाहिए। We will rest for some time, हम कुछ समय के लिए रेस्ट करेंगे, कब, जब हम पहुँच जाते हैं टॉप पर। तो जब इधर विल आ रहा है तो इधर विल नहीं आएगा। मैंने स्टार्टिंग में टेबल्स बताई हुई है इसके, आप लोग रिवाइज कर लें पिछले वाले लेक्चर में जाके, है ना। और अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आती पूछ लेना मुझसे, क्योंकि यहाँ पे विल प्लस वर्ब फर्स्ट है, विल प्लस वर्ब फर्स्ट है, और यहाँ पे ये, ये कंडीशनल वाला है ना, कंडीशनल का ये कंजंक्शन है, तो जिसमें कंडीशनल कंजंक्शन लगा होता है ज़्यादातर इफ होता है, इसलिए मैंने इफ क्लॉज लिख दिया है वहाँ पे, तो वो भी देख लेना। तो इसमें क्या होगा, वर्ब फर्स्ट आएगा, विल रीच नहीं आएगा, when we reach, simple, when we reach the top. ठीक है, तो इस वाले में गलती है, व्हेन वी विल, बाकी सब सही है। फिर से ग्रामर एरर है। The river Yamuna has many non native species. River Yamuna में बहुत सारे नॉन नेटिव स्पीशीज हैं। नॉन नेटिव मतलब वहाँ के नहीं है, बाहर से आए हुए लेकिन वहाँ रहते हैं। Like gold fish and gold fish, जैसे कि गोल्ड फिश, ठीक है। दैट इज जो कि अफेक्ट कर रही है किसको, इट्स इको सिस्टम को, इसके इकोसिस्टम को, किसके इकोसिस्टम को, रिवर यमुना के इकोसिस्टम को। पढ़ लिया सेंटेंस, देखने में बिल्कुल सही लग रहा है। थोड़ा सा ग्रामर देखते हैं इसका। द रिवर यमुना, ये यमुना, द रिवर, ये नाउन है ना बेटा, देखिए ये आर्टिकल, ये नाउन और ये इसका नाम है, ये नाउन ऑफ क्या होता है, नाउन ऑफ अपोजिशन होता है। बताया था मैंने आप लोगों को पहले भी, शायद मेंस में बताया होगा, कुछ videos में मैंने बताया, नाउन ऑफ अपोजिशन होता है। जैसे our prime minister mister Narendra Modi, तो आर प्राइम मिनिस्टर में आर, आर वो एडजेक्टिव हो गया, पॉजिटिव एडजेक्टिव, प्राइम मिनिस्टर उनका नाम, और फिर प्राइम मिनिस्टर उनकी पोस्ट, आर प्राइम मिनिस्टर फिर उनका नाम मिस्टर नरेंद्र मोदी, तो mister Narendra Modi it is what, noun of apposition. ठीक है, तो इसी तरीके से यहाँ पे पर पूरा मिला के सब्जेक्ट होता है। द रिवर यमुना, अब क्योंकि हमारा सब्जेक्ट कैसा है, सिंगुलर है, इसलिए हमारा वर्ब कैसा है, सिंगुलर है। कोई दिक्कत यहाँ पे? ठीक है, नहीं है। Has what, has many non native species, ये है नाउन और ये इसका डिटर्मिनर है। कितने हैं, बहुत सारे। डिटर्मिनर क्या होता है, एडजेक्टिव ही होता है जो नाउन का नंबर बताता है। बहुत सारे कैसे, नॉन नेटिव, वहाँ के नहीं, वहाँ के नहीं।
ये क्या हो जाएगा इसका एडजेक्टिव। जब भी किसी भी वर्ड में अगर कंफ्यूजन है तो किसी भी वर्ड में आई वी ई अगर लास्ट में आता है ना, आई वी ई सेंसिटिव, अगर लास्ट में आई वी ई आ रहा है तो वो क्या होता है, एडजेक्टिव होता है हमेशा। पॉजेसिव स्पीशीज लाइक, जैसे कि गोल्डफिश, लाइक, लाइक क्या है यहाँ पर, प्रेपोजिशन है। प्रेपोजिशन हमेशा अपने बाद नाउन लेता है, तो ये नाउन ले लिया इसने। दैट, अब ये दैट विच, दैट से या विच से या हु से अगर आगे सेंटेंस स्टार्ट होता है तो वो उस नाउन का क्या होता है, एडजेक्टिव क्लॉज है। अब क्योंकि गोल्डफिश क्या है, आ, लिविंग है लेकिन ह्यूमन नहीं है, हु केवल ह्यूमन के लिए आता है, तो दैट या विच आ सकता है, तो दैट लग गया यहाँ पे, तो ठीक है, दैट में कोई गलती नहीं। इज अफेक्टिंग में गलती है। इज अफेक्टिंग क्या है, टेंस है, कौन सा टेंस है, कॉन्टिन्यूअस टेंस है। अब कॉन्टिन्यूअस टेंस कब आता है, जब काम अभी लगातार हो रहा हो। तो रिवर यमुना, यहाँ पे एक जनरल बात हो रही है कि रिवर यमुना जो है उसमें बहुत सारे नॉन नेटिव स्पीशीज़ हैं जैसे कि गोल्डफिश, जो कि इसके इकोसिस्टम को अफेक्ट करते हैं। जनरल सेंस में हो रहा है ना, तो अफेक्ट करते हैं, तो दैट अफेक्ट्स करेंगे हम इसको, दैट अफेक्ट्स जो कि अफेक्ट करते हैं किसको, इसके इकोसिस्टम को, तो ये गलत हो जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 15 पे आते हैं, सिनोनिम ढूंढना है एनगल्फ का। देखो एनगल्फ क्या होता है, टू कवर, किसी चीज़ को कवर करना, ढकना, है ना। और एंटेंगल करना, एंटेंगल करना यानी क्या होता है, किसी को किसी चीज़ में मिला देना, है ना, गुथना। ठीक है, एनवेलप कवर होता है, कवर करना। अगर वर्ब के जैसे आता है आई एनवेलप्ड या एनवेलप बोला जाता है, जो भी वर्ड ई से स्टार्ट होता है, ई एन से, उनको एनवेलप ज़्यादा अच्छा होता है। एनश्राइन है, एनश्राइन और एनक्रोच, है ना। तो एनक्रोच क्या होता है, एनक्रोच होता है अफेक्ट डालना, है ना, टू अफेक्ट, असर डालना। ठीक है, और एनवेलप यानी कवर करना, एंटेंगल यानी मिक्स कर देना, गुथ कर देना, तो to cover. Select the synonym, ये एनवेलप इसका आंसर हो जाएगा। 15 हो गया। नेक्स्ट पे चलते हैं 16 पे। गैदर, गैदर यानी क्या होता है, कलेक्ट होना, एक साथ मिल जाना, गैदर हो जाना। और नेक्स्ट जो वर्ड है ये क्या है, डिस्पर्स हो जाना। आप लोगों ने ये वर्ड तो काफ़ी सुना होगा, जैसे हम लोग जब स्कूल में होते थे तो स्कूल में क्या होता था, it is time to disperse. Disperse होना यानी कि सेपरेट होना, यानी अलग अलग हो जाना, यानी when, when you go home तो you are disperse, the class is dispersed, अलग हो जाना है ना। डिस्ट्रैक्ट, डिस्ट्रैक्ट यानी, अ, रूट पे से हट जाना, आप अपने रास्ते से भटक जाते हो। डिस्प्यूट यानी झगड़ा और डिस्प्ले यानी शो। तो यहाँ पे इनका कोई मैच नहीं है, गैदर है, गैदर का एंटोनिम क्या होगा, डिस्पर्स होगा। क्वेश्चन नंबर 16 हो गया। अब आते हैं 17 पर। रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड ढूंढना है, बहुत इजी आ गया है। हेस्टी, हेजिटेट, हजार्ड और हेजी।
देखो जितने भी रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड आए ना, ये लाइन से आए हैं पूरा, आप निकाल निकालेंगे फोर्थ से लेके, जितने भी तब एग्जाम्स हुए हैं एच से लेके अभी नेक्स्ट वाले में आपको आर के मिलेंगे सारे, क्योंकि ये सब सीक्वेंस है। तो हेस्टी है, इसके बाद हेजिटेट, हेजिटेट जो है ना वो एच ए से स्टार्ट नहीं होता, एच ई से स्टार्ट होता है, बाकी सब सेम सही है, एच ए वाले हैं, डिक्शनरी के लाइन से लिए हुए हैं। नेक्स्ट वर्ड 17, 18 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 देखिए क्या करना है, पैसिव बनाना है इसका। तो हम लोग देख लेते हैं वी वन से स्टार्ट हो रहा है, वर्ब फर्स्ट से स्टार्ट हो रहा है, यानी इंपेरेटिव सेंटेंस है ना। इंपेरेटिव सेंटेंस है तो इंपेरेटिव सेंटेंस को दो तरीके से कर सकते हैं, एक तो लेट से कर सकते हैं और एक यू से कर सकते हैं कि you are requested to, you are ordered to, you are advised to, है ना। तो शो दीज विजिटर्स, ये हमारा सब्जेक्ट है, वर्ब पहले आ गया है, यू आर, जैसे these visitors, you are advise to show these visitors, इस तरीके से लिखेंगे। क्या क्या शो करवाना है, द बटरफ्लाई फार्म, ये हमारा ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो अब यहाँ देखेंगे ऑप्शन में, ऑप्शन में क्या है, दीज विजिटर्स, ये तो ऑब्जेक्ट है, और शुड बी शोड, शोड लिख दिया। देखो शो का जो थर्ड फॉर्म होता है ना वो शोन होता है, शोड नहीं होता, तो ये गलत हो गया फर्स्ट वाला हमारा। Let these visitors be shown, ये ठीक है, इसको भी हम डिस्कस करेंगे। Let these visitors be showing, देखो मैंने आपको शायद ये बताना था मुझे कि लेट से जब हमारा स्टार्ट होता है ना तो लेट के बाद क्या लिखते हैं, सब्जेक्ट लिखते हैं। ये स्ट्रक्चर है, पढ़ लीजिएगा, याद रहेगा। लेट सब्जेक्ट, फिर बी, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म जो कि बिल्कुल सही है, ये वाला नहीं, थर्ड फॉर्म फिर ऑब्जेक्ट अगर हो तो, है ना। तो लेट फिर सब्जेक्ट, तो लेट हो गया हमारा सबसे पहले, इसको हम लेट से स्टार्ट कर सकते थे वर्ब फर्स्ट को। सब्जेक्ट है दीज विजिटर्स, जैसे कि मैंने यहाँ बता दिया था ये सब्जेक्ट है, बी आ गया, हमेशा आता है बी, और वर्ब का थर्ड फॉर्म जो कि ये सही है, फिर आ गया ऑब्जेक्ट द बटरफ्लाई फार्म, है ना। इसके अलावा अगर ये आंसर नहीं होता तो क्या होता दूसरा आंसर, तो दूसरा भी आंसर बता देती हूँ मैं। एक तो मैंने बता दिया था यू आर एडवाइज्ड टू, है ना, रिक्वेस्टेड क्यों नहीं, क्योंकि प्लीज जरूरी है उसके लिए। टू के बाद पूरा show these visitors the butterfly farm, पूरा एज इट इज हो जाता है ना। और अगर ये भी नहीं होता तो शुड आ जाना चाहिए था, शुड वाला बिल्कुल सही था ये, बस शोन की वजह से ही गलत हो गया है ना, वरना ये भी आंसर हो सकता था। तो थ्री पॉसिबल आंसर, वन टू और थ्री, तीनों आंसर्स हो सकते हैं, लेकिन तीनों में कुछ ना कुछ कमी थी यहाँ पे, ये तो दिया ही नहीं था इसलिए नहीं हुआ है। ओके, एटीन हो गए, चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर। नाइनटीन में फिर से पैरा जंबल है। What was suppose to be a holiday of a lifetime, जिसको कि holiday of a lifetime होना चाहिए था, पूरा सब्जेक्ट है और ये वर्ब है, ठीक है। Turn into a dangerous experience for thirteen hundred passengers on a cruise ship of the sorry ship of the of the coast of Norway. Norway के कोस्ट पे एक हॉलिडे मनाने के लिए गए थे और जो डे उनके लिए पूरा प्रॉपर एक हॉलिडे होना चाहिए था वो उनके लिए लाइफ टाइम डेंजरस एक्सपीरियंस हो गया। किसके लिए? थर्टीन हंड्रेड पैसेंजर्स के लिए। हो सकता है ये सब्जेक्ट हो। The Norwegian government, the Norwegian government decided to evacuate, evacuate निकालने का the passenger with the help of helicopters, उनको बचाने की कोशिश की हेलीकॉप्टर की मदद से। तो ये तो शुरू नहीं होगा ना, यहाँ पे कोई ना कोई डेंजर हादसा हो गया है। ए से स्टार्ट हो सकता है। The ship broke down in rough seas, ship broke down हो गई and high speed B, uh, winds cause it to rock heavily from side to side. और विंड्स ने और अच्छा काम कर दिया, सारी जो शिप थी वो साइड साइड से टकराने लग गई इधर से उधर रॉक्स पे। From the first 371 evacuated passenger 17 had to be taken hospital. और टोटल 1300 थे, उनमें से 371 जो है इवैक्यूएटेड हुए और 17 उसमें से, अ, हॉस्पिटल ले जाए गए, है ना। तो ए तो हमारा सबसे पहले होगा, सी से स्टार्ट नहीं होगा क्योंकि सी तो, अ, ये है द शिप ब्रोक डाउन, है ना, ये नहीं स्टार्ट होगा, ए से स्टार्ट होगा। अब ए के बाद बी नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे बोला गया 1300 पैसेंजर्स थे, फिर मतलब हुआ प्रॉब्लम हुआ, फिर यहाँ बोल-, बताया प्रॉब्लम क्या हुई, ship broke down in rough seas and winds ने अपना काम कर दिया। तो ए के बाद आएगा सी, उसके बाद नॉर्वेजियन गवर्नमेंट ने क्या किया, इवैक्यूएट करने का ट्राई किया, फिर बताया कि जो इवैक्यूएट हुए सबसे पहले उनमें से कुछ को हॉस्पिटल ले जाया गया। तो ये होगा इसका answer A C B D, है ना। कुछ ऐसे आते हैं जिसमें हमें पूरे सीक्वेंस को देखना पड़ता है। Next is idiom butterfly in the stomach, बड़ा इजी सा आ गया, बच्चों को स्कूल में कहा जाता है when the exams are approaching, जैसे एग्जाम के बाहर आप खड़े होते हो तो आपको कैसा फील होता है, बटरफ्लाई इन द स्टमक, कि सब कुछ याद है कि नहीं, सही हो पाएगा कि नहीं, ये वाला याद है कि नहीं, ये वाला फॉर्मूला, ये वाला, अ, जो रिएक्शन है वो मैंने किया कि नहीं, है ना, आते हैं। तो कौन सा होगा, nervous, angry, hungry, excited, nervous. 21, the national war memorial is dash to our armed forces. National war memorial एक प्राइज है जिसको कि डैश किया जाता है, किसको, आर आर्म्ड फोर्सेस को, हमारे आर्म्ड फोर्सेस को डिवोट किया जाता है ना, या डेडिकेट किया जाता है, डेडिकेट है ना, विच इज डेडिकेटेड, ये तो समर्पित, डिवोट करना यानी आप अपना टाइम, अपना मनी, अपना, आ, फीलिंग वो किसको कर रहे हो, डिवोट कर रहे हो, है ना। और समर्पित डेडिकेट किया जाता है कब, जब हम कोई चीज़ किसी के नाम कर देते हैं, ठीक है। ऑनर्ड यानी सम्मान, और इंस्क्राइब्ड तो होता है किसी पे गुदवाना, लिखवाना ऊपर से, है ना। Next is wrongly spelled word check करना है, रेमिनिसेंट, रिमेम्बरेंस, तो रेमिनिसेंट में आई आता है यहाँ पे और यहाँ पे ई आता है, तो रेमिनिसेंट गलत है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। A painting competition was held in the colony and Kavya was declared. Publicize तो मैगजीन में होगा, और, और सपोज यानी सपोज किया जाता है, और डिक्लेयर यानी बता देना, मतलब अनाउंस कर देना, और डिस्क्राइब यानी किसी को डिस्क्राइब करना, वर्णन करना, तो डिक्लेयर होगा कि उसको डिक्लेयर किया गया। Next is एक्टिव ढूंढना है। The injured were being remove, were being removed है to the hospital by the police. तो हमारा सबसे क्या है, द पुलिस है, द पुलिस वर बीइंग की जगह क्या होगा, वॉज रिमूविंग, रिमूविंग होगा, है ना। क्यों होगा, क्योंकि बीइंग का आईएनजी वर्ब में लग जाएगा। तो द पुलिस वॉज रिमूविंग ढूंढ लेना केवल, इसमें है, नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें भी है और इसमें भी है। इसमें इंजर्ड हो गया है जबकि हमारा ऑब्जेक्ट द पुलिस है, तो ये आ जाएगा आंसर, ठीक है। जून सेवन टू थाउजेंड नाइनटीन का फ़र्स्ट शिफ्ट, यानी हर दिन में तीन तीन पेपर होते हैं, तो सिक्स पेपर्स हम लोग कर चुके हैं, सेवन पेपर स्टार्ट कर रहे हैं। वैसे हम लोग सारे पॉइंट्स यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं और इन पेपर्स से आपको प्री का प्रिपरेशन करने में बहुत हेल्प मिलेगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटी का जो पैटर्न है वो आप यहाँ पे जज कर सकते हो, कितना टाइम देना है एक पेपर को वो भी आप जज कर सकते हो। तो आप इसके लिए प्रैक्टिस करिए और जहाँ पे आपको दिक्कत होती है आप videos में आप उनको देख लीजिए, प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। स्टार्ट करते हैं हमारा नेक्स्ट पेपर सेवन जून और है फ़र्स्ट शिफ्ट, है ना। क्वेश्चन नंबर वन है select the correct active. Active sentence ढूंढना है, यानी कि हमें पैसिव मिला हुआ है। देखिए फर्स्ट सेंटेंस क्या है, one of the passenger was being thoroughly checked, है ना। तो बीइंग है यानी कि आईएनजी लगेगा वर्ब में, वर्ब क्या है, चेक है, तो हम इसको चेकिंग कर देते हैं, राइट, चेकिंग हो गया। अब वॉज बीइंग थॉरली चेक्ड, क्या चेक हो जा रहा था, one of the passenger check किया जा रहा था, किसके द्वारा, द कस्टम ऑफिसर्स। तो द कस्टम ऑफिसर्स हमारे सब्जेक्ट होगा और वॉज की जगह अब क्या आ जाएगा, वर आ जाएगा। तो the custom officers were checking one of the passengers thoroughly. Thoroughly यहाँ पे भी आ सकता है, वर थॉरली चेकिंग, या लास्ट में भी आ सकता है, है ना। तो आइए चेक करते हैं हमें मिलता है क्या, ये वर मिलना चाहिए हमें। इसमें वॉज है, ठीक है, और वन ऑफ द से स्टार्ट हो रहा है जबकि हमारा आंसर स्टे स्टार्ट होगा। हैव आ गया तो ये भी गलत है, थॉरली चेक्ड इसमें भी हेल्पिंग अब नहीं है, और क्योंकि आईएनजी है तो इसमें चेक लिखा हुआ वो भी गलत है। The customer custom officers were thoroughly checking, ये सही है, one of the passengers, right. D इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है अप्रोप्रिएट इडियम के लिए meaning, lock, stock and barrel. Lock, store, stock and barrel सब कुछ कर लिया, इट मीन्स कि we have done it completely to the fullest, हमने कर लिया, बाकी नहीं होगा। इडियम्स के बारे में मैं ये बता दूं आपको कि इडियम्स जब हम करते हैं तो इडियम्स हमें पढ़ना चाहिए, उनका मीनिंग देखना चाहिए और उनको सेंटेंस में यूज़ करना चाहिए। ये बाकी के ऑप्शंस पे हमें बिल्कुल नहीं जाना चाहिए, हमें मीनिंग इसका अकॉर्डिंग टू द यूसेज देखना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, डेंस है, डेंस का हमें एंटोनिम बताना है। डेंस यानी डीप, थिक, है ना, बहुत सारा, जैसे डेंस फॉरेस्ट यानी डीप फॉरेस्ट होता है, बहुत घना जंगल, उसको डेंस फॉरेस्ट बोलते हैं ना। स्पार्स यानी इन लेस अमाउंट, कम।
और ओपेक, ओपेक यानी ट्रांसपेरेंट होता है, टू सी थ्रू है ना, थिक यानी डेंस होता है, कंडेंस यानी भी डेंस होता है, डीप यानी भी डेंस होता है, है ना। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, स्पार्स होगा। जहाँ पे हम पहले बात कर रहे थे थिक की, मच की, वहाँ पे इसमें क्या है, जस्ट ऑपोजिट है, इन लेस अमाउंट, ठीक है। तो ए होगा इसका आंसर थ्री। नेक्स्ट देखते हैं question number four, most appropriate word है। In the wake of the recent cross border tensions, जो अभी रिसेंटली क्रॉस बॉर्डर जो टेंशन स्टार्ट हो गए, forces have been dash at strategic location. Forces जो है स्ट्रैटेजिक लोकेशंस पे डैश कर दी गई है for immediate actions, for immediate action के लिए इफ रिक्वायर्ड, अगर ज़रूरत हो तो वो एक्शन ले सकें, इसलिए फोर्सेस को, सेना को अलग-अलग लो-, लोकेशंस पे भेज दिया, स्ट्रैटेजी बना के स्ट्रैटेजिक लोकेशंस पे भेज दिया गया। तो डिपॉजिटेड यानी तो जमा कर दिए गए हैं, डिप्लॉयड, डिप्लॉयड यानी बांटना होता है, है ना, अलग-अलग जगह पे बांट के अलग-अलग उनको कर दिया। डिप्लॉयमेंट होता है ना, डिप्लॉयमेंट यानी कि जैसे कि ये हमारे बहुत सारे चीज़ें हैं ना, इनको मैंने डिप्लॉय कर दिया, ये अलग हो गए, ये अलग हो गए, ये अलग हो गए, इसको मैंने यहाँ रख दिया, इसको मैंने यहाँ रख दिया, इसको मैंने यहाँ, ये डिप्लॉयमेंट होता है, है ना, यानी कि अलग-अलग करके उनको फैला देना। तो यहाँ पे सेना को क्या कर दिया गया, स्ट्रैटेजिक लोकेशंस पे डिप्लॉय कर दिया गया। डिपार्टेड यानी सेपरेटेड होता है, और डिपोर्ट, डिपोर्ट करना यानी यहाँ से वहां जाना, तो ये डिपोर्ट नहीं होगा, यहाँ पे डिप्लॉय होगा, क्योंकि हम बात करें फोर्सेस के, डिपोर्ट अपने लिए होता है, ठीक है। और तो डिप्लॉय यहाँ पे आंसर हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फाइव नंबर, स्टेल। स्टेल का हमें एंटोनिम देना, स्टेल यानी सड़ा हुआ, गंदा, खराब, है ना, और यहाँ पे फ्रेश है तो यही इसका एंटोनिम हो जाएगा, flat, having no taste, dry यानी सूखा, सॉर यानी खट्टा। लेथल, लेथल क्या होता है, लेथल इज, लेथल का हमें सिनोनिम देना है। लेथल यानी क्या होता है, डेडली यानी फैटल, जिससे मौत बिल्कुल निश्चित हो, ठीक है। तो फैटल यहाँ पे दिया हुआ है, हेल्दी, स्ट्रॉन्ग, हार्मलेस, हार्मलेस यानी जिससे नुकसान ना हो, पर यहाँ पे क्या है, लेथल है जिसका मतलब डेडली, फैटल होता है, तो सिनोनिम देना है, इसलिए ये इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन पे देखते हैं, सेवन क्या है, इन फॉलोइंग पैसेज आ गया, ओके। क्लोजेस्ट पैसेजेस आते हैं, क्लोजेस्ट पैसेज में हमें अकॉर्डिंग टू द वर्ड है ना, अकॉर्डिंग टू द, जैसे ये प्रेपोजिशन का क्वेश्चन है तो हमें पता होना चाहिए यहाँ विद क्यों नहीं आएगा, या ऑन क्यों नहीं आएगा, या व्हेन क्यों नहीं आएगा, या इन क्यों नहीं आएगा, हमें ये पता होना चाहिए। आइए शुरू करते हैं इसको। The political condition of India in the eighteen century, in the eighteen century कब, पॉलिटिकल कंडीशन ऑफ इंडिया, तो हमारा सब्जेक्ट क्या होगा, ये होगा, ठीक है। क्यों नहीं होगा इंडिया, क्योंकि ऑफ प्रेपोजिशन है और प्रेपोजिशन के बाद आने वाला जो नाउन है ये क्या बन जाता है, प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन जाता है, इसलिए चाहे ये प्लूरल हो चाहे ये सिंगुलर हो, इसके अकॉर्डिंग हमारा वर्ब नहीं होता, हमेशा इसके अकॉर्डिंग होता है। इंडिया का पॉलिटिकल कंडीशन था कब, एटीन्थ सेंचुरी में, कैसा, one of the extreme disunity, एक्सट्रीम डिसयूनिटी पे था। कब? In the decline of the Mughal empire. जब मुगल एम्पायर के डिक्लाइन सेशन में जब उनका डिक्लाइन हुआ, जब वो नीचे गए, उस समय क्या हुआ? The political condition of India was extreme disunity में था। तो इन आ जाएगा यहाँ पर, इन आएगा क्यों? विद यानी तो साथ होता है, ऑन, पर, वेन, कुछ भी यहाँ पे यूजफुल नहीं है। और disunity in the decline of, हमेशा ऐसे फ्रेज बनता है। आगे देखते हैं, एट्थ के ऑप्शन देख लेते हैं। Empire, no dash Indian power emerge, उस समय कोई अलग दूसरी इंडियन एम्पावर जो है वो एमर्ज नहीं हुई, उभरी नहीं, निकली नहीं, जन्मी नहीं, टू टेक इट्स डैश, उसकी जगह लेने के लिए कोई दूसरी इंडियन पावर वहाँ पे नहीं आ पाई। तो यहाँ पे नो लिखा हुआ है, नो के बाद अनदर नहीं आता है, नो के बाद क्या आता है हमेशा no other boy is as strong as he, है ना, इस तरीके से। तो नो के बाद हमेशा अदर आता है, मोर और वन नहीं आएगा यहाँ पर। क्यों नहीं आएगा? No one Indian power emerge. जब हम पहले बोल रहे हैं मुगल एम्पायर का डिक्लाइन हो गया था तो मुगल पावर भी इंडियन थी वहाँ पे, तो इसलिए नो अदर कंपैरिजन करें, no other Indian power emerge to take its dash, अब उसका डैश लेने के लिए दूसरी नहीं आई, उसकी सीट लेने के लिए, उसका नीश लेने के लिए, उसका प्लेस लेने के लिए, उसकी रोल लेने के लिए, क्या लेने के लिए नहीं है सीट। तो मुगल एम्पायर का सीट नहीं था, उसकी पूरी कायनात, उसका पूरा जो वहाँ पे राज्य था, साम्राज्य था, एम्पायर था, उसकी बात हो रही। तो सीट नहीं आएगा केवल, है ना। नीश क्या होता है? देखो नीश क्या होता है, एक शेल्फ होता है, है ना, एक ऐसी जगह जो बहुत अंदर जाके बनी हुई हो। तो नीश यहाँ पे कोई प्रॉपर नहीं देगा सेंस। एक तो रोल है कि उनका रोल निभाने के लिए नहीं आई, लेकिन उनका रोल नहीं, they were actually the empire, Mughal empire जो थी वहाँ पे उसका प्लेस कोई और पावर नहीं ले सका, ये बताया जा रहा है। तो पावर के लिए क्या आएगा? प्लेस आएगा कि जो प्लेस उनका था वो प्लेस लेने के लिए कोई और नहीं है। इन स्ट्रेंथ एंड प्रेस्टीज लिखा हुआ है ना, इन स्ट्रेंथ और prestige to unite, to unite, unite करने के लिए, किसको यूनाइट करने के लिए? Dash under a central authority, कि एक सेंट्रल अथॉरिटी हो जो पूरे डैश को यूनाइट कर सके, पूरे कंट्री को, पूरे रीजन को, पूरे स्टेट को या पूरे टेरिटरी को। हम किसकी बात कर रहे हैं? We are talking about India, we are talking about India. India is not a state, it's not a territory, it's not a region, it is a country. तो unite the country under a central authority, की एक सेंट्रल अथॉरिटी में यूनाइट करने के लिए कोई भी ऐसा नहीं था आ, दूसरा पावर जो उनकी जगह ले सके। द मराठास, अब हम बात करें मराठास की, अभी तक हम मुगल शासन की बात करते हैं। द मराठास हु रोज, जो कि रोज हुए, जो आगे बढ़े, rose to the position of pre eminence, इसके पहले जो रोज हुए थे among the new Indian state did not prove capable. Pre eminence के रूप में जो आए, इनके प्री एमिनेंस के रूप में जो आए, उन्होंने they did not prove capable of fulfilling that task. जो मराठास थे उस समय, वो उस समय इतने कैपेबल नहीं थे कि वो इस टास्क को कर सके। कौन से टास्क को? कि वो प्रूव हो सके, उसके जगह ले सके, उसकी प्रेस्टीज, उसकी स्ट्रेंथ ले सके और पूरे इंडिया को सेंट्रल अथॉरिटी के रूप में यूनाइट कर सके। तो यहाँ पे क्या आएगा, रोज टू, रोज टू मतलब एक पोजीशन पे वो आए तो टू द पोजीशन, पोजीशन पर के लिए टू आएगा, ऑन, एट या ओवर नहीं आएगा, राइट। तो देखिए यहाँ पे हमने कॉम्प्रिहेंशन कर लिया और इस कॉम्प्रिहेंशन की जो सबसे स्पेशल बात थी वो ये थी कि पूरा जो कॉम्प्रिहेंशन है वो प्रेपोजिशन में बहुत ज़्यादा डिपेंड है। तो हमें अपने प्रिपरेशन की, प्रिपरेशन में प्रेपोजिशन को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देनी चाहिए। और प्रेपोजिशन को कैसे करना चाहिए, preposition plus verb plus preposition, adjective plus preposition, noun plus preposition, specific preposition होते हैं जो किसी particular noun, particular adjective, particular verb के साथ फॉलो होते हैं, तो वो हमें ज़रूर पढ़ना चाहिए। उन पे बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं तो हमें करना चाहिए। जैसे रोज़, रोज़ के साथ हमेशा टू ही आता है, राइज रोज़ टू, है ना, इसलिए तो ये देखो ये हमें पता होना चाहिए। तो ये स्पेसिफिक रूल ऑफ प्रेपोजिशन है जो हमें प्रिपेयर करना चाहिए। ग्रामर की क्लास स्टार्ट होगी अभी बैंक में तो ये सब पढ़ाया जाएगा, आप वहाँ देख सकते हैं इन सब चीज़ों को। नेक्स्ट देखिए, वन वर्ड है a large deep metal pot used for cooking over open fire. Open fire जो होता है ना बारबेक्यू टाइप में या भट्टी जिसको बोलते हैं, उस पर जो चढ़ाते हैं बर्तन उसको क्या बोला जाता है, तो स्किलेट। स्किलेट क्या होता है, फ्राई पैन होता है। फ्राई पैन नहीं लगाया जाता उसके ऊपर कभी भी, है ना। केटल टी पैन होता है, देखा है हमने केटल जिसमें टी रखी जाती है छान कर, है ना, टी पॉट बोल सकते हैं इसको हम। बैरल, बैरल जिसमें पुरानी होने के लिए वो ये रखा जाता है, अल्कोहल, अल्कोहल रखा जाता है कई बार, तो उसके लिए यूज होता है। कॉल्ड्रन, कॉल्ड्रन होता है बहुत बड़ा सा भगोना इस टाइप का जिसको कि पैन को तरह यूज़ किया जाता है और जिसको इस पे कुकिंग ओपन फायर के लिए इसको यूज़ किया जाता है, तो कॉल्ड्रन बोला जाएगा इसको, है ना। नेक्स्ट देखते हैं थर्टीन है टैल्गो, अ स्पेनिश कंपनी। टैल्गो जो एक Talgo which is an Spanish company, जो कि स्पेनिश कंपनी है, is one of the major dash, वो one of the major dash है किसका, of intercity, intercity standard and high speed passenger trains. Trains का डैश है वो। अब डैश है तो क्या होगा, क्रिएटर, क्रिएट करने वाला, बिल्डर, देखो बिल्डर बिल्डिंग बनाता है, ठीक है, कंस्ट्रक्टर, कंस्ट्रक्टर भी कुछ नया, जैसे हाउस है, बिल्डिंग्स है, इनको कंस्ट्रक्ट करने का काम होता है कंस्ट्रक्टर का। मैन्युफैक्चरर्स होते हैं जो छोटे-छोटे यूनिट्स बनाते हैं, जो चीज़ें बनाते हैं, और क्रिएटर्स तो क्रिएट करता है, है ना। तो ये सब क्रिए-, क्रिएटर्स क्या होता है, आइडिया क्रिएट कर लिया उसने, जनरेट कर लिया, तो वो होते हैं क्रिएटर्स। बट यहाँ पे क्या है, इंटरसिटी बनाई चली तो वो क्या बनेंगे, मैन्युफैक्चरर्स। स्पेनिश कंपनी जो क्या है, मैन्युफैक्चर करती है किसका, हाई स्पीड पैसेंजर ट्रेन्स का, और उसमें इंटरसिटी स्टैंडर्ड और हाई स्पीड सब तरीके की ट्रेन्स का वो क्या करती है, मैन्युफैक्चरिंग करने का काम करती है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, she forgot lock the door. देखो फॉरगॉट है ये वर्ब बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो उसको समझ लो, फॉरगॉट के साथ दो चीज आ सकती है, टू लॉक और दूसरा आ सकता है फॉरगॉट लॉकिंग द डोर।
ठीक है, दोनों आ सकता है। अब हमें पहले सेंटेंस देखना है ना। She forgot, she हमारा क्या है, सब्जेक्ट है। शी के बाद वर्ब आ गया, she forgot what, locking the door या टू लॉक द डोर, है ना। तो ये हमारा ऑब्जेक्ट है और ऑब्जेक्ट के प्लेस पे क्या आना चाहिए, नाउन आना चाहिए। और लॉक कोई नाउन नहीं है, लॉक क्या है, वर्ब है, वर्ब फर्स्ट तो गलत है यहाँ पे, है ना। She forgot, कुछ लोग कह रहे हैं कि क्या ये बेयर इन्फिनेटिव हो सकता है, तो बेयर इन्फिनेटिव हो सकता था, लेकिन फॉरगॉट या फॉरगेट के बाद कभी भी बेयर इन्फिनेटिव नहीं आता है, है ना। ये हमें ध्यान रखना होगा। कुछ स्पेसिफिक वर्ब्स हैं जो अपने साथ बेयर इन्फिनेटिव लेते हैं, जैसे सी है, वॉच है, ऑब्जर्व है, ऐसे वाले जो वर्ब्स हैं वो लेते हैं अपने साथ, पर फॉरगेट उस लिस्ट में नहीं आता है। आगे चलते हैं, she forget locking the door, lock the door. अभी डोर क्या है, फिर से एक और ऑब्जेक्ट है, ठीक है। ये किसका ऑब्जेक्ट होगा, यहाँ पे ये आएगा, या तो हमारा जीरंड आएगा या इन्फिनेटिव आएगा। जीरंड और इन्फिनेटिव वैसे तो नाउन है, क्या है, नाउन है, लेकिन इनका जो ओरिजिन फॉर्म है ना वो किससे हुआ है, वर्ब से हुआ है। और वर्ब से हुआ है इस कारण इनकी एक हैबिट रहती है, क्योंकि अगर ये वर्ब हैं तो अगर ये वर्ब टीवी के रूप में है, टीवी है, अगर ये वर्ब टीवी है तो ये अपने साथ ज़रूर ऑब्जेक्ट लेते हैं, ठीक है। वैसे ये नाउन है पर इनकी ओरिजिनलिटी क्योंकि वर्ब से ही हुई है इसलिए ये वर्ब से होने के कारण ये ऑब्जेक्ट ले लेते हैं, ठीक है। इसके बाद when she went out in a hurry, ये पूरा एडवर्ब ऑफ टाइम है, एडवर्ब क्लॉज हो गया पूरा, एडवर्ब क्लॉज ऑफ टाइम हो गया। एडवर्ब क्लॉज क्यों हुआ है, क्योंकि इसमें सब्जेक्ट भी आ रहा है, वर्ब भी आ रहा है, तो जब सब्जेक्ट और वर्ब दोनों आता है तो फ्रेज नहीं, हम उसको क्लॉज बोल देते हैं। एडवर्ब क्लॉज ऑफ टाइम क्यों है, क्योंकि ये पूरा समय बता रहा है। कब, कब उसने फॉरगेट कर लिया, जब वो हरी में जा रही थी, जब वो जल्दी में गई तब वो भूल गई, ठीक है। ये सेंटेंस है। आइए अब हम देखते हैं फॉरगेट, फॉरगॉट के बाद यहाँ पे टू लॉक आएगा या लॉकिंग आएगा, राइट। देखते हैं। तो देखिए मैंने जैसे कि बोला फॉरगॉट के बाद लॉकिंग और लॉक दोनों आ सकता है और दोनों के बाद ऑब्जेक्ट आता है, तो ऑब्जेक्ट वहां पे लिखा हुआ है। अब हमें देखना है इन दोनों में अंतर क्या है, ठीक है। ये वर्ब था forgot to lock, forgot to locking. देखो फॉरगॉट टू लॉक है ना, अब फॉरगेट के साथ अगर लॉकिंग आता है तो इस लॉकिंग का सेंस क्या होता है, एक्शन किया या नहीं, ये भूल जाना, एक्शन को ही भूल जाना, एक्शन किया या नहीं ये भूल जाना, ठीक है। और जो फॉरगेट टू लॉक होता है ना, इसका सेंस क्या होता है, इस एक्शन को भूल जाना, एक्शन करना भूल जाना। ध्यान से देखिएगा, ठीक है, अब दो चीजें हो गई। फॉरगॉट टू लॉक का मतलब है एक्शन करना भूल जाना। वो ये भूल गई कि उसको डोर लॉक करना था, क्योंकि वो हरी में गई तो वो ये भूल गई कि उसको डोर लॉक करना था, भूल गई वो, इसका सेंस तो ये होगा। और अगर हम बोले फॉरगॉट लॉकिंग, तो यहाँ ये होगा कि एक्शन किया था या नहीं, ये भूल गई कि उसने लॉक किया या नहीं किया, उसको ये याद नहीं आ रहा है ना। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि she was in a hurry, ये हमें कॉन्टेक्स्ट से पता चलता है, आगे क्या लिखा हुआ है वो बताता है कि लॉक आएगा या लॉकिंग आएगा, टू लॉक या लॉकिंग आएगा। ये तो बिल्कुल गलत है क्योंकि बेयर इन्फिनेटिव अगर है तो बेयर इन्फिनेटिव इसके बाद नहीं आता है, है ना। तो जब हम बोल रहे हैं कि वो क्योंकि वो हरी में थी, जल्दी में गई, तो वो लॉक करना भूल गई, इसका सेंस ये होगा एक्शन करना भूल गई। जैसे ऐसा होता कि I am I forgot locking the door, I forgot locking the door, है ना। और, अम, तो वो because I am not getting the key, ऐसा होता है इसमें आगे ना, because I am not getting the key, क्योंकि मुझे चाबी नहीं मिल रही तो मुझे ध्यान नहीं आ रहा कि मैंने गेट लॉक किया था या नहीं, तब वो सही है ना, कॉन्टेक्स्ट पे डिपेंड करता है। यहाँ पे तो वो बोल रहा है कि हरी में गई थी इसलिए वो भूल गई डोर को लॉक करना, तो यहाँ पे क्या आएगा, she forgot locking the door, sorry to lock the door, sorry sorry to lock the door आएगा, है ना, टू लॉक द डोर। तो ये हमारा सही होगा और लॉकिंग यहाँ पे नहीं होगा। लेकिन लॉकिंग कब आ सकता था, जब यहाँ पे आगे कॉन्टेक्स्ट ऐसा आता कि उसको चाबी नहीं मिल रही है, कुछ ऐसा, तो हम इसको बता सकते हैं, राइट। तो फोर्टीन्थ हो गया यहाँ पे, बीस का आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Please take these students round the biscuit factory, ठीक है, प्लीज टेक these students, in students को ले जाओ कहाँ, राउंड द बिस्किट फैक्ट्री। हम लोग अराउंड वर्ड को ज़्यादा यूज़ करते हैं, इसकी जगह अगर अराउंड वर्ड होता तो वो गलत नहीं होता, क्योंकि ब्रिटिश में, यानी कि जिसको हम फॉलो करते हैं, ब्रिटिश को फॉलो करते हैं ना, ब्रिटिश इंग्लिश को, तो ब्रिटिश इंग्लिश में राउंड को अराउंड बोला जाता है, अराउंड द बिस्किट फैक्ट्री ये बोला गया था, है ना। चलिए आगे करते हैं। Please take these students round the biscuit factory, तो ये प्लीज है और ये टेक है, वर्ब फर्स्ट से सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है, यानी सेंटेंस कैसा है, इम्पेरेटिव है, है ना। इम्पेरेटिव है यानी कि ये तो या तो सजेशन दे रहा है या फिर रिक्वेस्ट कर रहा है या फिर हमें ये ऑर्डर कर रहा है। लेकिन यहाँ पे प्लीज है तो प्लीज क्या बोलता है, रिक्वेस्ट कर रहा है। अब रिक्वेस्ट कर रहा है तो ये टेक है, है ना। दो तीन तरीकों से सेंटेंस स्टार्ट हो सकता है। देखो कैसे कैसे स्टार्ट हो सकता है, एक लेट से स्टार्ट हो सकता है, लेट फिर आएगा हमारा ऑब्जेक्ट लेट दिस स्टूडेंट, और लेट हमेशा अपने साथ बी ले, बी लेता है, लेट आ जाएगा, फिर सब्जेक्ट आ जाएगा, फिर बी आ जाएगा, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म आ जाएगा और फिर ऑब्जेक्ट रहेगा या एडवर्ब जो भी है, ऑब्जेक्ट एडवर्ब एडजेक्टिव जो भी बचता है वो इधर आ जाएगा, है ना। तो ये सीक्वेंस होता है लेट वाले का।
ठीक है, दूसरा आ सकता है यू आर रिक्वेस्टेड टू से, है ना, यू आर क्योंकि रिक्वेस्ट है तो यू आर रिक्वेस्टेड टू। अब टू लिखते ही पूरा sentence as it is copy हो जाता है, टू के बाद सेंटेंस आ जाता है पूरा। ठीक है, तो एक ही वाला वे हो सकता है इसको करने का। तीसरा सेंटेंस क्या हो सकता है, सब्जेक्ट प्लस शुड, क्योंकि रिक्वेस्ट है तो एडवाइजर, तो एडवाइजर रिक्वेस्ट में आ सकता है should plus be plus verb third, फिर ऑब्जेक्ट या फिर जो एडवर्ब है वो सब कुछ आ सकता है। ठीक है, इस तरीके से ये सेंटेंस लिखा जा सकता है। तीन तरीके हैं आंसर करने के। अब यहाँ देखते हैं कौन सा किया हुआ है। देखो फर्स्ट में लिखा हुआ दीज स्टूडेंट शुड बी, ये सही है, दीज, दीज स्टूडेंट सब्जेक्ट हो गया, शुड बी, उसके बाद आना चाहिए वर्ब थर्ड, लेकिन इसने क्या कर दिया, टेकिंग कर दिया, तो गलत हो गया यहाँ पे, थर्ड होता तो ये सही हो जाता। नेक्स्ट देखते हैं, you are requested to, you are requested to लिखा हुआ है, फिर पूरा सेंटेंस आना चाहिए, तो टू के बाद क्या है, प्लीज तो हट जाएगा क्योंकि रिक्वेस्टेड आ गया है ना, तो टू के बाद take these students, take these students round the biscuit factory, इसमें पूरा आ रहा है तो ये सही है। इस लेट वाले में क्या गड़बड़ है ये भी देखते हैं, लेट आना चाहिए, लेट है, सब्जेक्ट आना चाहिए, सब्जेक्ट है, टू आ गया है, ये गलती हो गई है ना, बी आना चाहिए, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म आना चाहिए, फिर ऑब्जेक्ट आना चाहिए, फिर एडवर्ब आना चाहिए, राइट। तो इस तरीके से होना चाहिए, पर ये नहीं है इसलिए गलत है। तो राइट आंसर क्या होगा, बी, इसमें ये गलती है टेकिंग, इसमें टू आ गया और लास्ट में यू मस्ट आ गया। मस्ट यानी तो क्या होता है, कंपल्शन होता है, कंपल्शन मतलब ऐसा करना ही है, आपके पास दूसरा ऑप्शन नहीं है, लेकिन यहाँ पे प्लीज है तो ये कंपल्शन नहीं है, it is a request, right. तो आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे, चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पे। 16 में क्या करना है, फोर जम्बल्ड है यानी कि पैरा जम्बल्ड होगा। देखो सबसे पहले क्या है, the move follows last week's fatal Ethiopian Airlines crash, कि कोई फैटल क्रैश हुआ है लास्ट वीक, ये मूव जो है ये फॉलो करता है किसको, लास्ट वीक के फैटल को, है ना। तो स्टार्ट तो नहीं होगा क्योंकि इसमें द मूव आ गया और लास्ट वीक में कोई एक्सीडेंट हुआ उसके बारे में बात करा। यहाँ देखते हैं एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चर बोइंग, बोइंग जो aircraft manufacturer has grounded the entire global fleet of its 737 max aircraft जो है वो पूरा का पूरा ग्राउंडेड हो गया है, मतलब गिर गया है, है ना, क्रैश हो गया है, बी में बताया गया है ऐसा। ये इंट्रोडक्शन हो सकता है। इसमें देखो last October a plane from the Indonesia based carrier Lion had also, ये भी हो गया था, यानी कोई और भी हुआ है तो यहाँ से स्टार्ट नहीं होगा, बी हमें इंट्रोडक्टरी के रूप में मिल चुका है। दैट आ गया तो यहाँ से भी स्टार्ट नहीं होगा, यानी कि डी से स्टार्ट नहीं होगा और ए से स्टार्ट नहीं होगा, हमें मिल गया है बी से। अब बी के बाद ए आएगा या सी, पेयर बनाओ। देखो हमने पहले रिजेक्ट कर दिया, उसके बाद हम पेयर बनाएंगे।
एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चर बोइंग ने अभी ग्राउंड किया है। The move follows last week fatal Ethiopian, कि लास्ट वीक में भी ऐसा हुआ था, अभी भी ऐसा होगा। दैट वाज द सेकेंड, ये सेकेंड टाइम था, ठीक है। तो B A, sorry, B A D का पेयर बन गया, ए और डी का पेयर बन गया, बी से स्टार्ट होगा और लास्ट में हम सी को रख देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हमें करना चाहिए पैरा जम्बल। अगर कोई ग-, दिक्कत होती है तो आप मुझसे व्हाट्सएप करके डायरेक्ट पूछ भी सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, underline. Each dancer performed very well, हर डांसर ने कैसा परफॉर्म किया, वेरी वेल परफॉर्म किया। That it was difficult to जज हु द बेस्ट वॉज, कि बेस्ट कौन है ये डिफिकल्ट हो गया, इतना अच्छा किया उन्होंने डांस कि ये दिक्कत हो गई छांटे कैसे कि कौन सबसे अच्छा है। तो देखो यहाँ क्या आ रहा है, दैट आ रहा है, दैट क्या है, कंजंक्शन, और ये पेयर्ड कंजंक्शन है, पेयर्ड कंजंक्शन है, यानी कि इसके साथ इधर भी कोई कंजंक्शन आना चाहिए जो कि वेरी नहीं है, वेरी कोई कंजंक्शन नहीं है। सो के साथ दैट आता है, सो that का पेयर कंजंक्शन होता है ना, और सच दैट का आता है। तो सच दैट, तो सच के बाद कभी भी एडवर्ब नहीं आता है। एडवर्ब लिख दिया गया है वेल, जो कि यहाँ पे गलत है। सच, सच के साथ नाउन आता है क्योंकि सच एडजेक्टिव है, है ना, तो ये नहीं होगा पेयर, गलत हो गया। नो इंप्रूवमेंट गलत हो गया, वेरी के साथ दैट नहीं आता, सच वेरी एक साथ दे दिया तो ये भी गलत हो गया, सो के साथ दैट आ जाएगा, ये सही है, ठीक है। तो सो that का पेयर बनाना था, सो वेल that. आते हैं नेक्स्ट पे, select the wrongly spelled word. D form सही है, फिर से फॉर्म करना है। डेफिनेट, डेफिनेट हम ऐसा ही बोलते हैं। डिफ्लेट करना यानी खराब करना, डिफाइन करना यानी किसी को इंट्रोड्यूस करना किसी चीज़ को, है ना। डेफिनेट में क्या होता है, बोलते तो हम ऐसा ही है, पर एन आई टी ई आता है, डेफिनेट, ये स्पेलिंग होती है डेफिनेट की, इसलिए ये गलत है। आते हैं क्वेश्चन नंबर 19 भी फॉर जम्बल्ड सेंटेंसेस हैं। इसमें देखिए हाउएवर लिखा हुआ है कि फिर भी, है ना, तो यहाँ से सेंटेंस स्टार्ट नहीं होगा। बी पढ़ते हैं, dogs are great companions and provide a healthy excuse to go for a walk and get a bit of exercise. कि डॉग्स इतने अच्छे कंपेनियन है कि एक हमें हेल्दी मौका दे देते हैं वॉक करने का और थोड़ा सा एक्सरसाइज करने का, है ना। ये इंट्रोडक्टरी सेंटेंस हो सकता है ना, बी से स्टार्ट हो सकता है, पर देख लीजिए ऑप्शन में कोई भी बी से स्टार्ट होने वाला नहीं है, तो हमें दूसरा ऑप्शन देखना पड़ेगा। ए से तो स्टार्ट नहीं होगा, हाउएवर आ रहा है। इट वन सीम्ड, एक बार ऐसा लगा, seemed common sense to believe, ये कॉमन सेंस लग गया, that having and walking a dog was good for older people, कि having a dog, uh, and walking with them is good for older people, कि ये लोगों के लिए सही है। अब देखो ए हमारा स्टार्ट होगा नहीं, बी इनने दिया नहीं है, सिर्फ ए और सी दे दिया, तो हम सी से स्टार्ट करेंगे, है ना। डी हमें पढ़ने की जरूरत नहीं, अभी हम सी से स्टार्ट कर रहे हैं। तो सी, अब सी के बाद पेयर बनाएंगे। It once seemed common sense to believe that having and walking dog was good for health, है ना, गुड फॉर ओल्डर पीपल। ये सी हो गया। अब सी के साथ बी या सी के साथ ए, हम दोनों पढ़ चुके हैं। तो बी में क्या है, डॉग्स आर ग्रेट कंपेनियन, और वैसे भी डॉग अच्छे हैं, इसी का कंपनी आ रहा है, इसी के वॉकिंग और डॉग के बारे में बता रहा है, ठीक है। तो सी के बाद बी, क्योंकि ए में ऐसा नहीं दे रखा। टेकिंग द डॉग और walk can have its down sideds for seniors, ये बाद में पता चला, रिसर्च, न्यू रिसर्च अब आई है। पहले ऐसा लगा कि ओल्ड लोगों के लिए सही है, फिर बताया डॉग्स तो वैसे भी हेल्दी एक्सक्यूज होते हैं। अब बता रहा है कि न्यू रिसर्च आया है जिसमें बताया गया कि ये सही नहीं है। अ रिपोर्ट पब्लिश, अब रिसर्च हुआ उसकी रिपोर्ट पब्लिश हुई है ना, तो ए और डी का पेयर बनेगा, ए और डी का पेयर बनेगा और सी और बी को हम साथ में रख देंगे, ठीक है। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। कई बार ऐसे भी आ जाते हैं twisted. An arrangement of flowers that is usually given as a present, ये तो बड़ा सीधा सा है, प्रेजेंट के रूप में बुके दिया जाता है ना, बुके दिया जाता है, बंडल ऑफ फ्लावर्स नहीं होता, गार्लैंड यानी माला होती है और रेथ यानी भी माला होती है, ये दोनों को सिनोनिम है, है ना, गार्लैंड और रेथ यानी माला होती है और बंडल फ्लावर का नहीं होता है। 21, द ग्रामेटिकल एरर निकालनी है हमें। लोधी कॉलोनी इन दिल्ली, दिल्ली में लोधी कॉलोनी है, is very different from other places, बहुत अलग है किससे, अदर प्लेसेस से। कौन से अदर प्लेसेस, जो कहाँ है, सिटी में है। That is crowded and noisy. अब देखो पूरा सेंटेंस देखो, लोधी कॉलोनी ये हमारा सब्जेक्ट हो गया, इन दिल्ली ये इसका एडवर्ब हो गया, एडवर्ब ऑफ प्लेस, ठीक है। तो वर्ब कहाँ है, ये रहा, सिंगुलर सब्जेक्ट सिंगुलर वर्ब, यहाँ तक कोई एरर नहीं है। Lodhi colony in Delhi is very different, कैसी है, वेरी डिफरेंट है किससे, फ्रॉम अदर प्लेसेस से। अब देखो दूसरे प्लेसेस से बिल्कुल अलग है। दैट इज, जो कि कैसे हैं, क्राउडेड और नॉइजी। लेकिन हमारा जो ये ऑब्जेक्ट है ना, इस ऑब्जेक्ट के बारे में, ये ऑब्जेक्ट जो कि नाउन है और नाउन के बारे में क्या है, ये एडजेक्टिव क्लॉज है। क्या है, एडजेक्टिव क्लॉज है। किसका, नाउन का ही होता है, इस नाउन का है, इस ऑब्जेक्ट का है। अब नाउन का ऑब्जेक्ट क्लॉज है तो हमें जो सब्जेक्ट होना चाहिए वो उसी नाउन के हिसाब से होना चाहिए। प्लेसेस ये कैसा ऑब्जेक्ट है, प्लूरल है, है ना। अब प्लूरल है तो वर्ब कैसा होना चाहिए, प्लूरल होना चाहिए। तो यहाँ पे इसकी जगह क्या कर देंगे हम, आर कर देंगे। That are crowded and noisy. ये सब्जेक्ट, ये एडवर्ब, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम क्या है, जो नया नाउन आ रहा है उसका ऑब्जेक्ट क्लॉज बन रहा है, उसका एडजेक्टिव क्लॉज बन रहा है, तो उस एडजेक्टिव क्लॉज में उसी का वर्ब फॉलो होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि इसका दिल्ली से कोई रिलेशन नहीं है। क्राउडेड दिल्ली का लोधी कॉलोनी है क्या, नहीं है। कौन सा, अदर प्लेसेस है इसका सब्जेक्ट, तो अदर प्लेसेस के अकॉर्डिंग आर आएगा, राइट। नेक्स्ट पे चलते हैं, Prevalent, unusual, rare, different, common. तो सिनोनिम ढूंढना है। प्रिवेलेंट जो आजकल प्रिवेलेंट है, कॉमन है, डिफरेंट अलग, रेयर यानी कभी ना कभी होने वाला, बहुत कम, अनयूजुअल जो अनकॉमन है, है ना। तो जो सिनोनिम है वो कॉमन होगा, अपोजिट है ये अनयूजुअल इसका।
23 अंडरलाइन सेगमेंट में गलती देखनी, he came late, he came late कौन सा टेंस है? पास्ट है ना, तो पास्ट का ही हेल्पिंग वर्ब ढूंढेंगे हम, क्योंकि जब हम ये करते हैं ना क्वेश्चन टैग, क्वेश्चन टैग में कुछ ही हमें रूल्स पढ़ने होते हैं। एक बार आप पढ़ लीजिए, बहुत ज़्यादा नहीं है, कोई डिफिकल्टी होती तो मुझसे पूछ भी सकते हैं। तो ये प्रेजेंट का है, नो इम्प्रूवमेंट गलत हो गया क्योंकि वॉज आया है, वॉज नहीं होगा इसका हेल्पिंग वर्ब। वॉज कब होता? जब यहाँ पे was, he was coming late ऐसे लिखा हुआ आता है ना। अब हमारा हेल्पिंग वर्ब है तो फिर यहाँ पे क्या बनेगा? वॉजेंट ही, वॉजेंट ही, तो ये सही है, ठीक है, तो ये गलत, तो ये सही है। पर यहाँ पे क्या है? केम है, केम यानी वर्ब सेकंड, तो वर्ब सेकंड का हमारा हेल्पिंग वर्ब क्या होता है? डिड होता है, तो डिड आएगा। इट लिख दिया था, देखो यहाँ पे इट भी लिखा हुआ था, ही के लिए इट आएगा क्या? नहीं आएगा, तो डिडंट ही ये होगा। अब ये क्यों गलत, डिड ही क्यों गलत हो गया? इधर अगर नेगेटिव नहीं है तो इधर नेगेटिव आएगा, इधर अगर नेगेटिव है तो इधर नेगेटिव नहीं आएगा। यहाँ केम है, पॉजिटिव है, यहाँ भी पॉजिटिव है, इसलिए नहीं आया ये वाला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ये इसका आंसर होगा 24। 24 क्या है? इन द पिंक, इडियम है इन द पिंक होना यानी गुड हेल्थ में होना, ये इसका आंसर होगा ए। बाकी हमें देखनी नहीं होती इडियम्स को। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर स्पेल्ट ढूंढना है, नेसेसिटी यानी ज़रूरी, तो इसमें कोई गलती नहीं है। नेगोशिएशन में गलती है, टी आएगा, ठीक है। नेग्लिजेंस और नोटिफिकेशन में कोई गलती नहीं है। जून 7 2019 2nd shift, हम लोग जून 4 जून 6 के पेपर्स को कर चुके हैं, उनके तीनों तीनों शिफ्ट कर चुके हैं। 7 का हमने फ़र्स्ट शिफ्ट कर लिया है, ये 2nd shift है। अगर आप न्यू हैं तो मैं आपको बता दूं, हमने एसएससी के पूरे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करवाए हैं, अभी मेंस हुए थे उसके भी हम करवा चुके हैं, और सीएचएसएल बाकी है, उसके बाद हम सीएचएसएल के पेपर्स भी करवाएंगे, क्योंकि आप लोगों की रिक्वेस्ट थी कि ये पेपर्स आपको प्रैक्टिस में हेल्प करेंगे, तो हम इसलिए इस पेपर्स को करवा रहे हैं। और हर क्वेश्चन का हम लोग डिटेल एनालिसिस करते हैं, उस क्वेश्चन का सेंस देखते हैं, ग्रामर वाइज देखते हैं अगर ज़रूरत होती है तो, और उसके सारे ऑप्शंस को एनालिसिस करते हैं। हम ये भी देखते हैं कहीं पे आंसर रॉन्ग है तो हम उसको करेक्ट कर सके। तो आइए इसी सीरीज में स्टार्ट करते हैं आज का नेक्स्ट जो सेशन है, जून 7 का जो पेपर है। और आप जब आप ये सॉल्व करते रहेंगे ना, मेरे साथ सॉल्व करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो इस बार एसएससी के पेपर्स आए, लाइक ये वाले जो पेपर्स आए फोर्थ में, सेवन्थ में, सिक्स में जो पेपर्स आए, ये ऐसे रिपीट हो रहे हैं। लाइक एरर वाला क्वेश्चन अगर फ़र्स्ट शिफ्ट में एडजेक्टिव से रिलेटेड एरर है तो 2nd shift में भी एडजेक्टिव से रिलेटेड एरर है। अगर टैग क्वेश्चन एक में आया तो दूसरे में भी टैग क्वेश्चन आया। इवन वन वर्ड में जो ऑप्शन है वो भी सेम है। इतनी ज़्यादा सिमिलैरिटी इन पेपर्स में, तो इससे आपको आइडिया मिलेगा कि पेपर्स किस हद तक सिमिलैरिटी रख के बनाए जाते हैं। तो आसपास की चीज़ों को हमें बहुत अच्छे से पढ़ना चाहिए। आइए शुरू करते हैं हमारा आज का क्वेश्चन पेपर जो है 7 जून 2nd shift. सबसे पहला जो इसमें क्वेश्चन है वो इससे स्टार्ट हो रहा है, क्लोज टेस्ट से स्टार्ट हो रहा है, इसी को हमने रखा है सामने। During the reign of Aurangzeb, reign मतलब राज, जब उसका राजकाल चल रहा था तब The last of the Mughals there dash revolts against the empire. The last of the Mughals, ये इसके लिए एडजेक्टिव फ्रेज है। देखिए, during the reign of Aurangzeb, Aurangzeb के रेन के दौरान, उसके साम्राज्य के दौरान, कौन Aurangzeb? Who was the last of the Mughals, जो कौन थे? मुगल्स के लास्ट एम्पायर थे, लास्ट किंग थे Aurangzeb. There dash revolts, revolts हमारा नाउन है और ये नाउन क्या बता रहा है कि यहाँ पे जो वर्ब आएगी वो इस नाउन, क्योंकि प्लूरल है, देयर है यानी कि बी की फॉर्म आएगी, is M R was were में से कुछ आएगा तो प्लूरल आएगा। अब हैव बीन आ रहा है, देयर हैव बीन रिवॉल्ट्स, तो बीन आ गया, बीन के बाद we three आता है, राइट, अगेंस्ट द एम्पायर। और क्योंकि हम पास्ट की बात कर रहे हैं तो पास्ट की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे पास्ट इंडेफिनिट आएगा, केवल वॉज या वर में से वर आएगा, वॉज नहीं आएगा क्योंकि रिवॉल्ट्स है, ये प्रेजेंट है और इस टेंस का भी यहाँ पे कोई लिंक नहीं है। देयर वर रिवॉल्ट्स, बहुत सारे रिवॉल्ट्स थे अगेंस्ट द एम्पायर, इस साम्राज्य के अगेंस्ट में। Next is second, were the revolts of the Marathas. Second के ऑप्शंस देख रहे हैं हम, लिखा हुआ है dash were the revolts of Marathas, these है, दैट है, इट है और दिस है। तो इट, दिस, इट सिंगुलर के लिए आता है, दिस सिंगुलर के लिए आता है, दैट सिंगुलर के लिए आता है, तो बचता क्या हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा? These revolts against the empire, sorry not here, it is here, these were the revolts of Marathas, the Sikhs, the Jats and dash others. Revolts में किस किस के रिवॉल्ट्स थे? मराठास के थे, सिख्स के थे, जाट्स के थे एंड अदर्स के भी थे, एंड अदर्स हैं। अब अदर्स में भी देखिए, अदर्स हमारा क्या है? प्लूरल है, तो यहाँ पे इसके लिए प्लूरल डिटर्मिनर आना चाहिए। मोर अदर्स या ईच, ईच हमेशा सिंगुलर के लिए आता है, एवरी हमेशा सिंगुलर के लिए आता है, राइट। मैनी या मोर। अब मोर जो है वो कौन सा होता है? एडजेक्टिव में डिग्रीज में यूज होता है ना, कंपैरेटिव डिग्री में मोर का यूज किया जाता है, पर यहाँ पे मोर नहीं आएगा, इसलिए क्या आएगा? सिंपल डिटर्मिनर जो कि मैनी है, यानी कि क्या होता है? सेवरल, बहुत सारे। मराठास थे, सिख्स थे, जाट्स थे और सेवरल अदर्स, मैनी अदर्स, बहुत सारे और भी थे। After the death, after the death of Aurangzeb, Aurangzeb की डेथ के बाद the Mughal empire begin to dash fairly fast. Mughal empire, जैसे ही औरंगजेब की डेथ हो गई तो मुगल एम्पायर जो हो गया ना वो शुरू हो गया, क्या होना? फेयरली फास्ट, बहुत तेज गति से, बहुत तेज स्पीड से डैश होने लग गया। डिस्पर्स, डिस्पर्स यानी होता है अलग होना। कब? जैसे स्कूल में ना जब स्कूल ओवर होता है तो हम लोग डिस्पर्स होते हैं, सेपरेट हो जाते हैं, अलग अलग हो जाते हैं ना, तो वो वाला अलग होना, लेकिन इसमें दोबारा मिलना होता है, तो ये वाला डिस्पर्सल हो सकता है। डिस्टर्ब होने लग गए या डिसरप्ट होने लगे, डिसरप्ट और डिसरप्ट, डिस्टर्ब एक जैसे वर्ड है। और नेक्स्ट है डिसइंटीग्रेट। इंटीग्रेट क्या होता है? इंटीग्रेट यानी हार्मोनी और हार्मनी यानी सम्मिलित होना, मिलजुल कर रहना, है ना, इंटीग्रेट यानी मिलना और डिसइंटीग्रेट यानी अलग हो जाना। तो यहाँ पे began to disintegrate fairly fast, बहुत तेजी से जैसे ही औरंगजेब की डेथ हुई मुगल एम्पायर जो है वो बहुत तेजी से डिसइंटीग्रेट होने लग गया, सेपरेट होने लग गया। The country soon dash into, देखिए ये नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन को हमें ब-, जरूर प्रिपेयर करना चाहिए। क्वेश्चन क्या है, the country soon dash into smaller territories. Country ना बहुत जल्दी स्मॉलर टेरिटरीज में ब्रेक होने लगा, छोटी छोटी टेरिटरीज बन गई, many of which became more और लेस इंडिपेंडेंट, और उनमें से बहुत सारे जो है वो मोर और लेस कम और ज्यादा तर वो क्या हो गए, इंडिपेंडेंट बन गए, आजाद बन गए, है ना। तो ऑप्शन क्या है, ये है option broke in, broke out, broke off और ब्रोक अप। अब देखिए यानी कि ये क्या है, फ्रेजल वर्ब का क्वेश्चन है, ब्रेक प्लस हमें प्रेपोजिशन दे दिए गए हैं ना, ब्रेक प्लस इन या ऑफ या अप जो भी है, ठीक है। तो अब देखो ब्रेक ऑफ है, सबसे पहले ऑफ करो, ऑफ का मतलब ही स्टॉप होता है, ठीक है। तो किसी भी वर्ब के साथ अगर ऑफ जुड़ जाता है तो उसका सेंस स्टॉप आता है। ब्रोक ऑफ मतलब स्टॉप, ठीक है। ब्रोक आउट कुछ नया शुरू करना, टू स्टार्ट सडनली, अचानक से कुछ नया शुरू कर देना, ब्रेक आउट हो गई कोई चीज, बाहर आ गई, ठीक है। और है ब्रेक इन, ब्रेक इन यानी सेपरेट होता है। और ब्रेक इन के लिए सबसे पहले ध्यान रखो, यहाँ देखो ऑप्शन में क्या लिखा हुआ है, ब्रेक इन इनटू। क्या ब्रेक इन के बाद इनटू आएगा क्या? तो ये हमें वैसे ही पता चल गया कि ये तो नहीं आएगा। नाउ दिस ब्रेक अप, अब ब्रोकअप से शायद याद नहीं आ रहा होगा, जैसे ही मैंने बोला ब्रेकअप तो बहुत सारी बातें याद आ गई दिमाग में। ब्रेकअप बोलते हैं, ब्रेकअप क्या होता है, ब्रेकअप हो जाता है आपका किसी से, तो आप उससे क्या हो जाते हैं, सेपरेट हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं, है ना। तो ब्रोकन यहाँ पे सेंस सेम दे रहा फिर भी नहीं आएगा क्योंकि इनटू आगे दिया हुआ, राइट। तो ये गलत हो गया। ब्रेकअप हो गया उसका, उस औरंगजेब के अंपायर का क्या हो गया, ब्रेकअप हो गया, वो क्या हो गया, स्मॉलर टेरिटरीज में डिवाइडेड हो गया। ब्रेकअप इनटू, ब्रेकअप इनटू लेता है अपने साथ कब, जब हम आगे किसी चीज के टुकड़े होने का डिस्क्रिप्शन देते हैं, तो breakup into smaller territories, breakup into smaller pieces. समझ में आ रहा है कि छोटे छोटे टुकड़ों में बट गया उसका पूरा अंपायर, ये बोला जाता है। तो ब्रोकअप आएगा, राइट। तो क्वेश्चन नंबर फाइव यानी कि पैसेज देखिए बहुत इजी सा पैसेज आ रहा है इस बार, जो मैं देख रही हूँ कि सारे ही एग्जाम्स में जो क्लोज टेस्ट ना वो बहुत ज़्यादा इजी दे दिया गया है, लेकिन आप टफ भी प्रिपेयर करें, आप मेंस के भी देखेंगे तो बहुत ज़्यादा, क्योंकि मेंस के पैसेजेस लंबे थे, कंपैरेटिवली टफ थे, तो आप वैसे पैसेजेस भी प्रिपेयर करिए अपने एग्जाम के लिए। ज़रूरी नहीं है हर बार इतना ईजी आए। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है grammatical error. The Japanese artist Yo Nagao, Yo Nagao, ये जापानीज में कुछ और भी प्रोनाउंस किया जा सकता है इसको, वॉज बिजी, तो हम बात कर रहे हैं जापानीज आर्टिस्ट की। आर्टिस्ट हमारा नाउन है और जापानीज इसका क्या है, एडजेक्टिव। जैसे इंडियन एडजेक्टिव है इंडिया का, इंडिया के लिए है ना, इंडिया इज नाउन। तो जापानीज आर्टिस्ट, जापानीज आर्टिस्ट उसका नाम क्या है, यो नगाओ। तो ये हमारा नाउन है। मैं हर बार बता रही हूँ सेम तरीके के एरर आ रहे हैं, तो सेम तरीके का सेंटेंस भी आ रहा है। ये नाउन है और इस नाउन का ही नेम है, तो ये नाउन का क्या है, अपोजिशन। ठीक है, जैसे मैं हर बार बताती हूँ our prime minister mister Narendra Modi, उसी तरीके से लिखा हुआ our prime minister mister Narendra Modi. तो यहाँ जापानीज आर्टिस्ट यो नगाओ, Indian prime minister mister Narendra Modi. तो जो नरेंद्र मोदी है वो प्राइम मिनिस्टर जो नाउन है उसका क्या है, अपोजिशन है। वॉज बिजी, वो बिजी थे। Splashing the wall dash from colours. देखो पहले तो एक्शन समझो। द जापानीज आर्टिस्ट यो नगाओ, तो ये हमारा सब्जेक्ट है। सब्जेक्ट कैसा है, सिंगुलर, राइट। तो सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब कैसा होगा, सिंगुलर होगा। कैसा होगा सब्जेक्ट के साथ वर्ब, सिंगुलर होगा। तो सिंगुलर है, यहाँ पे सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का कोई मिस्टेक नहीं है। वॉज बिजी, बिजी थे, किसमें बिजी थे, स्प्लैशिंग। स्प्लैश करना यानी छींटे मारना होता है, पर वो किससे स्प्लैश कर रहे थे, कलर से स्प्लैश कर रहे थे। देखिए ये है स्प्लैशिंग, दिस इज स्प्लैशिंग, ठीक है, दिस इज स्प्लैशिंग। तो वो भी कुछ ऐसा कर रहे थे। Was busy splashing the wall from colours, है ना, वॉल को किसी कलर, कलर से स्प्लैश कर रहे थे। अब यहाँ पे आ गया फ्रॉम, ये हमारे काम की चीज़ है, ये है प्रेपोजिशन और हमें ये देखना है ये हमारा एडजेक्टिव है। कुछ एडजेक्टिव्स या कुछ वर्ब्स या कुछ नाउन कुछ फिक्स प्रेपोजिशंस को लेते हैं। तो यहाँ पे जो बिजी हमारा एडजेक्टिव है ये कौन से प्रेपोजिशन को लेता है, विद को लेता है। बिजी विद, फ्रॉम यहाँ पे गलत है, सिर्फ इतना ही देखना था। Busy splashing the wall with colours, किससे स्प्लैश कर रहे थे, कलर्स से वो वहां पे स्प्लैश कर रहे थे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। प्लीज टेक द गेस्ट, बिल्कुल सेम तरीके का एरर पिछले टेस्ट में भी आ चुका है। प्लीज पिछले सारे में ये या प्लीज आया, यहाँ पे we one दे दिया गया। तो मैंने यही बताया था आपको पहले भी कि इंपेरेटिव सेंटेंसेस है और रिक्वेस्ट आ रहा है क्योंकि प्लीज है, रिक्वेस्ट है, तो यहाँ पे यू आर रिक्वेस्टेड टू सही हो सकता है और द गेस्ट शुड भी सही हो सकता है और शुड के बाद बी आता है और उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म आना चाहिए। लेकिन यहाँ पे वर्ब का सेकंड फॉर्म पिछले वाले टेस्ट में भी बिल्कुल सेम तरीके के सेंटेंस और सेम तरीके की एरर दी गई थी। यहाँ पे ये भी ये सही हो सकता था, लेकिन मस्ट यानी तो कंपल्शन हो जाता है, इसलिए ये नहीं आएगा क्योंकि रिक्वेस्ट है, प्लीज डू इट, है ना, it is not a compulsion, तो कंपल्शन नहीं है इसलिए मस्ट नहीं आएगा। लेट भी आ सकता था, let the guest be taking कर दिया है, पिछले वाले में भी यही कर दिया था, यहाँ पे क्या हो जाएगा, टेकन।
Please take the guest to his room on the six floor. तो ऑन द सिक्स फ्लोर पूरा सही है। देखो इसमें गलती मिल गई है, इसमें गलती मिल गई, इसमें, तो ये सही है। You are requested to take the guest to his room on the six floor, right. चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन हो गया, एट्थ पे चलते हैं। एट्थ क्या है? वही एडजेक्टिव वाला, नो इम्प्रूवमेंट है। देखिए एकदम सेम पहले के टेस्ट में आ चुके हैं। His school was seven kilometre away from his house. उसका जो स्कूल था वो सेवन किलोमीटर अवे था, दूर था हाउस से। I wondered, I surprised how he covered so long distance daily on foot. वो हर रोज इतना पैदल कैसे चलता था? ऑन फुट यानी पैदल कैसे चलता था। How he covered, he covered what? Distance. तो ये तो इसका वर्ब है और वर्ब का ये क्या है? ऑब्जेक्टिव। अब इस ऑब्जेक्टिव को क्या चाहिए यहाँ पे? नाउन है, क्योंकि ऑब्जेक्ट क्या है? नाउन है, और नाउन को क्या चाहिए होता है? एडजेक्टिव। तो एडजेक्टिव क्या है? सच एडजेक्टिव है सो लॉन्ग। लॉन्ग हमारा एडजेक्टिव है, सो इसका एडवर्ब है, ठीक है। So long distance, so long distance यहाँ पे गलत है, आर्टिकल आना चाहिए, तो सच अ लॉन्ग डिस्टेंस इस तरीके से लिखा जाएगा। ये भी सही हो सकता था पर इसमें क्योंकि आर्टिकल नहीं है इसलिए ये सही नहीं होगा। नो इम्प्रूवमेंट पहले ही गलत हो चुका है। आप सेवेंथ का हम सेकंड पेपर कर रहे हैं, सेकंड पेपर कर रहे हैं। फर्स्ट पेपर जरूर देखिएगा क्योंकि फर्स्ट पेपर बिल्कुल इसकी कॉपी है, बिल्कुल कंप्लीटली हर क्वेश्चन एक जैसा है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। India is the second largest, second largest है इंडिया किसमें? Of cotton in the world. World में सेकंड नंबर पे इंडिया का, इंडिया में कॉटन क्रिएट होता है या प्रोड्यूस होता है या ग्रो होता है या मैन्युफैक्चर होता है। देखिए मैन्युफैक्चर क्या होता है? मैन्युफैक्चरर्स जो प्रोडक्ट्स को बनाते हैं अपनी कंपनी में। तो कॉटन जो है वो पेड़ में उगता है, है ना, उसके बाद उसको आ, किया जाता है थोड़ा सा प्रोसेस, लेकिन वो पेड़ में उगता है इसलिए मैन्युफैक्चर नहीं होता है। Grower is there is no word, है ना, ग्रो होता है लेकिन grower is no word, grow होता है और क्रिएट नहीं किया जाता। क्रिएट किसको किया जाता है? आइडिया को, कंसेप्ट को किया जाता है या इनोवेशन को किया जाता है, राइट। पर तो यहाँ पे क्रिएटर नहीं होगा, क्या होगा? प्रोड्यूसर। प्रोड्यूसर है इंडिया का। इंडिया कौन से नंबर का प्रोड्यूसर है? सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है किसका? कॉटन का वर्ल्ड में। जीके का क्वेश्चन भी आपका इसके साथ ही रेडी हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A large deep pot used with in both in the oven as and as a serving vessel. Oven भी बोल देते हैं इसको। सॉसपेन, कैसेरोल, स्किलेट और कॉल्ड्रॉन। देखो सबसे पहले मैं आपको बता दूं ये और ये पिछले वाले पेपर के ऑप्शन के दो ऑप्शन ये भी थे। स्किलेट क्या होता है? Skillet is also a saucepan या टी पैन जिसको हम बोल सकते हैं।
ठीक है। और कॉल्ड्रन, पिछले वाले में कॉल्ड्रन आंसर था जो मैंने बताया था, फ्राई पैन बोला जाता है इसको, या फिर एग पैन बोल सकते हैं हम इसको, जिसको कि हम लोग सिर्फ अवन में यूज कर सकते हैं, राइट, फायर में, फायर में यूज कर सकते हैं, इसलिए हम इसको फायर पैन, कॉल्ड्रन है जो कि फ्राई पैन होता है, एग बॉईल करने के काम आता है बेसिकली। यहाँ पे कैसरोल आएगा, देखो कैसरोल सर्विंग वेसल होता है, ये तो हमें पता ही है, लेकिन कुछ रोल कैसरोल्स ऐसे होते हैं जो डीप पॉट होते हैं, अवन में जिनका यूज किया जाता है मीट को गर्म करने के लिए या रीहीट करने के लिए या बनाने के लिए कई बार, है ना, तो ये कैसरोल इसका आंसर होगा। नेक्स्ट इज, अच्छा जम्बल्ड वर्ड्स है, यानी हमें सेंटेंस को सेट करना है। सिंस देन आ गया है तो ये फर्स्ट नहीं हो सकता। द मैक्स, द मैक्स आ गया है, यानी कि कहीं ना कहीं मैक्स अगर देखते हैं, अगर कहीं होगा फर्स्ट पे बिना आर्टिकल के तो हम उसको रेफर करेंगे। Boeing had huge hopes for its 737 Max aircraft आ गया, यहाँ पे इसका इंट्रोडक्शन है और यहाँ पे द मैक्स है, तो हमारा आंसर सी से स्टार्ट होगा और बी इसका पेयर बन सकता है। सी बी ढूंढिए कहीं पे है क्या, यहाँ पे है और यहाँ भी है। डी देखते हैं, हाउ एवर आ गया इसमें, तो डी से स्टार्ट नहीं होगा, ए से स्टार्ट नहीं होगा, ठीक है, और बी से स्टार्ट नहीं होगा, ये हमें पहले ही पता है, तो सी भी हमारा पेयर भी बना था और सी से एक ही आंसर स्टार्ट है, ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वन वर्ड है, फ्लावर्स और लीव्स। देखिए नेक्स्ट लास्ट पेपर में भी यही क्वेश्चन था, उसमें बुके उसका आंसर था और यहाँ पे कुछ और होगा, ऑप्शन यही थे वहां पे, ये शायद नहीं था वहां पे, शायद ये नहीं था, कुछ और था वहां पे। फ्लावर्स और leaves woven together in a circle, round में फ्लावर्स जो हैं श्रद्धांजलि में यूज किए जाते हैं, राउंड शेप में रखे हुए हैं ना। Woven together in a circle for placing on a coffin on a grave, कब्र पे या किसी की डेड बॉडी पे एज अ श्रद्धांजलि, एज अ ट्रिब्यूट फ्लावर रखे जाते हैं, उसको रेथ कहा जाता है, ठीक है। गार्लैंड यानी माला होती है, बंच यानी गुच्छा होता है फूलों का, बुके जो हम लोग कलेक्टिवली किसी को कंग्रेचुलेट करने के लिए बुके हम लोग देते हैं, वहां पे वो नहीं दिया जाता, रेथ नहीं दिया जाता। नेक्स्ट इज ग्रामेटिकल एरर ढूंढनी है। देखिए अच्छा क्वेश्चन है, नया नया टाइप का है। The Doon Valley, Doon Valley with all its lights, with all its lights. यहाँ पे हमें थोड़ा सा अवेयर होने की ज़रूरत है। जब भी हमारे सब्जेक्ट में विद आ जाए, अलोंग विद आ जाए, है ना, तो हमारा सब्जेक्ट यही रहेगा, ये प्रेपोजिशन है, ये क्या है, प्रेपोजिशन है, तो ये इसके बाद जो है ना नाउन जो है हमारा, ये इस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो जाता है। प्रेपोजिशन के पहले वाला नाउन जो है वो ही सब्जेक्ट रहता है, प्रेपोजिशन के बाद वाला नाउन उसका ऑब्जेक्ट बन जाता है, ठीक है। तो the Doon Valley with all its light, अपने सारे लाइट्स के साथ डून वैली जो है वो लाइट्स अगर लगा दी जाए, सारी ऑन कर दी जाए, तो वो कैसी दिखती है, ब्यूटीफुल दिखती है। कब? At night. At night, night के साथ हमेशा एट यूज किया जाता है, सही है। कहाँ से? From the top of the mountain, mountain के टॉप से अगर आप देखें तो डून वैली जब उसमें पूरी लाइट्स चली हुई होती है नाइट में, तो दैट लुक्स वेरी ब्यूटीफुल, ये लिखा हुआ है, तो सेंटेंस सही है। अब देखिए क्योंकि मैंने बता दिया जब प्रेपोजिशन आ जाता है सब्जेक्ट क्लॉज है, क्योंकि यहाँ पे देखिए एक से ज़्यादा शब्द हो गए, इसको हम सब्जेक्ट फ्रेज बोल सकते हैं। तो सब्जेक्ट फ्रेज है, अब जब सब्जेक्ट फ्रेज आ जाता है तो उसमें एक से ज़्यादा नाउन हो सकते हैं, ये भी नाउन है और ये भी नाउन है, तो हमें देखना है सब्जेक्ट कौन सा। अभी मैंने बता दिया कि प्रेपोजिशन के बाद वाला तो ऑब्जेक्ट बन जाता है प्रेपोजिशन का, तो प्रेपोजिशन के पहले वाला उसका सब्जेक्ट होगा। तो ये हमारा सब्जेक्ट है और ये हमारा सब्जेक्ट, तो वर्ब को प्लूरल क्यों दे दिया गया है? वर्ब हमारा यहाँ कैसे दिया गया है प्लूरल, जबकि हमें कैसे वर्ब की रिक्वायरमेंट है सिंगुलर की। क्यों? क्योंकि वैली हमारा क्या है सिंगुलर है, तो वर्ब भी हमारा सिंगुलर होना चाहिए। लुक्स इसका आंसर हो जाएगा बस। तो बस हमें क्या करना है, ए पे आंसर लगा देना है क्योंकि लुक दे दिया गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन हो गया, फोर्टीन पे चलते हैं। फोर्टीन में क्या है, active banana, the chairs were being arranged, were being arranged यानी अरेंज में आईएनजी लगा देंगे, ठीक है। और यहाँ पे वॉज या वर अकॉर्डिंगली आ जाएगा, या तो वर आ जाएगा या फिर वॉज आ जाएगा, है ना, अकॉर्डिंग टू द हमारा जो भी ऑब्जेक्ट है उसके according. Were arrange in the examination hall by the staff. Staff क्या है, स्टाफ क्या है, सिंगुलर है, ठीक है, स्टाफ्स नहीं होता है, अनकाउंटेबल है, तो स्टाफ है, स्टाफ के लिए द स्टाफ से शुरू होगा, द स्टाफ से देखिए यहाँ स्टाफ है, यहाँ स्टाफ है, यहाँ भी, ये गलत हो गया, ये तो गलत है ही। वॉज अरेंजिंग इसमें, इसमें हैज बीन अरेंजिंग है और इसमें हैज अरेंज्ड है, तो ये तीनों गलत हो गए, ये तो हो ही गया था, तो हमारा राइट आंसर बी होगा। अरेंज कर रहे थे क्या, द चेयर्स, तो ये रहा द चेयर्स, फिर in the examination hall last में हम लोग लिख देंगे, एडवर्ब है, कहीं भी आ सकता है। नेक्स्ट इज एंटोनिम ढूंढना है सोबर का। सोबर यानी सिंपल, काम, पीसफुल, दोनों सेंस होते हैं। एक तो सिंपल हो गया विद, विद सिंप्लिसिटी और दूसरा होता है पीसफुल काम, है ना, तो दोनों सेंस होते हैं, ये ध्यान रखिएगा, है ना। अ, जैसे नर्वस है, नर्वस इसका ऑपोजिट हो सकता है, सीरियस नहीं होगा, काम तो इसी का सिनोनिम है। अब देखिए यहाँ पे नर्वस भी और एजिटेटेड भी है। अब एजिटेटेड का मतलब क्या होता है, nervous and anxious, anxious as well as nervous, ये ज़्यादा होता है डिग्री वाइज, है ना, और इसका सेंस है नर्वस। तो जब एजिटेटेड है तो उसमें नर्वस ऑलरेडी इंक्लूडेड है, एंक्शियसनेस वाला, तो यहाँ पे ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है ये सेंटेंस, थोड़ा सा, है ना, तो कॉम्प्लेक्स है। यहाँ पे नर्वस लिखा हुआ है, यहाँ एजिटेटेड, एजिटेटेड में इटसेल्फ नर्वस इज देयर, तो हम किसको चुनेंगे, एजिटेटेड को चुनेंगे, ये इसका आंसर होगा और ये नहीं होगा। अगर आपने एग्जाम में इसमें कोई कन्फ्यूजन करा तो यहाँ पे आप क्लियर कर लीजिए अपने कन्फ्यूजन को। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे। ये रॉन्गली स्पेल्ट है, नेग्लिजिबल, न्यूसेंस, नोटिसेबल और नेबरिंग। नेबरिंग बहुत सारे लोग करके आ गए हैं क्योंकि नेबरिंग क्या होता है, वर्ड भी गलत बताता है। अब माइक्रोसॉफ्ट वर्ड क्यों गलत बताता है, यू के कारण, क्योंकि अमेरिकन को फॉलो करता है। बाकी ये सही है। नोटिसेबल को लिखते समय ध्यान रखें कि नोटिस पूरा आता है, और फिर हम एबल लिखते हैं, ई यहाँ से गायब नहीं होता। और ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं और इसलिए ऐसे वाले वर्ड्स दे देते हैं क्योंकि हम इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि ई आएगा या नहीं आएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, एग्जेम्प्ट। एग्जेम्प्ट कर दिया गया है तुमको इससे, है ना, या आपको एग्जेम्प्ट रखा गया है, यानी आपको अलग रखा गया है, आपको इससे हटा दिया गया है, तो आप क्या हो गए हो, एक्सक्लूड हो गए, आपको इससे क्या रखा गया, अलग रखा गया है, सिनोनिम है इसका। हिंडर यानी क्या होता है, डिस्टर्ब करना होता है, बाधा है ना, नाउन है ये। प्रिवेंट यानी क्या होता है, स्टॉप, रोक देना किसी को। रिड्यूस कर देना यानी क्या होता है, डिक्रीज, कम कर देना, ठीक है। तो ये तो तीनों इनके अलग अलग वर्ड्स हैं, लेकिन हमें सिनोनिम ढूंढना है। सिनोनिम ये एक्सक्लूड इसका मिल गया है, एग्जेम्प्ट, एक्सक्लूड। इडियम है on tenter hooks, on tenter hooks, tenter hooks होना या फिर in pins and nibs, nibs and pins होना तो भी क्या होगा, एंक्शियस हो जाता है, एंक्शियस होगा इन दोनों का, है ना। Next is lend an ear, ear उधार देना, ईडियम है। ईडियम को करने का सिर्फ एक तरीका होता है, ईडियम को हम यूसेज में रखें, सेंटेंस में यूज करते रहें। टू पे अटेंशन टू, ये ही इसका आंसर है, बाकियों को हमें नहीं पढ़ना होता ईडियम्स में। नेक्स्ट इज रॉन्गली स्पेल देखना, देखिए ब्रिडल घोड़े के गले में लगी होती है और उसको पकड़ने के काम आती है लगाम। ब्रिस्क यानी क्विक। ब्रिसल हम अभी डिस्कस करेंगे। ब्रिटल क्या होता है, ब्रिटल होता है फ्रेजाइल यानी कि नाजुक, नाजुक होती है ना, कांच जैसे होता है, फ्रेजाइल होता है, कांच के बॉक्सेस पे लिखा होता है फ्रेजाइल है ना, स्पेशली मेंशन किया होता है। ब्रिसल क्या होता है, ब्रश होती है, ब्रश उसका जो एक एक हेयर होता है ना, ब्रश के ब्रिसल्स होते हैं, तो ब्रिसल होता है ब्रश के हेयर। और ब्रिसल की स्पेलिंग टी एल ई होती है, यहाँ पे टी ई एल दे दिया है, ये गलत है। ब्रिसल क्या होता है, हर ब्रश, चाहे वो शू ब्रश हो चाहे वो टूथ ब्रश हो, कोई भी ब्रश, उसमें बहुत सारे हेयर्स होते हैं, तो उन हेयर्स को क्या कहते हैं, हेयर ब्रिसल कहते हैं। Next is most appropriate option चुनना है, बिल्कुल सेम पिछले बार भी आया था, वी कांट। देखो ये, ये क्या है, क्वेश्चन टैग है। क्वेश्चन टैग में क्या होता है, एक तरफ नेगेटिव होता है तो इधर नेगेटिव नहीं आता है, इधर नेगेटिव नहीं है तो इधर नेगेटिव आएगा। एक तो ये सेंस पूरा होता है, दूसरा सब्जेक्ट यही होता है, तीसरा यही यूज होगा यहाँ पे, यही। कुछ स्पेशल केसेस होते हैं जहाँ अलग होता है, अदरवाइज वही। तो जैसे कैन यूज हुआ है तो यहाँ पे भी कैन आएगा ही आएगा, बस इतना ही करना है। कैन वी, क्योंकि नॉट तो यहाँ पे दिया हुआ है तो यहाँ पे नॉट नहीं आएगा, तो कैन वी, बाकी कुछ नहीं आएगा, राइट। चलते हैं नेक्स्ट पे, 22 रैम्पेंट। रैम्पेंट यानी क्या होता है, अधिक मात्रा में, एक्सेसिव। यहाँ पे लिखा हुआ है प्लेंटी, हम इसको बोल सकते हैं, कुछ चीज़ जो बहुत ज़्यादा हो जाए, अबंडेंस हो जाए, जिसका लॉट ऑफ में आ जाए, तो वो क्या हो जाता है, रैम्पेंट। सिनोनिम दिया एक्सेसिव सही है, लिमिटेड इसका ऑपोजिट है, रेयर यानी ना के बराबर, और जेंटल, जेंटलमैन वाला जेंटल है ये, सीधा साधा। नेक्स्ट इज 23 स्वर्व है। स्वर्व क्या होता है, देखो जैसे आप चल रहे हो, दिस इज द रोड, ऐसे करके रोड जा रही है, दो पार्ट्स में डिवाइड। Now you have to, you are going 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 और आपको ऐसा लगा कि यार आई एम कंफ्यूज, राइट जाऊँ या लेफ्ट जाऊँ, आप राइट चले गए जबकि आपको एक्चुअली में कहाँ जाता है लेफ्ट, तो आप क्या हो गए, डेविएट हो गए, अपने रास्ते से भटक जाना, इट इज स्वर्व और डेविएट। तो ये तो इसका सिनोनिम है, है ना। अब हम देखते हैं हमें क्या चुनना है, एंटोनिम चुनना है। ड्रूप और लर्च। ड्रूप तो होता है भटक जाना, है ना, वही सेम। और लर्च देखिए, लर्च क्या होता है, जो लोग बहुत ड्रिंक करते हैं दे लर्च। कैसे, कोई पब में है पर्सन, उसने पी लिया बहुत ज़्यादा, he is badly drunk and he is not able to you know walk, walk करने के भी एबल नहीं है, वो क्या कर रहा है, ही इज लर्चिंग, स्ट्रेट उससे खड़ा नहीं हो जा रहा है, लहरा रहा है, है ना, लहरा के चलना, इट इज कॉल्ड लर्चिंग, लहरा कर चलना, है ना। और नेक्स्ट इज डेविएट हो गया, स्ट्रेटन, स्ट्रेटन यानी सीधे सीधे चलना, राइट, यानी नॉट डेविएटिंग, स्ट्रेट होके चलना, ये इसका आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं, the company management is of the opinion, company का जो मैनेजमेंट है उसका ये ओपिनियन है कि not wearing a suit and tie, suit और टाई नहीं पहनना एट द वर्क प्लेस, काम की जगह पे, कुछ क्रिएट, क्रिएट कर सकता है क्या, a bad dash on client. Clients यानी मैं, शायद मैंने बताया था आपको पहले, क्लाइंट्स क्या होता है, क्लाइंट्स होता है कस्टमर्स, तो कस्टमर पे बैड इंप्रेशन डलता है, आउटलुक डलता है, नोशन या रिस्पॉन्स। तो इंप्रेशन तो इसका आंसर होगा। आउटलुक क्या होता है, आउटलुक हमारा पर्सपेक्टिव, हमारा नजरिया होता है, how you see the things, है ना, पर्सपेक्टिव या नजरिया। और नोशन, नोशन यानी कंसेप्ट, आइडिया। और नेक्स्ट वर्ड है रिस्पॉन्स, आपको आता है ये रिस्पॉन्स है ना, जवाब देना। तो यहाँ पे क्या आएगा, इंप्रेशन, या अगर ये नाउन है तो इसका सेंस सिर्फ जवाब हो जाएगा। 24 क्वेश्चन हो गए हैं, 25 पे आते हैं। Uh, given below are four jumbled, okay. It has been a leading, यहाँ से स्टार्ट नहीं होगा। The United States of America holds a dominant position in the world because of its high economic development. तो यहाँ ये इंट्रोडक्टरी सेंटेंस है, ये स्टार्ट हो सकता है। Because of its enormous output, तो यहाँ से स्टार्ट नहीं होगा, सी से भी नहीं होगा। इट इज ऑल्सो, ये ऑल्सो है कुछ और, तो बी हमारा इंट्रोडक्टरी सेंटेंस है, दो ऑप्शंस को हम काट देते हैं। नाउ बी सी या बी ए, तो पढ़ने पड़ता है, वापस से पढ़ लेते हैं। The United States of America holds a dominant position in the world because of its high economic development. United State of America जो है वो उसका वर्ल्ड में कैसा पोजीशन है, डोमिनेंट पोजीशन है, मतलब दूसरों पे अपना अधिकार जमाता है वो। क्यों? Because of its high economic development, उसका इतना ज़्यादा इकोनॉमिक डेवलपमेंट है इसलिए। तो बी से तो स्टार्ट हो गया। अब हमें देखना है बी के बाद सी या ए।
Because of its enormous output, the United States has a major, major share in the world trade. World के ट्रेड में इसका यूनाइटेड, इसका बहुत ज़्यादा शेयर है। यहाँ हमने बात करी क्योंकि इसका आउटपुट इनॉर्मस है। It has been a leading producer of both industrial and agriculture growth. यहाँ बोला जा रहा है कि ये लीडिंग प्रोड्यूसर है किसमें, industrial as well as agriculture goods में, दोनों में ये लीडिंग प्रोड्यूसर। अब देखिए यहाँ पे तो बात करें इसका हाई इकोनॉमिक डेवलपमेंट के कारण ये वर्ल्ड में डोमिनेटिंग है। दूसरा ये होगा ए होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे ही पता चला है कि ये इंडस्ट्रियल और एग्रीकल्चर गुड्स में आ, बहुत ज़्यादा आगे है। उसके बाद बताया जा रहा है ये होगा, उसके बाद सी, बी ए, फिर सी होगा कि इसका क्योंकि इनॉर्मस आउटपुट है इसलिए इसका मेजर शेयर है। और फिर लास्ट में it is also a leader in the development, ये यहाँ पे बताया गया कि इसका सब में शेयर है और उसके बाद बताया गया कि इनोवेटिव टेक्नोलॉजी में भी इसका लीडिंग है, लीड करता है वहाँ पे भी। तो, तो बी ए का हमारा पेयर है और बी ए का पेयर सिर्फ इसमें आया है सी वाले में, इसलिए ये इसका आंसर हो जाएगा। कि हम लोगों ने एसएससी प्री जो हुआ था हमारा जून में सीजीएल है ना, उसके सारे पेपर्स हमने करवाने हैं आपको। हमने फोर्थ जून और सिक्स जून का पेपर मैंने आपको करवा दिया है। पेपर कैसे करवाए जाते हैं, पेपर हम लोग लेते हैं और पेपर का पूरा एनालिसिस करते हैं, सारे ऑप्शंस का एनालिसिस करते हैं। फोर में से थ्री ऑप्शंस रॉन्ग क्यों हैं, पैसेज है तो हम पूरा पैसेज का ग्रामेटिकली एनालिसिस करते हैं, प्लस उसके आंसर्स का ऑप्शंस का भी एनालिसिस करते हैं और आंसर्स अगर रॉन्ग है तो भी हम लोग उसको देखते हैं। ये पूरा इसलिए किया जा रहा है कि या तो आप एसएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हो या फिर आपने मेंस दिया है अभी या फिर आप आगे एग्जाम देने वाले हो, तो कुछ भी ऐसा हो तो आपको एसएससी के पैटर्न को जानना बहुत ज़रूरी है। एसएससी के प्रीवियस ईयर पेपर्स बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं एसएससी के पैटर्न को जानने के लिए। तो एसएससी की जो इस बार हुआ था जून में वो कंपैरेटिवली कंपैरेटिवली ईजी आया था, तो आप जून वाले तो करें ही, इससे पहले वाले भी कर लें। और अगर आपको किसी भी पेपर में किसी भी क्वेश्चन में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मुझे, जो कि यहाँ पे अवेलेबल है, आपको मिल जाएगा, वहाँ मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। किसी भी तरीके से आपके मैसेज मतलब आपके जो प्रॉब्लम्स हैं वो शेयर हो जाएं और आपके आ, आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने में, ये हमारा मेन एम है और आपकी प्रिपरेशन अच्छी होती रहे, राइट। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप डिस्कस कर सकते हैं। आइए इसी के साथ आज हम स्टार्ट कर रहे हैं जून सेवन को जो 3rd shift में एग्जाम हुआ था, तीन शिफ्ट में एग्जाम होता है, june 4th को june 6 को जो एग्जाम हुआ था उनके हम लोग तीनों शिफ्ट करवा चुके हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर वन है। देखिए क्वेश्चन नंबर वन क्या है। क्वेश्चन नंबर वन है fill in the blanks with the most appropriate word. हमें अप्रोप्रिएट वर्ड देखना है। The old man wished to donate his dash with wealth for upliftment of the downtrodden.
The old man wished, sentence पढ़ते हैं सबसे पहले। ओल्ड मैन जो है, एक ओल्ड मैन थे, इसलिए उस किसी पर्टिकुलर की बात करें इसलिए द लग गया है यहाँ पर। तो द ओल्ड मैन, उन्होंने क्या किया, विश किया, ये उनकी इच्छा थी टू डोनेट, डोनेट करने की उन्होंने इच्छा जाहिर की, डोनेट करने की, दान देने की, क्या, हिज वेल्थ, उनकी वेल्थ को, ठीक है। ये नाउन है और ये हमारा पजेसिव एडजेक्टिव है, ठीक है। तो पजेसिव एडजेक्टिव नाउन के लिए आता है, तो यहाँ पे नाउन मिल गया, तो नाउन तो इसका आ गया, यानी कि यहाँ पे कोई आएगा तो क्या होना है, सिर्फ एडजेक्टिव ही आएगा। तो हमें ढूंढना है ऑप्शंस में से एडजेक्टिव कौन है, राइट। एक तो ये काम करना है। वेल्थ किसके लिए, for the upliftment of the downtrodden. देखिए जो आगे सेंटेंसेस में फॉर है और इसमें ऑफ है, ये दोनों क्या है, प्रेपोजिशन है। और प्रेपोजिशन जहाँ पे भी आता है ना, हमें सबसे पहले देखना होता है प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट कौन है, यानी कि प्रेपोजिशन आया तो उसका नाउन आना चाहिए। जैसे यहाँ पे प्रेपोजिशन है फॉर, तो इसका नाउन क्या है, अपलिफ्टमेंट है। इस एम ई एन टी, जहाँ जिस भी वर्ड में एम ई एन टी लग जाता है वो क्या होता है, नाउन होता है। तो ये हमें हिंट मिल गया, और फॉर के लिए आया है। इसी तरीके से ऑफ जो है ये भी प्रेपोजिशन है और प्रेपोजिशन का नाउन कहाँ है, डाउन ट्रोडन, ये नाउन है। हमेशा ये होगा ही होगा। तो अगर ऐसा हो जाता है ना कि इसके बाद अगर ऑप्शन आया है यहाँ पे फिलअप करना है और यहाँ पे ये एडजेक्टिव है, ये वर्ब है और ये फॉर एग्जाम्पल ये एडजेक्टिव है, ये वर्ब है, ये नाउन है और ये और कोई पार्ट ऑफ स्पीच है, तो हमें क्या होगा, इजी होगा ये फाउंड करना, क्योंकि ये नाउन है इसलिए इसका आंसर क्या होगा, नाउन ही होगा। प्रेपोजिशन के बाद हमेशा नाउन आता है। तो ये तो थोड़ी अ, अलग बात हो गई, हम लोगों ने लीक से हटके बात करी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर जो है हमारा, उसके ऑप्शन में हमने देख लिया था कि एडजेक्टिव आना चाहिए। तो सबसे पहले तो देखते हैं एमिनेंट एडजेक्टिव है, कैसा पर्सन, कैसा राइटर। एमिनेंट क्या होता है, फेमस, है ना, फेमस राइटर, नॉलेजेबल राइटर, तो फेमस के लिए आता है, एडजेक्टिव है ये, है ना। तो राइटर के लिए आता है या ज्ञान के लिए आता है, नॉलेज के लिए आता है। तो यहाँ पे तो वेल्थ की बात हो रही, तो एमिनेंट वेल्थ नहीं होगा, इसलिए ये एमिनेंट यहाँ पे गलत है। इमेंस, इमेंस यानी क्या हो जाएगा, इमेंस यानी बहुत सारा, ह्यूज अमाउंट में, लार्ज अमाउंट में, इनॉर्मस अमाउंट में, लार्ज है ना, बहुत सारा। इंटेंस, इंटेंस क्या होता है, इंटेंस स्टोरी होती है, यानी कि डीप, डीप टेल्स होते हैं ना, डीप स्टोरी, इमेंस स्टोरीज, जहाँ पे बहुत ज़्यादा फीलिंग्स हो, बहुत ज़्यादा इमोशंस हो, कोई भी बात गहराई से कही हुई हो, तो इमेंस, इमेंस लव होता है, नहीं बहुत ज़्यादा लव होता है। इमेंस स्टोरी होती है, यानी बहुत डीप स्टोरी होती है, इमेंस फीलिंग्स होती है। और नेक्स्ट वर्ड तो बिल्कुल ही अलग है, एल्यूसिव लिखा हुआ है। एल्यूसिव क्या होता है देखते हैं हम, रुको सबसे पहले हम देखते हैं एमिनेंट इसमें आएगा क्या, इस वर्ड में एमिनेंट वर्ड किसको हमने हटा दिया था पहले, तो ये हट जाएगा। इमेंस यानी क्योंकि लार्ज और ह्यूज होता है तो वो वेल्थ के साथ आ जाएगा, ये आ सकता है। इंटेंस वेल्थ के साथ नहीं आएगा। इंटेंस क्या होता है, इमोशन है, फीलिंग है, स्टोरीज है, ये सब कुछ, तो ये भी नहीं आएगा। तो हमारा जो राइट आंसर है वो क्या है, इमेंस हो जाएगा इस वाले में।
तो इमेंस वेल्थ सेंटेंस पढ़ के देखिए, the old man wish to donate, old man ने विश किया डोनेट करने का, क्या इसका इमेंस वेल्थ, मतलब उसके पास जो इतना सारा वेल्थ था, इतना सारा जो पैसा था, वो धन था, उसने क्या किया, डाउन ट्रोडन, डाउन ट्रोडन यानी जो पिछड़ा वर्ग है, जो दबा कुचला वर्ग है, है ना, जो बहुत ज़्यादा तरक्की नहीं कर पाया है, वो वर्ग, उस वर्ग के अपलिमेंट, अपलिफ्टमेंट के लिए, यानी उसके, उसको आगे बढ़ाने के लिए वो अपना सारा वेल्थ जो है इमेंस, वो उसको डोनेट करने की उन्होंने इच्छा जताई, राइट। ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हो गया। अच्छा, ये वर्ड रह गया एल्यूसिव, इसको आप देख लेते हैं। तो एल्यूसिव जो वर्ड होता है ये क्या होता है, डिफिकल्ट टू फाइंड होता है, यानी डिफिकल्ट टू अचीव, जैसे elusive aim, elusive aim, elusive partner, elusive person, difficult to find, है ना। ये तो हो गया, पर कुछ सर्च करना हो तो डिफिकल्ट टू फाइंड। अगर डिफिकल्ट टू अचीव हो गया तो अचीव हमें क्या करना होता है, कोई एम है, कोई जॉब है, कोई टास्क है, कोई पर्पस है, उन सबको अचीव करना होता है, तो अचीव करने के लिए भी हम इसका यूज कर सकते हैं एल्यूसिव। तो एल्यूसिव वेल्थ तो हो नहीं सकता, यानी डिफिकल्ट टू फाइंड वेल्थ ऐसा नहीं होगा। तो ये यहाँ पे इनअप्रोप्रिएट है, ये इनअप्रोप्रिएट है, ये इनअप्रोप्रिएट है, इमेंस इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। ट्रांजाइंट है ना, ट्रांजाइंट क्या होता है, something temporary for short term, कोई ऐसा टास्क, कोई ऐसा काम, कोई ऐसी चीज जो कैसी हो, टेम्पररी हो, जैसे टेम्पररी जॉब हो सकती है, टेम्पररी लाइफ हो सकती है, या टेम्पररी वर्क टाइम हो सकता है, ऐसे करके कुछ भी, है ना। स्टेशनरी, स्टेशनरी क्या होता है, stationery that can not be move. A वाला है, देखिए यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ए वाला स्टेशनरी स्टेशन से बना हुआ है, जो कि मूव नहीं होता, जो कि फिक्स होता है, दैट कैन नॉट मूव। यहाँ पे मैं आपको बता दूं एक और स्टेशनरी होती है जहाँ से आप पेन, पेंसिल और इरेजर और अपने ज़्यादा स्टेशनरी वाले सामान खरीद के लाते हैं, वहाँ पे क्या आता है, ई आता है, वो स्टेशनरी शॉप होता है, और ये स्टेशनरी है जो कि मूव नहीं कर सकता, ठीक है। स्टेशन से याद रखना, स्टेशन में ए जोड़ते ही क्या बन जाएगा, स्टे, स्टे जो कि मूव नहीं कर सकता। परमानेंट, अच्छा ढूंढना क्या है हमें, एंटोनिम ढूंढना है इसका। टेम्पररी का ऑपोजिट परमानेंट हो सकता है, टेम्पररी यानी जो कि अस्थायी है, जो कि कभी भी बदल सकती है, जो थोड़े समय के लिए, और परमानेंट जो कि हमेशा बने रहने वाली। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। सेलेस्टियल, सेलेस्टियल बॉडी होती है, सेलेस्टियल हेवनली बॉडी, यानी स्टार्स से, स्काई से, या उससे रिलेटेड स्पेस से रिलेटेड। और टेम्पोरल, टेम्पोरल यानी that is for temporary time, है ना, जो कि छोटे टाइम के लिए उसको टेम्पोरल बोलते हैं। तो यहाँ पे हमारा आंसर टू हो जाएगा। इसी के साथ चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। अंडरलाइन सेगमेंट को हमें देखना है। The heavy losses in business, business में हैवी लॉसेस, समझ में आ रहा है, इन यहाँ पे प्रपोजिशन है और प्रपोजिशन के बाद क्या आता है, नाउन आता है, तो इसका नाउन हो गया। Heavy losses in business came, बिजनेस में हैवी लॉसेस आई। कैसे? Like a bolt from the blue, जैसे कि ब्लू में से बोल्ट निकल के आ गया हो। यहाँ पे आपको वैसे तो ये ईडियम है, है ना, ईडियम है क्योंकि ये अंडरलाइंड है। ये जो ब्लू है ना ये स्काई के लिए रेफर्ड है और स्काई में कोई बोल्ट हो जाना, छेद, जो कि क्या है, बिल्कुल इम्पॉसिबल सी बात है। तो इसका जो आंसर होगा ना, इम्पॉसिबल नहीं होगा, अनएक्सपेक्टेड डिजास्टर, कोई ऐसी घटना जिसको आपने कभी इमेजिन नहीं किया था। जैसे कि you can't imagine there, there can never be a hole in the sky, नहीं हो सकता, बोल्ट इन द स्काई नहीं हो सकता। Similarly something that is unexpected, कोई ऐसी चीज़ हो जाए जो अनएक्सपेक्टेड है, उसके लिए इस, इस ईडियम का यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पे हो गया है। नेक्स्ट पे चलते हैं। क्या है, पैसिव बनाना है। सम पीपल बिलीव, देखो बिलीव आता है, कंसिडर आता है, होप आता है, तो हम उस सेंटेंस को इससे स्टार्ट करते हैं, इट इज और बिलीव का थर्ड फॉर्म, क्योंकि एक्टिव से पैसिव बनाते समय हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है। बहुत शॉर्ट ट्रिक है, तो हैज बीन बिलीव्ड है, वॉज बिलीव्ड है, इज बिलीव्ड है, ये वाला सही हो सकता है। इसमें बिलीफ कर दिया गया है, बिलीफ क्या है, नाउन है, जबकि हमें क्या चाहिए होता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म चाहिए होता है। तो बहुत ईजी है इस वाले को तो करना, आराम से ये हो गया है ना, बहुत आराम से। आ, आगे देख लो, it is believed by some people, इसको हम हटा भी सकते थे, पर क्योंकि पीपल में सम लगा दिया गया है, पीपल होता, अगर केवल पीपल होता तो ये होता अनइम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट, हटा देते। सम पीपल करके यहाँ पे क्या कर दिया, उसको थोड़ा सा स्पेसिफाइड कर दिया। कुछ लोगों का ये मानना है या कुछ लोग ऐसा विश्वास करते हैं कि यहाँ पे ऐसा बोला गया या विश्वास किया गया है किसके द्वारा, कुछ लोगों द्वारा। क्या, that discipline means blind submission to authority. जब it is believed, it is considered आता है तो आगे वाले सेंटेंस का टेंस नहीं चेंज होता है। और वैसे भी हम टेंस चेंज नहीं करते, पर जो हम उसको चेंज करते हैं सेम टेंस वाला जो एक्टिव से पैसिव बनाते समय सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट, वो कुछ यहाँ पे नहीं किया जाता। तो पूरा सही है ये। आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। फाइव क्या है, करेक्टली स्पेल्ट निकालना है। करेक्टली स्पेल्ट में देखो सबसे पहले कॉरिजेबल लिखा हुआ, क्योंकि करेक्टली स्पेल्ट निकालना है यानी बहुत सारे गलत भी होंगे, है ना। तो सबसे पहले कॉरिजेबल है, कॉरिजेबल की स्पेलिंग क्या होती है, C O R R I G I B L E. हमें ऐसा देखने में लगता है कि ये सही है पर ये गलत है, रॉन्गली स्पेल्ट है ये, है ना। तो कॉरिजेबल जिसको करेक्ट किया जा सके। कॉन्शियस में भी यहाँ पे एस आता है, सी ओ एन एस, कॉन्शियस यानी अवेयर। कंप्लेसेंट, कंप्लेसेंट में एस नहीं आता, सी आता है, तो ये वाला गलत है। और अच्छा ये भी दोनों गलत है। कंटेम्प्टेबल है ये, है ना। और कंटेम्प्टेबल क्या होता है, समथिंग वेरी डिस्गस्टिंग, डिस्गस्ट, तो ये तो सही है। और ये क्या था, कंप्लेसेंट, कंप्लेसेंट क्या होता है, टू सेटिस्फाइड, जो किसी चीज से बहुत ज्यादा ही सेटिस्फाइड हो, जितना नहीं होना चाहिए, उससे भी ज़्यादा तीस अनटुस्ट है ना, तो ये होता है, तो ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये हमने देख लिया, तो सही कौन सा है, कंटेम्प्टेबल, जिसका मतलब डिसगस्ट होता है, राइट। तो ये इसका आंसर होगा, क्योंकि करेक्टली स्पेल्ड इसमें क्वेश्चन पढ़ना बहुत ज़रूरी था। कहीं कुछ लोगों ने, कुछ बच्चे ने ऐसा भी कर दिया है इसमें कि ये जो दो तीन चीज़ें हैं ना, ये क्या है, गलत है, और क्योंकि बहुत जल्दी में देखा क्वेश्चन और इसमें अच्छा इसमें गलती है तो इसको हमने टिक कर दिया, जबकि ये ये भी गलत था, ये भी गलत था और ये भी गलत था, हमें राइट ढूंढना था। आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे, तो आप ध्यान रखें जब क्वेश्चन पढ़ते हैं। सिक्स क्या है, if so many catches had not being dropped. Quickly देखिए, क्विकली, बहुत जहां तक मैंने पढ़ा वहीं तक मैं एरर मिल चुका है। We would have won the match, we would have won the match. आपको मैं बता दूं, इफ से स्टार्ट हो रहा है, कंडीशनल सेंटेंस है, ये क्या है, कंजंक्शन ऑफ कंडीशन है ना, तो कंडीशन वाला सेंटेंस है और यहाँ पे हमें इफ मिल गया है जो कंजंक्शन है, है ना, ऑफ कंडीशन। तो इफ सो मेनी कैचेस, अगर बहुत सारे कैचेस ड्रॉप नहीं होते, छूटते नहीं, तो क्या होता, we would have won the match, हम मैच को जीत जाते, यानी हम मैच को नहीं जीते, क्यों, क्योंकि बहुत सारे कैचेस छूट गए, है ना। अब देखिए यहाँ पे वुड है, हैव है, प्लस वर्ब थर्ड है, ये तो ठीक है, है ना, यहाँ पे would have won verb third है, ये ठीक है। अब इधर would have plus verb third आ रहा है, तो इधर का स्ट्रक्चर क्या होता है, हैड प्लस वर्ब थर्ड, ठीक है, ये होता है। अगर पैसिव हो तो had plus been plus verb third, ठीक है, ये स्ट्रक्चर होता है। तो यहाँ पे इन दोनों में से एक स्ट्रक्चर है, ये वाला भी नहीं है और ये वाला भी नहीं है, तो हैड नॉट बीइंग ड्रॉप्ड जो है गलत हो जाएगा, हैड नॉट बीइंग ड्रॉप्ड होगा क्योंकि थर्ड फॉर्म आना चाहिए। तो हमारा ये वाला जो सेक्शन है इसमें गलती है। क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं। सेवन में यहाँ पे क्या है, सेवन में पैसेज है, बहुत इजी पैसेज है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, देखिएगा। There was still a light on in Mo's room. Mo कोई पर्सन का नाम है, हम इसको थोड़ा सा अच्छा सा लिख देते हैं ना, जैसे कि फादर है क्योंकि ये, या मदर है, we do not know, M O है, है ना, तो हम इसको मैक लिख देते हैं, ठीक है। There was still a light on in Mac's room, Mac के रूम में अभी तक a light was on, light on थी मतलब स्विच ऑन था उस लाइट का। He often stayed dash reading late into the night. देखो सब यहाँ लिखा हुआ है कि वो रात में लेट तक, ऑफन अक्सर, ये उसकी हैबिट बता रहा है कि अक्सर वो रात में लेट तक क्या करता था, रीडिंग करता था नाइट में, है ना। तो ही ऑफन स्टेड लिखा हुआ है, तो स्टेट के साथ मैं बता दूं, स्टे आउट का मतलब क्या होता है, बाहर रहना। स्टे अवे का मतलब क्या होता है, किसी से दूरी बना के रखना। स्टे फॉर कुछ नहीं होता, कोई फ्रेजल वर्ब नहीं होता। और स्टे अप, स्टे अप मतलब रात में यूजुअल टाइम से देर तक जगना, stay up late, stay up reading late into the night. देखो अब आप लोग सोच रहे होंगे वैसे ये हमारे इसका पार्ट नहीं है करेक्शन का, पर मैं आपको बता दूं।
यहाँ पे इनटू द नाइट आया। जनरली हम लोग क्या यूज करते हैं, नाइट के साथ एट नाइट यूज करते हैं, पर यहाँ पे इनटू क्या आया, क्यों आया? इनटू द नाइट का मतलब ड्यूरिंग द नाइट होता है, ये ध्यान रखिएगा, ये बहुत कम हमें बताया जाता है। Generally we we do not know this thing, है ना। तो ड्यूरिंग जब हमें लिखना होता है तो ड्यूरिंग द नाइट की जगह इनटू द नाइट भी लिखा जा सकता है, और यहाँ पे लिखा हुआ है तो आप इसको प्लीज ध्यान दें, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। आगे देखते हैं, Magi had dash her love of books from him. Him आ गया है, यानी कि ये मैक जो है, जो मॉस जिसका नाम है, वो क्या है, फादर होंगे इसके। और यहाँ क्या लिखा हुआ है कि मजाए जो है, Magi had dash her love of books. Magi को उसका जो लव ऑफ बुक मिला है वो कहाँ से मिला है, फ्रॉम हिम, उससे मिला है। तो फादर से मिला है, यानी कि सिर्फ एक ही वर्ड आएगा, इनहेरिट। इनहेरिट होना यानी पैतृक कुछ मिलना, है ना, किसी से आनुवांशिक तरीके से या जीन्स में मिलना, उसको इनहेरिटेड बोला जाता है। एक्सट्रैक्ट यानी किसी में से निकालना, प्रोक्योर भी निकालना होता है, और गेन यानी अचीव करना होता है। लेकिन इनहेरिट वर्ड क्यों, क्योंकि पेरेंटल उसको मिला है यहाँ से, इसलिए हम यहाँ पे इनहेरिटेड लिखेंगे। द मजाई हैड इनहेरिटेड, मजाई ने इनहेरिट किया है अपने लव ऑफ बुक्स को, कहाँ से, फ्रॉम हिम से। When she dash refuge with him from a bad dream. देखो when she, when आ गया यहाँ पे, ये एक ट्रिक है। व्हेन जब भी आता है सेंटेंस में तो यहाँ वर्ब का सेकंड फॉर्म आता है। क्या आता है, वर्ब का सेकंड फॉर्म आता है। तो टेक्स इज फर्स्ट फॉर्म, ये सेकंड फॉर्म है, ये हैज टेकन और ये फ्यूचर। तो हमारा आंसर क्या होगा, ये होगा took, second form, right. When she took refuge, एक तो ये हो गया। और अगर हम बात करें तो पास्ट की बात हो रही है, ये रहा पास्ट की बात हो रही है, और यहाँ पे इनमें से एक भी ऑप्शन पास्ट का नहीं है टुक के अलावा, राइट। तो दोनों तरीके से सही है ये वाला ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। When she took refuge with him for from a bad dream, जैसे ही वो बैड ड्रीम से उड़ जाती थी, nothing could lull back to sleep. Lull back, lull back यानी लल, ललाबाई होता है ना, ललाबाई यानी लोरी, तो कुछ भी उसको वापस नहीं सुला पाता। Better than Mo's calm breathing. तो लल जो है, लल किसको, हिज आएगा या हर आएगा या इट आएगा या देम आएगा, बताइए। इट तो चीज़ों के लिए आता है, देम यहाँ लोगों के लिए आता है, पर हम बात किसकी कर रहे हैं, मजाई की, कि मजाई जब भी ड्रीम से उठ जाती थी तो कुछ भी उसे सुला नहीं सकता था। कुछ भी कौन, उसको her, her back to sleep better than Mo's calm, calm breathing. Mo's जो उसके फादर थे उनकी काम ब्रीदिंग, ब्रीदिंग, उनकी सांस लेने की आवाज़ है। Dash her and the sound of the pages turning, beside her आएगा यहाँ पे, साइड में, जो उसके साइड में बैठे होते थे और क्या कर रहे होते थे, बुक के पेजेस टर्न, मतलब he use to read book while she use to sleep, वो उनके पास में सो जाया करती थी। ये पैसेज था एक फादर और एक डॉटर की स्टोरी थी। इजी सा क्वेश्चन था, बहुत ज़्यादा टफ नहीं था। क्वेश्चन नंबर जम्बल्ड आ गया है, मतलब कि अब हमें ये देखना है कि कौन सा सही है। Only the fittest creature can survive while only आ रहा है, सिर्फ फिटेस्ट ही है जो सर्वाइव कर सकते हैं, है ना, वाइल कॉम्पिटिंग फॉर फूड, जब कॉम्पीट कर रहे हैं फूड के लिए। तो ये इंट्रोडक्टरी नहीं हो सकता है, और अगर हो भी सकता है तो एक बार हम इसको छोड़ते हैं। दो ऑप्शन ए के हैं, आगे देख लेते हैं। Why do some species survive and others become extinct? क्यों कुछ स्पीशीज हैं जो सर्वाइव कर पाते हैं और अदर जो हैं वो क्या बन जाते हैं, एक्सटिंक्ट बन जाते हैं, मतलब कि वो धीरे-धीरे ख़त्म हो जाते हैं। हिज आंसर वाज दैट, उनका आंसर ये था कि जो भी हो पर ये नहीं आएगा बिगनिंग में। This was the question that Darwin asked himself. Darwin की बात हो रही है और डार्विन ने ये क्वेश्चन पूछा खुद से। कौन सा क्वेश्चन? कि why do some people some species survive. तो बी का जो है सी से पेयर बन रहा है, क्या बी का सी पेयर बन रहा है? इसमें नहीं बन रहा है, इन दोनों को काट दो, इसमें बन रहा है और इसमें भी नहीं बन रहा, ठीक है। तो हमारा स्टार्टिंग बी से होगा और फिर पेयर बनेगा बी और सी से, तो हमारे सारे ऑप्शन रिजेक्ट हो जाएंगे और हमें ये वाला आंसर बहुत आराम से मिल जाएगा। देखिए जम्बल्ड सेंटेंसेस अगर आपको करने में प्रॉब्लम आती है तो मेरे कुछ videos हैं जहाँ पे आपको ये बताया गया है कि जम्बल्ड सेंटेंसेस को बहुत आराम से कैसे किया जा सकता है, तो वो वीडियो देख लीजिए और अगर फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो मुझसे पूछ लीजिएगा, राइट। आगे चलते हैं, फिर से मोस्ट अप्रोप्रिएट वर्ड पूछा गया, the committee members were in dash. Committee members जो थे ना वो डैश में थे over the budget for the function. Function के बजट को लेकर कमिटी मेंबर्स जो थे वो डैश में थे। पहला है डिफरेंस, तीसरा है सॉरी सेकंड है डेसेंट। डेसेंट यानी डेसेंट यानी ऊपर से नीचे उतरना, ठीक है, ये होता है descent, from up to from down to from up to down, ठीक है, ये होता है डेसेंट। तो ऑप्शन देखते हैं इसके। देखिए ऑप्शन सबसे पहला है डिफरेंस। डिफरेंस का मतलब होता है अंतर होना, है ना। और सेकंड जो है वो है डेसेंट। डेसेंट यानी ऊपर से नीचे उतरना, डिसेंट। और असेंट होता है नीचे से ऊपर जाना, ठीक है। और डेफरेंस होता है, डेफरेंस यानी क्या होता है, टू रिस्पेक्ट समबडी, किसी का रिस्पेक्ट करना। और लास्ट है डिसेंट। तो डिसेंट और डिसेंट और डिफरेंस, यहाँ पे क्या था, हाँ जो डिफरेंस है और डिसेंट यानी डिफर करना, डिफर करना मतलब कि ओपिनियन में अंतर रखना, ठीक है। तो डिफरेंस यानी तो अंतर होगा और ये नाउन है तो यहाँ पे डिफरेंस आ जाता है, आ सकता है कि इन डिफरेंस थे वो या वो एक दूसरे से अलग थे, ओपिनियन वाइज अलग थे, तो डिफरेंस आएगा, अंतर आएगा। और डिसेंट क्या है, वर्ब है, डिफर करना। तो यहाँ पे ये बात ध्यान रखने की, सेम मीनिंग, लेकिन हमें क्या चाहिए, इन है, इन क्या है, अभी अभी मैंने बताया था प्रेपोजिशन, प्रेपोजिशन के बाद नाउन चाहिए और नाउन हमारा ये है, क्योंकि ये कैसे पता चला, किसी भी वर्ड के अगर लास्ट में ई एन सी ई आ रहा है तो वो नाउन है, है ना। ई एन सी ई आ रहा है, I S M आ रहा है या, नेस आ रहा है या मेंट आ रहा है, ये कुछ हिंट्स हैं जो हमें पता चल जाती है। शन आ रहा है, आई ओ एन आ रहा है, तो ये सब क्या है, नाउन है। ए एन सी ई आ रहा है, ई एन सी आ रहा है, सब नाउन है। तो डाउन है तो प्रेपोजिशन के बाद आएगा। नेक्स्ट इज लिबर्टी। लिबर्टी का हमें एंटोनिम बताना है। अब एंटोनिम बताने के लिए लिबर्टी का मीनिंग पता होना चाहिए। तो लिबर्टी का मीनिंग क्या होता है, फ्रीडम होता है, जो कि यहाँ पे दिया गया है। ऑटोनॉमी यानी भी फ्रीडम होता है। रिजर्वेशन, रिजर्वेशन यानी बुकड। कोई चीज़ कैसी हो गई, आपने टिकट क्या करवा लिया, बुक बुक करवा लिया। तो लिबर्टी यानी फ्रीडम, फ्रीडम यहाँ पे ऑलरेडी है, ये भी फ्रीडम होता है। रिजर्वेशन यानी बुक, और हमें अप्रोप्रिएट एंटोनिम ढूंढना है जो कि ये है स्लेवरी। स्लेवरी का मतलब क्या होता है, गुलामी, है ना। स्लेव्स क्या करते हैं, स्लेव बन जाते हैं जो किसी के लिए नौकरी करते हैं, किसी का काम करते हैं। नेक्स्ट है अंडरलाइन ईडियम का फिर से meaning. Kicked up a row, he kicked up a row, उसने रो को किक कर दिया। कब, व्हेन ही वाज डिनाइड, जब उसको मना करना कर दिया गया to entry to the amusement park. Amusement park, एक अम्यूजमेंट पार्क में उसको जाना था पर उसको डिनाई कर दिया गया, तो उसने क्या कर दिया, kicked up a row, waited in a queue, cried with sorrow, created a fuss, kicked the guard. देखिए सारे मीनिंग ऐसे लगते हैं कि हो सकता है यहाँ पे सही हो, लेकिन ईडियम्स के केस में क्या है, हमें तुक्के नहीं लगाने होते, हमें पता होना चाहिए एग्जैक्ट मीनिंग। तो किक्ड अप अ रो यानी रो को किक कर दिया, यानी सब कुछ बिगाड़ दिया, यानी ही क्रिएटेड अ फस, उसने वहां पे फस क्रिएट कर दिया, हंगामा कर दिया जब उसको वहां पे एंट्री नहीं मिली। नेक्स्ट है ग्रामेटिकल एरर देखनी है, पूरे सेंटेंस को देखेंगे। ईच आ रहा है, ईच के बाद ऑफ, फिर द, फिर गर्ल्स। तो each of the, one of the, most of the, है ना, जब भी ऐसे आते हैं तो यहाँ पे नाउन कैसा होता है, प्लूरल। देखिए दो तीन चीजें जो इससे रिलेटेड आती हैं एग्जाम में, एक तो ये आएगा, तो इसके बाद यहाँ पे या तो आर्टिकल आएगा, एक चीज आर्टिकल आ सकता है, और दूसरी चीज पजेसिव एडजेक्टिव आ सकती है। अब अगर आपको ये नहीं पता पजेसिव एडजेक्टिव क्या होता है तो मैं बता दूं, my, his, her, our, their, its और एक और रह गया योर, है ना। ये सब क्या होते हैं, पजेसिव एडजेक्टिव होते हैं। तो या तो पजेसिव एडजेक्टिव आएंगे या फिर आर्टिकल द आएगा, और कोई आर्टिकल नहीं, ए एन नहीं। तो डेफिनेट आर्टिकल लिख देती हूँ मैं, डेफिनेट आर्टिकल आएगा ईच ऑफ द, और नाउन कैसा आएगा, noun should always be plural. Noun कैसा होगा, हमेशा प्लूरल। अब आप देखिए नाउन तो plural, each of the girls, girls में से हर हर एक नाउन प्लूरल, लेकिन जो हमारा वर्ब है वो वर्ब कैसा होना चाहिए, हमेशा सिंगुलर। ईच के साथ, वन के साथ, एवरी वन के साथ, जो जो सिंगल वाले हैं, आइदर के साथ, either of the girls, neither of the girls, जब भी ये वाला है, प्लूरल वाले नहीं, मोस्ट के साथ तो वर्ब भी प्लूरल आएगा क्योंकि मोस्ट यानी ज़्यादा होता है, पर इन सब का सेंस क्योंकि एक होता है इसलिए वर्ब हमेशा कैसे सिंगुलर आता है, क्योंकि गर्ल्स में से हर एक ने क्या दिया, एक गिफ्ट दिया। तो हम बात किसकी कर रहे होते हैं, एक की बात कर रहे होते हैं, इसलिए वर्ब हमेशा सिंगुलर आता है। तो यहाँ पे तो वर्ब प्लूरल दे दिया, इसलिए इस हैव के साथ क्या आएगा, हैव की जगह पर हैज आएगा गर्ल्स के लिए, गर्ल के लिए, एक गर्ल के लिए। तो यहाँ पे ये वाला आंसर जो है गलत है, राइट। आगे देखते हैं।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 17 पे आ गए हैं, जहाँ पे हमें क्या करना है, अंडरलाइन किया हुआ है, यानी कि इस अंडरलाइन सेगमेंट को देखना है, कोई और ऑप्शन इससे ज़्यादा फिट है तो हमें उसे रखना है, नहीं तो हम नो इम्प्रूवमेंट भी चुन सकते हैं, राइट। आरती पढ़ते हैं क्वेश्चन को। Let us not neglect important aspects, let us not यानी हम ना करें, क्या ना करें, नेग्लेक्ट ना करें, किसको, इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स को, इंपॉर्टेंट वेज को, किसके, लाइफ के इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स को हमें नेग्लेक्ट नहीं करना चाहिए। Although pursue momentary pleasure, although देखिए क्या होता है, सबसे पहले तो ऑल्दो को समझिए। ऑल्दो क्या होता है, हालांकि, क्या होता है, हालांकि। अब हालांकि कब बोलते हैं हम, जब आगे लिखा हुआ है कि आ, वो टाइम पे पहुंच गई, हालांकि बारिश बहुत तेज हो रही थी, वो टाइम पे पहुंच गई, जबकि उस, जबकि फिर भी बा-, जबकि बारिश हो रही थी फिर भी वो टाइम से पहुंच गई। तो यहाँ पे सेंटेंसेस क्या होता है, हालांकि, ऑल्दो, नेवरदलेस, हाउएवर, बट, ये सब क्या है, कंजंक्शन ऑफ कॉन्ट्रास्ट है। और कंजंक्शन ऑफ कॉन्ट्रास्ट क्या करते हैं, इस वाले में और इस वाले में विरोध जताते हैं। लेकिन कंजंक्शन के लिए आगे कॉन-, आगे क्लॉज होना चाहिए, पर यहाँ पे क्लॉज नहीं आ रहा है, यानी यहाँ कंजंक्शन की ज़रूरत ही नहीं है, कंजंक्शन नहीं चाहिए, यहाँ पे प्रेपोजिशन चाहिए। आइए देखते हैं, तो ये हमारा गलत हो गया। ऑल्दो के साथ परस्यू आ गया है वर्ब, तो ये भी गलत है। नो इम्प्रूवमेंट गलत हो गया। By persuade, by pursued momentary pleasure, देखो प्रेपोजिशन जो है ना हमारा, प्रेपोजिशन के बाद नाउन आता है, ठीक है। तो या तो नाउन आए जैसे कि बाय ट्रेन, बाय बस, ऐसे करके वाला एकदम प्योर नाउन आए। अगर प्योर नहीं नाउन आया है और अगर कोई वर्ब से नाउन बन गया है तो वर्ब से नाउन बनेगा तो कैसा बनेगा, वर्ब प्लस आईएनजी, जिसको हम क्या कहते हैं, जीरंड कहते हैं। तो प्रेपोजिशन के बाद या तो प्योर नाउन आना चाहिए, train, bus, mobile phone types, है ना, बिल्कुल प्योर नाउन चीज़ें या पर्सन, है ना, या वर्ब से बन के नाउन बन रहा है यानी कि जीरंड बन रहा है तो कैसा आना चाहिए, हमेशा आईएनजी आना चाहिए। तो यहाँ पे बाय परसुएड जो है वो गलत है क्योंकि वर्ब का थर्ड फॉर्म है, बाय के बाद कभी नहीं आएगा क्योंकि बाय क्या है, प्रपोजिशन, जीरंड आता तो ठीक होता। यहाँ पे वाइल प्रपोजिशन, ये वाला गलत हो गया, ठीक है, यहाँ वाइल प्रपोजिशन है और वाइल के बाद आईएनजी आ रहा है। अब इसको कंसिडर किया जा सकता है। जैसे ही हम इसको फिट करेंगे, हम इसका सेंस देखेंगे, ये आ सकता है, है ना। आगे देखते हैं, पहले थ्रू देख लेते हैं। थ्रू, फिर से वही थ्रू द फॉरेस्ट, है ना। तो थ्रू क्या है, से होकर गुजरना। थ्रू क्या होता है, देखो जिसको थ्रू नहीं पता है, जैसे ये क्या है, फॉरेस्ट, ठीक है। तो मेरा घर यहाँ है और मेरा ऑफिस जो है वो यहाँ है। मुझे घर से ऑफिस जाने के लिए, ऑफिस से घर जाने के लिए I have to go through the forest, मुझे फॉरेस्ट से होकर गुजरना पड़ता है, है ना। यहाँ से एंट्री किया और यहाँ निकल गई, या यहाँ से एंट्री किया और यहाँ निकल गई, तो होके गुजरना, से होके गुजरना, दिस इज कॉल्ड थ्रू, ठीक है। तो थ्रू का यहाँ पे कोई सेंस नहीं, और थ्रू के थ्रू प्रेपोजिशन है और प्रेपोजिशन के बाद वी थ्री आ रहा है, तो यहाँ पे ये गलत हो गया, राइट।
तो हमारा जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा? वाइल होगा। अब हम इस वाइल को लगा के देखते हैं। Let us not neglect, हमें नेग्लेक्ट नहीं करना चाहिए important aspects of life, life के इंपॉर्टेंट जो एस्पेक्ट्स हैं, जो वो मुद्दे हैं, उन्हें हमें नेग्लेक्ट नहीं करना चाहिए। वाइल करते हुए, वाइल यानी के दौरान, के दौरान क्या करते हुए? परसुइंग मोमेंट्री प्लेजर्स, मोमेंट्री यानी क्षणिक, यानी कि कुछ पलों के प्लेजर के लिए को एंजॉय करते समय हमें लाइफ के, जीवन के जो इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं, इम्पॉर्टेंट मुद्दे हैं, इम्पॉर्टेंट कॉर्नर्स हैं, इम्पॉर्टेंट, अ, जो पॉइंट्स हैं, उन्हें हमें मिस नहीं करना चाहिए, उन्हें हमें नेग्लेक्ट, मतलब कुछ थोड़ी सी, अ, मतलब थोड़े से हैप्पीनेस के लिए, थोड़े से जॉय के लिए हम हमारे लाइफ के बेसिक कॉन्सेप्ट को फेल कर दे तो दिस इज रॉन्ग, ये यहाँ पे कहा गया। तो ये इसके साथ मैच कर रहा है के दौरान ऐसा करते हुए, ऐसा करते हुए, कैसा करते हुए, वाइल परसुइंग, परस्यू करते हुए यानी अचीव करते हुए, क्या अचीव करते हो? मोमेंट्री प्लेजर्स, प्लेजर्स यानी खुशियाँ, मोमेंट्री क्षणिक खुशियाँ हासिल करते समय हमें जीवन के इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स को क्या नहीं करना चाहिए, नेग्लेक्ट नहीं करना चाहिए। हो गया 17, क्वेश्चन नंबर 18 पे आ जाते हैं हम। A trade that is prohibited by law, law, sorry, trade यानी बिजनेस, एक ऐसा बिजनेस जो कि प्रोहिबिटेड हो, मना हो, निषेध, इसका एग्जैक्ट हिंदी वर्ड होता है निषेध, जो कि बिल्कुल निषेध हो, बिल्कुल मना हो, जिस पे रोक लगी हुई है किसके द्वारा, लॉ के द्वारा, यानी कि कानून के द्वारा। कोई ऐसा बिजनेस जिसको कानून ने लॉ, अ, रोक दिया हो, तो इसके लिए वन वर्ड क्या होगा? तो आइए ऑप्शंस देख लेते हैं। इसके सबसे पहले इल्यूसिव है। देखिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या है, इल्यूसिव है। अभी अगर आपको याद हो शायद क्वेश्चन नंबर 1 या 2 में हमने स्टार्टिंग में कहीं पढ़ा था एक वर्ड इल्यूसिव है ना। इल्यूसिव क्या था? डिफिकल्ट टू अचीव। ध्यान रखिए एकदम सेम बोला जा रहा है, डिफिकल्ट टू अचीव। वर्ड जो है ना, कैसे स्पेल देखो, स्पेल अलग है लेकिन इसको भी इल्यूसिव बोल रहे हैं, इसको भी इल्यूसिव बोल रहे हैं, बिल्कुल सेम प्रोनाउंसिएशन है, है ना। तो सेम प्रोनाउंसिएशन इसलिए ध्यान रखें यूसेज। इसका मतलब डिफिकल्ट टू अचीव और इसका मतलब अनरियल, जो कि वास्तव में नहीं हो, अवास्तविक, ठीक है, कैसा हो, अवास्तविक। इनक्रेडिबल, अतुलनीय, इनक्रेडिबल यानी इनकम्पैरेबल, जिसकी हम तुलना नहीं कर सकते उसको इन, जैसे इनक्रेडिबल इंडिया बोलते हैं उसको हिंदी में अतुल्य भारत। इनएप्ट, एप्ट का मतलब आपको पता होगा, एप्ट यानी क्या होता है, प्रॉपर या फिर अप्रोप्रिएट, बिल्कुल सही, एग्जैक्ट, राइट, ठीक है। और इनएप्ट का मतलब क्या होगा, इनएप्ट का मतलब इन लगा दिया यानी ऑपोजिट हो गया, तो इनएप्ट का मतलब गलत है ना, रॉन्ग।
ठीक है, ये जो वर्ड्स है ना, ये जो वर्ड्स है ये एप्ट के बताए थे मैंने, एप्ट यानी प्रॉपर, एप्ट यानी एग्जैक्ट, एप्ट यानी राइट, एप्ट यानी सही, और इन लगा के ऑपोजिट बना दिया तो इनएप्ट का मतलब क्या हो गया, गलत हो गया, रॉन्ग हो गया। नेक्स्ट इज इलिसिट। इलिसिट यानी क्या होता है, इलीगल, जो कानूनी तौर पे लीगल नहीं हो, अवैध, जिसको मान्यता नहीं मिली हो गवर्नमेंट से, तो a trade that is prohibited by law, एक ऐसा बिजनेस जो लॉ के द्वारा मना किया गया हो, है ना, तो वो क्या हो जाएगा, इलीगल, इलिसिट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, रेटिसेंट, है ना। रेटिसेंट क्या होता है, the one who does not speak much, जो बहुत ज्यादा नहीं बोलते, कम बोलने वाले, है ना, कम बोलने वाला, the one who speaks less, ठीक है, वो रेटिसेंट होता है। कॉन्फिडेंट, जिसमें बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस हो। गैरुलस यानी टॉकेटिव, जो बहुत ज़्यादा बोलते हैं, टॉक, टॉकेटिव, ठीक है, ज़्यादा बोलते हैं जो। और साइलेंट, जो कि चुप रहते हैं। और एक्सट्रोवर्ट, एक्सट्रोवर्ट यानी कि जो बहुत ज़्यादा अपने आप को एक्सप्रेस कर पाते हैं। एक्सट्रोवर्ट होता है, इंट्रोवर्ट होता है एक, है ना। इंट्रोवर्ट जो अपनी बात नहीं रख पाते, जो क्या रहते हैं, चुपचाप रहते हैं, सहमे सहमे से, सहमे सहमे से, इसलिए क्योंकि उन्हें अपने आप को शेयर करना अच्छा नहीं लगता, अपनी बातों को एक्सप्रेस करना अच्छा नहीं लगता, है ना। तो हमें क्या करना है, सिनोनिम ढूंढना है। रेटिसेंट यानी कम बोलने वाला और साइलेंट यानी चुप रहने वाला। तो ये इसका आंसर हो सकता है। ये तो बहुत ज़्यादा बोलता है, ये भी बहुत ज़्यादा बोलता है, तो साइलेंट। अब देखो साइलेंट यानी तो एकदम होता है चुप, और, अ, रेटिसेंट यानी कम बोलने वाला, तो दोनों अलग-अलग वैरायटी के, लेकिन हमें क्या करना है, सिनोनिम बोल दिया है तो हम क्या ढूंढ रहे हैं, ये तो हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता, तो बचता क्या है ये। तो अब ये क्या है, जो साइलेंट है ये इसका एग्जैक्ट सिनोनिम नहीं है, लेकिन नियर सिनोनिम में आ रहा है, राइट, इसलिए हम लोग साइलेंट को देंगे, क्योंकि कई बार नियर सिनोनिम भी आ जाता है। अब एग्जाम में, एग्जाम का ही पेपर है हमारे सामने और उसमें ऑप्शन ऐसा दे रखा है, इसलिए साइलेंट को लिया गया है यहाँ पे। नेक्स्ट इज फ्यूरी। फ्यूरी का भी सिनोनिम ढूंढना। फ्यूरी का मतलब गुस्सा करने वाला, एंगर, एंग्री, है ना, तो एंग्री से रिलेटेड है। और सॉरो, फ्राइट, क्रुएलिटी, ठीक है, तो एंगर होगा फ्यूरी का, तो सॉरो यानी दुख होता है, फ्राइट यानी फियर, और क्रुएलिटी यानी ब्रुटैलिटी, यानी ब्रुटैलिटी और क्रुएलिटी को हिंदी में बोलते हैं क्रूएल होते हैं ना, जो बहुत ज्यादा क्रूर, यस क्रूर, ठीक है, जो बहुत ज्यादा ब्रिटल होते हैं, बहुत ज्यादा क्रूअल होते हैं, जो बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट होते हैं, और स्ट्रिक्ट से भी ज्यादा Hitler, Hitler is, uh, famous for this, है ना। हिटलर जो था वो कैसा था, क्रूअल था, वो ऐसे लोगों को मार देता था, उसको कोई दया नहीं आती थी। क्यों? क्योंकि ही वाज क्रूअल, ब्रूटल।
नेक्स्ट इज इंप्रूवमेंट वाला सेंटेंस है, we must endeavour, we must endeavour, हमें ट्राई करना चाहिए, कोशिश करना चाहिए, किसको, टू इंक्रीज, बढ़ाने को, क्या बढ़ाने को, women's access for education also employment. देखो पहले तो सेंटेंस समझना बहुत ज़रूरी है। हमें एंडेवर करना चाहिए बढ़ाने का, हमें एंडेवर करना चाहिए, ट्राई करना चाहिए, कोशिश करना चाहिए, क्या बढ़ाने का, किसको बढ़ाने का, वुमेन्स के एक्सेस को। एक्सेस यानी क्या होता है, पहुंच, वुमेन्स की पहुंच को बढ़ाना चाहिए, कहाँ पे, एजुकेशन के लिए, ऑल्सो एम्प्लॉयमेंट, एजुकेशन यानी शिक्षा, एम्प्लॉयमेंट यानी रोजगार, रोजगार, बिजनेस और मतलब काम और एजुकेशन दोनों ही में वुमेन्स की पहुंच हो, महिलाओं की पहुंच हो, ऐसा हमें करना चाहिए। तो एक्सेस हमेशा अपने साथ सबसे पहले तो टू लेता है, तो ये गलत हो गया, ये सही है, ये भी गलत हो गया क्योंकि यहाँ पे फॉर लिख रखा है, ठीक है। तो पहली गलती तो ये हो गई, एक्सेस हमेशा अपने साथ क्या लेता है, टू लेता है, तो टू ले लिया इस वाले में, ठीक है। अब एजुकेशन ऑल्सो एम्प्लॉयमेंट, अब ये ऑल्सो का क्या सेंस है, ऑल्सो कब आता है, जब बट पहले लिख दिया जाता, बट एजुकेशन ऑल्सो एम्प्लॉयमेंट, या तो ऐसे, या बट ऑल्सो, या बट ऑल्सो भी नहीं आएगा क्योंकि बट ऑल्सो नॉट ओनली का पेयर है ना, तो and आएगा क्योंकि हमें दो चीज़ें बतानी है, एजुकेशन में भी पहुंच होनी चाहिए और एम्प्लॉयमेंट में भी पहुंच होनी चाहिए, तो and आएगा जो कि यहाँ पे दिया गया है। अब इस वाले में और दे दिया गया है कि या तो एजुकेशन में हो या फिर एम्प्लॉयमेंट में, तो ये तो ये भी गलत हो गया। और यहाँ पे एक्सेस भी गलत है, ये वाला एक्सेस है, इसका मतलब क्या होता है, बहुत ज़्यादा, क्या होता है, एक्सेस में ही स्ट्रिक्ट है अगर कोई पर्सन एक्सेस में ही स्ट्रिक्ट है तो यानी कि बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, राइट। तो ये गलत हो गया। आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे, हमारे 22 क्वेश्चन नंबर है, the hunchback was being laughed at by everyone. Hunchback जो था वो हंसा, उसको उसके laughed at by everyone, हर कोई, हर व्यक्ति द्वारा हंसा जा रहा था, किस पर, हंचबैक पर, है ना, लाफ्ड एट। देखिए ये वाला जो है ना, ये ध्यान रखिएगा, लाफ के साथ अब एट आएगा ही आएगा, क्योंकि लाफ वैसे तो क्या इंट्रांजिटिव है, लेकिन कुछ इंट्रांजिटिव वर्ब अपने साथ प्रेपोजिशन लेके पैसिव बनाते हैं, ये उनमें से एक है। फिर इनमें क्या होता है, प्रेपोजिशन भी आता है और बाय भी आता है, दोनों आता है। यही वो केस है जहाँ पे दो प्रेपोजिशन एक साथ आ सकते हैं, अदरवाइज नहीं आते हैं। तो बीइंग आ गया, बीइंग यानी कि वर्ब में हमें क्या जोड़ना पड़ेगा, I N G जोड़ना पड़ेगा, राइट। और वॉज है, यहाँ पे क्या है, एवरीवन, तो एवरीवन के साथ भी वॉज आता है, तो वॉज आ जाएगा, एवरीवन वॉज, या तो एवरीवन वॉज, एवरीवन सही है यहाँ पर, इस गलत, टेंस हटा दिया इसने। लाफ्स, फिर से टेंस हटा दिया, लाफ्ड नहीं आएगा क्योंकि टेंस बिल्कुल चेंज नहीं होता, जो टेंस है जैसे कि यहाँ पे कॉन्टिन्यूअस टेंस है तो यहाँ पे भी कॉन्टिन्यूअस टेंस आएगा ही आएगा, और कॉन्टिन्यूअस टेंस अपने साथ हेल्पिंग वर्ब लेता है तो इसने हेल्पिंग वर्ब लिया, इसलिए फोर्थ ही इसका राइट आंसर है और कोई नहीं है। चलते हैं 23 पे। 23 क्या है, to give up the throne.
थ्रोन को छोड़ देना, सरेंडर कर देना, इसके लिए वन वर्ड है एब्डिकेट, यानी छोड़ देना, यही होगा। कंसाइन, असर्प और बिकीत नहीं होगा, राइट। अब देखो बिकीत क्या होता है, बिकीत होता है बांटना, देना, गिव का सिनोनिम है ये, है ना। कब काम आता है, जब हम लोग विल की बात करते हैं। विल क्या होता है, वसीयत, वसीयत ऐसे लिखा जाता है हिंदी में, शायद देख लीजिएगा, शायद गलत हो सकता है। विल यानी कि वसीयत, इसकी बात कर रही हूँ मैं, है ना। तो इसका स्पेलिंग भी विल होता है। तो विल में कुछ सी को कुछ देना, तो I bequeathed my money to my daughter, तो मैंने बिकीत कर दिया है, दे दिया है, ठीक है। और नेक्स्ट वर्ड है असर्प और कंजाइन और एब्डिकेट। तो सबसे पहले देखते हैं, देखो असर्प क्या होता है। असर्प क्या होता है, असर्प होता है जैसे कि मान लो मेरा कोई फ्रेंड है, है ना, मैंने उसको अपना कुछ अपना गोल्ड दे दिया रखने के लिए, बट उसने क्या किया, उसको देने का मन नहीं हुआ, उसने क्या कर लिया, उस पर कब्जा कर लिया। तो वो क्या बन गया, वो क्या हो गया, एक्शन क्या हो गया, असर्प, यानी उसने क्या कर लिया, हड़पना, to keep my things deliberately, जानबूझकर उसने मेरी चीज़ें क्या कर ली, रख ली, तो हड़पना हो गया। और कंसाइन, कंसाइन क्या होता है, टू सेंड समबडी, किसी को भेजना। जैसे पहले क्या करते थे राजा महाराजा अपने मंत्री को या अपने जो उनके जो फेवरेट पीपल होते थे अपने क्राउड में या अपने उसमें एम्पायर में, उसको वो क्या करते थे, भेज देते थे कि जाओ उससे जाके ये वाली चीज़ लेके आओ, तो या उससे उस पर हमला कर दो जाकर। तो किसी को किसी को भेजना, वो भी इसी मीन पर्पस, गलत कामों के लिए किसी को भेज देना, तो वो होता है कंसाइन करना। और एब्डिगेट, एब्डिगेट यानी क्या होता है, सरेंडर कर देना या छोड़ देना, चीज़ों से त्याग देना, तो ये होता है एब्डिकेट। ये यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा। थ्रोन को छोड़ देना, यानी थ्रोन यानी शासन, जो एम्पायर है उसको छोड़ देना। 23 हो गए यहाँ पे, 24 पे आते हैं फिर से बिलो जम्बल्ड सेंटेंस है। What can we do to avoid anger and provocation? हम क्या कर सकते हैं एंगर और प्रोवोकेशन को आ, आ, को अवॉइड करने के लिए। तो ध्यान दीजिए, पहला वाला जो आया था उसमें भी एक क्वेश्चन था, इसमें भी एक क्वेश्चन है, हो सकता है ये इसका फर्स्ट सेंटेंस हो। Anger and tension are prevalent, prevalent, prevalent यानी चलन में है, आजकल है, due to conflicts arising out of these differences. In differences के कारण जो कॉन्फ्लिक्ट्स आ जाते हैं, जो प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, उसके कारण एंगर और टेंशन आजकल प्रिवेलेंट है। The society is full of people who think and act differently. Society भरी हुई है ऐसे लोगों से, लोगों से जो कि थिंक और एक्ट, सोचती कुछ और है और करती कुछ और है, उन दोनों के सोचने और करने में अंतर होता है, ऐसे लोगों से सोसाइटी भरी हुई है। We need to develop in ourselves the capacity for conversion to turn negative experience into positive thinking. हमें अपने आप में ऐसी कैपेसिटी भरनी होगी जो हमें कन्वर्स कर सके to turn negative experience into positive. Negative किस में जा सके, पॉजिटिव में जा सके, ऐसा हमें कुछ करना होगा। अब देखिए सारे सेंटेंसेस अलग अलग है। अब हमें क्या करना है, एंगर और जो पहला वाला है ना, वो मिल रहा है। और यहाँ पूछा जा रहा है क्वेश्चन और यहाँ उसका आंसर दिया जा रहा है। तो जो हमारा ए और डी है इसका पेयर कहीं ना कहीं बन सकता है, ठीक है, ए और डी बन सकता है और सी हमारा जो है वो पहला सेंटेंस हो सकता है। तो पहला सेंटेंस अगर पूछा किसी ने, the society is full of people who think and act differently, ठीक है। तो देखिए हमने चारों पढ़ लिए और चारों अलग अलग हो सकते हैं। अब ऑप्शन देख लेते हैं, ए से भी स्टार्ट है, सी से भी स्टार्ट, अच्छा डी से और बी से स्टार्ट नहीं होगा, है ना, या तो सी से स्टार्ट होगा या फिर ए से। तो ए में क्या है, what can we do to avoid anger and provocation. अब ए में पूछा गया एंगर और प्रोवोकेशन को लिए हम क्या कर सकते हैं, और दूसरे वाले में कहा जा रहा है कि एंगर और टेंशन है आजकल मार्केट में क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट्स हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ए और बी का पेयर हमारा बन रहा है, या फिर बी और ए का बनेगा या फिर ए और बी का बनेगा। तो देखिए कैसे बनेगा, सी से स्टार्ट करेंगे क्योंकि अब डी से तो स्टार्ट होगा नहीं और ए से स्टार्ट नहीं हो रहा है, ठीक है, क्योंकि ये दोनों क्वेश्चन आंसर्स है। तो देखो हम स्टार्ट करेंगे सी से और सी यहाँ पे भी स्टार्ट हो रहा है। सी के बाद ए और डी का पेयर तो वैसे ही कट गया, ये वैसे ही कट गया, ये बचता है। सी के बाद बी आएगा और बी के बाद ए आएगा, बी और ए का पेयर सी बी ए, और फिर लास्ट में हम डी को रख देंगे क्योंकि ए का आंसर डी यहाँ पे दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे 24 क्वेश्चन हो गया है। अब आते हैं नेक्स्ट पे, select the correctly spelled, correctly spelled appearance, appearance में डबल पी आता है अगर आपको ध्यान हो, अबेंडेंस सही है, अटेंडेंस में ए आता है यहाँ पे, एरोगेंस में भी यहाँ पर ए आता है, A N C E, A N C E और अबंडेंस जो है वो बिल्कुल सही है। सारे ए एन सी वाले हैं, जिस भी वर्ड में लास्ट में ए एन सी ई आ रहा है या ई एन सी ई आ रहा है वो सब नाउन होते हैं। तो नाउन को पहचानने के बहुत सारे तरीके हैं जिससे आप नाउन को पहचान सकते हैं, राइट। तो बताइए, आइए स्टार्ट करते हैं। टेंथ जून 2019 फ़र्स्ट शिफ्ट। देखिए सबसे पहला जो क्वेश्चन है, करेक्ट एक्टिव ढूंढना है हमें। She was seen sitting in the last row, उसे देखा गया था, she was seen. तो यही, ये यहाँ से लेके यहाँ तक है ना, यही हमारा एक्टिव सेंटेंस, मतलब इसी का एक्टिव बना देंगे हम, यही पैसिव है, ये इसमें कोई चेंज नहीं होगा। Sitting in the last row, last row में बैठे हुए, इस सिटिंग का मतलब क्या, ये सिटिंग पार्टिसिपल है और पार्टिसिपल क्या होता है, एक्शन को करते हुए, है ना, तो बैठे हुए करते हुए वो है ये। तो she was seen, उसे देखा गया, तो she was seen है यानी कि किसने किया, इसमें ऑब्जेक्ट नहीं आया। और ऑब्जेक्ट कब हम लोग ओमिट कर देते हैं, हटा देते हैं, जब ऑब्जेक्ट कैसा होता है, अनइम्पॉर्टेंट होता है, या फिर एक से ज़्यादा होता है, या फिर हमें एग्जैक्टली नहीं पता होता है। और ऐसे अनइम्पॉर्टेंट कौन से ऑब्जेक्ट्स होते हैं, दे हो जाता है, वी हो जाता है, पीपल हो जाता है, या फिर कोई ऑब्वियस है जैसे the full police arrested the thief, तो ऑब्वियस है कि thief is always arrested by the police, doctor तो ये काम करेंगे, तो वहां पे हम उसको अनइम्पॉर्टेंट मान लेते हैं। तो यहाँ पे she was seen है, इन्होंने वी दे दिया है, तो मैंने बोला वी भी होता है, ये अनइम्पॉर्टेंट है ना।
तो वी रख दिया, तो वी ठीक है। अब देखिए दूसरी बात, पहला बात तो हमें वी मिल गया, सब्जेक्ट मिल गया, she was seen है ना, ये क्या है, she was seen क्या है, मतलब कि पास्ट सिंपल टेंस है, तो हमें इसमें टेंस चेंज करना नहीं होता है, तो वी सॉ कर देंगे। सीन क्योंकि थर्ड फॉर्म है, एक्टिव से पैसिव बनाते समय हम थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं, तो ये थर्ड फॉर्म है जिसका हमने यूज किया है और वॉज उसका हेल्पिंग वर्ब है, यानी कि कौन सा टेंस लिया गया होगा, पास्ट सिंपल, पास्ट सिंपल का हेल्पिंग वर्ब है, तो हमें पता चल रहा है कि पास्ट सिंपल है, तो पास्ट सिंपल में व-, कैसा वर्ब यूज होता है, वर्ब का सेकेंड फॉर्म यूज होता है, राइट। इसलिए वी सॉ, किसको देखा, शी, वो उस समय क्या थी, ऑब्जेक्ट के केस में क्या थी, हर, वी सॉ हर, कहाँ पे देखा, sitting in the last row, we saw her, तो वी सी नहीं आएगा, प्रेजेंट टेंस है, हैड सीन पास्ट परफेक्ट है, हैव सीन प्रेजेंट परफेक्ट है, लेकिन टेंस कौन सा है यहाँ पे, पास्ट सिंपल, और पास्ट सिंपल ही फॉलो होगा क्योंकि हम टेंस को चेंज यहाँ पे नहीं करेंगे, वो डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में करते हैं। क्लियर है? तो हमारा जो राइट आंसर होगा यहाँ पे वो कौन सा होगा, वन होगा, जिसमें सारी चीजें सही है। मैंने बोला था इसमें हम कोई चेंजेस नहीं करेंगे, इसमें कोई चेंजेस नहीं हुए हैं। क्लियर है? चलें क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट जो है हमारा वो क्या है, अंडरलाइन जो है ये वाला पार्ट, ये क्या है, ईडियम है। इस ईडियम का हमें सेंस पता करना है। द लॉयल वॉचमैन वॉज, अब देखिए ये वाला जो ईडियम वाला क्वेश्चन है ऐसा ही मेंस में भी आ गया था। क्या था, एक दे दिया, अब इसके चार मीनिंग अब हमें अकॉर्डिंगली चूज करने, लेकिन ईडियम को ऐसे नहीं पढ़ना चाहिए। ईडियम को कैसे पढ़ना चाहिए, ईडियम पढ़ो, इसका मीनिंग देखो और इसका यूसेज देख लो, यूसेज करना सीख लो, है ना, ताकि आप अपने सेंटेंस में इसको यूज कर सके। It is not like this कि the loyal watchman, loyal watchman जो है उसको कट टू द क्विक कर दिया जब he was accused of theft, जब उस पर चोरी का आरोप लगा तो उसे कट टू द क्विक कर दिया, तो उसको इम्प्रिजन भी कर दिया होगा, जेल में डाल दिया होगा, डिसमिस कर दिया होगा यानी हटा दिया होगा, सीवियरली पनिश किया होगा यानी कि बहुत ज़्यादा बुरी तरीके से पनिशमेंट मिला, या हर्ट करा होगा इंटेंसली यानी कि बैडली, बैडली हर्ट, इंटेंसली यानी डीपली बहुत ज़्यादा नुक-, उसको हर्ट किया होगा, परेशान किया होगा। तो कुछ भी हो सकता है, सारे सही। तो अब हमें एग्जैक्ट मीनिंग आना चाहिए और एग्जैक्ट मीनिंग के लिए हमें इसको यूसेज से पढ़ना चाहिए। ईडियम को ऐसे नहीं पढ़ना चाहिए कि हाँ तुक्का लगा दो ये ये ये, अब देखिए चारों बैठ जाएंगे, लेकिन ईडियम को पढ़ने का तरीका सिर्फ यही है, सिर्फ यही है। ईडियम पढ़िए, मीनिंग पढ़िए और अपने सेंटेंस फ्रेम करिए, और जहाँ तक हो ना ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करो, फ्रेंड्स में बात कर रहे हो जहाँ पे यूज़ कर लोगे ना तो ठीक लगेगा, मतलब याद रहेगा तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। आते हैं नेक्स्ट में, वन वर्ड है शायद ये, group of words, yes, one who embraces, embraces यानी वैसे गले लगाना होता है, अपनाना, है ना। वन हु एम्ब्रेसेस वॉलेंटरीली, स्व इच्छा से, अपनी इच्छा से, डेथ, डेथ को एम्ब्रेस करना, डेथ को, सॉरी, डेथ को अपनी इच्छा से गले लगाना, फॉर द सेक ऑफ के लिए, किसके लिए? वंस कंट्री, अपनी कंट्री के लिए जो अपनी इच्छा से डेथ को गले लगा लेता है उसे क्या कहते हैं? लोग शहीद होते हैं ना, हमारे जो मार्टियर्स हो जाते हैं, मतलब मार्टियर्स जो हैं वो शहीद होते हैं, और जो हमारे सोल्जर्स हैं वो शहीद होते हैं। डिप्लोमेट यानी पॉलिटिशियन होता है, ध्यान रखिएगा, डिप्लोमेट इज पॉलिटिशियन। पैट्रियट होते हैं, patriot, we are patriots if we love our country, obviously we love our country, है ना, तो हम क्या होते हैं? पैट्रियट होते हैं। फेनेटिक यानी मैड, इनसेन, राइट। और मार्टियर, मार्टियर्स होते हैं जो अपनी कंट्री के लिए अपने डेथ को गले लगा लेते हैं। मार्टियर्स होते हैं सोल्जर्स जो बिना कुछ परवाह करे वहाँ चले जाते हैं, फाइट करते हैं और उनकी फाइट के दौरान दे, दे डाई, है ना, तो वही लिखा हुआ वॉलंटरी के लिए डेथ हो जाना, राइट। तो मार्टियर्स का आंसर होगा। नेक्स्ट, अच्छा अब हमारे पास पैसेज स्टार्ट हो गया। देखो बहुत इजी पैसेज है, बहुत टाइम नहीं लगेगा इसको करने में, थोड़ा सा आपको कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे बताते जाइए। Perhaps India should listen to, perhaps यानी शायद इंडिया को सुनना चाहिए, टू हर, इंडिया को मदर माना गया है यहाँ पे, मदर इंडिया बोलते हैं ना हम लोग, उसी सेंस में लिखा गया। टू हर, हर है ना किसके लिए है? इंडिया के लिए है, right. India should listen to her dash sages, उन सेजेस के बारे में, सेजेस यानी सेंट्स होते हैं, साधु, है ना, उन सेजेस के बारे में बोला जा रहा है। हु टॉट, जिन्होंने सिखाया, क्या सिखाया? The importance of balance. India को सुनना चाहिए, किसको सुनना चाहिए? हर एक्सटिंक्ट। अब देखो एक्सटिंक्ट कौन होते हैं? स्पीशीज, एनिमल्स, वो होते हैं ना, साधुओं के लिए आएगा क्या जो अब एक्सटिंक्ट हो गए हैं? एक्सटिंक्ट नहीं होते लोग, लोग तो मर जाते हैं ना, तो पीपल डाई। एंटीक, एंटीक तो थिंग्स होती हैं, पुरानी चीज़ें, एंटीक्स में से निकाला गया है ना। और एंशियंट, एंशियंट बिल्डिंग्स होती हैं, एंशियंट लोग होते हैं, एंशियंट सेजेस होते हैं, तो एंशियंट यहाँ पे आ सकता है। इनिशियली, इनिशियल यानी शुरुआती, बिगनिंग, ठीक है, तो इनिशियल यानी शुरुआती, ये यहाँ पे मैच नहीं करेगा, बोला क्या जा रहा है पुराना, तो एंटीक नहीं आएगा, थिंग्स के लिए आता है, एक्सटिंक्ट स्पीशीज के लिए आता है, एंशियंट पीपल के लिए आता है। तो यहाँ पे हमारे सेजेस कैसे हो गए? एंशियंट हो गए, ठीक है। Ancient sages who taught the importance, जिन्होंने हमें इंपॉर्टेंस सिखाई, किसकी इंपॉर्टेंस सिखाई? बैलेंस की इंपॉर्टेंस सिखाई। तो बाय बैलेंस या फॉर बैलेंस या ऑफ बैलेंस या इन बैलेंस, तो ऑफ बैलेंस होगा तभी आएगा, ये तो क्लियर है, बहुत ईजी सा है। फॉर, फॉर यानी तो के लिए होता है, पर्पस के लिए आता है, फॉर बैलेंस है ना, तो फॉर आता तो यहाँ पे बैलेंसिंग कुछ होता तब आता, राइट। इन नहीं आएगा और बाय भी नहीं आएगा। दिस मीन्स, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है we should We should be carefree, हमें केयरफ्री हो जाना चाहिए, मतलब हमें कोई चीज़ की चिंता नहीं करनी चाहिए, सब चीज़ें छोड़ देनी चाहिए, केयरलेस हो जाना चाहिए विदाउट एनी केयर, या केयर टेकर हो जाना चाहिए। केयर टेकर यानी केयर करने वाला, किसी की, अ, रखवाली करने वाला केयर टेकर होता है ना, बच्चों के केयर टेकर होते हैं, या ओल्ड एज जो हो जाते हैं, ओल्ड एज वाले पीपल, तो उनके केयर टेकर होते हैं। तो वी शुड बी केयरफुल, यहाँ पे बोला गया it means we should be careful not to take anything too far, कुछ हमें कोई चीज़ ज़्यादा देर के लिए नहीं सोचनी चाहिए, या टू रेडिकल नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा रेडिकल यानी डिफिकल्ट टू फाइंड, बहुत ज़्यादा टिपिकल नहीं होना चाहिए। Not to take anything too far, किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा दूर नहीं लेना चाहिए। बट नहीं आएगा, बट होता है कंजंक्शन ऑफ कॉन्ट्रास्ट, तो कॉन्ट्रास्ट नहीं है। अदरवाइज किसके लिए आता है, अदरवाइज एल्स के लिए आता है, तो एल्स भी नहीं है यहाँ पे, ना तो बहुत दूर ले जाना चाहिए, ना ही बहुत ज़्यादा रेडिकल, बहुत ज़्यादा टिपिकल हो जाना चाहिए, ऐसे बोला गया। नॉट है इसलिए और का यूज होगा, नहीं तो नॉर होता है नाइदर के साथ। द अनफॉर्चुनेट, यहाँ पे नॉर ही आना चाहिए, एग्जैक्ट एक second, should we should be, we should be, एक सेकेंड हम गलत कर रहे हैं शायद, हाँ, this means we should be dash, we should be careful हो गया, we should be careful not to take anything too far और बी टू रेडिकल, या तो हमें बहुत ज़्यादा फार नहीं ले जाना चाहिए को, या फिर बहुत ज़्यादा टिपिकल नहीं हो जाना चाहिए। यहाँ पे नॉर भी ज़्यादा ज़्यादा अप्रोप्रिएट जो है ना, नॉट के साथ नॉर होना चाहिए था, इसमें नॉर आया नहीं इसलिए और को यूज़ किया गया, ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है। The unfortunate results of number five देखते हैं, option number five, the unfortunate results of risking, pioneering, climbing और वेंचरिंग। चार वर्ड्स है, पहले तो ये रिस्किंग यानी रिस्क लेना, पायनियरिंग यानी कुछ शुरुआत करना, क्लाइंबिंग यानी ऊपर चढ़ना, और वेंचरिंग यानी टू गो, जाना, है ना। अब देखते हैं यहाँ पे क्या आएगा, the unfortunate result of going too far, दूर तक जाने का जो रिजल्ट है, are obvious in the environmental degradation, ये एनवायरमेंटल को डिग्रेड कर रहा है गोइंग टू फार जाने को, है ना। तो यहाँ पे क्या आएगा, वेंचरिंग आएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे चलते हैं। Given below are four jumbled, four jumbled है हमारे पास और हमें इनको सेट करना है ना। तो देखिए पहला क्या है, द स्टूडेंट्स है। अब द स्टूडेंट्स है often go about their business, students हमेशा अपने बिजनेस के लिए चले जाते हैं। Singing along, along in the corridors, corridors होते हैं ना स्कूल में, पैसेजेस जहाँ साइड में एक बालकनी होता है या नहीं भी होता है, तो कॉरिडोर्स यहाँ से वहाँ जाने का जो रास्ता होता है पैसेज है ना, तो कॉरिडोर्स में से सिंगिंग करते हुए चले जाते हैं। हो सकता है ये इंट्रोडक्टरी सेंटेंस हो, ये तो बिल्कुल नहीं होगा, बट है इसमें, but for the students of Saint Ambrose high school it no longer dictates their day, ऐसा उनके स्कूल में नहीं होता।
A bell can sound gloomy, bell gloomy भी हो सकती है, सैड भी हो सकती है या चीयरफुल भी हो सकती है, depending on when it is rung. ये स्कूल बेल की बात हो रही है, देखो ध्यान रखिए, अब मुझे समझ में आया स्कूल बेल की बात हो रही है। स्कूल के दिन याद करो जब स्कूल में बेल लगती थी और आपको बहुत तेज भूख लग रही है और बेल लगती है, आपको पता चलता है ओ it is third period only, तो अभी हमें थर्ड भी पूरा करना है, फिर फोर्थ भी आएगा, उसके बाद लंच होगा, तो it is gloomy for you. या फिर कोई ऐसा period, oh god maths teacher is going to suck us here, तो हमें क्या लगता है that is gloomy. But if it is a time to dispersal, हमें घर जाने का टाइम है, तो बेल कैसी लगती है, चीयरफुल लगती है। या फिर कुछ इंटरेस्टिंग होने वाला गेम्स पीरियड है, स्विमिंग है, तो हमें वो इंटरेस्टिंग लगता है, तो चीयरफुल, राइट। तो a bell can sound gloomy और cheerful depending on when it is rung. Bell जो, अब ये इंट्रोडक्टरी सेंटेंस हो सकता है क्योंकि अब यहाँ पे बोला गया है इट आया है, तो इट चीजों के लिए आता है, और यहाँ पे बोला गया है but for the students of Saint Ambrose high school, high school के स्टूडेंट्स के लिए it no longer dictates their day, ये उनके, अ, डे को डिक्टेट नहीं करती है, ठीक है। किसके लिए? स्कूल के बच्चों के लिए, फॉर द स्टूडेंट्स इसके लिए आया है ना। तो वैसे तो ये चीयरफुल और ग्लूमी होती है, पर हाई स्कूल के बच्चों को ये डिक्टेट नहीं करते। तो सी बी का पेयर हमारा है, सी बी का पेयर ढूंढो, इसमें भी है और इसमें भी है, राइट। और बी से स्टार्ट होगा नहीं क्योंकि हमने पहले ही देख लिया है। अब या तो ए से स्टार्ट होगा, पर ए में देखो the students often go about their business singing, यहाँ स्कूल के अंदर की बात हो रही है, लेकिन स्कूल तो बी में, अ, इंट्रोड्यूस हुआ है ना, तो ए से हमारा स्टार्ट नहीं होगा। अब हमने क्या कर लिया, दो को रिमूव कर लिया। अब हमें पता है सी से स्टार्ट होगा और सी से स्टार्ट होगा और हमें पेयर बनाना होता है। देखो, आ, जो हमारा पैराजम्बल्ड है ना, उसे सॉल्व कैसे करना चाहिए, दो तरीका है इसका। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, अगर आपने अभी तक नोट नहीं करा है तो नोट कर लीजिए। एक और बात, मैं पैराजम्बल्ड बता रही थी, पैराजम्बल्ड कैसे करते हैं। देखो पैराजम्बल्ड करने का तरीका सिर्फ ये होता है, दो, दो तीन स्टेप्स हैं जो हमें फॉलो करने होते हैं। सबसे पहले तो एलिमिनेट करो। एलिमिनेट कैसे करेंगे, जैसा मैंने अभी आपको बताया कंजंक्शन आ जाते हैं, प्रोनाउन आ जाते हैं, ये हमें बता देते हैं कि इससे ये होगा या नहीं होगा। मेरा एक पैराजम्बल्ड का वीडियो भी है, उस पर भी आप देख सकते हैं। एलिमिनेट कर दिया तो हमें क्या पता चल गया, दो पॉइंट्स तो हमने काट दिए, ठीक है, एलिमिनेट कर दिया, दो कट गया। अब हमें दो में ही चुनना है। अब जैसे ही दो बच जाते हैं तो फिर आप बनाओ पेयर, जैसे अभी मैंने पेयर बनाया और पेयर बनाया, और उसके बाद ये वाला स्टेप है ना, इसको आप वन पे भी रख सकते हो, ये भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कई बार। कैसे, सबसे पहले सी द ऑप्शंस, ऑप्शंस देख लो। कई बार ऑप्शंस देखने में पता चल जाता है कि सारे ऑप्शंस जो है आर से स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है, तो फिर आर से स्टार्ट हो रहे हैं तो हमें पता चलेगा आर से स्टार्ट हो गया, दो आर से दो पी से स्टार्ट हो रहे हैं या दो बी से स्टार्ट हो रहे हैं, जो भी है ऐसा सीक्वेंस, तो इससे हमें बड़ी हेल्प मिल जाती है। तो ये एलिमिनेट, पेयर और सीधा ऑप्शन। अभी हमने क्या किया, एलिमिनेट किया इन दोनों को, बी वाले को एलिमिनेट किया, ए वाले को एलिमिनेट किया, फिर हमने क्या किया, पेयर बनाया, सी और बी का पेयर बन गया, और सी और बी का पेयर तो सिर्फ इसमें है, तो ये हमारा आंसर हो गया, ये हमारा आंसर नहीं होगा। ठीक है, आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या है, ग्रामेटिकल एरर निकालनी है। Most disputes, disputes S I S लगा हुआ है, किसमें लगता है, नाउन में। ठीक है, कितने डिस्प्यूट्स, मोस्ट, बहुत सारे, तो मोस्ट क्या होगा, इस नाउन का नंबर बता रहा है, डिटर्मिनर होगा ये, तो ये हो गया इसका determiner, right. Noun can be, can क्या है, मॉडल है, मॉडल हमेशा अपने साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लेता है। ठीक है, और बी के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म आ सकता है, कब, जब ये सेंटेंस पैसिव हो। और सब सेंटेंस पैसिव कब होता है, जब एक्शन नहीं कर रहा है सब्जेक्ट। क्या डिस्प्यूट्स खुद सॉल्व हो सकता है, क्या डिस्प्यूट खुद कॉल सॉल्व हो सकता है, नहीं हो सकता, इसको तो कोई कर ही रहा होगा। तो disputes can be solve, disputes को सॉल्व किया जा सकता है एमिकेबली अनलेस वन, आराम से अनलेस, जब तक कि नहीं, अनलेस का मतलब क्या है, जब तक कि नहीं, तो जब तक कि नहीं क्या, वन आर नॉट रिजिड, जब तक कि one are not rigid, one are rigid नहीं है, आर और ये वन कितना इजी सेंटेंस है, वन है सिंगुलर है, ए है, तो सब्जेक्ट सिंगुलर, तो वर्ब कैसा होना चाहिए बताइए, कैसा होना चाहिए, सिंगुलर होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या कर दिया गया, प्लूरल दे दिया गया। बहुत ऐसी गलती जो शायद बहुत आराम से आप लोगों ने एग्जाम के टाइम भी पकड़ ली होगी, तो ये यहाँ पे गलत है। अगर ग्रामर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आती है, आपको ऐसा लगता है कि ग्रामर आपने नहीं सॉल्व कर पा रहे, तो देखिए मेरा वीडियो है जो मैं कोऑपरेटिव बैंक के लिए करवा रही हूँ, लेकिन मैं अभी पूरा ग्रामर पढ़ा रही हूँ वहाँ पे, बेस पूरा ग्रामर आप वहाँ पे क्लियर कर सकते हैं। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का सेशन है जहाँ पर आप इसको लाइव प्रैक्टिकल भी कर सकते हैं, वहाँ सीखिए, वहाँ पे प्रैक्टिकल करिए और फिर ये सेशंस करिए, बहुत हेल्पफुल मिलेगी, हेल्पफुल होगा आपके लिए ये सब कुछ, और हेल्प वास्तव में मिलेगी। और फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो my number is always there, आप वहाँ पे देख सकते हैं, नंबर से मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं और हम डिस्कस भी कर सकते हैं। आइए वापस आते हैं, हमारे क्वेश्चन टेन नंबर हो गया है, नंबर इलेवन पे चलते हैं। इलेवन क्या है, मोस्ट अप्रोप्रिएट एंटोनिम ढूंढना है। एंटोनिम इज ऑपोजिट, किसका ऑपोजिट ढूंढना है हमें, सेक्रेड का। सेक्रेड यानी क्या होता है, पायस, प्योर, पवित्र, है ना, कोई ऐसी चीज जो पवित्र हो, सेक्रेड हो, है ना। और इसका हमें एंटोनिम ढूंढना है। प्रोफाउंड, प्रोफाउंड यानी उन्नत, बहुत इंपॉर्टेंट जो पर्सनालिटी होती है उसके लिए बोलते हैं। परपीचुअल, परपीचुअल क्या होता है, कोई ऐसी चीज जो परप्लेक्स हो, कॉन्टिन्यूअस हो, है ना, कॉन्टिन्यूअस लगातार। और प्रोफेन, प्रोफेन यानी क्या होता है, किसी पायस चीज को इम्प्योर कर देना, ठीक है, प्योर को इम्प्योर कर देना। सेक्रेड यानी पायस, पवित्र, और प्रोफेन क्या होता है, इम्प्योर, या फिर रिलीजन में विश्वास नहीं करना, या फिर रिलीजन को इम्प्योर करने की कोशिश करना, तो प्रोफेन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, इम्प्योर।
नेक्स्ट इज प्रिकेरियस। किसी भी वर्ड में अगर ओ यू एस आता है लास्ट में तो ओ यू एस आता है, यानी कि ये क्या है, एडजेक्टिव है, ये ध्यान रखिए। एबल आता है तो भी ये एडजेक्टिव है, ओ यू एस आता है तो भी एडजेक्टिव है, ठीक है। सिनोनिम ढूंढना है हमें किसका, प्रिकेरियस का। प्रिकेरियस आपको पता होना चाहिए, प्रिकेरियस यानी क्या होता है, नॉट सेफ। क्या होता है, नॉट सेफ, जो कि सेफ नहीं हो। तो अबंडेंट, अबंडेंट यानी लॉट्स ऑफ, बहुत सारे। प्री मेच्योर, जो कि मेच्योर नहीं हो, जिसको परिपक्व होने की ज़रूरत है। वैल्यूएबल यानी वेरी इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो डेंजरस, डेंजरस यानी क्या होता है, जो कि नॉट सेफ हो, राइट। तो ये हमारा आंसर यहाँ पे हो जाएगा प्रिकेरियस। इसके अलावा नेक्स्ट क्या है, फिर से ग्रामेटिकल एरर आ गई। देखिए सबसे पहले क्या है, in the northern suburbs of Bengaluru, in the normal northern suburbs of Bengaluru, Bengaluru के नॉर्दर्न सबर्ब्स में अगर आप मेरे वीडियो मॉर्निंग में देखते हैं तो आपको पता होगा यहाँ पे अभी तक स्टार्टिंग तो हो गई पर सब्जेक्ट नहीं आया। क्यों नहीं आया? क्योंकि इन आ गया सबसे पहले, प्रेपोजिशन के बाद अगर कोई नाउन आता भी है ना तो वो सब्जेक्ट नहीं बनता है। यहाँ पे भी प्रेपोजिशन आ गया फिर नाउन आया तो ये भी सब्जेक्ट नहीं बनेगा। तो सब्जेक्ट कहाँ बनेगा, ये वाला noun. Home to the bulk of the information technology industry, the water crisis is even worst. Water crisis जो है वो क्या है, इवन वर्स्ट है। वर्स्ट कब होता है, ये कौन सी डिग्री है, एडजेक्टिव की थर्ड डिग्री है, सुपरलेटिव डिग्री है, जिसके पहले दैट आना चाहिए। और यहाँ पे क्या बात कर रहे हैं, नॉर्दर्न सबर्ब ऑफ जो बेंगलुरु है, होम टू द, जो कि क्या है, बल्क है, किसका, bulk of information technology, IT का हब जो है वो कौन है, बेंगलुरु है, है ना। तो वो जो बेंगलुरु का आईटी का हब है, the water crisis, water crisis ये हमारा सब्जेक्ट है, ये भी इसी का पार्ट था, इज इवन वर्स्ट, वहाँ ज़्यादा वर्स्ट है। कंपैरिजन कर रहे हैं, बैड से स्टार्ट होगा, bad positive degree, worse comparative degree और वर्स्ट सुपरलेटिव डिग्री। तो सुपरलेटिव नहीं है यहाँ पे, सबसे अच्छा है या सबसे खराब है ऐसा नहीं बता रहे हैं, इवन कंपैरिजन कर रहे हैं, इवन खराब है वहाँ पे, वाटर क्राइसिस जो है वो ज़्यादा वर्स है, तो वर्स आएगा, वर्स्ट नहीं आएगा, ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, एंटोनिम ढूंढना है नोटोरियस का। नोटोरियस यानी मिस्चीवियस होता है, शैतान होता है, लेकिन नोटोरियस जो है वो इस सेंस में भी यूज होता है कि नोटोरियस है ना अगर, तो कोई जैसे, अ, थीफ है, ही इज ऑल्सो नोटोरियस, मतलब मिस्चीवियस तो बड़े बच्चों के वाले सेंस में था, और नोटोरियस जो लोग इल डीड्स करते हैं उनके लिए भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं, जो लोग गलत काम करते हैं उनके लिए भी हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो हमें इसका एंटोनिम ढूंढना, डिसग्रेसफुल हो गया नोटोरियस, समझ में आ गया कि जो गलत काम करते हैं वो गलत काम कैसा होता है, डिसग्रेसफुल होता है, तो notorious work, notorious deed, disgraceful work. Infamous जो कि फेमस नहीं है, कैसा है, इनफेमस है, है ना, कुख्यात होता है ना हिंदी में वो। और विश्वस।
विशियस यानी वही नोटोरियस, जो कि बहुत ज़्यादा कुटिल होते हैं, गलत काम करते हैं, तो इसका आंसर क्या होगा? एंटोनिम ढूंढना, फेमस, ठीक है, इनफेमस इसका ऑपोजिट है यहाँ पे, तो पता चल गया ये वाला तो इसका आंसर नहीं होगा, फर्स्ट इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं, देखिए क्या है, फोर्थ जम्बल्ड है, फिर से आ गए हैं। For a split second, split second में एज द स्ट्रेंजर स्टेप्ड, जैसे ही स्ट्रेंजर स्टेप्ड इनटू, जैसे ही वो लाइट में आया, ठीक है, at first all seemed still outside the house, house के बाहर सब कुछ स्टिल लग रहा था, है ना। यहाँ पे हमने द स्ट्रेंजर पढ़ा, इसको देखते हैं, रिकॉग्नाइजिंग हिम, उसको पहचानते हुए, तो ये तो हमारा स्टार्टिंग होगा नहीं। यहाँ पे बट आ गया, बट then, पर तभी foot steps approach the house, house में फुट स्टेप्स अप्रोच किए, घुसे, and a stranger, a stranger, देखो इसमें मैंने सारे क्यों पढ़े हैं आपको ये बताने के लिए कि फोर वाले में अ स्ट्रेंजर आया है, क्या आया फोर्थ वाले में? अ स्ट्रेंजर, मतलब यहाँ पे इंट्रोडक्शन हुआ स्ट्रेंजर का, और यहाँ आके ये स्ट्रेंजर क्या बन गया? द स्ट्रेंजर, स्पेसिफिक हो गया ना, कौन सा स्ट्रेंजर? जो अभी अभी घर में घुसा है, ठीक है। तो हमारा सेंटेंस डी से तो स्टार्ट नहीं हो सकता क्योंकि बट आ रहा है, बट यानी क्या है? कंजंक्शन, तो और ए से स्टार्ट होगा क्या? देखो किस किस से स्टार्ट हो रहा है, डी से स्टार्ट हो रहा है, डी को काट दो। सी में देखो रिकॉग्नाइजिंग हिम आ रहा है, उसको पहचानते हुए, तो उसको भी काट दो। प्रेपोजिशन, यहाँ पे प्रोनाउन ने बता दिया कि ये नहीं आएगा, यहाँ पे कंजंक्शन ने बता दिया कि ये नहीं आएगा, तो दो कट गए, एलिमिनेट हो गए। अब बनाएँगे पेयर। अच्छा अब देखो बी से स्टार्ट हो रहा है, तो अब हमें आंसर मिल गया। हमने क्या किया, सीधा, अ, ऑप्शंस बोला था ना मैं, सीधा ऑप्शन, सीधा ऑप्शन बी से स्टार्ट होगा, यानी फर्स्ट पॉइंट बी है। अब हमें देखना है बी के बाद, at first all seemed still outside the house, सब कुछ आउटसाइड द हाउस कैसा लगा था? स्टिल, शांत, except for the sound of the rain, सिर्फ बारिश की आवाज के अलावा सब कुछ क्या था? स्टिल था, रुका हुआ था, एकदम शांति थी। बी में ऐसा बोला है। अब बी के बाद सी या बी के बाद डी। सी क्या बोल रहा है? रिकॉग्नाइजिंग हिम, उसको पहचानते हुए, जो stood petrified staring at the man, जो जो है वो खड़ा हो गया। और यहाँ देखो उसको पहचानते हुए, पर यहाँ पे ये बताया कि वो एंटर हो रहा है, ठीक है, तो ये वाला आएगा। बट then, वैसे तो सब कुछ शांति था, पर अचानक then foot steps approach, foot step की आवाज आई in the house and stranger emerge out of the darkness, darkness में से स्ट्रेंजर बाहर आया, राइट। तो डी आएगा इसके बाद, है ना, सी के बी के बाद क्या आएगा? डी आएगा, और डी के बाद ए, और सी सबसे लास्ट में आएगा। तो हमारा जो आंसर होगा वो सी वाला नहीं होगा, ठीक है। आते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पे। 16 क्या है? अंडरलाइंड ईडियम है। इट इज अनफॉर्चुनेट, मैंने बोला ईडियम को ऐसे याद नहीं करते हैं, है ना, यूसेज से याद करते हैं। Living from hand to mouth, hand to mouth का मतलब क्या होता है? देखो Consuming daily what little is earn, जो आया है उसी को कंज्यूम करना, बहुत कम अर्न करना और बहुत कम कंज्यूम करना, ये होता है हैंड टू माउथ वाली कंडीशन, ठीक है, हाथ से मुंह तक, बस इतना ही कमा पा रहे हैं, तो ये इसका आंसर होगा, बाकियों को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। 17 पे चलते हैं। शी परफॉर्म्स डिफरेंट रोल, वो डिफरेंट रोल्स परफॉर्म करती है वेरी कन्विंसिंगली, वेरी कन्विंसिंगली बहुत आराम से, विदाउट एनी डिफिकल्टी, बहुत ईजीली, बहुत कन्विंस होकर, as she is a very dash actor, क्योंकि वो बहुत डैश एक्टर है, ठीक है। अब क्या आएगा, वर्चुअस यानी वर्च्यू वाली एक्टर है, या वर्वोस। वर्वोस क्या होता है? वर्वोस यानी होता है जो जितनी ज़रूरत है उससे ज़्यादा बोलना, ये होता है वर्वोस, वर्वोसिटी होता है। वोरेशियस, वोरेशियस यानी ग्रीडी होता है, लालची, मतलब भूखा, लालची नहीं, ग्रीड यानी भूखा, ग्रीडी नहीं, greed, voracious, greedy for everything, ठीक है। और वर्सेटाइल जो कि अपने आप में बहुत ज़्यादा ऑलराउंडर हो, मल्टी टैलेंटेड हो, कोई भी काम, देखो लिखा हुआ है डिफरेंट रोल्स इतने कन्विंसिंगली, इतने आराम से कर लेती है, she is really a versatile actor. तो वो क्या है, वर्सेटाइल एक्टर है। वर्चुअस यहाँ पे इतना अप्रोप्रिएट नहीं होगा जितना कि वर्सेटाइल होगा। नेक्स्ट है अप्रोप्रिएट क्या देना है, सिनोनिम देना है स्टेराइल का। देखो स्टेराइल क्या होता है, स्टेराइल होता है जो कि प्रोडक्टिविटी ना दे, ठीक है, जो कि प्रोडक्शन ना करे, जैसे बैरन, बैरन है ना, बैरन फील्ड होता है, बैरन फील्ड होता है तो वो कैसा होता है, जहाँ पे कोई प्रो, कोई भी प्रोडक्शन नहीं होता है, कोई क्रॉप्स नहीं उगते, फसल नहीं उगते, तो स्टेराइल क्या देना, सिनोनिम देना, तो इन दोनों का सेम मीनिंग है, जो कि इम प्रोडक्टिव होता है, जो कि नॉन प्रोडक्टिव होता है, नॉन प्रोडक्टिव लिखो अब ज़्यादा अच्छा रहेगा, नॉन प्रोडक्टिव, ठीक है। सॉर्डिड डिसऑनेस्ट होता है, इमोरल बोल सकते हैं हम इसको। प्रोडक्टिव है इसका ऑपोजिट है, प्योर आपको पता ही है क्या होता है प्योर, है ना। वर्ड नंबर 18 हो गया, 19 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 क्या है, करेक्ट पैसिव, पैसिव ढूंढना है हमें सही सही इसका। The enemy will have sieged the fort before nightfall. अब ये एक्टिव है, पैसिव ढूंढना है। एनिमी क्या करेंगे, will have seized, will have seized, कौन सा टेंस है, कौन सा टेंस है, फ्यूचर है, फ्यूचर में हैव लगा हुआ, परफेक्ट, फ्यूचर परफेक्ट टेंस है, हैव के साथ वर्ब थर्ड आता है, ठीक है। इसका हम कैसे करेंगे, बीन लगा देंगे केवल, will have been sieged the fort, ऐसे हो जाएगा। तो इसको हम आगे लाएंगे तो हमारा आंसर किससे स्टार्ट होना चाहिए, the fort से स्टार्ट होना चाहिए। दो ऑप्शन तो यहीं कट गए, ठीक है, दो बचे हैं। इसमें वुड लगा दिया है, सबसे पहली गलती, कुछ भी ना मॉडल चेंज होता है, चेंज नहीं होता, मॉडल की शक्ल वैसी की वैसी रहती है, जगह वैसी की वैसी रहती है। जगह कैसे, देखो यहाँ पे ये जो ऑब्जेक्ट है यहाँ के सब्जेक्ट बनेगा, तो सब्जेक्ट के बाद मॉडल है, यहाँ पे भी सब्जेक्ट के बाद मॉडल है, बिल्कुल एज इट इज आ जाएगा। हैव आया, बीन मैंने पहले कहा था विल हैव को चेंज कैसे करेंगे, विल हैव बीन में और वर्ब का थर्ड फॉर्म एज इट इज रहेगा, तो एज इट इज है। किसको कर देंगे, एनिमी को कर देंगे, तो एनिमी यहाँ पे आ जाएगा। बाय लग के बाय बाय एजेंट के साथ आता है by the enemy before nightfall, और एडवर्ब है बिफोर नाइटफॉल इसलिए बाद में आ जाएगा। तो हमारे दो ऑप्शंस इतने आसानी से हमने यहाँ पे रिजेक्ट कर दिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे चलते हैं अब। ट्वेंटी में क्या है, फिर इन द ब्लैंक्स हैं। अच्छा, चार्ल्स डिकन्स की बात हो रही है, बहुत अच्छे राइटर्स हैं, चार्ल्स डिकन्स थे बहुत अच्छे writer. Was different in his style of writing, अपने स्टाइल ऑफ राइटिंग में बहुत ज़्यादा डिफरेंट थे from most of his dash in the Victorian area. देखिए सॉरी एरा, विक्टोरियन एरा के ये राइटर थे, विक्टोरियन एरा के थे चार्ल्स डिकन्स, और बहुत अच्छा लिखते थे। और यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि चार्ल्स डिकन्स जो थे वो, वो डिफरेंट थे अपने स्टाइल में ऑफ राइटिंग, राइटिंग के स्टाइल में कैसे थे, डिफरेंट थे from most of his dash, most of उनके डैश से in the Victorian era. Victorian era में जितने भी उनके डैश थे वो सबसे वो क्या थे, अलग थे। तो देखो कॉन्फिडेंट्स क्या होता है, क्लोज फ्रेंड होता है, कॉन्फिडेंस यानी क्लोज फ्रेंड जिससे आप अपनी सीक्रेट शेयर करते हैं, कॉन्फिडेंशियल शेयर करते हैं, वो कॉन्फिडेंट होता है। क्रोनीज यानी फ्रेंड्स, ठीक है। क्रिटिक्स जो आपकी कमेंट करते हैं, आपके लिए क्रिटिकल कमेंट्स करते हैं ना, तो क्रिटिक्स होते हैं जो आपके आलोचक होते हैं, आलोचना करते हैं। और कंटेम्प्ररीज होते हैं, कंटेम्प्ररीज होते हैं जो आपके साथ आपके उस समय में हों, ठीक है। जैसे राइटर है चार्ल्स डिकन, तो चार्ल्स डिकन कौन सी एरा में थे, विक्टोरियन एरा में, तो उनके साथ उनके जो कंटेम्प्ररीज थे वो कौन से एरा में होंगे, ऑब्वियसली विक्टोरियन एरा में ही होंगे। ये तो फ्रेंड्स हैं, ये दोनों ही फ्रेंड्स हैं, और क्रिटिक्स तो बिल्कुल अलग वर्ड है, इसलिए ये तो नहीं आएगा। कौन आएगा, कंटेम्प्ररीज आएगा, जो उनके साथ वाले थे, उनके साथी थे, राइटर्स। कंटेम्प्ररीज का मतलब है प्रोफेशन में साथ होना, ये दोनों फ्रेंड्स हैं इसलिए ये नहीं आया। क्लियर हुआ है, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, select the correctly spelt word. Correctly spelt word में मेंटेनेंस बहुत अच्छा वर्ड है। देखो मेंटेनेंस को लिखने में प्रॉब्लम क्या होती है, एक्चुअली हम लोग मेंटेन लिखते हैं, M A I N T A I N, maintain लिखते हैं। अब इसको बनाते हैं मेंटेनेंस, तो जब हम इसको मेंटेनेंस बनाते हैं ना तो हम ऐसे बना देते हैं, जो सबसे बड़ी गड़बड़ करते हैं, या तो ऐसे या फिर ऐसे। तो सबसे बड़ी बात तो ये ध्यान रखो, ए I N नहीं आता है, ए I N जो होता है ना वो ई एन में चेंज हो जाता है, मेंटेनेंस ये ई एन में चेंज होता है और इसके बाद में ए आता है, ई एन में चेंज करते हैं I N को, ए I N को, और आस, बाद में ए लगा देते हैं, मेंटेनेंस, ये इसका आंसर होगा, राइट। अगर आप भी ऐसी गलती करते हैं, क्योंकि मैंने बहुत सारे बच्चों को पढ़ाया और वो ऐसी गलती करते हैं, तो आप ध्यान रखें इसकी ऐसी गलती ना करें। नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी टू, करेक्टली स्पेल्ट ढूंढना है फिर से अडोलसेंस की, तो अडोलसेंस की स्पेलिंग तो ये होती है, शायद आता होगा, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होता है, ये तो थोड़ा सा घुमा दिया है और एग्जाम में क्योंकि हम थोड़ा नर्वस होते हैं तो हम थोड़ा सा घूम भी जाते हैं, बाकी ये स्पेलिंग आती होगी आपको अडोलसेंस की। ट्वेंटी थ्री पे देखते हैं, ट्वेंटी थ्री पे है, हमें क्या करना है, नो इम्प्रूवमेंट का सेंटेंस है। द इंडिया कंसेंसस स्टडी, देखो इंडिया कंसेंसस स्टडी, कौन सी स्टडी? कंसेंसस स्टडी। तो स्टडी हमारा कैसा है? सिंगुलर है। कैसा है? सिंगुलर है। सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वर्ब कैसा होना चाहिए? सिंगुलर। और वर्ब सिंगुलर है उसकी पहचान क्या है? वर्ब में एस या ई एस लगा हुआ हो। पर यहाँ पे क्या वो सब चीज़ें सही हैं? हाईलाइट की जगह क्या होना चाहिए था? हाईलाइट्स होना चाहिए था, तो ये गलत हो गया। इसमें भी हाईलाइट है, इसमें भी हाईलाइट है, ये आंसर इसका हो जाएगा हाईलाइट्स। और बेनिफिट्स थोड़ी, द बेनिफिट्स। कौन से बेनिफिट्स? जो मिलते हैं एडिंग करने से, ऐड करने से डोमेस्टिक वायलेंस प्रिवेंशन अप्रोच से, ठीक है। तो द बेनिफिट्स आएगा, हाईलाइट से ही हो जाएगा हमारा काम, है ना। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, फिर से इंप्रूवमेंट है। दो मेनी यूरोपियन ट्रेडर्स, दो हालांकि बहुत सारे यूरोपियन ट्रेडर्स जो थे, बिजनेसमैन थे, उन्होंने विजिट किया का क्या, Puducherry in the sixteen century. देखो सिक्सटीन सेंचुरी की बात हो रही है, तो उन्होंने विजिट किया या विजिट करते हैं, ये तो प्रेजेंट है, विजिट करते हैं ये तो प्रेजेंट है, पर हम तो सिक्सटीन सेंचुरी की बात करें, हम कब की बात करें, पास्ट की बात करें, तो यहाँ पे विजिटेड आ सकता है, ठीक है, विजिटेड आ सकता है। Though many European traders visited Puducherry, uh, visited Puducherry in the sixteenth century. कौन सी सेंचुरी में? सिक्सटीन सेंचुरी में। इसमें सही है विजिटेड पुडुचेरी इन आ लिख दिया इसलिए गलत। ट्रेडर्स विजिटेड पुडुचेरी फ्रॉम लिख दिया है, ये भी गलत, ये तो वैसे ही गलत हो गया विजिट के कारण, तो ये, अ, इसमें भी फ्रॉम होगा। एक सेकेंड आगे देखते हैं, दोनों में गड़बड़ हो गई है। Traders, uh, in the, uh, in the होना चाहिए था, अ क्यों लिखा है इस बारे में, अगर ये सही है तो। In the sixteen century onwards what remains today is a relic of its French parts. आना तो यही चाहिए, बस इसमें अ है, ये गड़बड़ है। इन अ सिक्सटीन सेंचुरी नहीं आएगा, द ही आएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा इसमें क्वेश्चन में कंफ्यूजन है, गलत है ये। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि one who is indifferent to art and culture, art and culture में जो इनडिफरेंट हो, है ना, उसको क्या कहते हैं? देखो साइनिक क्या होता है, साइनिक यानी मैड होता है, विम्सिकल, इंसेन, है ना, ये सारे वर्ड्स होते हैं। नेक्स्ट साइंटिस्ट है, ये तो आपको पता ही होगा, वैज्ञानिक होता है। फिलिस्टीन, फिलिस्टीन वो होता है जिसको कोई चीज़ से कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, यानी कि जिसको आर्ट एंड कल्चर में कोई इंटरेस्ट नहीं हो, जो इनडिफरेंट रहे, बेअसर हो जिसपे वो सारी चीज़ें। इनडिफरेंट क्या होता है? बेअसर होना, यानी कि कोई असर नहीं पड़ा, उदासीन होना। और philanderer, philanderer a person having, uh, many sexual affairs या having many sexual relation with, uh, women, man के लिए आता है ये वर्ड, है ना, फिलैंडरर, जिसके बहुत सारे अलग अलग विमेन से रिलेशंस हो उसको फिलैंडरर कहते हैं। तो इसका यहाँ पे सीन नहीं है, ये इसका आंसर है। अगर कोई इन्फॉर्मेशन हो, अगर कोई प्रॉब्लम हो फिर भी, तो मेरा व्हाट्सएप नंबर है, उस पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। It is there in the description box. मेरे सारे videos में मैं बताती हूँ खुद से, और मैं अभी भी बता दूंगी आपको, है ना, मेरा व्हाट्सएप नंबर।
उससे पहले आ, हम लोग शुरू करते हैं अभी क्वेश्चन नंबर वन। सबसे पहले क्या है, यहाँ पे अंडरलाइन है, अगर कोई इम्प्रूवमेंट करना होगा तो कर दें, नहीं तो उसको छोड़ दें, है ना। पढ़ते हैं। बायोलॉजिस्ट्स बिलीव, बायोलॉजिस्ट है, सब्जेक्ट है हमारा, सिंगुलर नहीं है, प्लूरल है, इसलिए वर्ब कैसा है, प्लूरल है बिना एस का, है ना। नाउन प्लूरल है, वर्ब भी प्लूरल है, बिना एस के आता है तो नाउन वर्ब जो है वो प्लूरल होता है। दैट बिलीव करते हैं क्या, दैट इंक्रीज्ड ह्यूमन एक्टिविटी, बढ़ी हुई, इंक्रीज्ड यानी बढ़ी हुई ह्यूमन एक्टिविटी, ये क्या है, एडजेक्टिव है। वर्ब का थर्ड फॉर्म एडजेक्टिव का काम भी करता है, तो वो एडजेक्टिव है यहाँ पे। ह्यूमन एक्टिविटी मीन्स का मतलब है an accelerated rate of change in habitat for all creatures of the world. देखो क्या बोल रहा है कि बायोलॉजिस्ट जो हैं वो बिलीव करते हैं कि इंक्रीज्ड ह्यूमन एक्टिविटी, इंक्रीज तक कोई निशान नहीं है, ह्यूमन पे निशान है, तो human activity meant means human activity, बढ़ी हुई ह्यूमन एक्टिविटी का मीन्स क्या है, एन एक्सीलरेटेड, एन आएगा ही आएगा, देखो इसमें ए दे रखा है तो ये गलत है, यहाँ पर एन आएगा ही आएगा, an accelerated rate of change in habitat for, देखो यहाँ पे human activity, increased human activity यानी कि बढ़ी हुई ह्यूमन एक्टिविटी का क्या मतलब है, मींस वर्ब है यहाँ पर, and accelerated means what, means an accelerated rate of change in habitat, accelerated rate of change in habitat. इस लाइन को हमें मिला के देखना है कि इस लाइन का क्या अंतर हो, आंसर होगा, है ना। एक्सेलरेटेड रेट ऑफ चेंज, और यहाँ पे ह्यूमन एक्टिविटीज हैं, फिर मीन कर दिया गया है और एन आ रहा है इसलिए एक्टिविटीज नहीं होगा, तो हमारा आंसर क्या होगा, यहाँ होगा वन। ह्यूमन एक्टिविटी मेंट अ, अ लिखा हुआ है तो वन भी नहीं होगा, टू होगा इसका, है ना आंसर, क्योंकि वन में तो ये है ही और यहाँ पे ये प्रॉब्लम है मीन, और यहाँ पे हमारा गलती क्या, कुछ भी नहीं है, means what, an accelerated rate किसकी, चेंज की, किसमें, इन हैबिटेट, तो कोई गलती नहीं है, इसलिए हमारा जो आंसर है नो इंप्रूवमेंट वाला होगा फर्स्ट। सेकंड देखते हैं, सेकंड क्या है, select the word which means the same, similarity, similar मतलब वन वर्ड ढूंढना है, something which can not be understood, जिसको कि समझा नहीं जा सकता है ना, जिसको समझा नहीं जा सकता, यानी देखो एक वर्ड इसमें इन हटा देती हूँ, मैं बता देती हूँ इसको क्या मतलब है, एक्सप्लिकेबल, जिसको बहुत आराम से एक्सप्लेन किया जा सके, जो एक्सप्लेन करने लायक हो, और इन लग गया तो जिसको एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता। कॉम्प्रिहेंसिबल, कॉम्प्रिहेंस करने का मतलब ही अंडरस्टैंड करना होता है, तो जिसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं वो कॉम्प्रिहेंसिबल होता है, और जिसको नहीं कर सकते वो इन हो जाता है। और यहाँ पे बोला है जिसको अंडरस्टैंड नहीं कर सकते, तो इसका आंसर ये होगा इलेजिबल, जिसको इलेजिबल, जिसको कि इरेज नहीं किया जा सकता वो इलेजिबल होता है, मिटाया नहीं जा सके। इनफॉलिएबल, जो कि गलत नहीं हो सकता, ठीक है।
Select the correctly spelled word. Conscientious का स्पेलिंग है सी आई ई होता है, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया। जिसे नहीं पता कंसाइंटियस क्या होता है, कंसाइंटियस यानी होता है केयरफुल पर्सन, केयरफुल जो कि छोटी-छोटी गलतियों के बारे में बड़ा ही अवेयर रहे, केयरफुल पर्सन, डिलीजेंट पर्सन हम इसको कह सकते हैं ना, डिलीजेंट है जो कि इंटेलिजेंट भी है और उसके, उसके साथ ही कोई प्रॉब्लम ना आए इसलिए वो बहुत ज़्यादा केयरफुल भी रहता है। तो C is the right answer. Question number next पे चलते हैं। नेक्स्ट इज विंडिक्टिव। विंडिक्टिव का हमें सिनोनिम बताना है। विंडिक्टिव का मतलब क्या होता है? रिवेंजफुल, जो कि रिवेंज लेने के लिए, बदला लेने के लिए, इंस्पाइटफुल जो हमेशा तैयार है। तो हेल्पफुल, हेल्प करने वाला, फॉर्सफुल और वॉचफुल यानी क्या होता है? अवेयर, राइट। तो आंसर हमारा बहुत सामने ही था, फर्स्ट इसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्या है? Most appropriate option to substitute the underline segment. Okay, a reason subject है हमारा, why there are so much misconception. Misconception noun है और काउंटेबल नाउन है, मिसकंसेप्शंस भी हो जाते हैं लोगों को, इसलिए मच नहीं आएगा, मच हमेशा अनकाउंटेबल के साथ आता है और नाउन हमारा काउंटेबल है इसलिए मैनी आएगा। Why there are so much misconception, अब आर आ रहा है तो शंस भी आने चाहिए, या तो शंस आए या फिर इस करें, तो आर है सब में, तो हम देखते हैं मिसकंसेप्शंस है क्या किसी में, इसमें मिसकंसेप्शन है और इसमें भी मिसकंसेप्शन है, पर ये गलत क्यों हो गया? क्योंकि इसमें मच है, इसमें मैनी है, तो मिसकंसेप्शन सिंगुलर नहीं आएगा, इसलिए हमारा ये वाला आंसर सही हो जाएगा कि डिसलेक्सिया के को लेकर लोगों के मन में बहुत सारे मिसकंसेप्शन है, राइट। ये भी हो गया। और अबाउट, अच्छा इसमें भी गलती है, यहाँ पे ऑन कर दिया है, ऑन डिसलेक्सिया, जबकि डिसलेक्सिया तो एक बीमारी है, तो ऑन तो किसी डेट वगैरह के साथ आता है, ओकेजन के साथ आता है, यहाँ पे अबाउट आएगा। Next question, he is clicking good pictures, हमें पैसिव बनाना है तो ही इज क्लिकिंग हमारा वर्ब है, गुड पिक्चर्स है ना, पिक्चर्स खींच रहा है कैसी, गुड, तो ये गुड पिक्चर्स हमारा सब्जेक्ट हो सकता है, सब में है। अब प्रेजेंट टेंस है तो इज एम आर आ सकता है, यहाँ पर पिक्चर्स के साथ आर आएगा। आई एन जी का क्या करेंगे, बीइंग कर देंगे, आर बीइंग क्लिक्ड। वर्ब हमेशा कैसा आता है, थर्ड फॉर्म में ही आता है, तो आर बीइंग क्लिक्ड ढूंढना है आपको केवल। इसमें आर क्लिक्ड है, इसमें वर क्लिक्ड है, इसमें हैव बीन है, इसमें सब कुछ सही है, तो सी हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा स्पीडी करवा रही हूँ क्या मैं, अगर ऐसा लग रहा है तो बताना मुझे, बाकी मुझे ऐसा लगता है बहुत ज़्यादा टफ नहीं है तो उसमें हमें टाइम ज़्यादा नहीं देना चाहिए। जैसे no sooner did he see the tiger, no sooner did he see the tiger, ये एरर है यहाँ पर, व्हेन आ रहा है, देखिए व्हेन आ रहा है, जबकि नो सूनर के साथ तो आंख बंद करके हमें पता होता है कि देन आएगा, टी एच ए एन आएगा, टी एच ई एन नहीं आएगा। जिसे नहीं पता है मैं बता दूं, T H E N time के लिए होता है, इसका मतलब होता है तब, और देन होता है कंपैरिजन के लिए, उससे ज्यादा। ठीक है, Select the correctly spelled word. Challenge की स्पेलिंग बहुत इजी आ गया है, यहाँ पे C H A double L, लेकिन ई ए नहीं आता, ई आता है, इसलिए ई आंसर इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट इज एक्सेप्ट है, एक्सेप्ट का एंटोनिम, एक्सेप्ट करना यानी एडमिट करना है ना, और कंसीड करना, और उसका एंटोनिम क्या होगा, रिजेक्ट होगा। रिलीज यानी फ्री कर देना, ऑब्टेन और अक्वायर यानी अचीव होता है, दोनों का मतलब, ठीक है। तो ये आंसर नहीं होगा। इजी क्वेश्चन से देखिए इस पेपर में। Number next given below और फोर जम्बल, देखो इसमें सबसे पहले हियर दे रखा है तो ये हमारा ए का ए से आंसर शुरू नहीं होगा। दूसरे में the conflict of coexistence is evident in many metropolitan cities, बहुत सारे मेट्रोपॉलिटन सिटी में कॉन्फ्लिक्ट uh, जो है, conflict of coexistence is evident, can be seen, मतलब बहुत ज़्यादा कॉमन है ये चीज़, ये बोला जा रहा है। इसमें लिखा हुआ है दैट चाज्म, देखो the old and new like two different world surviving side by side yet never crossing that chasm, उस चैज्म को क्रॉस नहीं करते, उस गैप को नहीं भरते, तो दैट आ रहा है यानी कि किसी रेफर्ड चीज़ की बात हो रही है, यानी सी से हमारा आंसर स्टार्ट नहीं होगा, ठीक है, बी से स्टार्ट हो सकता है। डी में देखते हैं, there is a place the Puducherry where contrast, sorry where contrast are celebrated like nowhere else. एक प्लेस है दो, हालांकि एक प्लेस है, ये दो क्या बोल रहा है, कंजंक्शन है, हालांकि एक प्लेस है, तो हालांकि जो आ गया ये बता रहा है कि भाई डी से भी स्टार्ट नहीं होगा, डी से स्टार्ट नहीं होगा। अब हमें पता है बी से स्टार्ट होगा, पर हमें बी मिल क्या है क्योंकि हमें ऑप्शन ने बताया कि बी से स्टार्ट होगा। अब बी से स्टार्ट होगा, बी के बाद सी या बी के बाद ए, तो डी पढ़ा था हमने, एक प्लेस है हालांकि Puducherry where contrast are celebrated like nowhere else, जहां पे कॉन्ट्रास्ट को, कोइंसिडेंसेस को सेलिब्रेट किया जा सकता है। हियर यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे, हियर यहाँ पे, कहाँ पे, प्लेस की बात हमने सिर्फ पुडुचेरी वाले में की है, तो हियर आ गया यहाँ पे ना, यानी कि डी और ए का पेयर है। बी से स्टार्ट होगा, डी और ए का पेयर होगा, ढूंढिए, देखिए बी से स्टार्ट हो रहा है लेकिन डी ए का पेयर नहीं, काट दो। बी से स्टार्ट हो रहा है, डी ए का पेयर है, हमें आंसर मिल गया। This is how we have to do this para jumbled exercise, है ना। इसमें क्या करना होता है, पहले आप पेयर बनाइए, पहले आप एलिमिनेट कर लीजिए, उसके बाद आप पेयर बनाइए, ऑप्शंस देखिए, इसका भी बहुत फायदा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 11, इसमें भी वही है, हमें इम्प्रूवमेंट नहीं, ईडियम है, ईडियम है ना, हमें ईडियम देखना है। Square peg in a round hall hole, a square peg in a round hole, एक स्क्वायर जिसको राउंड है होल में फिट करने की कोशिश की जा रही है, ठीक है, यानी कि a misfit in the environment, environment के हिसाब से वो कैसा हो जाता है, मिसफिट हो जाता है। ईडियम्स के लिए हमें सारे ऑप्शन देखने की जरूरत नहीं, ईडियम्स को पढ़ो, उसका मीनिंग देखो और उसको क्वेश्चन में फिट कर दो, बस इतना काम करना चाहिए ईडियम्स के साथ। नेक्स्ट है, फिर से जम्बल्ड है, यूरोपियन क्लोथ मैन्युफैक्चरर्स देयरफॉर, यहाँ पे देयरफॉर आ गया इसलिए ये कनेक्टेड है, पहले कोई रीजन होना चाहिए इसके लिए। हाउएवर हालांकि फिर भी ये यहाँ से स्टार्ट भी नहीं होगा, ठीक है। Being a plant of the temperate zone, woad was easily available in Europe. Woad जो है वो इजीली अवेलेबल था। और यहाँ देखिए इसमें depends on a plant called woad, यानी कि सी जो है वो ए, ए के बाद आने वाला है, सी जो है वो ए के बाद आने वाला है। तो या तो हम ऐसे लिख सकते हैं ए और फिर सी, और देख लेते हैं Indian indigo was very expensive and only small quantity reach the European markets. Indian indigo जो है, इंडिगो जो है वो बहुत एक्सपेंसिव था और बहुत कम उसका क्वांटिटी यूरोपियन मार्केट में पहुंच सकता था। डी हमारा इंट्रोडक्टरी हो सकता है क्योंकि यहाँ पे एक भी, अ, इंट्रोडक्टरी नहीं है, इसमें देयरफॉर आ गया, इसमें हाउएवर आ गया, इसमें वोड इंट्रोड्यूस हुआ, यहाँ पे वोड की बात हो रही है, being a plant of the temperate zones, है ना, तो इसकी बात हो रही है, इसलिए सी से स्टार्ट नहीं होगा, किससे स्टार्ट होगा, डी से स्टार्ट होगा। अब डी के बाद यहाँ पे आया कि यूरोपियन मार्केट में महंगा था, यहाँ पे लिखा हुआ European cloth manufacture therefore had to, इसलिए वहाँ के जो मैन्युफैक्चर थे उनको डिपेंड करना पड़ता था एक प्लांट पे जिसका नाम क्या था, वोड। तो डी और ए का पेयर बनेगा और ए और सी को हम पहले ही बना चुके हैं, तो डी ए सी ढूंढो, इसमें डी ए सी है, ये इसका आंसर हो जाएगा, राइट। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12 हो गया, 13 पे चलते हैं। The match is about to begin, match about to begin है, शुरू होने वाला है। Since the captain as well as the team is आएगा। देखिए as well as होता है, with होता है या and होता है, है ना, इन and नहीं, as well as हो गया, with हो गया, along with हो गया, इन सब के साथ हमेशा वर्ब कैसा होता है, सिंगुलर होता है, क्योंकि ये सब प्रेपोजिशन का काम करते हैं और प्रेपोजिशन आगे वाले नाउन को क्या बना देता है, अ, क्या बना देता है, ऑब्जेक्ट बना देता है। प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, इसलिए हमारा सब्जेक्ट ही है कैप्टन और इसलिए यहाँ पे वर्ब कैसा आएगा, सिंगुलर आएगा। तो यहाँ पे गलती है, बहुत सिंपल सा सेंटेंस है, बहुत ज्यादा देखना नहीं है इसको। Something which is fit to be eaten, जिसको बहुत आराम से खाया जा सके, एडिबल ही होगा इसको, क्योंकि डिलीशियस को खाया थोड़ी जाता है, डिलीशियस तो एक क्वालिटी है खाने की। सिमिलरली टेस्टी और डिलीशियस एक ही बात है। अनपैलेटेबल, पैलेटेबल क्या होता है, समथिंग वेरी टेस्टी, कोई बहुत चीज जो टेस्टी हो, और अनपैलेटेबल यानी कि वो डिलीशियस ना हो, टेस्टी ना हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं। 15 में क्या है, most appropriate option to fill in the blank. People of the older generation, older generation के जो पीपल होते हैं वो डैश करते रहते हैं over the good school days, good old school days, पुराने स्कूल डेज के बारे में वो डैश करते रहते हैं। रिमाइंड यानी तो रिमाइंड यानी कोई और उनको रिमाइंड करवाता है, याद दिलाता है। और रेट्रीब्यूट और रेमिनिस, तो रेट्रीब्यूट करना यानी कुछ गलत या कुछ उसकी, अ, मतलब कोई गलती हो जाती है उसके बारे में बात करना, रेट्रीब्यूट तो यहाँ पे वो नहीं होगा। रेमिनिस क्या होगा, ओल्ड चीज़ों को याद करना रेमिनिस होगा। और रिमेंबर यानी तो याद करना होता है, पर ऐसा नहीं कि आप ओल्ड चीज़ों को याद करें। तो रेमिनिस यहाँ पे सबसे, अ, अप्रोप्रिएट ऑप्शन है, इसलिए फोर्थ इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, 15 हो गया, 16 पेंसिव। पेंसिव का मतलब क्या होता है? थॉटफुल, है ना, कोई बहुत ज़्यादा सोच रहा है, पेंसिव मूड में, यानी कि वो सोच रहा है, है ना, कोई बहुत ज़्यादा गंभीर चिंतन में, तो he is in pensive mood. Reflective, reflective essays होते हैं ना, पूछा जाता है tone of the essay, tone of the paragraph कैसा टोन है, तो रिफ्लेक्टिव टोन है, यानी कि पेंसिव टोन है, थॉटफुल है राइटर जो है। स्पाइटफुल, स्पाइटफुल अभी हमने डिस्कस किया था, विंडिक्टिव बोलते हैं इसको, विंडिक्टिव यानी कि रिवेंजफुल। अच्छा अभी आया था ना ये वर्ड कहीं पे, इसी पेपर में कहीं और यूज हुआ है ये वर्ड, और ये ध्यान रखिए इस पेपर में, ये इस बार जो पेपर बनाए गए ना उसमें बहुत ज़्यादा कर दिया गया है, एक ही वर्ड को हर जगह बहुत ज़्यादा जगह पे यूज़ कर दिया गया है। स्पॉन्टेनियस यानी होता है ऑन द स्पॉट, और ट्रेजिक यानी होता है कुछ ऐसा जो दुखांत हो, जिसका दुखी अंत हो, ट्रेजिक हो या दुख हो जाए, है ना, उसको बोलते हैं। तो आते हैं नेक्स्ट पे, 17 पे। 17 में क्या ही स्मेल टरेट, ये ईडियम है, देखो idiom to smell a rat मतलब कुछ होने वाला है, उसकी पहले से ही एक आ, हमें आशंका हो जाती है, that is called smell a rat. तो डिटेक्टेड समथिंग रॉन्ग, कुछ गलत को भांप लेना, it's called smell a rat, ठीक है, यही इसका आंसर होगा। थर्ड ईडियम मैंने बता दिया, सारे ऑप्शन को नहीं पढ़ना होता। एफिनिटी, एफिनिटी, एफिनिटी क्या होता है? Strong feeling, strong feeling of liking someone, किसी को लाइक करने का स्ट्रॉन्ग फीलिंग। और aversion, same strong feeling of disliking, समझ में आ रहा है? डिसलाइकिंग, किसी को आप डिसलाइक करते हो तो आप क्या करते हो? एवर्जन करते हो, ये जस्ट ऑपोजिट है। ये तीनों वर्ड सेम थे स्टार्टिंग के। एम्पथी, एम्पथी क्या होता है? किसी को अंडरस्टैंड कर पाना, अंडरस्टैंड, एम्पथी यानी होता है अंडरस्टैंडिंग है, अंडरस्टैंड करने, एबिलिटी टू अंडरस्टैंड समबडी। और प्रेफर करना, अट्रैक्शन यानी अट्रैक्ट हो जाना, है ना। Next is let the bell be rung, bell को बजने दो एवरी 40 मिनट्स, है ना। तो लेट से स्टार्ट हो रहा है यानी इंपेरेटिव सेंटेंस, यानी कि we one से स्टार्ट होगा सेंटेंस, ठीक है, we one से स्टार्ट होगा। और यहाँ पे इससे भी स्टार्ट हो सकता था the bell ought to, should, should की जगह ऑट टू आता है, ought to be rung every 40 minutes. पर ये क्यों गलत हो गया? क्योंकि द बेल शुड बी, ये, ये क्या इंस्ट्रक्शन दे रहा है, ought to be rung every 40 minutes। हाँ देखिए ये क्या इंस्ट्रक्शन दे रहा है, ये कोई इंस्ट्रक्शन नहीं दे रहा। हमारा इंस्ट्रक्शन कहाँ से स्टार्ट होगा? यहाँ से, ring the bell every 40 minutes, let the bell keep ringing, verb third आना चाहिए। और रंग है रैंग, रिंग रैंग रंग, है ना, ठीक है। ये तो the bell should be rung, यहाँ पे शुड बी रंग है एवरी 40 मिनट्स। तो जब दोनों आ गए, यहाँ पे शुड बी रंग, यहाँ ऑट टू बी रंग, तो ये वाला जो है इसमें प्रेफर किसको करेंगे? रिंग को करेंगे। Ring the bell every 40 minutes.
नेक्स्ट है twenty number question, technology can be dash. देखो टेक्नोलॉजी क्या डैश हो सकती है, इन्फैचुएटेड यानी अट्रैक्टेड, किसी से आप बहुत ज़्यादा इन्फैचुएटेड हो गए यानी कि अट्रैक्ट हो गए बैडली, ठीक है। कंटेजियस यानी इन्फेक्शियस डिजीजेज होती है ना, कंटेजियस होती हैं, फैल, फैलने वाली होती है, संक्रमण करने वाली होती है। अडिक्टिव, अडिक्टिव यानी जिसकी लत लग जाती है। तो technology can be addictive and people seem to be more attach to screens than ever before. Addiction की बात हो रही है कि आजकल क्या हो गया, लोग बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी में एडिक्टेड रहने, रहते हैं और दिखाई देते हैं कि हर समय स्क्रीन में बुरी तरीके से घुसे हुए हैं, चाहे वो रोड हो चाहे वो कुछ भी हो, तो दैट इज एडिक्शन, ठीक है। इनकॉरेजेबल जिसको करेक्ट नहीं किया जा सकता, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, पैसेज है। अब हमारा सारे क्वेश्चंस खत्म हो गए, इजी पेपर था ये वाला, बहुत जल्दी खत्म हो गया। टेलिंग समवन, किसी को कहना, समथिंग कुछ, that you admire, telling someone something that you admire about them, जो आप उनके बारे में एडमायर करते हो वो उनको कहना, can be called a random act kindness. वो क्या कहला सकता है, रैंडम एक्ट ऑफ काइंडनेस कहला सकता है। किसका एक्ट? काइंडनेस का। ये तो दिख ही रहा है, इन थोड़ी in kindness, with kindness, from kindness नहीं, काइंडनेस का एक्ट। कैसा एक्ट? काइंडनेस का एक्ट। तो ऑफ ही आएगा यहाँ पे, फ्रॉम तो से हो जाएगा, ये सब कनेक्ट नहीं करेगा, जबरदस्ती से दे रखा है, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, ईजी है, आप समझ सकते हो। इनकेस आपको प्रॉब्लम आए तो प्लीज़ व्हाट्सएप करिएगा मुझे। It takes almost no effort, effort कोई एफर्ट नहीं लेता है ये, अटेम्प्ट यानी प्रयास होता है और एफर्ट यानी कोशिश होती है, थोड़ा सा डिफरेंस है इन दोनों में। अटेम्प्ट हम लोग एक्शन के लिए करते हैं और वर्क यानी काम और वेंचर यानी प्रोजेक्ट है ना। और वेंचर अगर वर्ब जैसा यूज होता है तो इसका मतलब गो भी होता है, पर यहाँ पे गो वाला सेंस नहीं आएगा। यहाँ पे क्या आएगा, इट टेक्स नो एफर्ट, कोई एफर्ट नहीं लगता इसमें। यट फिर भी इट पेज इनॉर्मस डिविडेंड्स, इसके इनॉर्मस डिविडेंड्स होते हैं, फायदे होते हैं। मैनी पीपल, बहुत सारे लोग, इस बहुत सारे लोग, हमारा सब्जेक्ट कैसा है, प्लूरल है, हमें वर्ब की तलाश है, है ना। तो वर्ब कैसा होगा, देखो ये क्या है, पास्ट है। क्या पास्ट की बात हो रही है? पूरे लाइफ में वो क्या करते रहते हैं, स्पेंड करते रहते हैं, हैव बीन स्पेंडिंग कंटिन्यूअसली, कि पहले भी कर रहे थे और अभी भी कर रहे हैं, पर टेंस का कोई जिक्र नहीं है। It is a general sentences, general thought है यहाँ पे ना, कि लोगों को एडमायर होना अच्छा लगता है, तो ये सब बातें तो प्रेजेंट में आएगा यहाँ पे। इसलिए मैनी पीपल क्या करते हैं, स्पेंड करते हैं, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, स्पेंड कर देते हैं क्या, their entire life wishing that others would appreciate them. अब वुड आ रहा है, वुड क्या है, मॉडल है, और मॉडल अपने साथ हमेशा क्या लेता है, वी वन लेता है। क्या लेता है हमेशा अपने साथ, वी वन, यानी कि वर्ब फर्स्ट लेता है। इसके ऑप्शन देख लेते हैं फोर्थ वाले के।
ऑप्शन क्या है? एडमिट, एक्नॉलेज, कन्फेस और कंसीड, ठीक है। तो अब, अब क्या है, मैं तो अप्रिशिएट सोच रही थी, तो एडमिट करना यानी एक्सेप्ट करना, कन्फेस करना यानी एक्सेप्ट करना, कंसीड करना यानी एक्सेप्ट करना। तो एक्नॉलेज, एक्नॉलेज यानी क्या होता है? अप्रिशिएट करना। तो यहाँ पे क्या आएगा? एक्नॉलेज आएगा, फोर्थ पे है ना, इस पे आएगा, आई एम सो सॉरी, इसमें आएगा ये, है ना, एक्नॉलेज देम। लोग तो पूरे लाइफ ये विश करते रहते हैं, ये स्पेंड कर देते हैं, इसी में निकाल देते हैं कि कोई उनको एक्नॉलेज करे। Expectation are more from family and friends, और उम्मीदें सबसे ज़्यादा कहाँ से होती हैं? फैमिली और फ्रेंड्स से होती हैं। Even compliments from stranger feel good if they are genuine, लेकिन अगर कोई, अ, जेन्युइन कॉम्प्लीमेंट है और कोई, अ, स्ट्रेंजर भी आपको दे दे तो वो भी आपको क्या लगता है? अच्छा लगता है। फिफ्थ के ऑप्शंस देख लेते हैं एक बार क्या है यहाँ पर। सो, इसलिए, इसलिए आएगा क्या यहाँ पे? वैसे तो एक्सपेक्टेशन जो है मोर ज़्यादा एक्सपेक्टेशन किससे होती है, उम्मीदें किससे होती है? फैमिली और फ्रेंड से होती है, लेकिन सो, इसलिए तो नहीं आएगा, अनलेस जब तक नहीं इसका सेंस होता तो ये भी नहीं आएगा। and यानी कि और, और आएगा क्या अप्रोप्रिएट जो होगा वो होगा कॉन्ट्रास्ट वाला, हाउएवर आ गया, बट आ गया, अ, और दो आ गया, है ना, तो ये सब आ सकता था यहाँ पे। दो या हाउ एवर, how comma है तो कॉमा हमें सबसे पहले पता रहा, हाउ एवर हमेशा कॉमा लेता है। However even compliments from stranger feel good if they, uh, they are genuine, है ना। तो इस तरीके से हमारा जो है यहाँ पे 25 नंबर का क्वेश्चन खत्म हो गया, हाउ एवर यहाँ पे आ जाएगा, राइट। देखो क्वेश्चन नंबर 1 क्या है, select the most appropriate option fill in the blank, मतलब कि हमें ये वर्ड्स है यहाँ पे, डील है, डिवॉइड है, डिपोज है और डिस्पोज है, ठीक है। तो हमें इसका क्या करना है, हमें ये चार वर्ड्स देखो यहाँ पे हमें क्या करना है, ये हमारा जो पहला टेस्ट है ये वोकैब टेस्ट है, है ना। हमें इन सबका एक तो मीनिंग पता होना चाहिए। तो डील तो डील करना होता है, डिवॉइड यानी क्या होता है, कमी हो जाना किसी चीज़ की, और डिपोज यानी ख़राब करना, और डिस्पोज यानी किसी डिस्पोज, वैसे डिस्पोज करना किसी का, किसी चीज़ को डिस्पोज कर देना, फेंक देना, ठीक है। लेकिन अगर डिस्पोज के साथ ऑफ जुड़ जाए, वो हम अभी बात करेंगे इस, क्योंकि इसका आंसर क्या है, देखो आई वॉज फ्रस्ट्रेटेड, मैं फ्रस्ट्रेटेड हो गया था किससे, एट नॉट बीइंग टू। जब हम इंग्लिश पढ़ते हैं, जब हम वोकैबुलरी पढ़ते हैं, तो सिर्फ ये ज़रूरी नहीं है कि हम सिर्फ इस वर्ड को समझ रहे हैं कि फ्रस्ट्रेटेड का, अच्छा फ्रस्ट्रेटेड का मीनिंग फ्रस्ट्रेट होना होता है, हो गया फ्रस्ट्रेट होना हो गया, मुझे आता है, चलो आगे बढ़ते हैं। No, this is not the thing. हमें क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन भी सॉल्व करना है तो हमें ये देखना है, देखो फ्रस्ट्रेट के बाद क्या लेता है, फ्रस्ट्रेट अपने साथ क्या लेता है, एट लेता है, सरप्राइज अपने साथ क्या लेता है, एट लेता है, शॉक अपने साथ क्या लेता है, एट लेता है, ठीक है। कुछ वर्ब्स होंगे जो ऑफ लेंगे, कुछ वर्ब्स होंगे जो इन लेंगे, कुछ वर्ब्स होंगे जो वाइफ, अ, बाय लेंगे, है ना।
तो ऐसे करके अलग अलग प्रेपोजिशन अलग अलग वर्ब्स के साथ आते हैं। तो ये हमें पढ़ना बहुत ज़रूरी है कि कौन से वर्ब के साथ कौन सा प्रेपोजिशन आता है। तो जब मैं ग्रामर के सेशन करवा रही हूँ मॉर्निंग में, सुबह वहाँ पे अभी प्रेपोजिशन जब मैं करवाऊंगी तो उस प्रेपोजिशन में मैं आपको लिस्ट ज़रूर करवाऊंगी प्रेपोजिशन कौन से verb plus preposition, fix preposition के साथ कौन से वर्ब्स आते हैं या कौन से एडजेक्टिव्स कौन से प्रेपोजिशन लेते हैं, ये सब मैं वहाँ करवाऊंगी। मैं आपको उसका पीडीएफ भी दूंगी, राइट। तो वो सब देख लीजिएगा आप वहाँ पे। आइए इस वाले क्वेश्चन में जा, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है। अब ये क्वेश्चन आप कब सॉल्व करवाएंगे, जब आपको ये आता होगा कि कौन सा यहाँ पे जो आ, कौन सा इनमें से ऐसा वर्ड है, इनमें से ऐसा कौन सा वर्ड है जो अपने साथ ऑफ लेता है। सिर्फ इतनी सी कहानी है, कौन सा ऐसा वर्ब है जो इनमें से अपने साथ ऑफ लेता है, जो अपने साथ ऑफ लेता है वो सही हो जाएगा। कुछ लोग कह रहे हैं डिस्पोज ऑफ लेता है, तो मैं आपको बता दूं डिपोज भी ऑफ लेता है, ठीक है, डिपोज भी ऑफ लेता है, डिवॉइड भी, डिवॉइड मतलब डिवॉइड फ्रॉम भी ले लेता है, कमी हो जाना, या डिवॉइड ऑफ भी ले लेता है, और डील तो कुछ नहीं लेता है अपने साथ, है ना, तो डील तो नहीं लेगा। तो हमारे पास तीन ऑप्शन है, डिस्पोज यानी कि हटा, सॉरी डिस्पोज यानी कि फेंकना, और डिपोज कर देना यानी कि रिमूव कर देना, हटाना, ठीक है। अब हमें ये देखना है, देखो I was frustrated, मैं फ्रस्ट्रेटेड था, मैं बहुत ज़्यादा परेशान था, किससे, at not being to, not being to, not being to मतलब नहीं कर पा रहा था, क्या नहीं कर पा रहा था, to dash of my old car, मेरे गेट ओल्ड कार से मैं डैश नहीं कर पा रहा था। तो डैश नहीं कर पा रहा था, यहाँ पे कहीं ऐसा आ रहा है क्या, देखो डील कर पाना, तो डील अपने साथ ऑफ नहीं लेता है, तो डील हो सकता था, मैं डील नहीं कर पा रहा था उससे, इसलिए मैं फ्रस्ट्रेटेड हो गया था, पर डील तो अपने साथ ऑफ लेता नहीं है, तो ये कट गया। देखो मैंने क्यों रिमूव किया है, क्योंकि ये अपने साथ ऑफ नहीं लेता है। इस तरीके से क्वेश्चन को पढ़ना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा डिवॉइड अपने साथ, डिवॉइड यानी कमी होना, तो सेंटेंस के सेंस में आ रहा है कि मे, मेरे ओल्ड कार की कमी होना मैं नहीं कर पा रहा था, ये कोई सेंस नहीं देगा, तो हम इसको भी यहाँ पे कट कर देंगे। अब डिपोज है और डिस्पोज है, दोनों अपने साथ ऑफ लेते हैं। डिपोज मतलब होता है रिमूव करना, कि मैं रिमूव नहीं कर पा रहा था, और डिस्पोज ऑफ। अब देखिए, अब यहाँ पे हम कहानी एक थोड़ी सी बात कर लेते हैं। डिस्पोज जो है वो अपने साथ क्या लेता है, ऑफ लेता है। कब, जब ये बन जाता है फ्रेजल वर्ब। डिस्पोज अपने साथ वैसे कुछ नहीं लेता है, बट डिस्पोज ऑफ एक फ्रेजल वर्ब है, और इस फ्रेजल वर्ब का मतलब होता है छुटकारा पाना, to get rid of something, छुटकारा पाना, to get rid of something, ये होता है डिस्पोज ऑफ। तो हमें क्या करना है, डिस्पोज ऑफ करना है, क्योंकि मैं छुटकारा नहीं पा रहा था इसलिए मैं क्या हो गया था, फ्रस्ट्रेटेड हो गया था, अति परेशान हो गया था, बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था, राइट। तो इसका आंसर क्या होगा, फर्स्ट का फोर होगा। आइए क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू देख लीजिए आप लोग।
क्या है question number two? In the sentence identify the segment which contains grammatical error. Grammatical error किस सेंटेंस, किस पार्ट में है, हमें वो देखना है ना। तो कौन से पार्ट में ग्रामेटिकल एरर है? सुप्रिया आस्क्ड, ये हमारा सब्जेक्ट है। सुप्रिया ने पूछा, वर्ब है ये। सुप्रिया ने पूछा, किससे पूछा, तो किससे पूछा, क्या पूछा या किससे पूछा, तो क्या नहीं है यहाँ पे, किससे है पहले, तो हुम का आंसर दे रहा है ना। कैसा वर्ब हो गया, ट्रांजिटिव वर्ब हो गया, ये सब हमें पता होना चाहिए। सुप्रिया ने पूछा, किससे पूछा, किरण से पूछा, क्या पूछा है ना, व्हाट आस्क्ड व्हाट, ये पूछा, दैट की ये पूछा। अब जो आगे वाला है ना, व्हाट का आंसर है, अगर व्हाट का आंसर एक पूरा सेंटेंस देता है, एक पूरा सेंटेंस देता है, तो उस पूरे सेंटेंस को हम लोग क्या कह देते हैं, व्हाट का आंसर ऑब्जेक्ट देता है, और अगर वो पूरा सेंटेंस है तो हम उसको क्या कहेंगे, ऑब्जेक्ट क्लॉज कहेंगे, क्योंकि इसमें सब्जेक्ट वर्ब सब कुछ आ रहा है। अभी हम इसको देख लेते हैं ना। Where had her mother gone, where had her mother gone. देखिए, where had her mother gone, ठीक है। एक तो ये सेंटेंस इस तरीके से लिखा हुआ है, एक इस सेंटेंस को हम लिख देते हैं इस तरीके से, where her mother had gone, ठीक है, दोनों हैं, दोनों में फुल स्टॉप। अब देखिए, जब हमारा सेंटेंस डब्ल्यू एच टाइप का होता है, इंटेरोगेटिव होता है ना, इंटेरोगेटिव समझते हो ना, प्रश्नवाचक, अगर प्रश्नवाचक है, इंटेरोगेटिव है अगर हमारा सेंटेंस, तो हम क्या करेंगे, डब्ल्यू एच के बाद हेल्पिंग वर्ब ले लेते हैं, ठीक है। इंटेरोगेटिव कौन सा होता है, जिसमें डब्ल्यू एच आता है, डब्ल्यू एच होता है प्लस हेल्पिंग वर्ब होता है प्लस सब्जेक्ट होता है, ठीक है, प्लस वी थ्री होता है, ठीक है। ये स्ट्रक्चर प्लस ऑब्जेक्ट भी हो सकता है अगर जरूरत हो तो, अगर स्पेस हो, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क आ जाता है। एक ये स्ट्रक्चर होता है डब्ल्यू एच का, और एक ऑब्जेक्ट क्लॉज में डब्ल्यू एच का स्ट्रक्चर होता है। ऑब्जेक्ट क्लॉज में ये इंटेरोगेटिव वाला या प्रश्नवाचक वाला रूल नहीं लगता है, नहीं लगता है ये, ठीक है, नहीं लगता है। अब नहीं लगता है तो क्या लगता है, where her mother had gone, ये क्या है, वेयर है हमारा सेंटेंस, डब्ल्यू एच तो एज इट इज रहता है, फिर आ जाता है सब्जेक्ट, उसके बाद होता है helping verb plus main verb, ठीक है, एक साथ, क्योंकि अब ये क्या बन जाता है, स्टेटमेंट बन जाता है। अभी ये क्वेश्चन नहीं है, और जब ये क्वेश्चन नहीं है तो ये क्या रहेगा, एक स्टेटमेंट रहेगा, ऑब्जेक्ट क्लॉज रहेगा, ऑब्जेक्ट क्लॉज रहेगा ये पूरा, है ना। तो where her mother had gone, तो हमारा जो सेंटेंस है उसमें क्या है, उसमें यही दे रखा वेयर है और उसके बाद हेल्पिंग वर्ब दे दिया, जबकि मैंने बोला दैट आ गया, यानी कि व्हाट का आंसर दे रहा है, और व्हाट का आंसर अगर कोई सेंटेंस देता है तो वो क्या बन जाता है, ऑब्जेक्ट क्लॉज बन जाता है, और ऑब्जेक्ट क्लॉज में इंटेरोगेटिव वाला रूल नहीं लगता है। तो ये इंटेरोगेटिव वाला रूल लगा हुआ है डब्ल्यू एच के बाद हेल्पिंग वर्ब।